हुआ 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 है आफ से ऐडी ओल्लाइन क्लासिस में के मैं आरके रमन आप सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ तो विद्यार्थियों यहां पर हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं पूरे 109 आवर्स के लिए मैराथन क्लास और विद्यार्थियों पूरी EAD टीम इस चीज में बिलीव करती है कि यदि हमें जीवन में कुछ हासिल करना है तो हमें महनत करना होगा और अलग तरीके से हम लोग को महनत करना होगा यदि कोई रेस होती है तो रेस में भाग बहुत लोग लेते हैं लेकिन रेस में वीनर वो ही लोग बनते हैं जो लोग दर्ड निश्चे करकर लगातार रेस में दोड़ते हैं वो लोग विनर बनते हैं कहीं ना कहीं आज competition भी इसी एक लेवल पर है आज की रेट में देखा जाए तो competition कुछ इसी तरह का scenario के साथ में आगे बढ़ रहा है कि form लाखों लोग भरेंगे लेकिन limited लोग को ही इसमें सफलता प्राप्त होगी और इस सच्चाई को जितनी जल्दी आप लोग समझ जाए उतना अच्छा है कहीं ना कहीं आप लोग को सच्चाई पता है लेकिन उससे अंजान होते हैं जितनी कि जादा महनत कर सकते हो वो महनत करें जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए बेड़ा कोई भी शॉटकट नहीं है महनत महनत और महनत के जरिये आप सफलता की सीडी पर उपर की तरब अपना सफलता प्राप्त करते हुए बढ़ सकते हैं तो एक महनत करने के जजबे के स होल जैसे अपना चला आया कोरोना के दोरान भी एज चीजे बच्चे पर हावी रहे लेकिन अब एक ही चीज के पीछे हम लोग ज्यादा इंतजार नहीं कर सकते हैं अपना आईए मेहनत करिए और अपनी तैयारी को एक बार फिर से रिवाइज करिएगा तो चलिए विद्यार में जड़ा सेट कर लिजेगा कि हम लोग का उदेश से यहां पर यह है कि कम समय में एक कम समय में बहुत इफेक्टिव यह में जितनी चीजे हम लोगों ने पढ़ी है डिटेल में उन सारी चीजों को अपने दिमाग के अंदर हम लोग स्टोर कर ले और बहुत अच्छी-च एक चीज को एनलेसिस करकर यह मेराथन क्लास रखी गई है कि कहां से किस तरह का सवाल बन सकता है तो देखे इस पूरी मेराथन क्लास को विद्यार्तियों हम लोगोंने दो अलग-अलग हिस्सों में तोड़ा है दो अलग-लग सेक्षन में हम लोगोंने तोड़ा है और दो दोनों ही section हमारे लिए बहुत ही ultimate level के section है वो देखें हमारे लिए एक दोनों section क्या-क्या है और दोनों section को उतना ही seriously लेकर चलना है आपको जितना आप किसी भी एक section को लेकर चल रहे हैं तो देखें विद्यारतियों हमारा जो target है बड़ा ही clear है कि जो lengthy subject है हमारे उनको हम चोगों बहुत परिशान किया हुआ है तो यहां पर हमने six hour को उन्हें subject के लिए इस पेसली रखा है कुछ रटाम लगवाने वाली चीजे भी है तो विद्यारतियों ध्यान रखिए गाई six hour में मैंने रखा है यू डबल एटी को यू डबल एटी मत खोलिये यू डबल है यहां की अगर देखिए इसमें एक topic आता है IE rule IE rule यहां से बेटा मैं guarantee ले रहा हूँ यह marathon class बहुत ही ultimate level के आप लोगों मैसूस होगी कौन सा अर्थिंग और IE rule आपके UPPCL में भी बहुत important role play कर रहे है तो IE rule यह सरदर्दी बने हुए है इनको मैंने इस six hour में include किया है साथ में अभी तक मैंने रखा है measurement को यहीं अपर अब देखिए estimating costing के साथ में ही material तो material में हमारा एक घंटा हमारे लिए sufficient होगा जिस हिसाब से paper का trend उसे साब को जानने के लिए measurement अगर आज समय रह जाता है तो इसको हम लोग यहां लेंगे तो यह पूरा प्लान हमारा है six hour के लिए यह पूरा planning हमारा है देखिए six hour के लिए और देखिए यहां काफी lengthy subject होते हैं हमारे जैसे की BEE भी या SSC अगर पास करना है तो उसका रास रहता है देखिए power system एक रहता है power system लेकिन आपको यह दिमाग में रखना है यह सारी चीजे पढ़तों हमने पहले भी रखी है marathon class का यह मतलब नहीं है कि इन चीजों को हम zero से study करेंगे मेरे बच्चों marathon class का clearly मतलब है यहां पर कि इन सभी subject में जो भी important point है या जो नया point है उस से हम लोग यहां पर introduce करेंगे और सारी चीजे आपके यहां दिमाग में घुसानी है सारी की सारी चीजे आप लोग के दिमाग में उतारना है तो चलिए इस classes में यह content हो गया फिर देखे हम लोगों ने अच्छा यह किया है कि six hour का एक अलग से plan रखा है हम लोगों ने जिसम सिर्फ और सिर्फ electronic section भया यह पच्छों के लिए बहुत दिक्कत कर रहा है तो सिर्फ और सिर्फ जिसमें हम लोग electronics discuss करेंगे तो यह हमारा इस marathon का electrical का technical में जो 100 marks है उसके लिए देखे planning है और विद्यार्थियों लगते हैं यार कितना भी देर से आप लोगों ने शुरुआ करते हैं कि शुरुआत करते हैं मैं आप लोग के साथ में खड़ा हूं आप लोग अपने अपने लिए अपने कैरियर के लिए अपना बहाद्दूर की तरह खड़े हुई जंग में हिस्सेदारी लेजिए और बस भूल जाए जंग में हिस्सेदारी लेते हैं कि यूद का न स्बीject inner society में यह इंपॉसिपल नहीं है आप लोगे क्लास बहुत इंपॉर्डेंट रहने वाली धूपी-ेश्जी-वाले बच्चों के लिए साथ में यूपी-प्यक के लिए यूपी-पी-एश्जी 笑ाendum tak किसी का होगा उसके लिए भी इंपोर्टेंट रहने वाली है तो चलिए विद्यार्थियों आईए स्टार्ट करते हैं फिर बहुत सारे नई चीजे इंटर्ड्यूस करने का मैं परियास करूंगा लेकिन अब आती है बात कि इसका फायदा कैसे उठाना है अलग से कोई अपना छोटी मोटी नोटबुक उठा लो या पुरानी नोटबुक में लिख लो लेकिन यहां अपना हेडिंग डाल लो 109 गंटे की मैराथन और हेडिंग डालते चलिए रेखे बी डबली यह जो पेपर जब देने जाएंगे न तो आपके लिए बहुत important role play करेगा पेपर देने गए विद्यार्थी ओ तो पेपर के लिए अलग नी कुछ करना इसी को दड़ा अधर द़ा अधर रिवाईज कर दो एक बार रिवाईज करो दो बार रिवाईज करो चार बार करो पांच बार छे बार दस बार अगर जिन लोगों ने सेलेक्शन पर आप किया है अगर आप उनसे बात करके देखेंगे तो एक ही चेज निकल कर आएंगी कि के इस बढ़िया इंट्रस्टिंग सेशन में और देखें आपने इलेक्ट्रिकल इतने बार पढ़ा नहीं है जितनी बार मैंने पढ़ा दिया लेकिन मैं हर एक कलास को उत परियास करता हूं जितने मज़े से मैंने किसी चीज को पहले बार पढ़ाया तो यह बहाना मत लगाएगा कि यह तो हमने पहले पढ़ लिया पढ़ा तो मैंने भी पहले दिया लेकिन एक्जाम के टाइम पे हमें इस्टडी करना होता है बहुत ही इफेक्टिव में और ताक पाकेदार तरीके से सेर करेंगे और जब तक मैंने ठकूंगा तो तब तक मेरे सेर या सेर्णिया भी नहीं ठकेंगे इस विचारधारे के साथ में शुरुवात करिए दिक्कते आ सकती है किसी का नेट खतम हो जाएगा तो भाया अब क्लासी जटेंड करनी है तो चाहे 50 मन नहीं लगेगा तो अपने मन को समझाना है मन तो बड़ा चंचल होता है तो आपने but I can't जड़ा देखे गाए ये मुर्क इंसान दुनिया देखो मेनद करके कहां कहां पहुच गे और तु कहां भी चल आगे बढ़ना है इस रेस में चल अपना पढ़ते हैं तो ऐसे अपना कंडिशन के साथ में चली आगे सुरू करेंगे आगे सुरू करते हैं बेसिक उलेक्ट्रि करेंगे जो चीज आप लोग को परिशान करती है तो परिशान आपको क्या करती है देखें बिल्कुल ओम नमस्षिवाय बंबं बोले जैशनी देओं कि अपना नाम लीजिए और आके बढ़िएगा चलिए विद्यारतियों तो आते हैं इलक्ट्रो इस्टैटिक यह इसलिए बीच बीच में संसी ने यह मजार शिजाए बच्चोों के सात में बड़ी से सवाल फसादिया तो अब देखें हम लोग इस चीज में इस रेस में पीछे रहने वाले तो बिल्कुल भी नहीं है तो हम लोग से सी को भीक करेंगे हम लोग यूपी PCL को बीट करेंगे चलिए रेखे तो इलक्ट्र स्टाटिक को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले देखे हम लोग चल रही है एक बहुत ही बेसिक से सुत्र पर इलक्ट्र स्टाटिक में जो की बहुत इंपोर्टन्ट होता है आई बराबर देखे डी क्यू बाई डी टी राइड जी कुलाम पर सेकेंड एक एक चीज आपकी नोटबुक में होनी चाहिए एक एक चीज प्लेज एक एक चीज नोटबुक में सेट कर लो फिर चलते हैं रेखे आई बराबर डी क्यू बाई डी टी यह हमारे लिए धारा है इसी को विद्ध्यार्थियों ये एक बार सेसी में आ चुका है एंपियर बराबर कुलाम पर सेकेंड एंपियर बराबर कुलाम पर सेकेंड यहां पर मिलता है देखे विद्ध्यार्थियों फिर चलते हैं हम लोग कुलाम स्लो पर क्या चलेंगे देखे कुलाम स्लो पर आज आदे गंडे के अंदर आपको पता चल जा ये हमने क्या लिखा देखे दे लिखा जो force होता है वो हमें पता है कि एक vector quantity होता है क्या होता है देखे vector होता है अगर विद्यार्चियों ये q1 है positive ये negative देखे यहाँ पर q2 होता है तो मेरे सभी विद्यार्चियों को ये पता है कि f बराबर 1 upon 4 pi epsilon 0 epsilon r q1 q2 upon d square please मेरे साथ बोलते हुए चलेंगे कि yes ये चीज़े है सारे सुत्र आपके दिमाग में घुश जाएंगे फिर यहाँ चलेंगे देखे epsilon 0 यहाँ पर होता है permittivity यहाँ पर होता है permittivity permittivity बोले तो 8.854 into 10 गिपावर minus 12 farad per meter रायर जी ये सब ने पढ़ा है अब देखे epsilon r यहाँ पर है relative permittivity चलिए जी अब देखे थोड़ा सा अलग कुछ करते हैं अगर मैं examiner होता तो मैं थोड़ा सा अलग सोचता और यहाँ सी unit अगर मुझे देनी होती permittivity की तो मैं यह unit नहीं देता मैं कुछ और देता बेटा एक बार फड़ा फड़ा सेर मारते रहो आज मुझे उमीद थी कि मेरे जाते ही बच्चे वन के मुझे दिखेंगे तो अभी लगबग देट सो लोग की कमी है तो इसको पूरा किया जा सकता है तो जरा इतने दिन दो साल ह हो गए पूरे मैनत करते हुए तो आज तो मुझे एक भाई साब हमारे बड़े नाराज हो रहे थे यूट्यूब में तो वह 5000 के लिए बोल रहे थे एक सर ना ऐसे वह जिनने बाल बाल भी नहीं है राइड ना तो मुझे यह जरूर देखना है कि वन के मुझे यहां इस्ट पराबर 1 upon 4 pi epsilon absolute permittivity q1 q2 upon d square है ना चलिए जी अब देखे यहां से अगर हम यह permittivity देखे तो permittivity हमें मिल जाएगी डारेक्ली यह जहां चला जाएगा तो 1 upon 4 pi q1 q2 upon में देखे f यहां जाएगा f और d square तो इसके लिए मुझे इकाई देखनी थे इकाई यह देना दा पेपर में बोलो बीटा चार्ज का कुलाम का स्क्वार अपॉन न्यूटन मिटर इसक्वार तो मैं देता देखे पेपर में ये आसान क्या था देखो यहां पर विद्यारती यह करके जा रहा है फैरड पर मिटर लेकिन एक्जामनेर के तरह सोचना है कुलाम पर न्यूटन मिटर स्क्वार यह यहां पर एक और एकाई होती है तो अगर आपको यह कह रहा है कि Ferret पर meter किस के तुल्च में आयता है तो protagon पर Newton meter square के तुल्च में बनेगा Newton meter square के तुल्च में kilomet square के तुल्च में बनता है अब देखे यदी CHARGE हम क्या लिखेंगे if charge place at या in air यदी CHARGE हवा में placed है तो F बराबर हमें पता है 9 into 10 के पावर 9 लगाएंगे q1 q2 upon में d square Newton करेंगे राइट जी अब देखना है बेटा q1 q2 upon में d square राइट अब आपको छोटा है चीज चलना है एक नियम यहाँ पर जरूर करेंगे आज principle of superposition मैंने कहा तान अंदाजा लग जाएगा class किस तरह के जाने वाली है 20 मिनट के अंदर principle of superposition तो यह जो चीज़े हैं देखे principle of superposition को देख कर जाएए principle of superposition का कहना यह होता है कि यदि हमारे पास में कोई charge यहाँ पर q रखा है और कोई charge यहाँ पर q1 है कोई charge यहाँ पर q2 है कोई charge देखे यहाँ पर q3 है यहाँ पर जो दूरी है वो d1 है यहाँ पर जो दूरी है वो D2 है यहाँ पर जो दूरी है बेटा यह देखे D3 है तो principle of superposition इसलिए कहा है principle of superposition इसलिए कहा है दिमाख में आईएगा superposition theorem अरे गुरुजी superposition theorem हमने कुछ यह पढ़ा है एक समय पर एक charge के हिसाब से चलना है तो हम क्या करेंगे पहले इस charge से इस पर force निकालेंगे फिर इस charge से इस पर तो यह force हमने लिख लिया Q1 और Q यह force हमने लिख लिया विदा Q2 और Q यह force हमने लिख लिया देखे Q3 और Q तो अब हमने तीनों अलग-अलग force को निकालने के बाद तोटल जो force होगा ये इनके vector के resultant के बराबर पाया जाता है ये इनके vector के resultant के बराबर पाया जाता है राइड जी अब देखे बेटा ये कहलाता है law of superposition या principle of superposition ये कहलाएगा principle of superposition राइड जी थोड़ा सा दम लगा दो यार थोड़ा सा यहां से नीचे ने इस तरफ को जाना है यहां से न ग्राफ उपर जाना चाहिए कम नहीं जाना चाहिए यहां से चलो जी आईएगा हमने कहा principle of superposition यह होता है हमारा अलग-अलग के हिसाब से अब देखे electro static में जो important role play करेगा वो हम charge को दो तिन अलग-अलग परकार से देखते हैं और अलग-अलग परकार से ही हम लोग देखे density लिखते हैं तो काफी बच्चों को एक चीज में दिक्कत है और वो सुत्र हमेशा आदेखे गलत लिख देंगे अगर बहुत basic चीज का idea ना हो तो हम charge जो होते हैं जो आवेस है उसे देखे हम किस तरह से देखते हैं आवेस जो होते हैं एक होता है point charge point charge का मतलब है कोई आवेस q1 या कोई आवेस q2 यह point पर रखे हुए हैं यह कहलाता है point charge एक आवेस कहलाता है line charge एक आवेस क्या कहलाएगा line charge तो line charge का मतलब है किसी line के respect में किसी भी line के साथ में जैसे यह plus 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 यह कहलाते हैं बेटा line charge राइट जी यह कहलाते है line charge फिर देखेगा एक कहलाता है surface charge एक कहलाएगा surface charge तो surface charge होता है देखे कोई भी हम लोग बात करें किसी भी surface पर यह देखे किसी भी देखे surface पर तो यह हो गया देखे surface charge राइट एक होता है देखे हमारा volume charge एक होता है volume charge देखे तो volume charge जैसे कि किसी भी यह हमने तीन axis ले ले लिए x-axis y और z axis राइड जी x, y और z तो volume charge का मतलब होगा देखिए कुछ इस तरह से जो यहाँ है तो यह जो charge होगा यह यह जो charge है यह कहलाता है देखिए volume charge तो अगर examiner आपको कुछ नया सा introduce करने की परियास करेगा कि बताइए यह diagram क्या दरसाता है तो it's a point charge, यह कहलाएगा line charge यह कहलाएगा किसी भी surface पर charge यह कहलाएगा देखिए volume या item charge फिर देखिए spare का मतलब होता है ball से spare का मतलब जैसे के ball है हमने ले लिया ball यह यह हमारे लिए देखिए spare है तो इसमें spare में आप लोग को पता है कि देखिए यह spare में यह क्या कहलाएगा surface कहलाएगा और यह देखिए इसका internal part कहलाएगा यह क्या है internal तो इसको अगर आपको दिहान से रेखना है तो आपको अपने दिमाग में लाना है ball screenshot लेते रहेंगे मैं proper time दूँगा कभी कभी मैं बूल जा रहा इस चीज के लिए माफी लेकिन proper time दूँगा मैं screenshot के लिए कोई जल्दी थोड़ा ही मेरे पास तो 12 गंते अराम से पढ़ेंगे न आप लोग भी अपना मजे में पढ़ें तो एक ball है यह बहुत important topic है और आप लोगोंने मुझे specifically कहा थे इसको पढ़ा दीजिए हमें तो इसलिए मैंने marathon में include किया है तो जो ball होती है बोल का जो बाहर की चीज़े जह है वो surface है और बोल को अगर काट के हम अंदर की बात कर रहें जो खाली मिला है ना यह हमें क्या मिलता है देखे surface तो यहाँ पर दिमाक में रखिएगा यह point charge के लिए यह हम लोग लिखेंगे अगर अब मुझे charge density लिखनी है तो यहाँ point charge के लिए जो normal हमारा q upon meter square यह formula valid होगा लेकिन अगर मुझे line charge के लिए लिखना है तो line charge में देखे मैंने लंबाई जो लिया है वो ल है तो line charge के लिए जो density मैं लिखूंगा q बटे में l लिखूंगा मातर क्या लिखूंगा q बटे में l करूंगा right बेटा surface charge पर चलेंगे तो जो surface charge होता है surface charge के लिए हम कहेंगे कि यहाँ q upon में इसका जो surface है उसका area से right उसके area से अगर हम volume में density की बात करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि volume में density होगी charge upon में volume upon में volume का केतना मदला meter का cube right जी तो density याद रखेंगे कि जब हम charge को point में देखते हैं तो q बटे में area कितना देखे यह हम लोग रिखते हैं लेकिन यह किस के लिए वैलिड है point charge के लिए line charge के लिए विद्यार्थियों यह formula लगता है लंबाई surface के लिए normal और volume charge क्योंकि ssc में एक बार बच्चे को यहाँ फसायदा volume तो आपको बेटा इस भीड में खोना नहीं है थोड़ा unique बनके चलना है राइट है थोड़ा सा नहीं चीज़ देखने को मिली आपको यह है ना एकदम unique चीज़े देखने को मिली चलिए अब आगे बढ़ते हैं ध्यान से देखना है थोड़ा सा बफ वगेरा हलका फुलगा कर सकता है नेट वाले को कहीं बार complaint की है तो वेचारा करतो रहा है लेकिन हवा और दुफान डेली आता है तो थोड़ा वो तावर वावर फिर से डिस्ट्रेक्ट हो जाता है तो अलगा फुलगा बफ कर सकता है कोई दिक्कत नहीं है चलिए पॉइंट में क्या होगा पॉइंट में यह याद रखना है पॉइंट में मात्र यह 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 य कंवेफ्याब होगा यह यह उठा लिया यहां इस सरफेस पर जो यह लाइन है यह लाइन चार्ज है इसकंअ मुश्ग बयाएं और वार्लियूब बोल यह यानि कि यहां तो तीनों में कहानी अलग-अलग है तो बच्चे से अगर वॉल्यूम के लिए पूछा कि वॉल्यूम चार्ज के लिए डैंसिटी बताईए तो यहां पर हमने कहा बेटा यही तो है इसी को आजाओ ने यहां जाईए आप इसकी तो अभी स्पेर है इसकी तो भी जिक्रही नि सब्सक्राइए तो यह अलग-अलग कहानी बहुत ही इंपोर्टेंट होती है एक बेसिक चीज होती है चलिए जी अब नेक्स्ट यहां से बढ़ेंगे देखे बड़ी इंट्रस्टिंग चीजे हैं यह अब बड़ी इंट्रस्टिंग जब मैं वीके मैंतर का सॉलुशन लग हम नेक्स्ट चलते हैं और डाइपोल के भी धजिया उड़ाने वाला हो भी मैं आये दो मिनट रुगो इलेक्ट्रिकाल फेल्ड इंटेंसिटी तो अभी देंसिटी से निकल के आए हम लोग तो इंटेंसिटी सिर्फ आप लोग को एक पॉइंट के लिए किसी भी एक पॉइ निूटन पर कुलम ये हमारे लिए एक इंटेंसिटी का फॉर्मूला है अब इसमें मेरे कहने से दो तिन चीज़ प्ली जोड़िएगा अगर हमने किसी भी इस्पेर पर बात की हमने कोई भी इस्पेर ले लिया इसमें और हम बात कर रहे हैं इसके बाहर पर कोई एक बिंद कहां देखे ये एक वेक्टर क्वांटिटी में आती है ये एक वेक्टर क्वांटिटी में आती है तो ये बराबर वन अपन फोर पाई एफसिलोन क्यू अपन में आर इसक्वार ये हो जाएगा देखे कहां किसी भी बाहरी बिंदू पर फिर नेक्स चाहिएगा देखे अग लोग इसी के सरफेस पर देखते हैं यह आर तो यह हमने का लिखना है यह बराबर वन अपॉन फोर पाई एफसिलोन क्यू अपॉन में आर स्कॉर अगर हम लोग किसी भी स्पेर जैसे यह लिख दिया हमने कोई भी बॉल ले लिया हमने तो बॉल के अंदर लिखना है तो बॉल के अंदर यहाँ पर ध्यान देना है कि जब भी मैं किसी बॉल के अंदर लिखूंगा तो आप डिरेक्टली उत्तर करेंगे कि E inside बराबर गुरुजी 0 होता है हमें चिंता नहीं करनी है क्या होगा? 0 होगा अब देखे बेटा यहाँ पर हमें यह चीज समझनी होगी यह formula आप लोगोंने normal देखे यह सीख कर आते हैं आपने यह formula तीन चीज़े लिखनी है बहुत important होगी screenshot low भी न screenshot लीजिए प्लीज तो देखे अभी हमने क्या पड़ा है charge के बारे में और charge की density के बारे में next वाली marathon में बेटा objective के लिए तयार रहे है ना मेरी तो आज जितने भी theory की चीज़ें उन्हें धंग से कर लेते हैं यार यह देखे हमने क्या कहा charge यह हमारे क्या बिंदू charge है यह एक line charge है यह हमारा surface यह हमारा देखे वॉल्यूम यह हमने बना दिये कोई spare लिया हमने एक ball ले लिया हमने तो इस पर हमने intensity को लिख दिया अब ध्यान से देखना है यहां से ध्यान से देखना यहां पर एक छोटे से point पर मैं लेकर चलूँगा जिस point ने बच्चों को really में परेशान किया हुआ है वो है बिटा डाइपोल डाइपोल को बच्चे पता नहीं क्या समझगे चल रहे हैं और परेशान कर रखा है लेकिन आज के बाद नहीं करेगा यह डाइपोल प्रिशान आपको तो next आगे बढ़ते हैं देखे direct देखेंगे डाइपोल की कहानी real में क्या है और real में एक तरह से electrostatic जो मुस्किल लगता है न वो डाइपोल की वज़े से ही लगता है कि बच्चे को उसकी कहानी के बारे में real में पता नहीं है तो देखे बेटा बाकी सब जो गौस लो अभी आने वाला है गौस का नियम एक बार SSC में आ चुका है चलिए आगे बढ़ते हैं देखें हम लोग चल रहे हैं डाइपोल हम लोग चल रहे हैं डाइपोल एक बार जड़ा गुरूप में शेयर करके बोलो सर ने कहा है सभी लोग लाइब बने आना कामचोरी नहीं करेगी महनत नहीं करोगी तो कैसे चीज़े हासिल हो जाएंगी डाइपोल देखें क्या है हम यह लिखेंगे कि जब दो आवेश क्या देखें एक हमने नेगेटिव ले लिया और एक हमने देखें पॉजिटिव ले लिया ये किसी दूरी से जब हम अलग कर दें कितना बिटा टू ए से तो ये कहलाता है डाइपोल क्या कहलाएगा डाइपोल कहलाएगा और यहाँ पर हमने ये स्मॉल पी ये हमने डिनोट कर दिया देखे इसे कहते हैं हम डाइपोल मुमेंट इसे हम लोग कहेंगे डाइपोल मुमें तो देखे बेटा आप कहानी अब पकड़ोगे तो रेयल में जो dipole moment है ये हम लोग लिखते हैं दोनों के बीच की दूरी 2A दोनों के बीच की दूरी 2A और ये देखे charge कितना Q तो ये होता है dipole moment very very important दोनों के बीच की दूरी और charge क्या कहलाता है देखे dipole moment कहलाता है अब देखे बेटा dipole moment को मैंने आप लोग को ये कहा है कि सबसे पहले ये देखते हैं कि अगर 2 charge यहाँ पर रखे हो ये 2 charge यहाँ पर रखे हैं और जो बीच की दूरी है देखे ये कितना हो गया 2A है कोई नया नहीं है आप लोग को पता है 2A है इसके मध्य बिंदू यानि की middle point से कोई एक बिंदू इसी line पर स्थित है P और इसकी जो दूरी है वो ले लिया हमने देखे X इसकी जो दूरी है वो ले लिया हमने X बिल्कुल ultimate चीज़े बता रहा हूं आप लोग को unique चीज़े बता रहा हूं जो अब तक मैंने जिक्र नहीं किया ये बस पितारे में marathon के लिए समाल के रखा था नहीं तो electrostatic कब का करवा देता आप लोग को राइट जी तो यहाँ धिया देंगे कि यदी हमने यदी हमने दो चार्ज यहाँ पर लिए है और दूरी कितनी है देखे 2A है हो गया और इसके middle point से यहाँ x दूरी पर एक point है P तो आप देखे formula और तो इस point पर आप intensity जो note करेंगे तो intensity होगी यहाँ 4A यानि कि 1 upon 4 pi epsilon 1 upon 4 pi epsilon हो गया 4A x upon में x square minus के a square upon में देखे कितना हो गया square तो सुत्र लगेगा सीधे साधे से बेटा यह अगर ध्यान दीजेगा अगर आपने यह कहा है कि 2 यह 4 यानि डाइपोल है डाइपोल की दिसा में ही डाइपोल की दिसा में ही इसी line पर हम लोग देखे intensity लिखना चाहते हैं तो direct formula लगा दीजिए यह चलिए जी अब देखे यही से हमने कहा e की कहानी तो सही ने हुई एक और सुत्र बना लेते हैं तो देखे याद आएगा आप लोग को कि जब यहां कि Q चुट गया वाई Q upon 4 pi epsilon 4 a x upon x square minus a square का square अब याद करिए 2 a q का मतलब किस्से है दाइपोल से है 2 a q का मतलब किस्से है दाइपोल से है तो क्यों ना हम इसे एक परकार से लिख दे 2 a q और यहां कर दे रेखे 2 x तो दो दूनी क्या होगे 4 होगे 4 pi epsilon x square minus a square का square तो हम इसे अगर डाइपोल मुमेंट के टम्स में लिखेंगे तो सुत्र हमारा बनेगा कितना देखे कितना डाइपोल मुमेंट 2 x अपोन में 4 pi epsilon x square minus k a square का square राइट जी कैपेसिटर के भी बड़े ultimate level के फॉर्मूले लिए कैपेसिटर बहुत बूछ रहा है अलग-अलग सारे फॉर्मूले मैंने सब फॉर्मूले ले लिया राइट जी चलो डाइपोल मुमेंट के कहानी अब यदि हम यह कहें कि इफ बोथ चार्ज यानि दोनों चार्ज इफ बोथ बोथ चार्ज प्लेस्ट नियर टू इच अदर यार एक बात बताओ नियर टू इच अदर यदि दोनों चार्ज एक दूसरे के पास में रखे हों तो भाई जो टू ए है जो दूरी है यानि कि जो ए का मान आएगा भाई अगर पास में होंगे तो ए का मान तो हम बहुत ना के बराबर भाई जब दोनों एक दूसरे के पास में हैं तो जो ए है वो तो हम लोग यहां से हटा सकते हैं तो जो ए हम लोग को मिलेगा वो कितना मिल जाएगा देखे टू एक्स अपॉन में फोर पाई एफसिलोन राइड ना कितना मिल जाएगा देखे हैं 4 pi epsilon ये हमने हटा देना है तो यहां किया मिल जाएगा देखे हमें ये तो अभी इस x से ये x कट जाएगा तो ये कितना formula मिल गया हमें 2 dipole moment ये भी अबना cancel कर सकते हैं 4 pi epsilon और x की power 3 तो 2 से यहां काटके हम 2 भी लिख सकते हैं लेकिन ये उतना important नहीं है जितना important आप लोग का ये formula है please इस formula को आप करके जाएंगे ये कब आता है electronics वाले ये section देख सकते हैं electronics वाले ये section देख सकते है s square minus a square बिटा आज मैं derivation नहीं ले रहा हूँ इनके direct सुत्र ले रहा हूँ चलना है अब देखेगा दूसरी छेज हम yılो को के पास क्या है दूसरी चेज़ हम लोगों के लिए iti s. Phys मना आ रहा क्या बिल्कुल शॉय्ट नॉट्स बनाईए apenas मॉज जाएक शॉर्दा नॉट्स बनाने में आप हमने क्या कहा है ध्यान से देखेगा कि हमने जो लिया है केस एक चार्ज तो ये है और दो अलग अलग चार्ज है जैसे एक निगेटिव ये ले रखा हमने जो लिया है एक पॉजेटिव देखे हमने ये ले रखा है और हम कहें कि हमने जो हमारा समकुण जो हमारा संबाहू तिर्भुज होता है है ना इकुलेटरल जो हमारा तिर्भुज बनता है तो हमने कहा कि ये तो देखे 2a है लेकिन यहां से हमने एकुलेटरल पॉइंट एक लिया है पी जो ये दूरी हम लोग ले रहे हैं एकुलेटरल पॉइंट यह क्या है X है तो इस बार यह याद रखेगा कि डाइपोल अगर यह है और हम इसी दिशा में देख रहे हैं तो सुत्र लगाना है यह राइट और अगर हम लोग यहाँ एकुलेटरल पॉइंट पर यह जो P है इस पर हम intensity लिख रहे हैं तो आपको पूछ रहा है कि एकुलेटरल यानि कि संबाहू एकुलेटरल का मतलब आएगा संबाहू तिर्भुज की तरह यह पूछ रहा है आप से सुत्र को तो यहाँ पर गलती नहीं करेंगे हम लोग देखे यह किताब इदर कर दो तो देखे यहाँ पर हम लोग formula लिखेंगे यह बराबर यहाँ अमार क्या है q upon 4 pi epsilon राइट जी यहाँ से अलग यहाँ पर देखना है कि q upon में 4 pi epsilon 2a क्या मिलेगा हम लोग को 2a और यहाँ पर हो जाएगा s square plus a square 3 बटे 2 अगर डारेक्स उतरा गया तो तुम लोग थोड़े छोड़ने वाले तूट पड़ोगे कि यार यह तो हमें लिखवाया थ देखे e बराबर q upon 4 pi epsilon 2a upon s square plus a square 3 बटे 2 तो इसको आप अपना देख कर जाओ यह हो गया जी थोड़ा सा अलग चीज़े बता रहा हूं आप लोग को ना कहानी थोड़ा सा अलग वे में लेकर चल रहा हूं आप लोग कि ना यह क्योंकि जाज़तर बच्चों को यार दिक्क को दूर करते हैं यही मतलब होता है कुछ नया सईकने के लिए आना यही मतलब होता है कुछ नया सउकने को मिले अपना कि चलेजी next द्यान देना है बताईए ये हो गया इस्क्रीन सोट लीजेगा फिर आगे चल रहे हैं फिर आगे चल रहे हैं इस्क्रीन सोट लीजेगा प्लीज आगे चलते हैं आगे चलते हैं इस्क्रीन सोट ले लीजेगा अब देखे जी अगर हम लोगोंने डाइपोल की बात करी है तो यह हो गया हमारे जब इसी line में था यह हो गया जब हमने यहां संभाव वाले point पर पूछा अब थोड़ा सा अलग अब थोड़ा सा अलग चलता है अब देखें हमने क्या लिया है आज हम लोग यह जानने की परियास करते हैं कि एक ऐसा सुत्र है जो विद्यार्तियों ने पढ़ा जरूर है है ना लेकिन उसका application पढ़ा है उस सुत्र को नहीं पढ़ा है ना उसका application पढ़ा है लेकिन उसी नहीं पढ़ा देखेजी अगर हम यह कहें कि जब लाइपोल हमारा किसी एलेक्ट्रिकल फिल्ड में इस परकार है एक हमने क्या कहा क्यों यह हमने दूरी ले लिया टू ए जो नॉर्मल है और एक हमने देखे यहां पर क्या लिया माइनस के क्यों राइट तो यहां जो टॉर्ग होगा यहां हमने किस पॉइंट पर E देखना है किस पर देखे ठीटा पर तो विद्यार्थियो यहां पर जो आपको टॉर्ग देखने को मिलता है ना चार्ज पर तो वो टॉर्ग आपको देखने को मिलता है QE साइन ठीटा यह टॉर्ग आपको जो मिलेगा देखने को यह क्या मिले set कर लो छुटी ही चीज़ को बस अगर मैं यह कह रहा हूँ कि यह जो यह point है यह angle हमने कहा कि if theta is equal to 0 जदी हम यह कहें कि जो theta है वो 0 है तो बिटा यहाँ पर जो torque आएगा ना वो torque भी कितना मिलेगा 0 मिलेगा और अगर हम लोग यह कहेंगे कि theta means 90 degree maximum क्योंकि sin 90 आ जाएगा कितना torque यहाँ पर देखें maximum उत्पन होगा अब देखें यह हो गया इसी में potential energy इसी में potential energy को यहाँ देखते हैं हम लोग कि P e बराबर अब देखें potential energy में sin हम लोग को लिखना होता है वो लिखा जाता है minus P e cos theta क्या लिखेंगे P cos theta अब आजाएए ज़रा जब P हम लोग यह कहेंगे कि theta बराबर 0 तो बेटा P कितना मिलेगा P e मिलेगा minus negative तो negative का मतलब पता है कितना रखते हैं minimum कितना रखेंगे minimum तो यदि आपको यह कह रहा है कि dipole हमने रखा है और intensity point हमारा 0 degree angle बनाता है तो उस समय potential energy 0 आएगी और minimum sorry अगर potential energy हमें देखना है कितने पर theta बराबर 90 पर theta बराबर अगर हम लोग देखेंगे तो देखे theta बराबर 0 रखा तो यह हो गया 0 अब जो हमें मिल रहा है theta बराबर 90 पर वो हमें कितना मिलेगा देखे potential energy कितना है 0 और फिर theta बराबर 180 degree पर यह मिलेगा आपको potential energy maximum आज तक जो रटते आयो यह दिमाग में रखना है यह होते हैं हमारे basic सुत्र अगर examiner आपको यह पूछ रहा है कि कोई भी dipole say intensity angle यह कोई भी आपने कहा कि यह angle आपका कितना है 0 degree है तो potential energy होगा और option में आपको दिया है कि minimum हो गया या फिर आपका 0 हो गया या maximum हो गया तो आप तुरंद कहेंगे कि 0 पर तो minimum होता है लेकिन 0 पर torque हमारा कितना है 0 है तो वो अलग-अलग चीजे होती है याद रखिएगा फिर next चलते है work done next चलते हैं हम लोग work done तो यह सारी अलग-अलग चीजे है भाई देखो potential energy एक अलग चीज दरसाएगी अलग चीज अलग formula तो और कि यहाँ पर एक अलग चीज अलग formula है work done यहाँ पर होता है P1 minus cos theta प्लेज यह ऐसी चीजे हैं पेपर में आज तक आई जरूर है लेकिन बच्चे ने VK मैता या किसी भी writer की writer की बस किताब उठा के रठ के answer कर दिया अब देखो आपको सिर्फ एक चोड़ी चीज याद रखना है कि अगर मैं यहाँ कह रहा हूँ कि theta बराबर 0 degree बोलो जी theta बराबर 0 degree angle है तो यहाँ 0 का मतलब 1 1 में से 1 गए तो work जो done हुआ है जो कारिय हुआ है आप कहेंगे कि सुनने कारिय हुआ है और अगर theta बराबर यहाँ 90 मैं रख रहा हूँ तो मैं कहूँगा कि यहाँ पर जो कारिय है वो maximum हुआ है अब देखो जी एक बच्चे ने कहा मुझे समझ नहीं आ रहा तो बेटा आज तक आप लोग कुछ formula याद करते आए हैं कुछ formula याद करते आए हैं जैसे कि magnetic field में तो magnetic field की जो विचारदार आया जो magnetic field की जो चीजे formula जो आए हैं न वो बाद की चीजे थी पहले हम लोग को वो चीजे समझना था electrical या electro static में उस चीज में समझना था अब आज की date में जड़ा एक बाद बताईए अगर इस चीज से पहले मैं आप से यह कहता कि बेटा टॉर्ग तो आपके तुरंत जो दिमाख में आता ना टॉर्ग तो आप चले जाते मोटर पर राइट जो की गलत होता आज मैंने कहा आपको तीन चीजे लिखवाई है डाइपोल के लिए टॉर्ग आप यह नहीं पढ़ते कि बताओ इलेक्ट्रिकल फिल्ड में मैंगनेटिक में आप यह नहीं पढ़ते हैं कि मैंगनेटिक फ्लक्स यहां होगी यह मैंगनेटिक फ्लक्स प्लेस्ट है और यह ठीटा है बी अलवी साइन ठीटा बताओ पढ़ते कि एब बराबर बी अलवी साइन ठीटा एक का formula है, देखिए, minus, minus बड़ा खास है, क्योंकि negative में आएगा तो minimum, ये cos theta में और ये P minus के cos theta, अगर अब मैं ये कह रहा हूँ कि, ये किसका देखिए, ये हमारे है dipole placed, dipole कहा है, हम कहेंगे कि magnetic field axis से, कोई एक angle बनाते हुए चलता है, कितना angle बना के चल रहा है, ठीटा बना ये जोग को लिख रहा हूँ, यहाँ तो theta बराबर P हो जाएगा न, positive आजएगा वो तो, positive आजएगा न, ये, तभी तो मैं maximum लिख रहा हूँ, right जी, तो यहाँ पर ये minimum या maximum जो हम लोग देख कर चल रहे हैं, यहाँ आपने direct कहा, कि जी बताइए, यहाँ theta बराबर 0 था, potential energy कितनी होगी, 0 है, right, यहाँ पर देखेंगे, अगर ये 0 है, तो work done कितना है, 0 है, right जी, ये electrostatic की एक basic कहानी है, please, इस चीज को आपको दिमाग में रखना होगा, समझना होगा, अरे ये सब, अरे बाबू, ये ऐसे 90 पे देखो, theta 0 पे देखो, 90 पे देखो, 180 पे रखो, 270 पे रखो, 360 पे रखो, वाबस 360 में रखो, तो तीनों के लिए आप रख सकते हो, formula को, right, तीनों के लिए आप formula को रख सकते हो, चले आगे बढ़ें, चलिए, अब देखीगा, विद्यार्थियों, electrostatic में, आज आपकी जो capacitor ने दिक्कत कर दी न, बीच में आज सारी capacitor के formula लिखाऊंगा, आपको cylinder का ये होता है, आज इस पेर के terms में वो लिखते है, parallel plate लिटी capacitor नहीं होता, बहुत सारी capacitor है, चलिए, तो आगे बढ़ेंगे, और आगे देखते हैं हम लोग capacitor की कहानी को, right जी, तो पहले इतनी चीजों में, आगे चलने से पहले, प्लीज, एक बार, सर ठीटा बराबर क्या, हाँ, अरे मैंने लिखाया तो, ठीटा बराबर 180 में maximum high, मैंने लिखा दिया, maximum positive, 12 के बाद ये वापस में मिल गया ना देगो, पढ़ने को, बहुत बढ़िया, ये बहुत बढ़िया, एक बार प्लीज, इसको revise कर लो, question कैसे पूछेगा, आपको straight forward सवाल देगा, कि कोई dipole स्थित है, और अपने field से, यानि कि axis of field से, angle बनाता है, 0 degree, तो बताइए, power, ये torque कितना होगा, work done कितना होगा, potential energy कितनी होगी, इस तरह का direct पूछता है, बेटा, straight forward पूछता है, चले हो गया ये, एक बार प्लेज, इसे पढ़ लो, एक बार प्लेज, इसे पढ़ लो, एक बार revise कर लो, और एक बार, बम बम बोलेगा, नाम लेके, एक बार जड़ा, share बटन पर click मारो, ये dislike वालो को मैं भी डूणता रहता हूं, लेकिन ये ऊड़ जा देता है, कि कोई त आने वाले होगा, तुरन देख, हटा दिया, पहले 12, 11 कर दिये, चलिए जी, हो गया, याद होगे अब तो, पहला प्रीक आएगा तुम लोग का, बहुत देर में, और जो आज यहां से भागा, तो मैंने धंग से कुटाई करनी तुम्हारे, तुम बहुत मज़े कर रहे हैं में मैनत करना भूल गए, बिल्कुल बेटा, यहां से सभी में आ रहा है, सभी में सवाल आ रहा है, क्योंकि जो जड़े हैं, यह तो यहीं से है, तो मुझे दर्सन होंगे नहीं, एक हजार बच्चों के यहां, जबर्दस्ति पकड़ पड़ के चला दो पोन में, चलिए, द और सिर्फ, capacitor के formula हम लोग parallel plate capacitor के ही ना लिकھें, बाकी भी लिखेंगे, राइना बाकी भी लिखेंगे, तो देखिएगा, capacitor, जब हम लोग parallel plate capacitor की बात करते हैं, capacitor क्या है, when two conductor separated by some insulating material, तो इट फॉर्म से कैपसिटर तो जनरली हमने यह देखा है कि यहां पर हमने जो दोनों प्लेट के बीच की दूरियर डी है जो एरिया ओप प्लेट है वो ए है और यहां हमने एपसिलोन आर यानि कुछ मेटेरियल रखा हुआ है देखे हमेशा जो चार्ज इस्टोर होता है व अब दिमाग में जरा यह चीज रखेगा कि सी डारेक्ली परपोस्नल ए बिल्कुल है और सी इन्वर्स्री परपोस्नल डी बिल्कुल है कोई दिक्कत नहीं अगर हम लोग कहें देखे चार्ज कहां पर इस्टोर होता है तो चार्ज कहां पर इस्टोर होता है डाइलेक्ट्र लिखेंगे कि यदि आधे में कुछ भर दें, आधे में हम लोग कुछ खाली छोड़ दें, तो फिर important रहेगा, फिर ये भी सुत्र आप देखेंगे कि C बराबर आप पड़ते हो बेटा Q upon V, तो unit क्या बनती है देखें, वैसे तो हम फैरड बोलते हैं, लेकिन कुलाम पर वोल ओके, अब दिमाद में ये रखना है, आपने एक छोटा सा टॉपिक है, देखें, क्या होता है कि अगर इन सभी में, इन दो पैरलल प्लेट में, अलग-अलग ये देखें, हमने अलग-अलग थिकनेस ले लिया, इसमें हमने भर दे एपसिलोन R1, इसमें एपसिलोन R2, इसम ये T3 और ये T4, इस तरह से रखतें, यानि कि हमने इनके बीच में, अलग-अलग से, हमने डालेक्टिक भर दिया, तो अब देखें, इसके लिए आप डारेक्ट सुत्र लगाएंगे, C बराबर, एपसिलोन, नॉट, एपसिलोन तो रहे गए रहेगा, फिर आपने रखा A, इरिया, और यहां आप लोग को जो सुत्र लगाना है, वो क्या है, जैसे T1 है, T1 अपन एपसिलोन आर टू, प्लस T3 अपन एपसिलोन आर थरी, प्लस में, T4 अपन में एपसिलोन आर फॉर, ये लगा दी जिए, यानि कि हमने क्या लिया है, कि अलग-अलग material भर दिया देगे इसमें अलग relative परमिटी भरा इसमें अलग भरा इसमें अलग भरा और इसमें अलग भरा तो formula लगेगा directly आपका अब अगर हम लोग same material का हम लोग same material में ही directly हम अलग-अलग देखो यह है इसमें हम लोग यह plate अलग-अलग कर दे है हम लोग कितनी number of plate ले ले है number of plate जो ले रहे हैं वो ले लिया हमने N लेकिन यहां related permittivity सबकी एक ही लिया है मतलब कि जो यह plate डाल दी हमने यहां कितनी N plate डाल दिया तो यहां पर जो सुत्र लिखेंगे C बराबर कितना देखें यहां number of plate N है तो क्या करेंगे N minus 1 epsilon not epsilon r A upon में T तो याद रखना है देखें यह सुत्र भी कितना देखें यहां पर हमने कहा कि thickness कितनी थी T थी लेकिन इनके बीच में हमने कुछ plate डाल दिया कितनी N plate डाल दिया हो तो सुत्र प्लीज डारेक्टली लिखेंगे N minus A कितना देखें N minus A epsilon not epsilon r a upon directly हम लोग सुत्र यह लिखेंगे अब देखो अगर हम लोग plate यह लिया बिता हमने एक में देखें हमने भर दिया T यानि कि epsilon r और इसे हमने देखें खाली रख दिया air parsley एक में हमने कुछ material भर दिया कितने थीचना इसमें T में और इसे हमने देखें खाली रख दिया तो यहां हमारा सुत्र हो जाएगा epsilon a यह हो जाएगा d minus t minus t upon epsilon r यह हमारा सुत्र बन जाएगा यह क्या epsilon not a upon d minus t upon epsilon r यह सुत्र ऐसे हैं कि बच्चे को बहुत ज़्यादा दिक्कत कर रहा है गर में बहुत है भाई मुझे पता है बस जिस हालत में चल रही है ग्लास ना राइट जी तो यह बच्चे को बहुत दिक्कत करते हैं जो basic formula हैं यह बच्चे को दिक्कत करते हैं आप इसको ध्यान से देखते रहें चलिए जी फिर देखे बेटा आपको याद आएगा जब हम एक cylindrical capacitor की बात करते हैं cylindrical capacitor देखे यह होता है यह हम लोग cylindrical capacitor देख रहे हैं प्लीज अच्छे से बनाएंगे यह हमारा यहाँ पर cylindrical capacitor है तो cylindrical capacitor में देखे आपको underground cable जैसा कुछ याद आएगा यह हमने लिया है R1 और यह बाहरी वाले पर यह लिया है हमने R2 तो C बराबर 2 pi epsilon 0 epsilon r log e r2 upon r1 यह सुत्र हमारा लगेगा किसके लिए cylindrical के लिए यह कौन सा capacitor है cylinder के form में बना हुआ capacitor है यह cylinder के form में देखे बना हुआ capacitor है बेटा यह इसलिए समझ नहीं आ रहा है क्योंकि आज तक जिने यह समझ नहीं आ रहा है वो इससे आगे नहीं बड़े और आजकल ssc का जो level है वो उतना कम नहीं है बेटा इसका जो formula नहीं दिख रहा है यह होता है epsilon a d minus t minus t upon epsilon r यह formula होता है इसके लिए तो आगे बढ़िए बेटा अब चीजें उतना इसमोत नहीं रह गई है देखे कैसे एक हमने parallel plate capacitor लिया कुछ नहीं मैंने कहा ना कि नया सीखना है नया कुछ करना पड़ेगा इस race में हमें जीतना है तो हमें कुछ नहीं नहीं चीजें भी सीखना पड़ेगा और पुरानी चीज़ों को हमें बहुत अच्छा करना प से सुनो तो epsilon A upon D यह सुत्र लगाते आए हम लोग हमेशा parallel plate के लिए दूसरा यह कहा गया है कि एक कोई parallel plate capacitor है और हमने इन में अलग-अलग dielectric material की layer बना दिया कैसे यह T1 है इसमें हमने कोई अलग-ma点 ले- 1 हमने इसमें यह अलग शुत्र होगा लाबू होगा यह ना कि आपका यह सुत्र फिर यहां हमने कहा कि देखिए जी मटीरियल तो एक ही भरा अंदर डाइलेक्ट्रिक तो एक ही है लेकिन हमने इसमें जो एन प्लेट है वो भर दिया जो एन प्लेट है वो डाल दिया हमने अंदर आपको कहे कि हमने पैरलल प् एपसिलों से अकार क्या ऐसा सिलींडर के चाइब लग में आपस्टीटर बना हुआ है तो यह डेखे यहां तो यह हमारा अंदर का जो रिडियस थी वो और बन है यह पर आर्टुओ ए तो सुत्र लगेगा लग T यहां हमें दो प्लेट है तो एक हिस्से में तो कुछ डालेक्टिक भर दिया इसमें हमारी दो प्लेट थिये तो दो प्लेट में एक अब आधे में हमने यहां कुछ और भर दिया और आधे में हमने खाली छोड़ दिया तो बेड़ा फॉर्मुले को सेट कर लो दिमाग में इस से राइट अब एक्जामनर कुछ भी पूछेगा आपको कोई भी समस्या नहीं होगी चलेंगे ठीक है कोई समस्या नहीं होगी यहां तो यह सब चीज आ जाएंगे कुछ बच्चे का नहीं तो हो गया इस्क्रीन सोट हो गया चलिए चलिए जी चलिए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया चलिए तो यह हो गया रेखे कैपिसेटर की कहानी यह थे हमारे बहुत बेसिक सुत्र जो अभी तक ना आप लोग छोड़ छाड देते थे तो मैंने सभी लोगों को यह कहा है यह क्लास चाहे कोई बच्चा पीड़ वाला बच्चा है चाहे कोई बच्चा यूट्यूब वाला बच्चा यह सभी के लिए कंपल्सरी क्लास है अब देखो भाई हम लोग यही तो बोल सकते हैं कि पढ़ना है हम यह बोल सकते हैं पढ़ना लेकिन हम लोग जबरदस्ति पढ़ाने सकते हैं ना हम लोग जबरदस्ति नहीं पढ़ा सकते भाई जिसकी इच्छा हम कितना भी बोले क्योंकि हम समझाने की बात कितनी भी करें लेकिन सब अपने अपने थुरी हैं कि नहीं सब की अपने अपनी कहानी हैं तो हम लोग बोल सकते हैं एक रास्ते के लिए बोल सकते हैं कि बेटा यह रास्ता चलो अच्छा फाइदा होगा अब उस पे चले ना चले वो तो आपका अपनाएक डिसीजन होता है चलिए नेक्स चलेंगे हम लोग देखे चार्जिंग ऑफ कैबसिटर पर यह आर है और यहां पर हमने देखे कैबसिटर ले लिया सी बड़े ध्यान से समझेंगे तो ट्रांजेंड में इसकी ज़रुरत पड़ती है यह हो जाता है आर यह होता है देखे सी तो यह हमने ले लिया कुछ इस परकार instantaneous value यह क्या है instantaneous values यह क्या है जी instantaneous values है तो अब देखना है ध्यान से देखना है जब हम लोग चार्जिंग में चलेंगे बेटा परवो नहीं चाहिए यहां से सवाल आएगा लापरवाई मत करेंगा प्लीज चार्जिंग charging में चलते हैं तो charging के situation में देखें I की जो equation आती है I बराबर I E की minus T upon RC equation आती है यह और voltage की equation आती है V बराबर V 1 minus E की minus T upon RC यह बनता है किसके लिए voltage के लिए यह किसके लिए current के लिए चाहो तो चार्ज के लिए भी लिख लिजेगा Q बराबर Q 1 माइनस E के माइनस T अपॉन R C ओके तो यहां ध्यान दिजेगा इसका मतलब होता है exponential growing वो सरी exponential decaying गिरना समय के साथ साथ और इसका मतलब होता है growing बढ़ना समय के साथ साथ linear नी exponential तो जब हम लोग equation देखते हैं प्लीज इस चीज़ को समझेगा यहां से person मिलेगा यह P है और यहां हम लोग धारा और voltage को बनाते हैं कि समय के साथ साथ कैसे परिवर्थित होता है हमें देखना है कि धारा और voltage समय के साथ साथ कैसे परिवर्तित होता है दारा और वोल्टे समय के साल साथ कैसे परिवर्तित होता है चलि आप लोगो यह बता दूँ कि आप लोग भी क्या याद करें आप एक छोड़ी चीज बता दूँ यदि आज मैं पता待 इंहें इतना मूरी नहीं होंता लोगों को बोल लेंगा लेकिन पता नहीं आज तो जीत है कि आप लोग ना वन थाउजन्ट स्टूडेंट यहां पर लाइब बन जाए एक बार आज मैं मोटिवेट की सब हदे पार करना चाहता हूं कि यदि आज 1000 बच्चे लाइव आ घए न तो एक घंटे के लिए जब भी आप बोलो एक गहनट के लिए डिन्यबाएक फिप्टी के लिए और चले एक आवर के लिए गहंडे के लिए जब आप बोलोगे जब भी आप बोलो कल बोलो परसों बोलो मैं पचास क्याना सारे कोर्सिस पर आप एक जार करो साट परसेंट ओफ करूंगा चलो रही बात यह डन है आप लोग के साथ में यह वादा है अब इससे जादन मैं अब यह बत बोल देरा फिर ही कर दो मुझे सड़क भी डाध होगे आप लोग फिर चले जी तो देखे यह रहा वोल्टेज यह रहा देखे यहां करण अब पेट इसका मतलब होता है समय के साथ में देखे यह गिरना तो यहां दो चीजों को याद रख करेंगे कि देखे टी बराबर जीरो पर हमने जो स्टेट लिए है और यहां ती बराबर इंफिनिटी का मतलब ज्यादा समय फाइनल कंडिशन तो यहां हमने जो कैपेसिटर लिया है वो कैपेसिटर टोटली अनचार्ज है वो कैपेसिटर टोटली अनचार्ज है और यहां पर यह तोटली चार्ज है हमने पूरा चार्ज कर दिया है इसका पूरा चार्ज कर दिया इसे तो देखिए बेटा यह पूस्ता है जब यह तोटली अनचार्ज है तो करेंट तो अप कर रहा है जब यह पूरा अंचार्ज है एक शौर्ट सरकिट की तर है और जब यह पूरा चार्ज हो गया ना तो उस समय धारा कितनी आ तो यहां पर चलेंगे देखिए जब धारा कितनी होगे जीरो टोटली चार्ज कंडिशन में कैसे काम करेगा एक उपन सरकिट के तोर पर रहे दिये एकोईशन बड़ी खास हो जाती है फिर देखिए जब हम लोग डिस्चार्जिंग सोरी यही पर देखेंगे हमने लिखा है तो टो पर देख रहे हैं तो जो वोल्टेज है ती बराबर टो पर यहां हम लोग लिखते हैं 63.2% of V यानि वोल्टेज अपने मान कितना एचीव कर लेता है 63.2% of V लेकिन I हमारा जो मान है वो कितना हो जाता है 36 यह लगबग वैल्यू लिख रहा हूँ 36.something होगा तो 36.8% के आसपास कितना देखे आई तो जैसे जैसे यह बढ़ता रहेगा वैसे वैसे ही यह देखे घटता र रहेगा राइट तो जब हम लोग यह लिखेंगे बेटा यह पेपर के लिए अब खास बनेगा जब हमने टाइम कॉंसेंट को डबल कर दिया तो जो वोल्टेज वी है वो हो जाती है लगबग 86% of V कितनी वोल्टेज पहुंच जाएगी 86% तो यदि एक्जामनर आपको मुर परसेंट को डबल करेंगे और क्या छुट्टी फिर हमने कहा कि टी बराबर थ्री टो सारी चीजे ना रिवाइज कर लो जो पेपर में एक तम धमागा कर दो तो यहां कितना आ गया देखे 95% of V राइट जी फिर चलेंगे देखे टी बराबर 4 टो पर तो टी बराबर 4 टो य यहां आप कहेंगे यहां आप लोग कहेंगे कि यह मिल जाएगा आपको 98% of V राइट और जब हम लोग विद्यार्द्यू यहां चलेंगे ना 5 तो टो व बराबर हम लोग कहेंगे वैसे 99.9 होता है लेकिन चलिए हम कहेंगे कि 100% of V एसे सी में अल्रेडी यह पुछा जा है ना हम क्या करेंगे देखे हम आर का मान देंगे सी का मान देगे और एक्जामनर क्या कहीगा पता कि आप एक बात बताईएगा कि कैपसितर को पूरा चार्ज होने में लिया गया समय बताओ अरे कुछ नहीं करना 5 गुणा आरसी लगाओ सेकिंडों में उत्तर आएगा सेक इसका बनेगा आपके एक्जाम में चलिए मारो जड़ा इसक्रीन सोट फड़ा फट से फिर आगे चलते हैं अभी तो एक घंटा हुआ है ग्यारा गंटे और बाकी है मेरे सिरो और जब बनी रहनी चाहिए भाई खाया प्या करो यार तुम लोग हैं खाने पिने पर ध्यान नहीं गया देखे बेटा गराफ का मतलब है इस एक्वेशन का मतलब है समय के साथ साथ में बढ़ना और इसका मतलब है कि समय के साथ साथ में गिरना समय के साथ साथ में गिरना इसक्रीन सोट ले लिया आगे चले के डिस्चार्जिंग इस्टेट भी देख लेते हैं इसकी है ना यह सारी चीजे आज स्क्रिंशोट ले रहे हो जो बच्चा नहीं लिख रहा है वो एक एक चीज को जरा लिख ले और इमानदारी से जिस दिन पेपर देके आएगा ना कोई भी एक्जाम उस दिन इसमें से आक कितरे नहीं आया चलो जी आगे चलते हैं सर अकी सब्सक्राट सब्सक्राइब को चलो मिख चलते हैं दिस्चार्जिंग के लिए क Nut चलो भाई फास्ट की बात तो यहें दिस्चार्जिंग के लिए देखो पढ़ते रह वस्लोबोर मत जा रहें मैंनी यह तुमने पढ़ना यार क्या दिक्कत है अभी तो मशीन आएगा पावर सिस्टम आएगा फस्ट करो स्लो करो कुल मिला के जो बेसिक इलेक्ट्रिकल का काम है वो मैंने तो इनके चार-चार घंटे तीनों के डिवाइड कर रखे वाई चलो आजओ डिस्चार्जिंग में तो डिस्चार्जिंग का मतलब होगा i बराबर माइनस i e की माइनस t upon rc याद करेंगे और v बराबर v e की माइनस t upon rc ये equation बनाने की कोई जुरत नहीं है अब सिर्फ माइनस का मतलब होगता है कि capacitor capacitor discharge in opposite direction opposite direction as charge in opposite direction as charge capacitor जिस दिशा में charge होता है उससे विपरीद दिशा में discharge होता है तो याद करेंगे मेरे बच्चों की capacitor में यह बहुत पूछ लेता है चार्ज याद करेंगे कि capacitor discharge in opposite direction as charge next अपना ये देख लेंगे कि energy की जब यहां बात होगी तो energy बराबर one by two cv square one by two q square upon c चलिए जी होगिया जी यह होगे देखे capacitor के लिए कहानी यह क्या है देखे capacitor के लिए कहाने आए विद्यार्थियों काम करते देखे यहां गौस लोग देखे गौस लोग क्या है गौस लोग यह कहता है कि किसी भी surface में किसी भी surface में जैसे यह हमने q1 कहा q2 कहा q3 कहा q4 कहा q5 कहा q6 कहा हमने यह कहा तो इसका कहने का मतलब होता है कि electrical field enclosed by a closed surface यह यह कहें कि जो total charge होगा वो हमारा जो total charge होगा total charge गौस लोग का कहना यह है कि total charge is equal to the is equal to the charge enclosed by a charge enclosed by a closed surface closed surface तो यह एक statement होता है गौस लोग जो कि असेसी ने एक बार देखे पूछ लिया था तो यहाँ याद रखेगा जब भी हम लोग total charge की बात करेंगे तो यह मतलब होता है कि यह total charge यह जितने भी charge enclosed enclosed है इनके बराबर होगा राइट जी यह हमारे basic statement होता है अगर पेपर में आएगा तो यही आता है अदर्वाइज electromagnetic field theory में फिर इसके अलग-अलग से form होती है है ना जो कि काफी lengthy हो जाएगा आपके किसी भी काम का नहीं है होस्टल में होता करवा थे था है है ना तो total charge enclosed बाई यह surface है ना तो यह हो जाता है बेटा हमारा यहां पर यहां पर एक बार में देखे एक छोटा सा सवाल जरूर किया है अगर आप हर बार के पेपर के अच्छे सा अनालेसिस के दरब जाएंगे तो यहां हम लोग electrostatic को देख रहे हैं तो देखे हम लोग यह पढ़ते हैं कि यह बराबर वी अपॉन दी है ना पॉटेंचल ग्रेडियंड यह अलेक्टिक फिल यह हम लोग पढ़ रहे हैं कि वोल्ट पर मिटर देखे पेटा याद रखिएगा कि अगर यह बराबर जीरो है तो यह statement बड़ा important है तो इसका मतलब यह नहीं है कि वी भी 0 हो जाए अगर यह बराबर 0 है तो इसका यह बिल्कुल मतलब नहीं है कि यह भी 0 होगा लेकिन अगर वी बराबर 0 है तो इसका यह जरूर मतलब है कि यह बराबर 0 होगा और यह pledge statement मेरे कहने से serious लेगना है statement को छोड़के नहीं जाना है तो e बराबर 0 अगर है तो v बराबर 0 नहीं होगा मलब यह कोई guarantee नहीं है कि 0 होगा लेकिन हाँ यह guarantee है कि v बराबर अगर 0 हो जाए तो e बराबर definitely देखिए 0 होगा फिर देखिए जी एक surface होता है एक कहलाता है equipotential surface जब भी कभी हम लोग equipotential surface की बात करेंगे तो equipotential surface का मतलब होता है कि no work no work done no work done at equipotential surface equipotential surface equipotential surface पर charge को move करने के लिए भी किसी भी कारिये के आविशक्ता नहीं पड़ती equipotential surface का मतलब समझेगा देखे जहाँ पर जिसके हर एक पॉइंट पर voltage समान आता हो जाना जानी कि जिसके हर एक पॉइंट पर यानी कि potential is equal potential is equal at any point कुछ इस परकार से at any point equipotential surface यह होता है तो आजगल क्या trend है कि equipotential surface को गुसा देगा गए और examiner पूछेगा कि बताईए कितना यहां से यहां तक जाने में कितना कार यह हुआ तो आप कहेंगे कि there is no work at equipotential surface तो equipotential surface पे charge को मुह गरने में हम लोग कहेंगे कि there is no work there is no work तो यहां पर यह चीज़े आपको दिमाग में रखनी है electro-static simple तो अब बताईए electro-static कर सकते हैं कि नहीं जितने formula लिखाए है dalаки कर पाएँगे कि नहीं में electro-static कर पाएँगे कि नहीं अब बताईए बेसिक electrical engineering में जो electrustatic की कहानी है आप कर पाएँगे कि नहीं electro-static की कहानी को राई टेक बार जरा फड़ा पड़ से नजर मारो चार्ज करंट जीरो है ना चलिए जी ब्रेक बाद में दूँगा आपको न थुड़ा समय लंबे समय के बाद में ब्रेक देगे है ना ब्रेक तो सुबह पांस बजे दूँगा आपको यार गोरो कुमार जी चलिए आगे बढ़ते हैं देखे बिटा नेक्स चलते हैं बहुत ही बेसिक चीजों पर अब फड़ा भड़ से चैप्टर को देखे खतम करते हैं और चैप्टर है हमारा आज मैंने दोनों ऐसे चैप्टर पकड़े शुरुआत में जो आपको दिकत कर रहे थे नेक्स लेंनी चभी हमारा काफी अच्छे टॉपिक‍से एक रहता है चुमपकता हो मैंने बजनली जरूरी हमें ना मशीन पर चलेंगे तो मशीन हमें मैंने बेना कुछ भड़ने नहीं पड़ेगी तो इसलिए मैंने बेन खतम कर लेते हैं कि बिल्कुल आएगा मज़ा क्यों नहीं आएगा मेहनत कर रहे हो आप लोग हम लोग क्यों नहीं एंजॉय करेंगे बिल्कुल देरी ज़लते हैं चलो यहां पर लिखा दूँए जल्दी जल्दी से एक होता है नेचुरल मेगनेट कोई खतम नहीं हो जाती एक तम सुरू करते चीज़े ना एक बच्चे ने कुझ लिखा तो समय लगेगा खतम होने में चीजों को पढ़ते हुए आराम से चलिए देखें नेचुरल मेगनेट हम लोग को पता है कि जैसे कि मैगनेट जो अपना नेचर में फ्रियों को सवेलेबल है लाइक एफी 304 चलिए एक होती हमार रखते हैं temporary temporary č LIKE temporary मैगनेट क्या भाया Indigenous य यह क्या है इलेग्ट्रो मैगनेट ऑफटी टो हम अच्छी बनाते हैं किसे इस तरह कि जो बनीवी होंगी न कोबाल से एनिखिल से और सील को भी ले लो यह सारी हमारे क्या है पर्मनेट pued है अब आपको यह देखना है कि जब हम लोग बात करें कि दो मैगनेट के पोल है M1 है M2 है और यह किसी एक दूरी से देखे यहां पर अलग है तो हमें पता है कि आप डारेक्टली परपोर्पोर्सनल M1 M2 अपॉन में D स्क्वार राइट जी हमने क्या लिखना है M1 M2 अपॉन D स्क्वार ज्यादा कुछ दिमाग लगाने की आवशक पता नहीं है चलिए एलेक्ट्रो मैगनेट जैसे कि कोई बड़ी बबाल नहीं एलेक्ट्रो मैगनेट आपने सॉफ्ट आयरंड वगयर अपना बाइंडिंग करी अपना करेंड फ्लो कराया यहां से हो जाएगा अभी देखेंगे आगे तो आपको यह ध्यान देना है कि चिकर करेंगे चाहे वो किसी भी काटेगरी की मैगनेट हो कहीं से भी हो तो हमारी यही दो पोल है जो इंपोर्डन रोल प्ली करेंगे एक हमारा साउत है तो धुल मिला देखें यह भी चोटे चीपोइंट है याद रखेंगे शारी चीज़े दिमाग में गुसा लोपने औ अपना आरेक्ट करते हैं तो जब भी कोई चुंबक हम लोग रख देते हैं तो आप यह देखते होंगे कि कि चुंबक के पास में दूसरी चीज को टच भी नहीं कराना और वो सिधे क्या हां खीच लेता है तो यह ध्यान दीजेगा कि एक टर्म होता है magnetic field एक टर्म होता है magnetic field तो हम क्या लिखते हैं देखे area around a magnet in which it experience force of attraction and repulsion concept सारे आएंगे solenoid का भी आएगा है ना solenoid आएगा और ऐसे ऐसे formula आने वाले हैं real में जो ऐसे से में direct पूछें लेकिन पहले एक basic है ना उसे clear कर दूँ बहुत अच्छे चीज़े भाई तो यहां जाईए magnetic field तो हम क्या लिखते हैं कि area around a area around a magnet यानि किसी भी चुमबक के यह हमने कोई चुमबक रखी एक ऐसा छेत्र जहां पर यह किसी भी attraction and repulsion का एक अनुबाव कर सके है ना तो हम लोग यह कहते हैं कि यह जो यह चुमबक है देखो यह चुमबक बना दिया हमने right तो यह अपने चारो और जो छेत्र है यह हमारे लिए क्या कहलाएगा एक magnetic field कहलाएगा चलो बहुत अच्छी बाच है आगे बर चलिए देखे अब यही पर हम लोग देखेंगे flux क्या है तो हम लिखते हैं total number of total number of force line total number of force line which animates from north pole अभी हिंदी में बताऊंगा चिंता ना गरे from north pole and enter to the and enters to the south pole कहने का तात पर यह देखो क्या है कि वो total number of line जो north से निकलकर south पर जाती है उनकी जो total संख्या है वो हमारे लिए flex कहलाएगी unit कितनी बनेगी वैबर तो एक वैबर और लेड़ी आसके नहीं हसे यह एक वैबर बराबर 10 की power 8 force line कितनी lines भाई 10 की power 8 lines एक वैबर में एक वैबर कितने से बनेगा 10 की power 8 line और 10 की power 8 line को ही हम लोग क्या कहेंगे देखे Maxwell क्या कहेंगे Maxwell तो चुम्बक को न ढंग से समझते हुए चलना है चुम्बक को ढंग से समझते हुए चलना है एक तम तसल्ली से प्लीज कोई भी कोई भी फालतु की चीजों के चक्कर में ना पड़े या भी प्लीज एक एक चीज समझ आएगी लेकिन थोड़ा सा पेसेन्स रखो बब अब देखे ये तो हो गया magnetic field चार ओर का area ये हो गया देखो flux आप चलते हैं magnetic flux density magnetic flux density तो विद्यार्थ्यो magnetic flux density जब हम देखेंगे magnetic flux जब density हम लook बात करेंगे न तो हम कहेंगे कि बी बराबर flux अपान में क्या बोलो एरिया फ्लक्स अपॉन में एरिया तो युनिट कितनी वैबर पर मिटर स्क्वार तो आप कहेंगे गुरुजी वैबर पर एक वैबर पर मिटर स्क्वार को हम क्या कहें तो हम कहेंगे यह होगा देखें हमारा टेसला क्या होगा बेटा टेसला एक Weber per meter square को हम लोग किया लिखेंगे Tesla लिखेंगे लेकिन 1 Weber per centimeter square को हम Tesla नहीं लिखेंगे तो ये हो गया, देखें, हमारा magnetic flux density अब देखें जी, आपको magnetic flux density जो हमने B लिखा नेक्स चलते हैं, यहीं पर देखिलो magnetic field intensity magnetic field intensity तो intensity एच बराबर सुत्र होता है एनाई अपॉन में एल तो बिटा इसकी यूनिट भी याद रखो कितनी देखो अभी बड़े अच्छे एक बच्चे ने मुझे सोलेनोड कहा ना सोलेनोड से आगे चलेंगे टोरोड पोरोड सब को करेंगे यहां तो क्या होगा एंप्यार टार्न पर मीटर क्या होगा एंटेंसिटी एंप्यार टान पर मीटर अब देखते हैं अगया जी है टेंट की प्रावर लिखा तो दिया यार सब चीजे मिलेंगे आपको सारी चीजे पूर्ड पर लिखें अरो तेरा इसक्रीन सोट दिलनोगा पहले चीजों को ना बोज मत समझो च अभी ना चीजों को समझने के लिए एक मजे करते हुए पढ़ो चीजों को चलिए अब देखते हैं यहीं से आगे बढ़ते हैं एक टर्म आता है परमेबिलीटी सजा सजा के लिखना देखो अपनी कोपी में बढ़ जासे बाद में जो क्विक रिवाइज करो ना तो एक ए किसी भी मेटेरियल की मेगनेटिक फ्लक्स को सेट अप कराने की एक एबिलीटी तो हम लोग क्या लिखेंगे इसमें एबिलीटी ऑफे मेटेरियल एबिलीटी ऑफे मेटेरियल तू सेट अपे तू सेट अपे मेगनेटिक फिल्ड मेगनेटिक फिल्ड राइड जी यह है कि इसमें न इलेक्टिकल क्वांटिटी कौन से तो याद रखेगा जैसे कि हम चले कंड़क्टिविटी कंड़क्टिविटी मतलब होता है किसी भी कंड़क्टर में धारा को फ्लो कराने के लिए कि यहाँ पर क्या है मैगनेटीक फ्लक्स को सेटब करादी तो पर मेइबिलिटी को हम देखे क्या लिएatas क्या लिए याद रखने के लिए यह किस की तरह काम कर रही है ऑलकिस की तरह काम कर से एimana क्ड़क्टिविटी वैसे यहां permeability राइट जी तो जब भी हम लोग B और यहां देखू H में संबंद देखेंगे तो B बराबर संबंद होगा μू नॉट मू आर और H B बराबर मू नॉट मू आर H तो मू नॉट हवा की permeability जो होती है 4π 10 की पावर माइनस 7 कितनी होती है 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 लेकिन मातर इससे काम नहीं चलेगा और भी देखेंगे मू आर रिलेटिव होती है मू आर रिलेटिव परमेविलिटी है तो याद रखेंगे इसके कोई यूनिट नहीं होती नो यूनिट इसके कोई यूनिट नहीं होती अब देखें जी एक absolute permeability होती है मू बराबर मू नॉट मू आर है ना तो एक बार बच्चे से पूछा ये और वो कह रहा नो यूनिट आरे भाई relative की यूनिट नहीं होती इसके यूनिट हम लोग क्या लिखते हैं henry पर meter लेकिन देखें दी कुछ अलग भी चलना होता है कुछ अलग भी देखना होता है तो आगे बढ़ते हैं हमने क्या यहां लिखा है बी बराबर म्यू एच राइट ना तो कहानी है म्यू बराबर म्यू बराबर बी अपॉन एच राइट बी की यूनिट लिखो कितना वैबर पर meter square ओके यहां यूनिट लिखो ampere turn पर meter राइट जी ampere turn पर meter अब देखो यहां से यह cancel तो म्यू बराबर वैबर पर ampere turn और meter तो बेटा अब चीजों को थोड़ा सा अच्छे वे में करना पड़ीगा यह भी हो सकता यार आपको हैंडरी पर meter के चक्कर में ना रखे एक्जामनर यह पूछ ले तो बेटा ए एक हैंडरी या हैंडरी पर meter किसके तुल्ले बनेगा अरे यार बच्चा सोचेगा यह क्या दे दिया रहे भाईया परमेबिलिटी दिया है आपको यूनेट काई पूछा है तो वैबर पर ampere turn और meter तो यहां से भी आपको देखे यह याद करना है हमने क्या गया म्यू सकते ही कि नहीं कि बढ़ा यह कर सकते हैंगे नहीं आप लोग हो जाएगा हैंडरी पर मिटर तो बहुत बढ़िया यहां बताईए कि यह चीज आएगी कि नहीं एक्जाम में अगर आएगी तो बैठके नहीं देखेंगे फटा पट उड़ा देंगे इससे चलिए आगे बढ़े क्या हो गया यह हो गया यह यह सो नो भी बोलते यार तुम लोग कहां भाग जाते हो यह यह हुई ना बात चलिए आगे चलते हैं आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं देखें बेटा इतने ultimate formula है कि solenoid है ना जिससे बच्चे डरते थे और solenoid से आगे भी चलेंगे आज मैंने कहा तो आज तो टोरोइड वगरा सब को उड़ाना है आज solenoid पर नहीं छूड़ेंगे तो देखेंगा यह हो गया अब हम लोग जो basic नियम है हाँ दूसरा भी होगा बिल्कुल बताएंगे क्या दिक्कत है दूसरा भी होगा सब आएगा है ने चलो जी अब जो छोटे-छोटे से नियम है उनको निप्टा लेते हैं देखें एक होता है राइट हैंड रूल एक राइट हैंड रूल हमारा फ्लेमिंग का भी होता है और एक हमारा राइट हैंड रूल वैसे भी होता है तो राइट हैंड रूल का मतलब यह कहा गया है यह कहा गया है कि यदि किसी भी कंड़क्टर को यह देखो भाई न तुरंत एक दम आ जाएग अगर कहा गया है कि किसी भी conductor को अगर हम अब ऐसे पकड़ते हैं तो इसमें अगर ये धारा की दिशा में होता है हमारा थम तो जो उंगलिया है वो magnetic field की direction को enclosed करती है तो ये होता है देखे right hand rule जैसे कि हमें ये दिखाया गया है कि कोई conductor है किसी conductor को हमने देखे ऐसे पकड़ लिया तो इसमें अगर ये धारा की दिशा है तो magnetic field की जो direction है ये देखे magnetic field की direction यानि कि इसमें ये दिखाएंगे कैसे include ऐसे कर रही है तो ये होगे देखे right hand rule अगर हम लोग देखो यहाँ चलो अगर हम लोग ये देखते हैं कि इसमें धारा इस तरफ है तो इसमें धारा क्या है देखे इस तरफ है तो इसमें धारा जब ये इस तरफ है नीचे की तरफ है तो कहें ये देखे ऐसे direction में ये include करेगी यानि कि हमेशा याद रखेंगे कि कि यदि किसी conductor में बस इनको बना के देख लेंगे खतम का नहीं यदि किसी conductor को हम लोग ऐसे पकड़ रहे हैं यह definitely आप को कि इसको रूल से भी ले सकते हो कोई बात नहीं है इससे भी समझ सकते हैं है ना इससे भी समझ सकते हैं लेकिन right hand rule भी का गया है यानि कि यह हमने तो और कि screw rule देखें क्या होता है nut bolt tight करने तो आते ही होंगे तो nut bolt ऐसे ऐसे से यह ऐसे tight कर दिया तो एक दरस आते हैं dot और एक दरस आएंगे हम लोग cross और dot प्लीज देखें मशीन को समझना होगा तो इनको पकड़ना होगा समझना होगा तो यह हमने यह क्या बनाया यहां ध्यान से देखना है यह हमने देखें अगर हम लोग इसे नट को ऐसे tight कर रहें ऐसे हम लोग tight कर रहें तो जैसे जैसे गुमे का अंदर की दरब जा रहाएं कि नहीं तो यहां पर magnetic field यह दिखा दिया हमने देखें क्लोग वाइज और डॉट पर किस तरह का बना दे एंटिक लोग वाइज है ना डॉट पर किस तरह का बना दे गए एंटिक लोग वाइज right अब देखें तो यह एससे में आ चुबा कि क्रोस का मतलब क्या है तो इसका मतलब देखें इन करना और इसका मतलब है बाहर आना चलिए जी अगर हम लोग flaming के right hand rule और left hand rule बना लें तो जो यह अंगूठा है ना यह पहली उंगली यह दूसरे उंगली है ना बाकी भी उंग यह है तो यह है देखें left hand rule यह क्या है देखें left hand rule तो यह अगर हम लोग कहें यह क्या बताएगा फोर्स एमोशन यह क्या बताएगा हम लोग देख रहे हैं यह right hand rule तो यह क्या बताएगा देखें पहली first finger magnetic field और यह बताएगा देखें induced EMF बताओ सबको पताएगी नहीं एक भी बच्चा मुझे यह नहीं बोल सकता कि सर आपने कुछ भी चीज छुड़वाई है एक एक चीज आएगा तो यहाँ पर देखो जी अगर हम लोग अब left hand rule क के बात कर ले तो left hand rule हमें पता है कि यह आगया जी पहले उंगली यह देखो जी दूसरे उंगली तो यह बताएगा क्या mechanical force की दिसा यह बताएगा magnetic field यह बताएगा magnetic field और बिटा यह आ जाएगा देखें इसमें current की direction यह क्या है current तो generally right hand rule किसके लिए बिटा जनरेटर के एक जनरेटर के लिए बनाएंगे और एक हम लोग किस के लिए बनाएंगे जनरेटर के लिए एक बना दिया हम लोगों ने देखिए मोटर के लिए चले क्या आगे बढ़ सकते हैं चलिए आगे बिल्कुल बढ़ सकते हैं स्क्रीन सोट रे लीजिए फिर हम लोग आगे चलेंगे स्क्रीन सोट रे लीजिए प्लेज सभी लोग स्क्रीन सोट ले लीजिए हाँ हाँ एक वैबर बराबर 10 की पावर 8 मैक्सवेल लिखा है बिटा मैंने 10 की पावर 8 चलिए चलिए very good चलिए तो यह होगे देखे फर्मेबिलिटी और यह बेसिक चीजे न इनका जिगर हो गया अब आपको चलना है ध्यान देना है कि हम कुछ ऐसे नियम सीखते हैं जैसे की MPR Law और वो नियम सीखने के बाद में तब हम लोग और बेसिक की तरफ चलेंगे अलग-अलग से काफी अच्छा टॉपिक है और काफी लेंधी भी है बहुत दुनिया बर की चीज़े यहां से important है और magnetism से देखे S.S.C. ने magnetism को अलग से syllabus में mention किया होता है तो यहां से हर परकार से चीजों को करना हमारी प्रात्मिकता है हमारी जिम्मेदारी है तो यहां पर आप लोग को देखे अच्छे से पता है है ना मुझे नहीं लगता किसी को लिखवाने के बिज़रत थी यह चीज़ लेकिन मैं एक भी चीज़ को छुड़वाँगा नहीं सब चीज़े करूँगा ferromagnetic material का मतलब है जिसमें magnetism बहुत अच्छा हो यानि कि relative permeability very high पाँजार दोजार ऐसे कुछ हो relative permeability बहुत हाई हो ferromagnetic का मतलब ही चुमबक्तो material से होता है जैसे कि हम लोग कहेंगे जैसे कि मैंने लिखाया भी था कोबाल्ट है निखिल है यह सारे हमारे steel यह सारे हमारे किसमें आते देखे ferromagnetic material एक होता है paramagnetic paramagnetic material paramagnetic material की अगर हम बात करते हैं तो μू आर है वो हम लोग कहते हैं slightly slightly greater than one slightly greater than one हलका सा बढ़ा यानि कि यह बहुत ज़्यादा आकर्षित परतिकर्षित नहीं करता यह बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा अट्रेक्ट नहीं कर सकता है तो जैसे कि हम लोग एक basic सा नियम रखें aluminium को ले सकते हैं platinum ले सकते हैं यह हमारे basic से चीजें देखें यह हमारे किस्ट में आ गया paramagnetic एक आता है देखें डाया जब हम लोग डाया magnetic की बात करेंगे तो डाया magnetic मे याद रखना है कि यह हमें किस्से कम मिलती है less than one यह चुमबक तो material बिलकुल भी नहीं है तो जैसे carbon, silver, copper यह जनरली हमारे इस तरह के material ही मान जाते हैं क्या डाया magnetic यह हमारे इस तरह के carbon, silver, copper यह सब हमारे डाया magnetic मे ही आते हैं फिर ध्यान से देखना है कि एक होते हैं हमारे ferrets material यह वैसे तो देखे magnet material ही होते हैं यह magnetic material ही है लेकिन याद करेंगे देखे non conducting behavior के होते हैं non conducting behavior के होते हैं non conducting behavior के होते हैं magnetic material non conducting behavior के होते हैं राइट जी तो ferret core यानि कि आपको answer करना है नॉन कंड़क्टिंग मतलब की हाई रजिस्टेंस अल्लेड आसके ने से तो यह क्या होगे देखे फैरेट राइड जे तो यह दिमाग में रखना है देखे फैरो पैरा डाया फैरेट इन में से कुछ ना कुछ देखे पेपर में पंता है नेक्स चलेंगे देखे एंपियर ल है कि यदि हमने कोई कंड़क्टर लिया है राइड जी हमने कोई कंड़क्टर ले लिया जिस कंड़क्टर से देखे धारा बह रही है और इस कंड़क्टर से यह धारा बह रही है और हमने यह लिया है कि मैगनेडिक फिल्ड यह देखे यह हमने ले लिया कि आर है और इस किसी भी फॉर्म में लेख सकते हों तो एंपियर का नेयम यहां देता है कि वी spiritual बेल what यह बार यह भी कहा यहां बहstव कि कई बार यह भी हम लोग लिखते हैं यहां पर इसका मतलब है closed surface बस यह जो यह लिखा है ना closed surface तो कहीं बार विद्यारती हो HDL mu naught को b के नीचे लियाओ आपको साथ दियाद होगा देखो b वराबर mu naught mu r h तो b upon mu का मतलब क्या है intensity है तो अगर मैं यहाँ पर mu ना लिख रहा हूँ तो मैं simple क्या करूंगा देखे current i है right तो अगर मैं एक conductor के लिए लिख रहा हूँ तो यहाँ n होता है और यदि यह turn है यदि मैं turn की बात कर लूँ यहाँ पर n turn है यह turn यहाँ पर n है तो हम क्या लिख देंगे देखे hdl बराबर यहां क्या जाएंगे देखे n turn के लिए n आई तो पेपर के लिए प्लीज एक तो यह याद होना चाहिए और एक यह यह हमारा होता है यह क्या है हमारा यह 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 दिमाग में रखेंगे जैसे हम लोग रिलेटिव पर्मेविलिटी यह करते आएं यह बहुत इंपोर्डेंट रहेंगी यह इंप nya यह दिमाग में रखेंगे अब देखेंगए जी एन य्पॉन ल अब देखो आज चलेंगे हम लोग यह फोन ल वाली कहानी पर भी हम लोग विलकुल चलेंगे विलकुल बायो syवर्ट लो तो आपको तो याद जनरल मोडिफिकेशन ओफ एम्पियर्स लो जनरल मोडिफिकेशन ओफ एम्पियर्स लो यह देख रहा है मैं हम क्या लिख रहे हैं देखे जनरल मोडिफिकेशन ओफ एम्पियर्स लो तो यहां ध्यान देना है कि अगर हमने कोई कंडक्टर यहां लिया है राइट जी कोई धारा चल रही है देखे आई हमने यहाँ पर एक च्छोटा सा section काटा बेटा डियल हमने च्छोटा section डियल काटा यह point है देखे P यह ले लिया देखे हमने आ रहा है और यह angle बना रहा है देखे ठीटा अगर बाईो 7 लो आता है तो सबसे पहली चॉइस होती है विद्यार जिए और लेड़ी आस्टिन SSCJ क्या होता है कि बायो सेवर्ट लो क्या है तो इसे जनरल मोडिफिकेशन ओफ इसे जनरल मोडिफिकेशन ओफ एम्पियर्स लो अगर एक बच्चे कह रहा है कि परिभासा क्या होती है तो यहां आजाई है बराबर देखे इसकी छोटी से एक लाइन लिख रहा हूं मैं intensity in a closed surface is equal to total current enclosed by surface यह इसकी छोटा सा definition लिख लो बायो सेवट लो तो बायो सेवट लो में अगर मैं B के हिसाब से लिख रहा हूँ या तो मैं density के हिसाब से चलूँगा बेटा मैंने कहा ना आप सब चीज़े आ जाएंगे लेकिन प्लीज थोड़ा सा patience रखिएगा अभी हम लोग बायो सेवट लो पर चल रहे हैं परमेंस भी आएगा रिलक्तिविटी भी आएगी सारी चीज़े आएगे तो यहाँ पर हम लोग जब डी बी को या तो डी बी के टम्स में लिखेंगे या डी एच के टम्स में लिखेंगे तो डारेक्ली परपोस्नल टू आई अब ही मैंने मूँ नहीं लिखा मैंने डारेक्ली परपोस्नल लिखा आई डी एल साइन ठीटा अपॉन में आर इसक्वार आपको यह के लिएर कर दूं कि जो हमने यह डी बी लिखा है क्योंकि हमने मूँ नहीं लिखाया अगर मूँ लिखते तो फिर हम लोग डी एच यह अगर मैं डी एच लिखूंगा क्योंकि परपोस्नल है तो आई डी एल साइन ठीटा पॉन में आर इसक्वार यह इतना इंपोर्टेंट है आपको डारेक्ली पूछा जाता है कि बायो सेवर्ट लो के अनुसार बताएं इंटेंसिटी किसके डारेक्ली परपोस्नल है आप क् सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट बनता है कि सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट बनता है यहां बेटा मैं हिंदी में बोल रहा हूं मैं अब इसमें बताओ क्या बताओ बायो सेवर्ट को हिंदी अंगरेजी में वही तो बोलेंगे आईडीयल साइन ठीटा पॉन र स्कॉार चलो जी यहां हो गया यह लिखा सभी ने अब देखे आपको छोटी छोटी सी 5 चीज़े बता रहा हूं बाकि आपकी च्छाप करते हो नहीं करते हो लेकिन बहुत ही माइनर माइनर सी छोटी-छोटी चीज़े बता रहा हूं आपक होगी ना अरे भाई कम से कम अध्यापक अगर खड़ा है और वह एफट कर रहा है या हम लोग पढ़ा रहे हैं तो कम से होने लग जाता है तो मैगनेटेजम लूज होने के कारण क्या है तापमान बढ़ा दीजिए तो एक टेंप्रेचर लिखानी वालों है क्योई टेंप्रेचर यार कि जिस पर कोई भी मेटीरियल आकर आपको रेंज भी नहीं पूछता यार आपको बहुत बेसिक पूछेगा ए आप देखो जे कितने बड़िया चीजे सुरू करते हैं अगर हमें कोई भी ऐसे एक कंडॉक्टर से हमने लूब बनाई यह दिया है हमें आई यह दिया है देखे आई ठीक है और यहा से ये दे दिया देखे बेटा क्या आर ये दिया है आर तो अगर हम लोग यहाँ इसके point पर किसी भी बिंदू पर हम लोग density लिखेंगे तो B बराबर mu not I upon 2 ये देखें कितना आर तो क्या लिखेंगे देखें हम लोग 2 आर बेटा ये वो चीजे हैं ना कि बच्चा ये ढूणता रह जाता है पेपर में कि आ कहां से गया अब इसे दूसरे तरीके से लिखें हमने क्या लिया है देखें अभी सिर्फ हमने ये दिखाया है कि यदि हमने कोई एक single coil को हम लोग ऐसे लिखें और हमने ये कहा अभी कि देखें ये हमने और रेडियास कितना है आर है हमें इस बिंदू पर बे लिखना है तो सुत्र होगा देखें ये अब दूसरा पॉइंट देखो यदि हम ये कहें ठीक है जी जाका लिखे रर जा रहे हो तुम लोग चले देखें यदि कोई कंड़क्टर यहां पर ये है कोई कंड़क्टर कितना करन चल रहा है और यहां से किसी एक पॉइंट है देखें पी और पी से जो दूरी है वो दे दी आपको देखो ए ये क्या है देखें ए तो यहां पर हम लूग लिखेंगे अगर यह density हम दे रहे हैं तो μू नॉट आई अपॉन टू पाई ए क्या हो जाएगी देखे मू नॉट आई अपॉन टू पाई ए सिंपल फॉर्मूला यह अपना है क्या हो गया देखे बी बराबर बी बराबर देखे क्या हो गया मू नॉट आई अपॉन में टू पाई ए क्या हो गया देखे यह जाइड जी यह हो गया देखे हमारा formula number दो अब चलिए जी third formula पर देखते हैं third formula क्या है धेखे थार्ड formula में यह दिमार्ट में रखना है कि कहीं भी देखे ये current बहरा आए इसमें आए इस तरह से इसमें current चल रहा है और हमने यहाँ यह point P ले लिया और point P पर यह हमने लिखा X है और यहाँ से जो दूरी है वो दूरी हमने ले लिखे कि R है यह दूरी हम लोगो ने ले लिया R है और इसमें जो radius यह क्या है अगर आपको एक्जाम में यह बना के दे दे और कहें कि B लिख दो कहां पर यहाँ point P पर अरे भाई आपको घूमना नहीं है तो यहाँ इसके लिए आप भी कहेंगे कि B बराबर mu naught I A square upon में 2 A square प्लस में X square गी पावर 3 बटे 2 बताए बड़ा आजीव सा formula है कि नहीं आपको derivation पर जाना ही नहीं अगर बेटा आपको यह पूछ रहा है तो आप सिधे formula लगाएंगे अब तक जो density आप लोग सिर्फ क्या पढ़ते हैं 5 upon A या H इसको देखो B upon mu naught यही तो H है बेटा I upon 2R यही H है भाई यही हम लोग जो सीखते आए हैं ना देखो कुछ अलग नहीं है मेरे बच्चो H बराबर I एक टन के एक तार के लिए I अगर मैं कहीं सारों के बात करता N तो यही तो 2 upon R है यह अलग नहीं है A 2 upon R लिख लो या फिर A लिख लो जो आपकी मर्जी है यह आपके पास में थोड़ा कम चांसिज रहेगा यदि हम किसी point P पर कहें किसके terms में कह रहे है हम लोग A के terms में यानि इसके radius के terms में इसकी state दूरी के terms में है ना और इसके देखे यह हमारे क्या है R के terms में यानि इसकी surface angle के terms में यह होगा हमारा mu note 2A square plus A square 3 by 2 अब चलते हैं नमबर 4 पर नमबर 4 पर बड़ा अच्छा चीज है देखे हम बात कर रहे हैं किसी एक solenoid यह है देखे कोई solenoid है यह देखे बेटा कोई solenoid बना हुआ है solenoid तो solenoid में जो B के लिए formula लगता है वो होता है B बराबर mu note अगर एक है तो छोड़ दीजिए यदि N के लिए N number of turn है N I बताओ अगर मात्र यह formula देखकर गए हो B बराबर mu note N I देखकर गए हो तो आपको mu note दे दिया आपको N दे दिया आपको I दे दिया तुरंत आपने यह लगा दिया यह formula second में answer करोगे second में आपको बेटा यह हर बार यही सुत्र नहीं जाना आपको होगे यह क्या है solenoid यह क्या है solenoid के case में mu note दे रहा है mu note नहीं भी देगा तो हम ले लेंगे right ना कोई material दे देगा कि यह तो मैंने हवाली है अगर मैं यहाँ पर कहता कि कोई इतने relative permeability वाली material को लिया है तो B बराबर mu note mu r ni नमर पांच पर यह होता है बेटा solenoid एक होता है toroid यह देखो toroid का मतलब क्या है आप यह समझ लो यह है तो इस पर हमने इस way में देखो यह कर दी हमने binding यह हम लोगोंने binding करी है अब binding में जो turn है यह कितना ले लिया आपने r ले लो यह कितना है देखे i है तो b बराबर formula अलग ने लगेगा mu naught n i तो solenoid और toroid के लिए सुत्र हमारे जो density के है वो same आएगा अगर यही h है ना तो h कोई अलग विमारी नहीं है सीदे का मतलब h का मतलब n और i होगा और कुछ नहीं क्योंकि b आप और mu naught हमारा सीदे h आएगा पांच सुत्र अलग अलग है पांच सुत्र यह अलग अलग है किसके लिए अलग अलग केस यह आपके पास आएगा नहीं यह मैं बता रहा हूँ आपको यह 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 और यह खासम खास है बस आगे बढ़ाओ राइट जी आगे चलते हैं अभी क्या करना प्रेक का अभी तुम लोग तुम जवान हो तंद्रूस्त हो बिल्कुल आता है भाई बिल्कुल आता है ससी में आ चुक है इसलिए याद है मुझे टोरोड बॉरोड आगे बढ़ें क्या आगे चलें इजाज़त हो आप लोग की तो आगे चलें अरे ब्रेक के बाद आलस से भी तो आएगा तुम लोग को हैं तो कहानी सिंपल है मौनी जी इस्वर का दिया कभी अल्प नहीं होता जो टूट जाए वो संकल्प नहीं होता हाल को लक्से से दूर नहीं रखना मेरे दोस्त वा जी वा यार क्या दिल जीट ला हो नुए क्योंकि जीत का कोई विकल्प नहीं होता चलीए ये ओगे देखिं हमारी एक जो बेसिक कहानी थी चलिएज विद्यार्थियों आगे चलते हैं तो बताइए ये सब चीज़े याद हो गई कि नहीं अब तो नहीं गलती होंगी अब तो नहीं गलतियां होंगे सब बेसिक चीज़े हो गई चलिए जी आगे बढ़ेंगे कि हम लोग electrical quantity और यहां पर magnetic quantity को कैसे समझेंगे एक सवाल आपका वहां से भी पक्का करवा देते हैं एक सवाल यहां से भी पक्का करवा देते हैं यार मैंने पहले छमा मांग ली कि मैं भूल जाता हूं इस क्रेंशोट के लिए यार उस चीज के लिए माप कर दिया करो आजो माफी माफी कुछ नहीं माग रहा अब लोगों वासिरवात दे सकता हूं बस वो तो तुम्हारा मन रखने के लिए बोल देता हूं मैं चलो देखिए बेटा इस तरफ ले लेते हैं electrical quantity एक एक सवाल को जोड़के चलेंगे electrical quantity चलिए जी electrical quantity और यहां लगते हैं देखिए magnetic quantity ये होगे देखो magnetic quantity बस समझो magnetic सर की पूरा ये quantity परते ही अच्छा एग चीज़ और है जब हम लोग देखे फैरो फैरो मेंगनेटिक बैरा मेंगनेटिक में बदल जाता है याद रखना है है अना लोग तंपमान की बात करेंगे आ हैं हम लोग बात करेंगे temperature बढ़ा रहे हैं तो magnetism खोता चला जाएगा चुम्बक को उपर से उचाएसी गिराने से भी हो जाता है तो electrical quantity में सबसे पहले यहां चलते हैं हम लोग देखो current राइड जी यहां जैसे current है वैसे यहां पर क्या है यह flux है जैसे यहां पर empf है वैसे ही देखो जहां पर mmf है क्या वोलो आई ampere turn, राइड जी, यहाँ पर चलते हैं, जैसे यहाँ पर resistance है, क्या है विध्यार्तिवीओ यहाँ resistance है, वैसे ही यहाँ पर देखो, reluctance है, क्या है, reluctance है अब जैसे की हमने resistance कहा, resistance हमारा किसको? current को oppose करेगा तो magnetic flux किसको करेगा? reluctance किसको? magnetic flux को तो reluctance बराबर S बराबर Ni upon में देखो 5 कितना हो गया ampere turn पर ampere turn पर Weber साथ में S का अलग से formula भी लिख लेते हैं 1 upon mu L upon A राइट जी ये भी formula important है अभी बात करेंगे unit वगरा कि काफी कुछ चीजिए अभी सिर्फ equal देखो क्या क्या है जैसे यहाँ पर जैसे यहाँ पर ओम का नियम होता है EMF बराबर राइट ना ओम का नियम क्या है EMF बराबर I into R वैसे ही ओम का नियम यहाँ पर होता है ये नमबर 1, ये नमबर 2, नमबर 3, नमबर 4 ये एक है ये दूसरा है ये तीसरा है तो ohm का नियाम ohms low यहाँ पर होगा आपका क्या बला mmf बराबर flux into reluctance क्या flux into reluctance यह आ जाएगा देखिए आपका mmf राइट जी अब देखिए बिटा जैसे यहाँ पर conductivity नमबर पांच पर जैसे हमारे यहाँ एक चीज़ देखिए conductivity वैसे ही यहाँ पर बनीगा बिटा परमेबिलीटी अपने दिमाग में छाब लोई चीज़े न एक्जाम रंड भी सोचे कि यार किन बहादुर बच्चों से पाला पड़ी है यह conductivity बोले तो यहाँ पर आ गया परमेबिलीटी यहाँ पर चलेंगे नमबर छे पर यहाँ क्या है resistivity यहाँ क्या हो गया resistivity तो बिटा यहाँ पर क्या बन गया देखो यह resistivity इस तरफ क्या होगा देखिए क्या होगा रिलाक्टिवीटी यारी कि जो resistivity किसी material की वो प्रोपर्टि जो करेंड का अपूज करेगा तो यहाँ भी एक प्रोपर्टि जो magnetic flux का पोजए प्रोपर्टि यहाँ पर आ जाओ देखो यहां क्या कंड़क्टेंस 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 किसका रैसिप्रोकल एक बटे रजिस्टेंस कंड़क्टेंस करेंट के फ्लोगों रोके गा और यह कहेगा करेंट के फ्लोगों जा भाई तू निकल जा राइड ना यह हो गया देखें यहां पर साथ आट वो इक सेवन यहां प हर एक चीज पर आपको सवाल मिलते आए हैं ऐसा नहीं है कि इस बार ही सवाल मिलेंगे पुराने एक्जाम में भी अगर आप देखेंगे तो सवाल आए हैं मिलते हुए चले हैं सवाल राइट जे दिमाग में आगी अब देखो रिलक्टेंस का ओपरेशन करते हैं थोड़ा सा रिलक्टेंस मिला हमें बढ़या बात है वन अपॉन मियू अलपोने बड़ा सुंदर फॉर्मूला हैं तो यहाँ ज़्याँ देंगे स बराबर वन अपॉन हेनरी पर मीटर तो मीटर उपर लिख लेंगे इसकी यूनिट क्या है मिटर, एक एक उनिट मिटर स्कॉर से ये कैस तो unit क्या देखे one upon Henry विद्यार्थियो S का मतलब किस्षय है one upon Henry से यानि reluctance की unit one upon Henry भी होगी तो अगर आपको ये कह रहा है कि ampere turn per Weber किसके बराबर है तो आप लिख सकते है one upon Henry के बराबर है या आपको ये भी दे सकता है examiner Henry inverse के बराबर है तो exam done नए सवाल कहां से लाएगा इनी में से कुछ ना कुछ खिचडी पगेगी फिर देखेंगे हम लग बात करेंगे permence की राइट ना हम बात करेंगे देखे permence तो permence होता है one upon reluctance तो one upon reluctance बोले तो mu a upon l तो permence की unit या तो आप लिखते हो weber पर ampere done क्या हमेशा याद रखना है कि examiner कुछ भी creative चीज़े इनी में से कहां नहीं पगाएगा क्या बनेगी henry यह ssc में already देखे आ चुका है ampere turn per weber यह हमारा henry inverse है और यहां क्या है देखे henry next चलते हैं अगर examiner यह कह रहा है कि s बराबर one upon mu all upon a है ना आप एक बात बताईए कि आप एक सुत्र पढ़ते हो बेटा यहां r बराबर row all upon a यार यह क्या है रजिस्टिविटी ना रजिस्टिविटी ओके तो आपको याद है कि से मैं सुत्र में one upon इसे मैं सुत्र में one upon conductivity भी तो लिख सकता था राय ना वन upon conductivity तो one upon conductivity का मतलब क्या है रजिस्टिविटी तो यहां पर यही है one upon म्यू का मतलब है विद्धार्थियों रिलक्टिविटी सावास रिलक्टिविटी वन अपन म्यू डिनोट दा रिलक्टिविटी अब देखना रिलक्टिविटी की यूनिट क्या है तो रिलक्टिविटी की यूनिट उल्टा क्या नहीं कि हैंडी पर मिटर नहीं मिटर पर हैं स 270 री 터 फर हेंडरी इस क्रिंस ओट ले लो और आगे चलते हैं है था है यकषक्र स्क्रिंस ओटली जै आगे चलते हैं बिलकुल यह देख जलजी ने दुआ उठा धिया बिलकुल dimension सब लिख दिया बहुत अच्छी बात हैं बहुत अच्छी वारी गुड वारी गुड अज сбh भी और जानदार भीए हो हो चले कि आगे बढ़ सकते हैं क्या है रिलक्टिविटी वेरी गुड वैरी गुड घुड इस रीन बिल्कुल बिल्कुल बिना किये जय जय कार नहीं होती कोसिस करने वालों की कभी हार नहीं होती बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया इंपिडेंस इंपिडेंस कहां से आगया बे सैतान बालक इंपिडेंस एसी में आएगा अभी यह मैगन सब्सक्राइब करेंगे बाद में आगे बढ़ेंगे बाद में चलेंगे यार कराते रहते हूं आपको तो उसमें ज्यादा समय नहीं सब्सक्राइब करेंगे हम लोग ना अभी टूपोर नेटवर्क आएगा थोड़ा ट्रांजेंट लापला सब चीजे बताओंगा यहां तो यह मानगे जलो कि चार घंटे की क्लास में बेसिक हमारा बड़ा अच्छा उड़ जाएगा कोई दिक्कत नहीं है लेकिन पूरा करना है इस मैराथन में रिवीजन छोड़ना कुछ नहीं पूरा करना है चलो नेक्स आगे बढ़ते हैं तो यह कुछ बहुत ही बेसिक बेसिक जो चीजे हैं वो हम लोगों ने यहां पर नोट कर लिया अब जैसे यह सभी विद्यारतियों को पता है कि अगर मैं यह कह रहा हूँ कि यहां यह जो लेंध है वो एल है है ना वेलोसिटी वी है और यह किसी भी मेगनेडिक फिल्ड में प्लेस्ट है तो भाई या उस पर जो फोर्स होगा वह होता है वराबर बिया एल साइन ठीटा बहुत ही बेसिक सुत्र है रहे ना वराबर बिया एल साइन ठीटा फिर याद्र करेंगे BIL इसके लंबाई ये होगी density B है BIL sin theta ये हो गया देखे Newton पे है अब आप लोग को ये धियान देना है कि जब हम लोग equivalent की बात कर रहे है एक तरफ electrical एक तरफ हम लोगोंने mechanical तो अब हम सक्षम है चीजों को और ज़्यादा आगे लेकर चलने के लिए तो क्या विद्यार की हो जैसे हम लोग resistance को स्रीज में लेकर चलते हैं ध्यान दीजिएगा resistance को हम लोग स्रीज में लेकर कैसे चलते हैं हम क्या लिखते हैं R equivalent बराबर R1 प्लस R2 प्लस R3 ये लेते हैं यानि कि स्रीज का मतलब हम क्या समझते हैं हम यही तो कहते हैं कि current होगा वो same होगा स्रीज का मतलब हम क्या कहेंगे कि current जो होगा वो same बहेगा यही तो करते हैं हम लोग स्रीज का मतलब कि resistance स्रीज का मतलब है current सेम होगा R equivalent R1 plus R2 plus R3 लगेगा सेम ऐसी ही अगर हम लोग magnetic circuit में अगर हम लोग magnetic circuit को ये कहें कि देखे ये series connection है तो series का मतलब होगा जो flux phi है ना वो सेम होना flux phi सेम होना और reluctance S equivalent वराबर S1 plus S2 plus S3 ये तो आपको ये इसलिए लिखाना चाहा मैंने देखे आपको ये समझना है दो अलग-अलग चीजों को विद्यारतियों यहां पर introduce करना चाहेंगे देखे यहां कोई भी जब हम magnetic circuit की बात कर रहे हैं ये मालो कि बाकि magnetic circuit नहीं basic का ये थोड़ा machine की जड़े है ना उन पर बात हो रही है basic है जो उन पर बात हो रही है तो हम जब बात करते हैं कि भी या magnetic circuit है हमने यहां current को flow कराया current को flow कराएंगे तो भी या magnetism होगा यानि कि flux 5 देखे यहां हो गया तो हमने यह कहा कि देखे जी इसमें flux 5 set up हो गया तो यहां जहां flux 5 ये इतना देखे यह radius यह diameter यह चलता आ रहा था आपको यह समझना है कि कुछ खोगला pipe था उसमें magnetic flux बेटा यह चलता हुआ अब ना आया तो देखे magnetic flux same ही रहा लेकिन यह हमने air gap दे रखा है air gap तो air gap में जो effective cross section area है magnetic field line का वो बढ़ जाता है तो effective cross section area का बढ़ जाना ही क्या कहलाता है fringing कहलाता है क्या कहलाता है fringing कहलाता है तो आप क्या कहेंगे कि effective cross section area बढ़ जाना किसके लिए magnetic flux का क्या कहलाएगा fringing अब देखते हैं कि air gap introduce कराने से क्या होगा तो air gap यह S.S.C. में आ चुका है कि it increased the saturation level it increased the saturation level यह saturation level को बेटा increase कर देगा यह it increased the saturation level क्या air gap तो fringing की परिभासा छोटी सी परिभासा कहीं बार एक्जाम में दे सकता है तो आपको ध्यान रखना है कि fringing किसे कहेंगे कि where the effective where the effective cross section area of field line effective cross section area effective cross section area of field line increased field lines is increased क्या कहेंगे increased वेंदा effective cross section area of field line is increased तो इसे क्या कहेंगे हम लोग देखे it is called a fringing it is called a fringing called a fringing क्या कहेंगे देखे इसे हम लोग fringing कहेंगे राइट जी क्या कहेंगे fringing कहेंगे तो ये तो कहा निती देखे हमने अभी कहा fringing और air gap आपको ये ध्यान देना है बेटा कि हम बात कर रहे हैं देखे S1, S2, S3 तो जब भी कभी हमें सपोज ये कोई भी magnetic circuit है तो यहाँ पर magnetic circuit में आपको ये ध्यान देना है कि मैंने ये अलग-अलग देखो ये section को मैंने अलग-अलग से देखे ये बनाए है ये इसका कुछ अलग reluctance S1 है इस section का कुछ अलग से लेकिन यहाँ magnetic flux देखे सेम है fringing का होना fringing का होना ये नहीं कहता कि magnetic flux अलग हो जाता है हाँ यदि air gap बढ़ाते ही चले जाएंगे बढ़ाते ही चले जाएंगे तो हम ये जरूर कहेंगे कि fringing fringing जादा करने से या air gap को जादा करने से leakage बढ़ जाएगा तो अभी leakage की भी अभी जिकर करेंगे ये machine में आएगा ये machine में आएगा ये सारी चीज़े machine में आएगी अब तो यहाँ पर हमने ये अलग-अलग से इसे अलग-अलग से देखे हिस्से में ले लिया तो विद्यार्तियों हमने ये कहा कि इस magnetic circuit में magnetic flux देखे सेम बना हुआ है कोई दिक्कत नहीं और यहाँ पर देखे S2 है यहाँ S3 है और यहाँ S4 है तो अगर मैं total magnetic field लिखूंगा तो यह मेरे लिए सेम बना हुआ है flux तो अगर मैं total reluctance लिखता हूँ reluctance लिखता हूँ तो वो मेरे लिए कोई दिक्कत नहीं है S1, S2, S3 और S4 मैं mark करूँगा यह mark करूँगा अगर मैं total MMF लिखता हूँ जैसे मैंने इसमें कहा है कि यहाँ देखे यह N1 है राइट जी तो मैं जैसे कि total voltage को मैं स्रीज में जोड़ दा total voltage V1, V2 तो ऐसे ही मैं यहा पर magnetic circuit में भी mention बेटा कर पाऊंगा कैसे कि EMF यादि कि MMF बराबर MMF1, MMF2, MMF3, MMF4 तो reluctance सेम ऐसे जोड़ जाएगा जैसे हम लोग resistance को स्रीज में जोड़ते हैं यहाँ air gap को याद रखेंगे यह हमारा देखे फ्रिंगिंग है अब चलते हैं leakage flux leakage flux का मतलब होगा इसी में देखेंगे बेटा leakage flux का मतलब होता है देखे क्या हमारी machine में सब चीज़े important है जैसे हम यह कहें कि यह magnetic flux एक ऐसा magnetic flux होगा तोड़ा सा जो अपने रास्ते को ना हवा के थुरू यहीं पूरा कर लेगा यानि कि यह क्या है देखे फाई L जैसे कि उधारण समझिएगा हमने बेटा बात किये यहां transformer की हम बात कर ले transformer तो transformer में हमने primary binding बना रखी है एक बना दिया हमने देखे secondary binding विध्यार्थियो तो एक magnetic flux तो हमारा वो resultant magnetic flux है यह बेटा लेकिन एक magnetic flux ऐसे है जो हमारा primary पर ही अपने रास्ते को पूरा कर लेता है और एक magnetic field ऐसा है जो secondary पर ही अपने रास्ते को पूरा कर लेता है यह क्या होगा जोrich magnetic field useful path को नहीं अपनाता यह क्या है जो हमने यह देखा यह है useful flux और यह क्या है leakage flux याद कर रहेगा तो leakage flux का मतलब होगा कि जो भी magnetic flux useful path को नहीं अपनाता राइड ना useful path को नहीं अपनाता वो हो जाएगा leakage flux जैसे कि हमने transformer पर बात की कि primary पर एक ऐसा magnetic field जो primary पर ही अपना magnetic field क्या primary पर ही अपने path को पूरा कर रहा है या फिर secondary पर ही अपने path को पूरा कर रहा है इड इस गोल्ड ए leakage flux जैसे कि एक बार विद्यार्थ्य इंडक्शन मोटर का सवाल आया इंडक्शन मोटर का सवाल आया देखे क्या कि बताइए leakage flux induction मोटर में क्या कहेंगे तो आप कहेंगे कि एक ऐसा magnetic field जो अपने रास्ते को जो अपने होगा वो दोनों को कट नहीं करता होगा यह क्या है लिकेज flux तो क्या कहेंगे कर लिकेज flux पूछेगा रट्टा मरा के बेजुँगा सारे चीजों को दिमाग में सेट करके आपके ना तो लिकेज फलक्स हमारे के लिए क्या होगा कि जो primary पर ही अपने पात को पूरा कर ले गए या जो secondary बन लेकिन दोनों पर नहीं करेगा वह क्या है लिकेज फलक्स तो यहां total flux होता है useful flux टोटल फलक्स होता है useful flux प्लस में लिकेज flux तो विद्ध्यारतियों याद रखेंगे एक formula आता है एक formula आता है leakage factor एक formula आता है leakage factor तो leakage factor होता है total flux upon useful flux और लेड़ी आसके ने से सी जाई leakage factor बराबर total flux upon useful flux और ये विद्ध्यारतियों हमेशा greater than one होता है मेरे बच्चों ये क्या होगा greater than one होगा देखे machine नहीं समझ में आने का एक सबसे important चीज ये होता है कि आप लोग को basic का जो जानकारी है आपको जो basic जानकारी है magnetic circuit की आप उस पर काम नहीं कर रहे हो तो इसलिए एक तरह से मैं machine के चीजों को लेकर चल रहा हूँ मैं machine के चीजों को लेकर चल रहा हूँ क्या useful flux ये हमारा क्या useful flux जो दोनों पे होगा यार जो भी है बाई जो कोई गाली बाली भी दे रहा देने दो यार पढ़ लो प्लीज ये कोई बच्चा नहीं है या अध्यापक ही होंगे तुम फाल तुमें चक्कर में पढ़ जाते हो किसी को तुम लोग तुम लोग फाल तुमें किसी को और ब्राइंड बना देते हो छोड़ो ना एग्नॉर करो आगे बढ़ो एग्नॉर करो अच्छे एक बात बताओ आप लोगोंने कभी हरकत की कि आप लोग कहीं जा जाके बोलें यह चीज ना मुझे नहीं लगता कि मेरे विद्यारती ऐसी हरकत भी करेंगे मुझे नहीं लगता है ना कभी मैं अपने विद्यारती और सज़ेस्ट करता अपने गुरू बगर इन सब चीजों में सेर करिए मुझे नहीं लगता कि आप लोग यह कि तो ये करो कि मुझे पता है कि मेरे सब विद्यार्थी न हर एक अद्यापक चाहिए कम लगोंगों में और और बाकी लोगों में हमेशा जो भी अध्यापक है कोई भी पढ़ा रहा है चाहिए अच्छा बुरा कुछ भी लेकिन उसके आप नौलिज को जज मत करिए उनका सम्मान करिए रस्पेक्ट करिए यह हम लोग सिखाते हैं यह हम लोग यह कभी नहीं सिखाएंगे आप लोग को कि यह करो वो करो ठीके भाई यह कभी हरकते नहीं करेंगे मेरे बच्चे नहीं करेंगे यह बिल्कुल नहीं करेंगे किसी चैनल पर नहीं करेंगे तो यार हमें पता है कि हम लोग क्या बैसेस देते हैं अपने विद्यार्थियों को हम लोग कहते हैं रात दिन पढ़ो तब यार तू है चीवे सक्सिज यार बिना हाड़ वर के कुछ नहीं और सबसे पहले हम चीज इस चीज को लीड करते हैं चलिए जी नेक्स चलेंगे देखें नेक्स आगे बढ़ेंगे बहुत अच्छी चीज आएंगे अभी तो मेगनेटिक सरकेट अभी तो जो मशीन है समझो ट्रांस्पॉर्मर की जो चीजे आए जो बाकी मशीन में जो चीजे ना वो धीरे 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 यहीं से एक जड़े बि अच्छा पढ़ाते हैं ना हमारे विद्यार्तियों को आवशक्ता है मेहनत करते हैं मेहनत हमारे वच्चे करते हैं और सफलता में इतिहास लिखेंगे जह हमें विश्वास है चलिए इस्क्रीन सोट के लिए समय नहीं दिया मैंने चलो आजाओ यहां ध्यान से देखेंगे जब हम लोगोंने मेगनेटिजम की इन बेसिक चीजों को इखटा किया जब हम लोगोंने मेगनेटिजम की इन बेसिक चीजों पर इखटा किया है तो विद्यार्तियों में ही आप लोगों मैं बताना चाहूंगा कि जब हम लोग बात करते हैं देखें यह क्रोस और डॉट क प्लेज यहीं पर ध्यान से देख लें आगे चलके समस्या नहीं होगी तो हमने यह पढ़ा है कि magnetic field में इसमें देखे हम लोग कहेंगे cross clockwise और dot में हम कहेंगे anti clockwise तो देखे मोटर को बनाने के लिए मुझे जरूरी है कि यहीं पर यह चीजे बता दू यदि मैं यह cross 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 यह लिख रहा हूँ या यह dot dot और dot कर रहा हूँ तो देखे जी क्या है magnetic field नोर्ट से निगल कर देखे south पर जाती है राइन नोर्ट से निगल कर south पर पहुंशती है और magnetic field जो अंदर है वो south से north पर जाती है तो इस तरफ क्या है देखें cross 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 और cross इस तरफ क्या है dot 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 क्योंकि हमें कभी भी चुम्बकतव लिखा नहीं जाता कभी भी हमें ये लिखा नहीं जाएगा कि भाईया इधर north है और इधर cross है तो जैसे बेटा मैंने ये कहा कि भाईया एक काम करिए रखा तो हमने आज देखो यहां गया इधर से करण अंदर गया तो अंदर जाने का मतलब cross cross और cross से हैं और यहां बाहर आने का मतलब dot dot से हैं तो आफ यह काम करने के बाद आप कहेंगे कि देखिए सर यह कहा से क्याक तो कहाillon motor में यही चीज हमारी generator में सारी चीजे यही लागू होंगे हमारी तो जैसे मैंने यह कहा आपको कि भया हमें हमने जो binding का रखी है यह हमने देखए binding का रखी है तो हमने terminal को अगर बदल दिया break break का नाम ना लो यार हमें भी तो थका लगती होगी यह चलो अब positive का मतलब है कि यहां से इस तरफ हमने positive कर दिया राइना हमने यह बदल दिया तो यहां था कि यह बहार आ रहा था इस तरफ से तो हमने कहा कि positive करने से हमने इस तरह से binding की हुई है कि यहां से यह अंदर जाएगा फिर यहां से यह बाहर तो यह ऐसे में है तो हमने कहा जी क्रोस इधर बन गया क्रोस इधर बन गया क्रोस इधर और क्रोस इधर इधर क्या है डॉट है डॉट डॉट और डॉट तो हमने कहा जी देखे हमें तो सर ने यह बताया है कि इसका मतलब है विद् से निकल का साउथ पर जाएंगी इधर नोर्थ हो गया इधर साउथ हो गया तो मशीन में चाहे हम transformer की बात करेंगे तो हमेंहें चुम्बक पर लिखा नहीं जाता हमें चुम्बक पर नहीं में नहीं लेगा नहीं तो मशीन पले नहीं पड़ेगी फिर हम चलते हैं देखे एक छोटे से टॉपिक यहां पर इंडक्टेंस ये भी बच्चों का आजकल सरदर्द बना हुआ है इंडक्टेंस बेटा इंडक्टेंस को हम लोग यह पढ़ते हैं कि जब भी किसी हम मैगनेट पर इंडक्टेंस को सब्सक्राइन फिल्ड में यह पाहिए हैं जब भी हम लोग किसी मैगनेटिक फिल्ड में लिखते हैं तो यह होता देखें, magnetic formula, अब जब आप transmission line पढ़ेंगे ना, तो एक और सुत्र देखेंगे, तो यहां से याद ये करिएगा, कि L directly proportional to N square, ये सबसे ज़्यादा important है, ये already asking SSC J, फिर दूसरी चीज, एक electrical quantity में सुत्र आता है, inductance का, किसमे, electrical quantity में, तो वो सुत्र होता है, inductance बराबर, flux linkage, transmission line में पढ़ना ज़रूरी है ना, flux linkage upon में current I, upon में current I, तो L बराबर, हमें क्या मिलेगा, देखें, N5 upon में I, क्या मिलेगा, N5 upon में I, और यहां से, unit हम लोग क्या कह रहे हैं, भाया, Henry है, Henry है, लेकिन यहां से सुत्र से, हम लिख सकते हैं, Weber, turn, per, NPR, कितना Weber, turn, per, NPR, तो विद्यार्थियो, आपको अगर examiner, Henry, बराबर पूछेगा, तो गायब नहीं हो जाना है, क्या आना है, Weber, turn, per, NPR, राइट ना, क्या चलना है, देख पास मेरे सेर, बहुत अच्छे, तो ये Weber, turn, per, NPR, याद हो गया, अब देखिएगा, ध्यान से देखेंगे इस चीज को, जब भी हम लोग, inductance, बेटा, एक एक चीज को लेकर चलना हो, वोड़ पे आज, ये चीज मुझे बहुत आविश्यक है, जरूरत पड़ेगी, आपक को एक इधर से उठाया, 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 ऐसे जोड़ना पड़ रहा है, नमबर को, और यही एक अच्छी तयारी की निसानी है, राइट ना, चलिए, आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे, देखे ये विद्यार्तियों हम लोग यहां एक section को और देख लेते हैं देखे जैसे हम लोग inductance की बात कर रहे हैं यह किसका formula हुआ हमारा self inductance बढ़िया चीज है चलिए मिच्वल का मैं अभी जिक्र इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि मिच्वल हमारे लिए बड़ा common है transformer में भी और मिच्वल का जिक्र अभी हम लोग बाद में करेंगे तो हम लोग next देखते हैं charging of inductance next आता है charging of inductance बहुत खास सुत्र बनेंगे देखे विद्यार्तियों यहां पर charging of inductance तो charging जो होगा inductance हमने कहा यह है देखे आर यह ले लिया देखे हमने विद्यार्तियों L यहां पर हमने voltage V को apply किया यहां हमने देखा कि धारा I है तो इसके cross में जो instantaneous current है देखे यह voltage है और यह current है राइट जी यह instantaneous voltage यह instantaneous current है तो विद्यार्तियों I बराबर I 1 minus E के minus T upon 2 राइट और 2 यहां कुछ और नहीं है L by R second है राइट जी L by R second क्या है time constant है क्या है time constant है तो I बराबर I 1 minus E के T minus T यह क्या हो गया देखे इंडक्टेंस में charging धारा तो जैसे जैसे inductor charge होने की हम बात करते हैं तो इसका मतलब होगा कि धारा बढ़ रही है राइट फिर देखे वोल्टेज भी देख लेते हैं V बराबर V E के minus T upon 2 तो समय के साथ साथ हम charging किसे कहेंगे कि समय के साथ साथ धारा बढ़ रही है और भया वोल्टेज गिर रही है तो प्लीज बस इसे जरूर देखेंगे क्या देखें समय T यहां पर क्या है आई यहां पर क्या है विद्यार्थियो वोल्टेज तो आप देखेंगे धारा यानि की आई समय के साथ साथ में बढ़ रही है क्या विद्यार्थियो समय के साथ साथ में बढ़ रही है राइट तो यहां हमने लिखा I बराबर I 1 minus E की minus T upon 2 राइट यहां देखे जाएंगे voltage तो voltage समय के साथ सात में देखें कि रावट में आई है कितना वी बराबर वी E के माइनस 2 एपाउन तो तो देर स्टूडेंट हमें पता है कि केपसिटर में एलेक्ट्रिकल फिल्ड में और यहां पर मैगनेटिक फिल्ड में देखें तारा क्या मैगनेटिक फिल्ड में energy stored हुई है तो याद रखेंगे ये वो condition है जहाँ पर inductor charge नहीं है जहाँ inductor में no charge क्या कहेंगे no charge और ये वो इस्थिती है जहाँ पर inductor पूरा charge हो गया है inductor fully charge देखें जी पड़ा अच्छा तर्म आएगा विद्यार्थियों क्या inductor जब पूरा अंचार्ज होता है तो यहाँ चलेंगे ना देखें voltage क्या है V तो voltage होना धारा जीरो तो क्या होगा open circuit क्या होता है open circuit paper के लिए खास बन जाता है और यहाँ बेटा क्या हो जाएगा short circuit यहाँ बन गाएगा देखें short circuit क्या बनेगा short circuit बताईए दिमाग में छपा है कि नहीं बताईए दिमाग में छपा है कि नहीं चलिए आगे बढ़ें क्या यहाँ देखेंगे यह होगे inductor charge तो inductor यहाँ लिखेंगे discharge discharge in same direction discharge उसी दिशा में होता है जिसमें charge होता है discharge in same direction as charge capacitor उल्टी दिशा में होता है लेकिन यह उसी दिशा में discharge होता है जिसमें यह charge होता है याद हो गया चीज़े set हो गई तो देखेंगे जब हम कहेंगे कि current यहाँ पर 63.2% of I पहुँच गया है तो इसका मतलब time constant कितना होगा T बराबर टो T बराबर टो पर कितना 63.2% of I अब अगर T बराबर टो टो लिखेंगे विद्यार्थियो तो I बराबर आ जाएगा 86. या चलो यह लिख लो 86% of I फिर आ जाएगा T बराबर already SST में आया है भाई यह 4 टो लिखेंगे बेटा तो T बराबर 98% of I यानि कि जैसे क्याबसिटर पढ़ा है अगर विद्यार्थियो यहाँ पर हम यह कहें कि भाईया T बराबर 5 टो राइट है तो भाईया यहाँ पर कहेंगे कि यह पूरा चार्ज हो जाएगा कितना आई बराबर 100% of I तो यह SSC में आया आपको L का मान देगा आपको R का मान देगा और आपको कहेगा कि बताइए इंड़क्टर को चार्ज होने में लिया गया समय कितना है तो टाइम कॉंस्टेंट को अगर हम 5 से मल्टिप्लाइ कर दे तो इंड़क्टर को चार्ज होने में लिया गया समय निकल जाएगा तो चलिए स्क्रीन सोट खीचेंगे आगे बढ़ेंगे इस्क्रीन सोट ले लेंगे और आगे चलेंगे बिटा चलिए बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे चलिए आगे बढ़ेंगे इस्क्रिंसोट हो गया चलिए तो हम जिकर कर रहें देखें इंडक्टेंस इस पर भी आ चुका पेपर में कौन सा आया जिसमें आपको पता है जो टार्ण रेशियो है ना जिसमें वो वन वन मिलता है तो यह आ चुका फिर यह भी आ चुका है कि L औ बाइटू एलाई इसक्वार अब देखें विद्यार्तियों हम लेकर चलते हैं यहां पर कुछ यह कहानी ध्यान से देखिएगा हमने कहा है यह देखिए L1 है यह देखिए L2 है तो फिलाल यह दो ऐसी कॉयल लिया हमने जो एक दूसरे से दूर दूर रखे है यानि कि एक इ आपस में कोई भी मिच्वल इंडक्टेंस नहीं है देखिए मिच्वल इंडक्टेंस की जो कहानी एक रफली आइडिया देते हैं सपोज मिच्वल इंडक्टेंस सिर्फ क्या है जैसे ट्रांस्फोर्मर में एक कोईल को magnetize करते हैं और दूसरी कोईल को हम उसके पास में रखते हैं तो हम उलेक्ट्रीकली तो नहीं जोडते हैं तो प्रैम्री में जो magnetic flux है वो कोर के थुरू चाहे हवा ही क्यों ना हो कोर में तो सेकेंडरी को जब आप पास में ला रहे हो तो वो magnetized हो रहा है वो magnetize हो रहा है तो आपको यह याद रखना है आपको बेटा हम अभी AC analysis का जिकर ही नहीं लग रहे हैं अभी तो हम इंडक्टर का original बात कर रहे हैं अभी हम AC को पढ़ेंगे RL series resonance वगर यह सब अलग चीज है अभी बात को ध्यान से सुनिएगा मिच्वल का मतलब है कि magnetic flux तो इससे उत्पन हुआ इसका था लेकिन इस कोईल को हम इसके पास ले गए तो यह इसको भी बिना touch करा है magnetize कर दे तो कैसे हुआ है mutual inductance तो इसके लिए क्या हुआ mutual inductance तो आपको यह धियान देना है आपको यह धियान देना बेटा time constant का मतलब L Y R है आपको inductance देगा कि 100 Henry है आपको resistance देगा इतना है time constant बदाओ तो तो बराबर L O N R आपको simple लगाएगा भाई चलो जी तो अभी हमने क्या कहा no mutual inductance no mutual inductance दोनों कोईल एक दूसरे से दूर दूर रखी है तो यहाँ पर सुत्र होगा L equivalent बराबर L1 प्लास L2 very very important फिर दूसरी चीज हमने यह coil को ऐसे रखा यह coil देखे ऐसे यह L1 है यह L2 है प्लीज इसको ध्यान से देख ले तो हम क्या कहते हैं कि यह करंड के बहने का direction अपना दे दिया यानि sense of binding देखे यह dot बताता है sense of binding dot बताता है अगर कोई आपसे पूछे dot क्या है तो आप dot कह कहेंगे कि यह दर साता है sense of binding sense of binding का मतलब क्या है कि sensor binding का मतलब है कि भया हमने binding ऐसे किया है या ऐसे किया है यह मतलब होता है sense of binding का पविद्यार्थियों अगर हमने यहां पर यह रखा अगर हमने mutual inductance यह रखा तो यह ध्यान देना है यहां पर कि L equivalent वराबर L1 L2 तो जब इसके भी यह primary इधर से धार आई पहले इसका भी और इसका भी यानि दोनों का sense of binding सेम है इसमें भी binding ऐसी ही और इसमें भी तो इसे कहते हैं editing polarity या adding polarity editing polarity यानि जोडने वाली तो इसमें हम कैसे लिखेंगे इस पर यहां से कितना magnetic field M और जब इस पर देखा यहां से कितना M तो यह बेटा हम directly अगर लिख लें तो L1 प्लस L2 प्लस में 2M फिर यहां चलिए देखें ध्यान दीजिएगा हमने binding कुछ इस परकार लिखा है यह L1 है यह L2 है यह dot यहां यह dot यहां तो यानि कहने का मतलब यह है कि sensor binding यह तो ऐसे ही करी और यह binding इससे उल्टा कर दी तो इनके बीज में mutual inductance अगर M है तो बेटा L equivalent बराबर L1 प्लस L2 तो यह क्या है? subtractive यानि घटाने वाली binding क्या बेटा? subtractive binding तो यह हो गया देखें minus के 2M तो L equivalent कितना मिला हमें? L1 प्लस L2 minus के 2M अब देखें जी यह चीज और दिमाग में रखिएगा कि अगर यह L1 है और यह L2 होता है तो यहाँ पर देखें यह dot है या ऐसे कर लो कि यहाँ देखो यह dot है और यह dot है तो बेटा इनका मतलब भी sensor binding यानि additive ही है इसके भी बाद में इसके भी बाद में तो यहाँ भी L equivalent बराबर L1 प्लस L2 प्लस 2M ही होगा अब कहानी देखें यह तो आसान था अब चलेंगे देखें next additive subtractive हो गया screenshot ले लिजिए और आगे बढ़ते हैं screenshot ले लिजिए आगे चलते हैं चले जी screenshot ले लिजिए अब देखें एक चोटा सा numerical देखना पड़ेगा यहाँ इसको समझने के लिए और अच्छे से दिमाग में बठाने के लिए एक चोटा से numerical पर चलेंगे आप सभी लोग देखें numerical क्या है देखें numerical क्या बनता है तो numerical देखेंगे धियान देना है हर एक बच्चे को यह यहाँ पर देखें डॉट है और यह यहाँ पर डॉट है यह हमारा एक हेंडरी दिया है यह दो हेंडरी दिया है यह देखें थ्री हेंडरी दिया गया है तो इसके बीच में यहाँ पर टू हेंडरी mutual inductance है यहां इसके बीच में और इसके बीच में आपने तीन हैंडी ले लिया इसके बीच में और यहां पर आपने ये 5 हैंडी लिया है तो प्लीज एल इक्वलेंट बताईएगा सभी लोग आंसर करेंगे एल इक्वलेंट बताईएगा सबी लोग आंसर करेंगे अल इक्वालेंट बताईएगा अल इक्वालेंट बताईए जल्दी से अल इक्वालेंट कोई बात ने अनिल जी पढ़ो तो हमने कहीं जाना थोड़ा ही है लेकिन तुम लोग तो वही आला थे कि जब कंटेंट मजेदार आता जाएगा धिरे धिरे आगे और तुम लोग गायब होने लगे हैं जल्दी से एक बार सेर करो लाइक करो फड़ाबट से खीच के लाओ कि पढ़ लो पढ़ लो है जी एंप्यर लेंज के लिए भी डॉट बताया था सर प्लीज डिफाइन हाँ बिल्कुल जी लेंज के नियम के लिए भी टांसफॉर्मर में बात करेंगे भाई चलिए देखे तो L equivalent बराबर तीन और दो पांच और एक छे यह तो सेल्फ हो गए आप देखिए जी यहाँ यह प्रैमरी पर है पहले इस पर देखो न यह प्रैमरी पर है और यह कैसे है सेकेंडरी पर है सब्ट्रेक्टिव पॉलारिटी तो कितना लिखोगे माइनस के चार बैट टू एम लिखेंगे ना माइनस के चार फिर यहाँ आजाओ यह सेकेंडरी यह भी प्रैमरी तो सब्ट्रेक्टिव पॉलारिटी बनी तो कितना लिखोगे तीन दूनी माइनस के चे यहाँ जाओ जी यह प्रैमरी यह भी यहाँ पर देखो डोट सेंस ओ बांडिंग द हमें सः ऑंति मिल रहा है देखिए सीक्स हैंड़ी करेक्ट हमें क्या मिलेगा चली हो गया कि की नहीं है या बहुत मुश्किल फस गिया की बच्चों ने तो तुरन्द आंसर कर दिया दा कुछ बच्चेफू गय थे अ यार ऐसा पाप ना गरो तीन वीन मत दो चलिए नेक्स्ट देखेंगे अगर आपके पास में इंडक्टेंस ये इंडक्टेंस ये दिया गया है अगर ये L1 है ये L2 है अगर ये यहां पर Polarity इस परकार से है यानि कि ये Sense of Binding यहां पर Same रखा गया है और यहां पर जो Sense of Binding है ये हमने देखे कुछ इस परकार से रखा है यहां तो ये L1 है ये L2 है ये Sense of Binding देखे ये तो यहां L Equalant होगा L1 L2 माइनस के M स्क्वार अपॉन L1 प्लस L2 माइनस के 2M याद रखेंगे बेटा कई बार Additive Polarity है तो Additive Polarity में विद्यार्ती यहां पर प्लस कर बैठते हैं गलत हो जाएगा L Equalant बराबर L1 L2 माइनस M स्क्वार L1 L2 प्लस में 2M अब देखे इसमें तीन वाला भी फोर्मूला आपको Direct ने लिखना तो 3 वाले के लिए मैंने Objective की Class में यह जो मैंने PPD बराने शुरू की यह Next वाली Marathon के लिए तो उसमें आपको 3 वाला मैंने सवाल डाल दिया तो 3 वाला आपको वहाँ होगा तो 3 वाला बेटा आपको करके जाना है वो पेपर में आया है यह क्या होगे आपका दो के लिए पैरलल राइट जे यह होगे देखे Inductance की कहानी तो Inductance के Charging बड़ा Important रहेगा साथ में Inductance के स्रीज और Parallel combination यह आप लोग के लिए Important रहेगे अब देखना है विद्यार्थी आप लोग को आगे लेकर चलते ही यहाँ पर कुछ Basic नियम है हमारे और वो Basic नियम आपके कुछ इस परकार से है कि जब भी हम लोग Electromagnetic Induction के नियम की बात करेंगे तो हमें पता है E वराबर Minus N D5 by DT Faradays Electromagnetic अगर हम Induction की बात करेंगे तो Electromagnetic Induction Faradays Electromagnetic अगर हम Induction की बात करेंगे तो भी है एक चीज को दिमाग में रखिएगा कि यह कहता है कि या तो Conductor Magnetic Field को कट करें या Magnetic Field किसी Conductor को कट करें तो भी है EMF Induced हो जाएगा तो E बराबर Minus N D5 by DT तो D5 by DT दरसाता है Rate of Change of Flux Rate of Change of Flux क्या दरसाएगा Rate of Change of Flux को बताता है Right जी Rate of Change of Flux को बताएगा अब जी देखिए यह हमारा किस के लिए नियम लागू होता है Static Induced EMF के लिए Static Induced EMF के लिए फिर देखना है बेटा क्या यहां पर एक नियम आता है Lange Law तो Lange का नियम क्या कहता है Lange का नियम क्या कहता है कि The Voltage In Any Magnetic Circuit The Voltage पुरा है लिख लेते हैं Produce the Voltage Produced A Voltage Induced Voltage Induced In Such Direction In Such Direction In Such Direction That It Opposed The Cause It Opposed The Cause It Opposed The Cause Which Is Produced It It Opposed The Cause Which Is Produced It Which Is Produced It तो दिमाग में रखिएगा I N Any Magnetic Circuit The Voltage Induced In Such Direction That It Opposed The Cause Which Produces कहने का मतलब किसी भी Magnetic Circuit में Voltage कुछ इस दिसा में उत्पन होगी कि वह उसी कारण का विरोध करेगी जिससे वह उत्पन होती है या आप ये भी कह सकते हैं कि किसी भी Magnetic Circuit में धारा उस दिसा में बहेगी कि वह उसी कारण का विरोध करेगा जिससे कि यह है उत्पन होता है बिल्कुल जिससे कि यह है उत्पन होता है ये होता है देखें Lensganium तो बेटा E बराबर N D5 by DT ये दरसाता है बड़ी कहराई की बात बता रहा हूँ ये दरसाता है Faradays Electromagnetic Induction Law Electromagnetic Induction Law लेकिन इसमें जो Negative लगता है Negative बताता है इसमें क्या देखे Lens Law Negative क्या बताता है Lensganium तो ये हो गया हमारे ये सारे मुझे एक तरह से Machine में मेरा समय कम लगेगा जो Machine की चीज़े न हो सारी आ गई Faradays Electromagnetic Induction Law आप देखेंगे कि यदि Dynamic Induced EMF है तो E बराबर B L V Sin Theta Voltage यदि Dynamic Induced EMF है तो हम क्या बात करेंगे देखे जब भी Static यानि कि जैसे Transformer कोई गोमने वाला पार्ट नहीं है तो गोमने वाला पार्ट नहीं है तो वहाँ पर Induced EMF की दिसा हम निकालेंगे कहां और यह कहां गया Lens के नियम से लेकिन जहां पर कुछ गोमने वाला है रहना जैसे जनरेटर तो जनरेटर में क्या लागू होता है Dynamic गती सील ना कुछ गोमने वाला Dynamically Induced EMF B L V Sin Theta यह क्या लग गया देखे Volt तो इसकी दिसा हम निकालेंगे किस से देखे Right Hand Rule से किस से Right Hand Rule से तो यह कहां लागू होगा Generator में यह कहां पर लागू होगा देखे Generator में तो E बराबर B L V Sin Theta हमारा कहां लागू होगा Generator में तो अगर आपको Normal कह रहा है कि बताइए Induced EMF की Direction हम किस से निकालेंगे जब तक वो ना लिखेगी Generator है और Normal पूछ रहा है Induced EMF की दिसा कहां से निकालेंगे तो बेटा आपको हमिसा Lens के Low पर ही Tick करना है किस पर Lens के नियम पर ही Tick करना है यदि वो mention कर रहा है कि Generator है कुछ घूम रहा है बताइए दिसा Induced EMF की किस से निकालेंगे तो तब कहेंगे Flaming Light Hand Rule से Right ना Flaming Right Hand Rule से चलिए Screen Sort ले लिया बेटा आपने Screen Sort ले लिया आपने Flaming Right Hand Rule बहुत अच्छे Flaming Right Hand Rule Very Good, Very Good चलिए जी अब देखिए आगे चलते हैं बहुत बढ़िया 30 सुन्दर, 30 सुन्दर Break का जिक्र ना करो पानी तो तुम प्रियान ब्रेक के भी पी सकते हो पानी मैंने नहीं पिया तो पानी तो तुम बिना ब्रेक के भी पी सकते हो आप देखिए जी हम लोग जब मशीन की तरफ बढ़ रहे हैं तो कोई भी मशीन हो हमारे लिए आविश्यक है दो चीजों का और जानना और वो हो जाता है Addie Current Loss और High Straces Loss का जानना तो विद्यार्थियो High Straces Loss High Straces Loss आप कहेंगे देखे किसे नॉर्मली बना रहा हूँ आपको क्योंकि यहां रिवीजन करवाना है देखे एच है यह क्या है? बी है तो High Straces Loss हमारा कौन सा फिनोमेना है? B Legs Behind H Legs Behind H यानि B Legs करता है कहा से? Intensity से तो यह जो यह term होता है is called Retentivity विद्यार्थियो क्या कहेंगे? Retentivity Retentivity के unit बोलो Weber per meter square और यही जो Retentivity है ना इसे ही हम Regidual Magnetism भी कहते हैं इसे को हम Regidual Magnetism भी कहते हैं यहां आ जाईए यह कहलाता है Curricive Force यह क्या कहलाएगा? Curricive Force क्या कहलाएगा विद्यार्थियो? Curricive Force तो Curricive Force के unit होती है Ampere ton per meter राइट जी? तो यह loop जो बनी होती है यह क्या है भीया? Area Area Under High Straces Loop यह Straces Loop क्या कहलाता है? बराबर में His Straces Loss क्या? His Straces Loss तो जितना भी Area ज्यादा होगा High Straces Loss ज्यादा होगे तो इसका Formula आप लिखेंगे यह Straces यहाँ पर आगया यह B Maximum 1.6 F और यहाँ आगया देखें यह Volume यह Volume पर निर्भर करेगा लेकिन यह Thickness पर निर्भर नहीं करेगा यह दिमाग में रखेंगे Unit क्या है? देखे What? Unit क्या बना? What? Right? Next चल रहे हैं तो High Straces Loss को To Reduce To Reduce High Straces Loss To Reduce High Straces Loss We Used We Used High Permeability Material High Permeability Material High Permeability Material Right जी? To Reduce I Say Loss We Used High Permeability Material Okay अब ध्यान यह देना है कई बार लिखा जाएगा देखें Silicon Steel तो High Steel Loss को गटाने के लिए We Used Generally Silicon Steel Okay चलिए विद्यार जो Next आते हैं देखें Addie Current Loss Addie Current Loss क्या चलेंगे देखें विद्यार क्यो Addie Current Loss पर तो Addie Current Loss का मतलब होता है कि Suppose यह कोई Magnetic Material है जब यह Magnetic Material खुद स्वम अपने आप में जब यह Magnetic Material Retentivity और Flux Density में देखें अंतर क्या है Flux Density एक Different Phenomenon है Retentivity का मतलब यह है कि Zero Magnetic जब लिख लो चाहें दो Retentivity का मतलब देखें क्या है When Magnetic Field या When अब देखें आपने When Intensity is Zero When Intensity Reduced to Zero Reduced to Zero तो उस समय जो Magnetism एक्जिस्ट कर रहा है Coil में या Binding में अपने आप में इस गॉल्डे Retentivity तो Retentivity का मतलब होता है कि जब आपने Current I को भी Zero कर दिया हो किसी Solenoid में तो उस समय उसमें हलका सा हलका सा चुमबकतव रह जाता है अगर आपने Electromagnetic का मैंने एक Experiment कर आए था आपको तो वो Experiment अगर आपने देखा होगा वो Experiment अगर आपने देखा होगा तो हमने कहा था कि बेटा अगर इसमें हमने Current फ्लू कराया और उसके बाद में हमने Current को हटा दिया तो अब भी भी ये किसी हलका सा अट्रेक्ट कर रहा है तो जो अट्रेक्ट कर रहा है तो वो हमारा क्या है देखे Retentivity राइड जी क्या है Retentivity राइड जी तो यहां देखेंगे नेक्स हमारा क्या है अट्रेक्ट लॉस तो ये दिमाग में रखे सपोज ये कोई Magnetic Material है तुम लोग पढ़ाई पे फोकस करो ना तुम लोग पढ़ाई पे फोकस करो नेक्स चलेंगे देखे ये होंगे कोई जो होंगे यारना दुनिया में सब लोग ऐसे नहीं होंगे बेटा जो हमें या आपको पसंद करेंगे है ना ऐसे बहुत लोग होंगे जो हमें ना पसंद करेंगे अब एक बात बताओ कोई हमारे दोस्तों से लड़ाई हो गई हो और वह हैं भी नह incluso पता भी नहीं तो इसे वह भाइत यहीं सोचने आया आतानागा और मthut he aneous रिखliा अब इंटर्टेन यहां होगा तो जबेवाइन है यहां किसकी बार चल लिए पढ़ाई के बाद चल रही है तो उसे तो दिमाँ खराब होगा है उसका तो राइट तो कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो हमारी देंज के हैं नहीं वह एलियन है तो उनसे बाहर कही का आप आप लोग आपस नहीं यह करते हो आप अपना यहां पर फोकस करो तो जब मैगनेटिक मैटीरियल अपने आप में जब मैगनेटिक फ्लक्स अपने आप में मैगनेटिक फिल्ड को कट करता है तो इसमें स्वेम एक MMF या EKMF इंडियूस होती है जिसके कारण एक धारा खुद म बहती है उस धारा को हम लोग कहेंगे एडि करंट और उस धारा के कारण जो लोस होगा इसको हम कहेंगे एडि करंट लोस क्या कहेंगे एडि करंट लोस तो देखें हम लोग क्या लिखेंगे वैन वैन मैगनेटिक फिल्ड वैन मैगनेटिक फिल्ड वैन मैगनेटिक में असे हlamा, वन लेकित लोडेरी के मान से, लेकित थे रहें एकित आट रहेंकित लेंडियादनumber हें और लेकित कि wizard 모두 मेंनेफें उसा सब nytवले होर लेकित अंदीकित, induced EMF due to this induced EMF a voltage induced voltage क्या है EMF induced in a magnetic field and due to this induced EMF a current a current flow in a magnetic field in a magnetic field itself then this current this current is called eddy current eddy current it's called eddy current and the loss due to and loss due to and loss due to this magnetic loss due to this eddy current loss due to this eddy current is called is called eddy current loss eddy current loss to reduce eddy current loss हम क्या इस्तमाल करेंगे lamination क्या इस्तमाल करते हैं lamination और यह भी देखो पतली lamination क्यूंकि lamination की thickness पर भी निर्भर करता है बिल्कुल करता है कोई दिक्कत नहीं तो यहां पर चलेंगे PE बराबर KA F स्क्वार BM स्क्वार T स्क्वार और वोल्यूम तो तो ती स्क्वार याद रखेंगे जो ती स्क्वार है थिक्नस पर निर्भर करता है तो इसलिए थिक्नस को हम लोग पतला लेके तो यह होगी एडी करंड की कहानी बताओ एक भी चीज को छोट रहा हूं क्या हूं बिल्कुल बिल्कुल थिक्नस 0.35 mm से यह बढ़िया लिखा तो 0.5 यार बताओ चाय देनी रहा कोई अब क्या करूं भाई मैं चाय कहां से रहूं भाई कि अगरे चलिए विद्धार जी तो यह हो गया देखिए मैगनेंटिजम की पूरी कहानी तो एक बार प्लेजिस को नजर माल लीजिए और छोटा सा एक चीज और लिखा दूं आपको देखे कुछ बच्चे एक चीज को लेकर बड़े परिशान है कुछ बच्चे एक चीज को लेकर थोड़ा सा परिशान है तो एक्चुली में एच्छुली देगे जब भी हम लोग susceptibility लिखते हैं न susceptibility तो susceptibility का मतलब होता है I upon में यानि magnetization upon में देखे intensity और normal अगर आपको बड़ा common सा बताओ न तो आप ये देख लो कि permittivity relative permeability प्लस में susceptibility ये 1 है तो पता क्या पूछ रहा है air में पता क्या पूछ रहा है air में susceptibility बताओ air में susceptibility बताओ अरे भाई हवा का मतलब 1- epsilon r tension ना लो कितना आएगा हवा में 0 बनेगा तो ये दिमाग में रखना है कि ये हवा के लिए पूछेगा आपको तो कितना कहेंगे कि ये 0 आएगा ठीक है जी चलिए जी आगे चलते हैं अब ये दो चैप्टर हम लोगों ने रिवाइज कर लिया अच्छे से और कहीं ना कहीं जो मशीन की जड़े हैं हमने उनको चारो दरब से अपना घेर लिया राइड जी चले आगे बढ़े अरे हवा के लिए वैक्यूम के लिए वही ससब्टेंस बताए तो यार ससब्टेंस अभी रूप जाओ मैगनेटिक सर्किट में नहीं आता टोपिक को सही जगह याद दिला अगर वो आएगा आपका AC अनलिसिस में ससब्टेंस आदा है बेटा AC अनलिसिस के केस में राइट हो गया चलिए जी आगे बढ़ते हैं नेक्स देखते हैं तो नेक्स हम लोग स्टार्ट करते हैं यहाँ पर AC अनलिसिस की कुछ बेसिक कहानिया AC अनलिसिस की कुछ बेसिक कहानियों पर आते हैं हम लोग आप देखें AC Analysis चलिए अभी DC के भी कुछ चीज़ है भच गई तो वो खरा देता हूँ आप लोगो फड़ा भटस एक बार कपलिक कॉफिसेंट रहेगा भाई देखो सुनो K बराबर M अंडर रूट में L1 और L2 K का मतलब है कपलिंग कॉफिसेंट कपलिंग कॉफिसेंट यह होता है कपलिंग कॉफिसेंट तो जैसे यह देदेगा आप लोगो इसको अपना दिमाग में रखेगा M बराबर जैसे आपके हो गया K अपॉन में अंडर रूट में L1 और L2 ठीक है जी तो K बराबर क्या मिल गया हमें यह अब आगे बढ़ो जी अब आगे बढ़ो जी चले आगे बढ़े चलिए अब लिघा तो next आते हैं हम लोग DC Circuit Analysis DC Circuit चलिए अपने दिमाग को लेकर DC Circuit Analy bağ तो मैं जरूर कर गहां गए कि ठोड़ा सा जल्दी चलोंगा यहाँ DC Circuit Analy masih तो मैं जरूर करवा रहा हूँ लेकिन थोड़ा-सा speed से निकलते हैं यहां से राइना थोड़ा सा अपना speed से चलते हैं DC circuit analysis में देखे हम अभी सीखने वाले हैं KCL को अभी चलने वाले हैं KVL पर और अभी चलने वाले हैं देखे हम लोग theorem पर KCL, KVL और theorem चलो सबसे पहले सुरुवात कर देता हूं मैं जल्दी जल्दी से देखें resistance से तो बेटा सब लोग प्यारे बच्चों ध्यान देंगे हमें पता है formula R बराबर Rho L upon A important चीज़े अब थोड़ा speed में लिख दे रहा हुए चीज़े क्योंकि अभी करवाई यह बदलाओ बेच में क्या प्यक्च कहें दो current carrying conductor यह हो गए the current carrying conductor यह हो गए I1 यह हो गए देखो ऐ तूँके जो बेचकी धूरी है वो capital R है तो जब भी दोनों डारेक्शन में जब भी same direction में force होगा जब भी same direction में force होगा तो देखेँ यह एक दूसरे को attract करेंगे ये एक दूसरे को attract करेंगे और जब भी opposite direction में होगा जब भी opposite direction में इन में धारा भहेगी तो ये भाईया देखे एक दूसरे को repel करेंगे अब याद करना है कि F बराबर 2 into 10 के पावर मायनस 7 I1 I2 अपॉन में R ये याद होना चाहिए ये हमारे क्या है जब दो conductor हमारे हवा में placed होते हैं है ना जब दो conductor हमारे हवा में placed होते हैं क्या लिखवाया मैंने ये ही तो लिखाया यार मैंने M बराबर K under root L1 L2 क्या लिखाया मैंने यही तो सुत्र लिखाया मैंने K बराबर उल्ता लिखा दिया कहीं अरे उल्ता लिखाया गया ने वो जल्दाबाजी में लिखा दिया होगा कि ये बराबर ये ही तो लिखाया मैंने ये नहीं लिखाया गया K बराबर MF under root L1 L2 अरे यही तो लिखाय था मैंने के बराबर एम अपॉन अंडर रूट लवन लटो अगर यह नहीं लिखाया तो इसको करेक्ट कर लेंगे यार वो साथ मुझे याद है तो इतनी चीजों को कर लेंगे यार करेक्ट ना कि कर लेंगे यार इतनी एक-दो चीजे भाई हो सकती है लेकिन मुश्किल से दो वह भी दिमाग में सही ता लेकिन वह लिखा गया ऐसे ना तो चलिए यहां पर देखेंगे यह हो गया हमारा force of attraction और repulsion की कहानी चलिए दी तो यहां पर आर बराबर रो फटाबर से देखो रो एलपोने यूनिट क्या बन की ओं रो क्या हो गया देखे रजिस्टिवीटी रो क्या हो गया रजिस्टिवीटी अब दिमाग में फटा फट से चीज़े लेकर चलो क्या होगा देखो यूनिट होगी ओम मिटर डिपैंड किसपे करेगा सेलफ टाइप ओफ मेटीरियल पर किस पर करेगा बिटा ताइप ओप मेटीरियल पर बाकि किसपे नहीं थोड़ा से देखो ये ये भी याद रखना है टेंप्रेचर पर निरभर करता है temperature पर रिर्फर करता है भली कम करता है लेकिन करता है भाई तो R बराबर हो गया रो एलपोन A इस चीज़ को दिमाग में set कर लो important रहेगा फिर देखे next चल रहे है temperature effect पर बेटा next चल रहे है ध्यान से देख लो temperature effect UP PCL में भाई जब हम study कर रहे है सभी में UP PCL में लाइन से 2018 में पूरे छाप दिये थे है ना temperature coefficient देखो अगर ये R0 हमें दिया गया है 0 degree centigrade और यहाँ temperature coefficient ये क्या दिया है temperature coefficient दिया है ये आपको temperature coefficient दिया गया है राइट जी इसकी का ही पता है पर डिगरी सेंटिग्रेट तो एग्जामनर कैसे दे रहा पता है OH upon में एग्जामनर भुमाने के लिए दे रहा है OH upon में OH degree centigrade अरे Oh से Oh cancels पर डिगरी सेंटिग्रेट बच गया ही तो R T बराबर किस पर बताना है T degree centigrade तो सुत्र लग जाएगा R T बराबर R naught 1 प्लस alpha naught और T बिटा एक तो इसको बिल्कुल दिमाग में छापेंगे फिर चलेंगे R T 1 किस पर है देखे T 1 डिगरी सेंटिग्रेट पर और alpha 1 यहाँ पर temperature coefficient दिया है R T 2 रहे ना T 2 डिगरी सेंटिग्रेट अब यहाँ पर देखेंगे सुत्र होगा R T 2 बराबर में R T 1 1 प्लस alpha 1 T 2 माइनस के T 1 T 2 माइनस के T 1 यह किस में होगा देखो R T 2 अब देखो बेटा अगर हमें यह दिया है कि R T 1 हमें यह ध्यान देजेगा कि R naught हमें 0 डिगरी सेंटिग्रेट पर दिया है और temperature coefficient alpha naught देदिया R T 1 हमें T 1 डिगरी सेंटिग्रेट पर दिया है R T 2 हमें T 2 डिगरी सेंटिग्रेट पर दिया है तो यह दिमाग में रखेंगे यह अपने दिमाग में ज Dadah सेट करेंगे कि अगर इसे हम इसके respect में लिखेंगे तो विद्यार्तियों क्या बनेगा RT1 बराबर R0 1 प्लस अलफा नौट और T1 और अगर RT2 इसे हम लोग इसके respect में लिखेंगे तो RT2 बराबर R0 1 प्लस अलफा नौट और T2 तो RT2 बटे RT1 एक सुत्र यहां से देखे क्या बनेगा 1 प्लस अलफा नौट T2 बटे 1 प्लस अलफा नौट T1 यह कब बेटा पता है कब लागू होगा जब अलफा नौट आप लोग को दिया गया है किस पर temperature coefficient दे दिया है 0 पर और दो अलग-अलग तापमान है यह तो इस फॉर्मूले को लगा कर हम लोग analysis कर सकते हैं फिर देखेंगे temperature coefficient भी तापमान पर निरभर करता है तो अलफा नौट विद्यारतियों हमारा किस पर दिया है 0 degree centigrade पर दिया है अलफा T बताना है किस पर T degree centigrade पर तो डिरेक्ट सुत्र लिखेंगे अलफा T बराबर अलफा नौट 1 प्लस अलफा नौट और देखें T आपकी practice set में भी ये सवाल लगवाया है कि यदि इतापमान बढ़ता है तो temperature coefficient यहाँ पर देखें कम होता है याद रखेंगे राइना याद करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे केसियल, केवियल और थियोरम के हिसाब से हम लोग को अभी चलना है तो resistance की यह चीज़े बेटा आपके दिमार्ग में होनाचाहिए होना चाहिए, मतलब दिमार्ग में रखना यह चीज़े मान लगाने में confused होते हैं कोई नहीं हर्स कुमार जी मान लगाने में confusion में नहीं यह चाहिए बेटा यह formula 3 formula लिख लो ये तीन फॉर्मुले अपने दिमाग में रखो ये भी आजकर ट्रेंड में हैं ये ट्रेंडिंग फॉर्मुला है ये ट्रेंडिंग फॉर्मुला है चलिए जी तो KCL KVL आने से पहले न रजिस्टेंस की कुछ बेसिक चीजे हैं यहां पर चलेंगे हम लोग तो चलिए ये से पर यहां पर देखते हैं यहां पर चलते हैं नेक्स्ट है कलर कोडिंग की कहानी तो एक मिनट लगेगी देखो कलर कोडिंग में मतलब लिखा मैं सब रहा हूं अगर आप एक्जाम से पहले ना बेटा इस चीज को इस नोट बुक जो आप बना रहे हो ना इसे आप जो थोड़ी बहुत बचीगे एक बार रिवीजन में मार लेना तो यह होता है हमारा बीबी रॉइ ग्रेट बिर्टेन वेरी गुड वाइफ क्या गोल्ड सिल्वर और नन यह क्या है पहले ब्लैक यह क्या है ब्राउन यह क्या है देखो लाल यान रेड संत्री ओरेंज हो ग यह क्या होगा देखो वाइट राट जी यह क्या होगा गोल्ड यह हो गया कितना गोल्ड यह नेक्स होगा देखो सिल्वर और यह क्या होगा नो कलर ना ठीक है पाज कल क्या से यहां से एक सवाल दे रहा है कलर कोडिंग से तो यह किसके लिए कलर कोडिंग है कार्बन रजि यहां डिजिट नहीं आएगी यह तो tolerance है multiply 10 की power 0 10 की power 1 10 की power 2 10 की power 3 10 की power 4 10 की power 5 10 की power 6 10 की power 7 10 की power 8 10 की power 9 यह है multiplier tolerance देखो विद्यार थी ओ tolerance कितनी gold में 5% silver में 10 और यहां देखो 9 color 20% यहां भी आ जो black 1% इसमें 2% पूछा है इक सिंपल सा सवाल पूछा है बहुत गए सिंपल लीया आपको बस एक बार याद दिलाने की जड़ुध न जैसे dice और यहाँ पर 25 एने सवान में पहुंद और यह यहाँ पर gold color है तो हमें देखना है कि भाई कैसे लगाना है yellow के सामने देखो पहले क्या yellow क्या मतलब है 4 4 यानि दाई violet देखो क्या है 7 यह हो गया 7 गुणा करनी है orange यानि कि 10 की power orange देखो 10 की power 3 plus minus gold का मतलब देखे क्या है 5 पर 30 तो हम क्या लखेंगे 47 plus minus kilo ohm किस में आ गया kilo ohm 47 plus minus कितना देखे kilo ohm right 5 color में भी क्या दिखका दे भाई इसमें 5 color वाले में ये इकाई 20 सेगड़ा तक चला जाएगा उसमें क्या है चाहिए 5 हो छटे में ये जो छटा आता है ना वो आपको सिर्फ और सिर्फ temperature coffee send बताता है बागी कुछ नहीं चलो जी जैसे कि आपने लिख लिया एक दो ये होगे इसमें दिया आपको ये green है green है फिर आपको यहाँ पर दे दिया ये औरेंज है ये भी आपको दे दिया कि क्या औरेंज है नेक्स आपको लिख दिया यहाँ black है ठीक है और ये आपको silver दे दिया कोई दिक्कत नहीं लिखो इसके लिए तो green देखो क्या है पांच है औरेंज बोलो तो देखो 3 है उसके बाद फिर orange क्या है 3 है अब गुणा कितने से करनी black ब्लेक का मतलब 10 की पावर क्या है 0 para/. कितना हो गया तो ये दिमाँग में रखे केसल, केवियल तभी समझ में आएगा या तभी कुछ करना है जब आपको resistance की कहानी के बारे में आइडिया है resistance इनली बता दो क्या चलिए जी next चलते हैं बेटा resistance में अब देखो चार पॉइंट लिखा रहा हूँ चार पॉइंट और चारों के चारों पॉइंट बेटा बहुत ही खास पॉइंट होंगे चारों के चारों पॉइंट थी हमारे बहुत ही important पॉइंट की category में आएंगे हो सकता है basic आप लोग के paper में अखेला 15 नंबर का आजाए 20 नंबर का आजाए 30 नंबर तक आ सकता है क्योंकि अगर पुराने paper को आप देखोगे 2019 में जो paper हुआ उसको छोड़ कर हर बार basic electrical से कम से कम 25 नंबर का पूछा ही पूछा गया है देखो next हमें चलना है हमें कोई भी conductor दिया गया है जिसकी जो लंबाई है वो L है cross section area देखे आपको जो दिया है वो A है radius है वो R है और diameter radius R है और diameter चलो न D है यह क्या है cross section area यह क्या है देखे radius है यह क्या है विद्यार के उठाया तो important है उस conductor में जो पूछे का ना खीच कर यानि कि volume same अब देखो if if we increase if we increase the length of conductor अंटाइम्स पांच सीज़े लिखा रहा हूं इंपोर्टेंट है अंटाइम्स आफ्टर इस्ट्रेच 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 को बेटा volume same भी लिखा जाएगा volume same तो यहाँ पर देखे if we increase the length of a conductor n टाइम्स आफ्टर इस्ट्रेच यानि खीच कर तो यहाँ पर याद रखेंगे कि are new होगा and square are old राइट जी n क्या है देखे हमने जितने टाइम्स बढ़ाया है फिर देखें लिखेंगे if we change the ऐसा लिखेंगे लेते हैं we change the we change the cross section area cross section area we change the cross section area of a conductor of a conductor n टाइम्स n टाइम्स and volume या item not change volume not change देखेंगे जी volume यहाँ पर change नहीं हुआ volume change नहीं हुआ तो are new बराबर are old upon me n square are old upon me n square यह हो गया फिर देखेंगे विद्यारतियों इंट्रस्टिंग यह चीज है if we change the if we change the radius if we change the radius of a conductor of a conductor n टाइम्स and volume not changed and volume not changed ठीके जी हमने क्या बदल देखेंगे radius n टाइम्स तो are new बराबर are old upon n की पावर 4 डारेक्ट मजा जाएगा पेटा सवाल लोगों करने में न राइट चलिए if we change the radius of a radius की बजाए डाइमीटर if we change the diameter of a conductor n टाइम्स and volume not changed volume not changed यदि volume change ना हो तो बेटा हम क्या लिखेंगे r new बराबर are old upon में n की पावर 4 डारेक्टली याद रगो डारेक्टली याद राइट तो क्या होगा देखें यहाँ पर अगर खीचा है मतलब आयतन सेम है तो यहाँ पर formula ये आयतन सेम है तो यहाँ पर formula अगर area में है ये अगर आयतन सेम है radius में change तो formula upon man square और diameter के लिए भी ये ये बेटा बहुत ही important होंगे अगर diameter में कोई परिवर्तन कर दिया जाए मुझे नहीं पता कि कुछ बच्चे किस तरह की हिंदी को समझते हैं भाई मैंने हर एक चीज बता है यदि किसी conductor में देखे सबको तो खुस कर भी नहीं सकते भाई लेकिन अगर कोई adjust करना चाहेगा तो उसको हिंदी में समझ में बिलकुल आ जाएगा इसकाउंट तुमने हजार बच्चे किया नहीं तो यह direct बेटा formula आएंगे लेकिन और देखो मैंने बाकी इसलिए नहीं बताया कि आपके पेपर में यहीं आएंगे आयतन नहीं बदलने वाले बाकी नॉर्मल तो बहुत आसान हो जाता है या नॉर्मल नहीं आएगा आयतन वाले ही आएंगे अगर आएंगे तो कि आएगे तो ना बदलता हो जो पूछा जाएगा तो यहीं पूछा जाएगा आपसे अगर यह नेक्स्ट आगे चलते हैं नेक्स्ट है हमने यहां कहाने लिया देखे रजिस्टेंस हो गया temperature कॉफिसेंट हो गया अब हमारे लिए बड़ा ही नॉर्मल है देखे जे अगर यह R1 है या R2 है तो भईया R1 बराबर R1 प्लस में R2 in short simple है यहाँ पर अगर यह R1 है यह अगर यहाँ पर देखो R2 है तो भईया 1 upon R1 बराबर R1 प्लस में 1 upon R2 1 upon R1 1 upon R2 चले वीटी स्थाउंट बिस देख लो भाई बेटा भी चिंता ना करो, क्या खतम होगा नहीं होगा पढ़ लो पहले ना, परभुने चाथो तीनो सब्जेक्ट खतब होगे यार लेकिन पढ़ लो ये देखो R1 है, ये क्या लिया R2, ये क्या लिया R3 ये हो गया देखे R4 ये हो गया देखे R5 तो विद्यार्तियों करना क्या है अगर ये balance है तो under balance condition under balance condition तो balance condition में R1, R2 बराबर जब भी R3, R4 मिल जाता है तो R5 को देखे यहां से हटा देते हैं टाटा भाई भाई कर देते हैं तो यहां ध्यान देंगे देखे यह हो गया R1 और R3 और विटा यह हो गया देखे यहां पर R4 और R2 लाइट जी हल कर लेंगे मेरा काम आज एक basic idea देने का है पहले मैं बदलाओ बैचे बहुत मेहनत कर चुका हूँ चलिए next चलते है star delta conversion पर देखे यह star delta conversion को भी खतम करो star delta conversion पर विद्यार्थियों यह देखे R1 है यह R2 है और यह R3 यह values किसमें दी गई है यह values दी गई है हमें star में तो हमने इसके उपर delta की value निकाल ली delta खीचो ना भाई delta खीच दिया यह हो गया R12 यह हो गया R23 और यह हो गया देखे R31 तो हमें दिया है R1, R2, R3 इस star से delta में चले जाना है तो देखे जी R12 बराबर R12 के सामने यह arrow छेप दो यहां तो R1, R2 आप कहेंगे गुरू जी R1, R2 प्लस R1, R2 अपोन में R1, क्या देखो स्वरी R1, R2 जो opposite में लगा है जिदर इसकी पूछ आए यह हो गया R3 फिर चलो जी अगर हम लोग R2, R3 लिखेंगे बेटा तो R2, R3 देखो यहां यह देखो तो कहां कहां गया R2 पे R3 पे तो आप कहेंगे डारेक्ट गुरू जी R2 हो गया R3 हो गया R2, R3 अपोन में जो डारेक्ट नहीं है भाया R1 नहीं है फिर चलिएगा R3, R1 पर तो यह देखे R3, R1 यानि कि हम क्या लिखेंगे R1 नहीं R1 है R3 है R1 और R3 जो नहीं है वो क्या हवला R2 तो यह हो गया देखे स्टार से डेल्टा किसमें स्टार से डेल्टा में हम परिवर्तन इस परकार से करेंगे Next लिखते हैं डेल्टा से स्टार में कैसे परिवर्तन करते हैं तो डेल्टा में आपको यह दिया गया है रायर जी डेल्टा में आपको यह देखें जी डेल्टा में आपको यह दिया गया है यह हमने ले लिया कि R12 है यह R23 है ये 3 1 है इसके अंदर star खीच लो ये फड़ा पर से तो हमने इसके अंदर में star लिया ये क्या है R1 है ये क्या है R2 है ये R3 है तो R12 है ना देखो R12 दिया है star में चाहिए तो जहां ये connect है यहां देखो तो हमने R1 बराबर लिखना है दोनों की गुणा करिएगा R12 R31 बटे में R12 R31 प्लस में R21 ये क्या हो गया बेटा डेल्टा से star में ला रहे हैं अब देखो R2 लिखना है R2 देखो ये करो तो R2 बराबर R12 R23 R12 R23 तो R12 R31 और R23 फिर चलिए का देखिए यहां फिर चलिएगा देखिए यहां पर तो ये क्या है देखिए R3 बराबर R23 R23 R31 अपोन में R12 R31 और R23 ये हो गया बेटा हमारा डेल्टा से star इस तरह से चलना है इस सिक्वेंस में चलना है तो ये हो गया देखिए हमारा balance की situation अगर हम star से डेल्टा डेल्टा से star ये हम लोग कर सकते हैं चलिए जी आगे बढ़ते हैं चलिए नेक्स है हमारा डेल्टा से star ये कहानी हो गई चलिए विद्यार्थियों आगे चलेंगे अब देखिए हम लोग यार बिल्कुल भाई तुम टेंशन नलो यार मैं अपना है किसी भी नोड पर incoming current बराबर outgoing current तो क्या लिखेंगे सब को पता है नहीं लिख बीकर रहा हूं स्टेट्मेंट incoming current बराबर outgoing current तो number of kcl क्या मिलता है N-1 मिलता है number of KCL क्या मिलता है N-1 मिलता है तो हमें ये देखना है कि अगर ये धारा I1 है ये I2 है ये I3 है ये I4 है राइट ना ये I5 है और ये देखो I6 है तो incoming current एक तरफ है देखे I1, I2, I4 और I6 और outgoing देखे बाहर की तरफ I3 है और I5 है तो अब ये देखना है KCL बेटा जरूर आएंगे तीनिया चार सवाल यहां देखेंगे कि अगर ये R दिया जाता है ये अगर V1 है ये V2 है तो देखे I बराबर V1 minus V2 बराबर R हो जाता है राइट potential difference के हिसाब से अगर ये हमें V1 देता है और ये बेटा 0 हम रखते है और ये I हमें देखना है तो I बराबर 0 minus V1 अब उन में R होता है राइट ना बेटा next आजाईए विद्यार्थियो अगर ये हमारे पास देखे resistance है ये V1 है और ये V2 है ये भी minus है ये भी minus है और current हमारा ये जा रहा है तो I बराबर चला कहां से minus V1 खतम कहां है minus तो क्या लिखते है plus में V2 बटे में हमेशा याद रखिएगा कि current को ऐसे लिखना है जहां से सुरू होता है वो positive में लिखना होता है और जहां पर ये खतम होता है उसको opposite sign के साथ में लिखते है और opposite में देखे upon में ये branch का total परतिरोध हम लोग देखते है तो KCL को तब भी हम लोग देखेंगे तो ये चलिए ध्यान से देखेंगे ये E1 है इसको ध्यान से सुन लेजिएगा ये R1 है ये हमारा देखे R2 है बिटा यहाँ पर ये A2 है राइड एक्वेशन बनाना सिखा देते न ये R3 है और ये देखेगा यहाँ पर ये हमें देदिया यहाँ R4 और ये होगे देखे R5 और यहाँ दिया है A3 देखें कुछ लाइनों को ध्यान से सुनिएगा सबसे पहले निमेरिकल में देखना है की हाँ definitely रियल किंग सुमिट जी definitely conservation of charge ये क्या है बिटा conservation of charge और जो केवियल है वो conservation of energy इसे law of aviation यानि aviation का नियम भी कहते है कई बार और केसियल ही हमारा किर्चोफ का पहला नियम फर्स्ट लो भी देखे कई बार लिखा जाता है तो जब भी आप निमेरिकल को हल करेंगे केसियल से अपने दिमाग में रखना है पॉजिटिव निगेटिव कहां से लूँ देखे बेटा जहां से धारा सुरू होती है वो सेम दिसा में या निकि को ध्यान से सुनिएगा देखे कितनी महतपून चीज है सबसे पहले निमेरिकल को हल करते समय ये ध्यान देना है कि नोड कितनी बनती है और नोड हमारे लिए वही होगा जहां दो या दो से अधिक पैसिव एलिमेंट जुडेगा और करंड का कुछ बटवारा होगा तो हमारे लिए नोड ये बनी है एक नोड ये है V1 और एक नोड देखे हमारे लिए V2 है नीचे या ये कहें कि सॉरी एक नोड हमारे लिए V1 एक नोड बेटा ये और नीचे ये हमारे लिए देखे पर निए reference node यानि कि 0 volt ये node र심बर 3 है, तो reference node पर हमेशा voltage कितना है? 0 volt तो reference node पर कभी भी आप लोगों को caseya लगाने की जरुरत नहीं है, फिर यहां देखेंगे node अगर पूस्ता, तो हम कितनी बताते 3 है, लेकिन अगर equation की बात करेंगे तो equation कितने लगेगी देखिए 2 है तो ध्यान ये देना है सबसे पहले node देखिए यती node पर voltage नहीं है मेरे बच्चो तो node पर मौन लिजे voltage है V1 और V2 node पर voltage माल लिया जिस दिशा में देखे जहां पर धारा नहीं है या यह सुनिएगा ध्यान से जहां धारा निकालनी है जहां पर धारा दी हुई है यहां कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जिस ब्रांच में धारा नहीं है अपनी मर्जी से माल लिजे तो बेटा यह हमने कहा कि गुरुजी कि i1 यह है i2 यह है i3 यह है i4 यह है i5 यह है ना तो यह देखना कि बैंटरी से positive है ना यह देखना है कि positive है या negative है आपको ध्यान से सुनिए का मेरी word को number of kvL equation बढ़ जेस्टी गलत बता रहे आप n-1 नहीं number of kvL equation b-n-1 होता है गलत ना बताओ जार ध्यान से सुनिएगा मेरी बातों कि सबसे पहले node देखिएगा node पर voltage नहीं है तो मानिएगा और अगर जिस दिसा में या जिस ब्रांच में current दिया है या निकालना है उसमें कोई परिवर्तन नहीं करिएगा जिसमें कुछ नहीं दिया उसमें जो मर्जे माल लिया तो यहाँ पर लगाएंगे KCL I1 प्लस I2 प्लस I3 सारे outgoing है incoming कितना है तो देखो शुरू कहां से है V1 माईनास E1 बटे में देखेगा R1 प्लस I2 देखेए सुरू कहां से है V1 खतम कहां positive तो माईनास के E2 बटे में बिटा R2 चलेंगे देखे I3 सुरू कहां से है V1 खतम कहां पर है माईनस के V2 अपोन में देखे R3 बराबर 0 equation number 1 equation number 1 फिर next चलिएगा बेटा यहां देखिएगा incoming current I3 outgoing कितना है बेटा I4 और I5 I3 देखें यहां से चला V1 minus के V2 V1 minus V2 बटे में R3 यहां चलिए I4 कहां से चलता है V2 से और नीचे तो 0 है तो V2 बटे में R4 I5 कहां से चला V2 से minus से बेटा तो plus के E3 बटे में देखे R5 यह equation number 2 बटाएंगे पहले तो आगे तो ठीक है हम लोग बढ़ जाएंगे लेकिन प्लीज आगे बढ़ने से पहले आगे बढ़ने से पहले यह जरूर मुझे बताएंगे यहां पर बताएंगे कि यह कर सकते हैं या नहीं यहार आप लोग बहुत टेंशन ले रहे हो ना बहुत आगे जा रहे हैं भाई यह चलिए यह हो गया नेक्स्ट देखिएगा नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं केसियल हो गया देखेजिए अगर कभी भी दो कभी भी दो जो नोड पॉइंट है एक बार आइडिया तो देना ही पड़ेगा भाई मुझे नहीं तो कुछ गडबड हो गए बच्चों के साथ मे देखी थे आपने यह नहीं बताया था तो कभी भी अगर दो नोड पॉइंट देखे किस परकार से यह इवर है नुमेरिकल तो खूब है इस पे ना आने वाले सिजन में भी नुमेरिकल चलते रहेंगे अभी अब्यक्टिव में यह आर्टू है अब यह देखिएगा यह देखेंगे अगर कोई वोल्टेज यहां पर लग गया यह कोई भी 10 वोल्ट की बैंटरी मैंने यहां देदी तो यह ध्यान दीजेगा कि आर फूर यहां देखेगा आर फाइब और यह हो गया देखे ए थ्री तो याद यह करना है कि अगर यह हमें यहां पर अगर वीवन है तो यहां हमारा कितना हो जाएगा इसके सामने क्या माइनस तो यह लिखते हैं देखे 10 तो यह हमेशा देखे एक सिंगल नोड की तरह ही क कारिये करेगा मुझे कमेंट करते रहो है ना वोल्टेज अगर यहां यह है तो यह एक ही नोड होगा यहां भी एक ही नोड बनेगा राइड ना फिर देखना है ध्यान से देखेंगे कि जब भी कभी जब भी कभी ये node ऐसे voltage से जुड़ गया तो तब हमने कहा कि single node से अपना ये कारिये करेगा बाकि इससे जो next वाला level है वो हम लोग source convergence से कर लेते हैं चलिए जी, यहाँ ध्यान देने की आवशक्ता ये है कि अगर मैं voltage source की बात करूँगा न तो voltage source में internal resistance यहाँ लगा होता है किसमें देखें? स्रीज में तो idle voltage source के लिए होता है internal resistance कितना? 0 और हमारा एक होता है current source एक होता है current source तो यह होता है idle किसमें लगा होगा? parallel में तो idle current source के लिए internal resistance हमारा अनंत होता है कितना होता है? अनंत होता है नेक्स चल रहे हैं देखे ये हो गया KCL की कहानी नेक्स चलते हैं हम लोग यस यस बिल्कुल ये हमारी कौन सी नोड कहलाती है सूपर नोड इसी का मतलब है ये भी हमारी देखे सूपर नोड ही है कोई दिक्कत नहीं ये दोनो नोड हमारी एक सिंगल नोड ही है ये हमारी सूपर नोड ही है चलिएगा नेक्स्ट चलते हैं हम लोग KVL पर इस पर मैंने खूब लेक्चर दे रखें बेटा और डिटेल में अगर किसी बच्चे को और ज़्यादा डिटेल में देखना है तो देखे प्लेलिस्ट के जो लिंक है याप चैनल पर प्लेलिस्ट में जरूर जाएंगे और इसको अच्छे से आप देख सकते हैं लेकिन फास्ट रिव्यू के लिए ये क्लास एक बहुत ही अल्टिमेट क्लास आभी तो होने वाली है आपकी सब चीजे जब भी आप आखे बंद करके एक मिनट के लिए सोचेंगे तो एक पिक्चर के रूप में आपको केवियल चलता हुआ दिख जाएगा तभी आज बच्चों ने केवियल में रियल में बच्चे बड़े कंफरडेबल है तभी आज दिलखुस हो गया है वो मैसेज देखकर कि सल इसमें हम लोग कंफरडेबल है राइट चलिए नेक्स आज़ाओ बच्चा केवियल पर केवियल में देखें लॉफ लॉफ एनरजी कंजर्वेशन लॉफ एनरजी कंजर्वेशन तो दिमाख में रखी गा क्या है law of energy conservation तो यहाँ पर number of केियल केवियल एकुवेशन जो बनती है वो आती है b-n प्लस 1 से किस से b-n प्लस 1 से राइट जी क्या देखें number of केवियल केवियल एकुवेशन b-n प्लस 1 अब देखिए जी हमें क्या सिखाये जाता है हमें ये सिखाये जाता है कि यदि EMF और voltage drop IR को हम जोड़ देंगे तो हमें देखिए 0 देखने को मिलेगा यदि positive से बाहर की तरफ जाता है तो हम voltage को negative की साथ लिखेंगे जैसे ये V है तो हम क्या लिखेंगे जैसे ये E है तो हम लिखेंगे minus के E अगर बेटा यहां negative से बाहर जाता है तो हम लिखेंगे देखिए positive E फिर याद करेंगे देखिए voltage drop को voltage drop को हमेशा positive के साथ में ही लिखना है फिर ये ध्यान देंगे कि अगर ये हमने R लिया लिखेंगे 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 एक्वेशन पर है ना directly चलेंगे देखेंगे एक एक्वेशन पर बिल्कुल बिल्कुल 900 900 का काफिला 730 पर बहुँच गया सुबह पांच बजे तक इन में से मुझे उमेद है 200 200 तो खेर रहते हैं बच्चे ना लास्ट में भी जो serious है जो पंच्चुल है 200 900 तो रहेंगे रहेंगे चलिए जी यहाँ एक छोड़ी से एक्वेशन देख लेते हैं ये हो गया देखिये R1 ये हो गया विटा E1 ये हो गया E2 ये हो गया R2 ये हो गया R3 ये हो गया देखिये E3 अब देखे इसमें हमने ये कहा कि ये current I1 है और ये धारा देखे I2 है हमें सीख रहा है इसमें और इसमें equation कैसे बनाएंगे इसमें और इसमें equation कैसे बनाएंगे तो यहाँ पर positive से जब बाहर गया है धारा positive से बाहर जाने का मतलब है माइनस E1 प्लस में I1 R1 वोल्टेज रोप को हमेशा प्लस में लिखना है प्लस में देखो इसमें current ये रहा ऐसे नीचे की तरब इसमें current कहा है उपर गितरब तो I1- I2 R2 यहाँ चलो प्लस से बाहर है तो minus के E2 बराबर 0 फिर next चलेगे देखे यह हमारे equation number 1 यहाँ चलेगे देखे positive से बाहर है तो minus के E3 यहां जाएए माइनस से बाहर है देखो यहां करेंट माइनस से बाहर है तो पॉजिटिव के A2 प्लस देखें I2 उपर है I1 नीचे है तो I2 माइनस के I1 R2 प्लस में I2 R3 बराबर जीडो यह equation हम लोग देखें डारेक्ली यहां बनाते हैं next चलेंगे देखें next चलेंगे जी हम लोग देखें next देखते हैं बड़ा ही important होता है जिसे हम कहते है super loop analysis जिसे हम लोग कहेंगे super loop analysis super loop यह कभी अच्छा topic है देखें तो super loop से ही हम सवालों को हल करेंगे या तो KCL से चलेंगे या super loop से चलेंगे super loop भी बहुत effective method हो जाता है तो जैसे कि हमने ये कहा कि ये कोई धारा देखे R1 है और यहाँ पर देखे ये E1 है यहाँ पर ये हमें दिया गया है R2 लेकिन यहाँ ये current source देखे I1 तो जब भी कभी जब भी देखे यहाँ पर ये क्या है R3 है तो पेटा याद रखेंगे आपको क्या चलना है देखे देखो यहाँ क्या है हमें current बताना है I हमें ये पूछा है ये current source है तो जैसे इस node पर जाएगा ये धारा है तो I1 इस तरफ आई इस तरफ तो ये क्या हो जाएगा देखे I plus में I1 और इसतना लिखते हैं इसे टाटा भाय भाय कर दीजिए ये method बच्चों को बड़ा पसंद भी आया है अब simple एक kvL बना दीजिए तो minus से बाहर गया E1 plus देखे I R1 R1 इसका रोल खतम plus में I plus में I1 R3 अब देखो plus से बाहर है तो minus के E2 बराबर 0 इसे कहते हैं हम लोग super loop ये method बहुत famous हुआ है इसे क्या कहेंगे super loop ठीक है जी बहुत अच्छे बहुत अच्छे very good very good बहुत अच्छे बढ़िया चलिए तो ये हो गया देखे kcl kvL और resistance की कहानी kcl kvL और resistance की कहानी चलते विद्यार्ट यो next आगे बढ़ेंगे resistance से kcl kvL तक की कहानी हो गई बताईए जी यहां तक हो गया क्या चल रहा ये 10 रुपे वाला हां बिल्कुल लिख लो direction उल्टी थोड़ाई कर दोगे लेकिन अब माकूम लग रहा है बदलाव बैच का बहुत फाइदा है ना यास चलिए next आजाते हैं next आजाते हैं जरह मारकर में दवाई डाली जाएं अरे machine में अब time कम लेगेगा magnetic circuit होगे तो machine में time नहीं लगेगा या रब machine में time नहीं लगेगा चलिए next आते हैं next चलते हैं देखे थियोरम पर next चल रहे हैं विद्यार्थियो थियोरम पर तो थियोरम भी थियोरम भी काफी important रहेंगी और सबसे पहले देखे चलते हैं हम लोग थैविनन थियोरम पर तो सबसे पहले चल रहे हैं विद्यार्थियो थैविनन थियोरम पर ये समझे कि थियोरम के बाद AC analysis हुआ थियोरम में तो हमें बहुत कम टाइम लगेगा तो पहले थियोरम के formula लिख लेगे हैं हम लोग न जो important है उसके बाद AC analysis में ज्यादा टाइम नहीं पर लेगेगा देखे थैविनन थियोरम है तो थैविनन थियोरम का मतलब क्या है कि कोई भी नेटवर्क है इसे load terminal ले और B के cross में simplified कर सकते है equivalent voltage source VTH और equivalent resistance RTH में यही तो पड़ा हमने यह कहलाती है थैविनन equivalent circuit और बेटा VTH कहलाती है इसमें थैविनन equivalent voltage और RTH कहलाता है थैविनन equivalent resistance तो VTH को हम लोग open circuit voltage भी कहते हैं open circuit voltage भी कहेंगे थैविनन तो कहेंगे यह कहेंगे open circuit voltage भी कहते हैं थैविनन circuit या थैविनन equivalent थैविनन equivalent voltage और RTH हमारा क्या हो गया देखे थैविनन equivalent resistance या internal resistance कहेंगे या फिर इसे हम लोग थैविनन equivalent resistance भी कहते हैं अब दिमाग में यह रखना है कि भाई RTH और VTH को कैसे निकालें तो देखो सबसे पहले लिख लो RTH के लिए बहुत शॉट में निमट जाएगा RTH में independent current source को हम open करेंगे independent voltage source को देखें हम लोग short करेंगे देखें विद्यारतियो dependent source को dependent source को देखें not open not short not open not short बताईए सारी चीज़े बता रखेंगे नहीं आप लोग को not open not short independent current source open independent voltage source को ना open कर सकते ना ही हम लोग short कर सकते दूसरा चीज़ जब हम RTH निकालेंगे जैसे कि हम लोग ने independent current source और यह replace कर दिया तो load terminal पर क्या मानेंगे हम RTH मान लेंगे चलिए एक नमेरिकर लेकर बाहर्दम से बताऊंगा वी टीएच को देखें हम कैसे निकालेंगे वी टीएच को हम लोग देखें क्या करेंगे ओपन दा लोड ओपन दा लोड लोड को ओपन करेंगे के आयजूम टीएच है अक्रॉस लोड टर्मिनल अक्रौस लौड टर्मिनल अम्लोड लोड टर्मिनल अक्रोस लोड तर्मिनल अद्वि क्या लोग ड्यास को फाइंड खेंगे आँ से देख़ें एक मिनट पचास वोल्ट राइड जी यहां में देखें पांच ओम है यहां भी पांच ओम लिया हमने और यहां ध्यान से देखें कोई लोड लगा हुआ था तो सबसे पहले आप क्या करेंगे लोड को हटा देंगे सबसे पहले हम लोड को जब हटाएंगे तो यहां पर क्या मानते हैं VTH तो जब हमने VTH माना ये कितना हो गया 0 Ampere हमेशा आपको ये मैथड सिखाया है मैंने हमेशा इस मैथड वे फोकस किया है अब देखें जब हम यहां देखते हैं तो इसमें हम लोग धारा निकालेंगे इ माइनस पर खतम है प्लस के 50 बटे में तोटल रजिस्टेंस 5 और 5 बेटा 10 तो कितना हो गया देखे 150 by 10 तो विद्यार्द जो कितना हो गया 15 MPR जब हमने ये 15 MPR निकाल लेया तो अब इसमें Simple Up QVL लगा दीजिए तो माइनस के VTH प्लस 5,0,0 प्लस 5 गुणा आई यानि कि 15,55 प्लस से बहार माइनस के 50 बराबर 0 तो VTH बराबर कितना मिल जाएगा देखे 25 वोल्ट और बेटा ध्यान दीजिएगा कि इसको शॉट करेंगे इसको शॉट करेंगे क्योंकि वोल्टेज सोर्स है प्लस सोच को शॉट करना होता है यह आगया देखे 5 ओम यह भी क्या बना देखे 5 ओम यहां दिमाग में रखेंगे कितना देखे 5 ओम और विद्ध्यार्द्यू यहां क्या बनाएंगे देखे आर्टी एज तो 5 और 5 पैरलल में कितने होगे 2.5 और यह दोनों सिरीज में तो आर्टी एज बराबार 7.5 ओम यह हो जाता है ठैविनन थियोरम बहुत सांदार बढ़िया बढ़िया 25 आ गया आर्टी एज 7.5 आ गया यह हमने इसक्रीन सोट लेलो फिर आगे चल रहे हैं यह कितना हो गया देखे यह कितना हो गया हमारा ठैविनन थियोरम अब देखे बेटा जब हम ठैविनन थियोरम देख लेते हैं तो ठैविनन थियोरम से ही मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थियोरम की जड़े है वो सेट हो जाती है तो मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थियोरम मैक्सिमम् पावर को देखें, ट्रांसफर करेगा, कैसे यह लोड पार मैक्सिमम् पावर को ट्रांसफर करेगा, तो देखिएगा विद्यार्तियों हमने कहा, Maximum Power Transfer Theorem Maximum Power Transfer Theorem Transfer Theorem हमने ये लिया Maximum Power Transfer Theorem तो Maximum Power Transfer Theorem में हमने VTH लिया यहाँ पर देखेंगे हमने ये RTH लिया यहाँ देखेगा हमने क्या रखा यहाँ पर लूड को R राइड जी ये क्या है? यहाँ चले यह VL है अभी हमने load को variable माना है हमने load को variable माना है अगर load हमारा variable है अगर load हमने variable माना है नोटन भी आ रहा है भी तो यहाँ ध्यान देना है कि condition for जो हम लोग लिखेंगे यह क्या हो जाएगा देखे RL बराबर condition for maximum power पर RL बराबर हमें क्या मिलेगा भाईया यह हो जाएगा देखिए RTH क्या मिलेगा देखिए RL बराबर मिल गया हमें RTH वो किस कंडिशन में मिला है जब लोड यह variable है तो load resistance is equal to internal resistance और याद करेंगे देखिए जब भी हम लोग को यह देखने को मिलेगा कि power के लिए लिख VTH का square upon में 4RL कितना मिलेगा देखिए 4RL तो maximum power हम लोग को मिल जाएगा VTH square upon 4RL यह यहीं पर हमें क्या मिलेगा RL बराबर क्या है RTH यह formula हमारा तब valid है जब यह हमारा variable है अब SSC में देखिए क्या सवाल पूछा गया SSC में हमें यह एक बार देखने को मिला है कि अगर यह हम VTH दिया गया हो यह विद्यारतियों हमें VTH दिया गया हो और यहां पर यह जो load resistance है यह ना variable होके यहां पर RTH variable हो यह RTH variable यहां पर हो और यहां पर यह हमारा change ना होता हो यह change ना होता हो तो यहां पर ध्यान दीजिएगा यह internal resistance अगर variable होगा तो maximum power transfer तब होगी बेटा जब य जब यह minimum होगा उस समय हम लोग को यह maximum power यहाँ लोड पर transfer करता हुआ मिलेगा तो हम यहाँ पर कैसे निकालेंगे maximum power यहाँ हम लोग पहले I का मान निकालेंगे तो I हम लोग कैसे करेंगे देखे हमने I का maximum मान निकाला पहले I का maximum मान कैसे आएगा I का maximum मान हम लोग को मिलता है बेटा कि VTH हमने कैसे निलेना है VTH बटे में RL तो देखे constant है यानि कि fix है और RTH का कौन से मान को select करना है SSE में आया है यह तो हम क्या कहेंगे कि देखे RTH के जो minimum मान है उसे select करके यहाँ पर हमें धारा का मान निकालना होता है तो जब धारा का मान हम लोग को ने लिया है now use this maximum value of current तो PL बराबर I maximum chi square into क्या मिलेगा देखे आपको RL क्या मिलेगा देखे RL तो यह दोनों condition बेटा important condition है इसको दिमाग में जरूर रखेंगे इसको दिमाग में जरूर रखेंगे कि maximum power transfer theorem में बेटा जब यह हमारा variable है तो condition यह valid है ओके है अगर यह हमारा internal यहाँ पर यह variable दिया गया है तो उस situation में यह देख रहा है कि यह minimum कब होगा अगर आपको एक range देगा internal की ssc में आया है इसलिए थोड़ा सा focus कर रहा हूँ बेटा यहाँ पर यह minimum एक range देदेगा जैसे 10 है और यहाँ यह range देदेगा जैसे कि यह 80 है तो आपको यह select करना है 10 10 को लेकर यहाँ current का मान निकाल दीजिए और इसके बाद में देखिए current का square करके rl में लगा दीजिए आपको accurate में maximum power मिलेगी already asking ssc already asking ssc j यह पहले ही j में देखे पूछा गया है ओके जी अब ध्यान यह देना है विद्यार ज्योंकि अगर अगर कभी भी जैसे यह दिया गया है हम ac के case में ले लेते हैं विद्यार क्योंकि यह vth दिया गया है यहाँ हम लोग को यह internal resistance दिया गया है देखे क्या इस बार आपको internal में impedance दिया है rth plus में jxth impedance आप लोग को यहाँ पर impedance दिया गया है और यहाँ पर देखे यह load आपको कुछ दिया गया है ZL बराबर में आपको ये variable अपना दिया है तो हमेशा देखेंगे condition for maximum power Dear student यहाँ पर हम लोग देखें क्या कहेंगे ये ZL है तो condition for maximum power condition for maximum power आपको ध्यान देना है condition for maximum power हम लोग देखें हमेशा क्या मैं मेंशन करेंगे maximum power के लिए कि ZL बराबर ZTH का complex conjugate क्या लिखेंगे ZL बराबर ZTH का complex conjugate and dear student दिमाग में रखना है complex conjugate means conjugate का मतलब है कि अगर ये आपको 3 plus में J4 दिया है तो ये ZL हमारा maximum के लिए होगा 3 minus के J4 बहुत ही important result ये होता है तो कहने का मतलब यहां से एक line और निकाल कर लाएंगे yes बिल्कुल यहां से एक line और निकाल कर लाएंगे कि अगर ये inductive होगा अगर विद्यार्थियों ये inductive है ये positive तो ये load क्या होना चाहिए ये capacitive होना चाहिए और अगर ये capacitive है अगर विद्यार्थियों ये capacitive है तो मेरे बच्चों ये inductive होना चाहिए ये inductive होना चाहिए अब देखें maximum power को ही ध्यान से ये देखेंगे maximum power को ही अब ये focus करके चलेंगे अब देखें student को कहाँ पर गुमाया जाता है और कहाँ वो खो जाता है राइना कहां वो खो जाता है देखिएगा गर्मी भेंगर हो रख्यार राइना ये देखिए इसको मैं रफ कर रहा हूँ तो यहाँ दिमाग में रखेंगे कि जैडल बराबर क्या है जैटी एच का complex conjugate अब देखिए पेटा एक ऐसी condition भी इसमें आती है एक ऐसी condition भी आप लोग को देखने को मिलती है जब ये वी टी एच है ये जैडल जरूर है ये जैटी एच हम लोग को दिया है आर टी एच प्लस में जे एक्स टी एच लेकिन यहाँ पर जो लोड है ना ये आर एल है यहाँ आपका impedance नहीं है यहाँ पर आपको RL दिया है तो RL बराबर अंडर रूट में आर टी एच स्क्वार प्लस में एक्स टी एच का स्क्वार तो हमें RL condition for maximum power क्या लिखेंगे condition for condition for maximum power हम लोग देखें condition for maximum power हम लोग क्या देंगे बेटा कि RL बराबर अंडर रूट में RTH स्क्वार प्लस में XTH का स्क्वार हम राइट जिंग यह condition of maximum power माइड़ जरी स्टुडेंट यह अलग-अलग जो condition है है ना यह अलग-अलग condition है तो यह दिमाग में जरूर सेट रखेंगे कि यह अलग-अलग condition है चलिए जी नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट चलते हैं कि अच्छा सर की मजाग बना रहें तो में एसी के our एसी वेसी में पढ़ाने की आदत नहीं है reality से कि reality बेस्ट आद्मी है आपके गुरुजी ना तो एसी वेसी में बिमार होने के खत्रे भी तो कितने रहते हैं है ना तो कम से कम अपना करमी लगेगी तो ठीक है सम्में दो पर में किर्के ठेला करते थे अपना और क्या है तो गर्मी गुरुमी ठीक है यार बाकि तुमने देखाने की बीमारी अभी तो बढ़ जाती है अगर एसी वेसी में रहे आदमी तो हम तो जैसे अपना ठीक है आना और मैं आप लोग को भी यह से ला दूँगा नेक्स आजाएए नोटन पर नेक्स आजाएए नोटन स्थेयोरम पर नेक्स आजाओ नोटन थेयोरम पर तो नोटन थेयोरम देखे भाई क्या है नोटन स्थेयोरम का कहना यह है कि जब भी कोई नेटवर्क आपको यहां दिया जाएगा तो उस नेटवर्क को आप तो ये दो ये आई एन को हम लोग नॉर्टन करंट भी कहते हैं नॉर्टन करंट कहेंगे या शौर्ट सर्कित करंट भी कहेंगे रैट जी हम नॉर्टन करंट कहेंगे या फिर शौर्ट सर्कित करंट कहेंगे अब देखिए गाध्यान ये देना है कि हमने फाइनली करना क्या है ये सपोज जीवन है ध्यान से देखते रहो बदलाओ बैच में ये वैसे मैंने बहुत चीजे करवाई हैं आपको न लेकिन एक बार थोड़ा सा अब और बैज यूजिंग अनी बेसिक लोग फाइंड आ happy और कुछ नहींकरना और बेटा आरन का जो मान है वो सेम एज थेविनन जैसे थेविनन में निकाला वैसे निकालेंगे और क्या करना है और क्या करना है तो ये देखेंगे नौटन क्या हो गया बेटा यहां पर नौटन क्या करना है जो भी आपको लोड दिया जाएगा हमें कुछ नहीं करना जो भी लोड दिया जाएगा हमने उसे सीधा शौड कर देना है जैसे की छोटी ही एक चीज समझेंगे जैसे की हमें यह दिया है यह दिया हंड नोटन करेंट बता दो, तो आपको सिर्फ क्या करना है, यहां से इसे शॉट कर देना है, आइन पता करना है, और आइन बराबर, यह देखो, यह डारेक्ट शॉट पाथ हो गया न, अब सौट सरकिट में हमेशा धारा बहती है, तो आप कहेंगे गुरू जी यह तो टाटा बा है, तो डारेक्ट शॉट खतम, चलिए जी स्क्रीन सोट ले लो भाई, चलिए चलिए, ब्रेक नहीं देंगे यार, अब मैंने कहा तो जब हम महनत करेंगे, तो भगवान तभी तो नोट करते ही कि यार यह भी बच्चे महनत कर रहें, यह अध्याबक महनत कर रहें, अगर भ भगवान को आपकी महनत दिखेगी, है ना, भगवान को मेरी महनत दिखेगी, तो आप लोगों का सेलेक्शन कैसे नहीं आएगा, और मेरी सफल तभी तो आप लोगों में छिपी है ना, राइट ना, अगर भगवान कही मुझे सफल करना चाह रहा है, तो इसका मतलब मेरे आपके लिए प्रात्ना होगे, अगर मैं आप लोगे लिए प्रात्ना होगे, तो मेरे लिए प्रात्ना होगे, तो आप लोगों में ही मेरी सफलता है, 90 क्लोग ब्रेक क्या, चलो, यहां आजाओ, नेक्स चलते हैं सूपर पोजिशन तो सूपर पोजिशन की जो important point है वो लिख लो सूपर पोजिशन, बोलो फड़ा बड़ से दिमाग में चलना चाहिए, जब मैं बोलो बोलता होने तो पड़ा बड़ाने लग जाए करो linearity, homogeneity homogeneity यानि दो या दो से अधिक active source present होंगे तभी काम करेगा ये फिर चलेंगे देखे, not used for power, not used for, power के लिए लागू नी होगा ये, power calculation के लिए लागू नी होगा, independent current source को यास, गुरु जी ने कहा open करना है यास, independent voltage source को कहा है, गुरु जी ने कि इसे short करना है, अब देखे, कितने case बनेंगे, solve circuit कितनी बार करनी पड़ेगे, जितने भी active case या active source present होंगे, उतनी बार ही हल करना पड़ेगा उतनी बार ही हल करना पड़ेगा अब आपके दिमाग में एक picture set होनी चाहिए, एक picture set होनी चाहिए कैसे, कि देखो गुरुजी ने ये कहा है कि अगर ये e1 है और यहाँ पर देखो ये r1 है राइट जी, और यहाँ ये r2 है, तो आपके दिमाग में picture देखे क्या चलनी चाहिए तो आपको तुरंद ये देखना है कि देखो sir ने ये कहा है कि अगर यहाँ पर धारा देखनी है तो आप क्या करेंगे कि e1 को apply कर दो e1 को आपने apply किया है और जो e2 है इसे आपने देखे short किया है, इसे आपने short किर दिया, तो यहाँ ध्यान देंगे ये हो गया e1 ये हो गया देखे, r1 यह क्या हो गया देखे R2 हो गया तो यहाँ पर यह हो गया देखे R3 इसे कर दिया short तो यहाँ पर एक करंड मानो I1 कोई भी नियम लगाओ और I1 को find करो है ना पीछा थोड़ा छोड़ देंगे यार फिर आजओ जरा अब देखो गुरुज ने क्या कहा E2 को apply करो E2 को apply करो और E1 को short करो E1 को short करो तो E1 को हमने short किया है यह क्या हो गया R1 यह क्या हो गया देखे R2 यह क्या हो गया देखे R3 तो अब बेटा क्या करो I2 ले लिजिए यह क्या हो गया E2 अब कोई भी नियम लगाओ I2 को निकाल लिजिए जब दोनों current आप निकाल लेंगे KCL, KVL हो गया तो मतलब हो गया काम चल गया अब देखिए हम क्या कहेंगे कि I बराबर I1 ब्लस में I2 बाद में जो भी response है उसका result है निकाल लीजिएगा इस्क्रेंशोट ले लो linearity, homogeneity, not use measurement of power more than one source बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया ये चीज़ लिखते रहो ना बढ़ बढ़ाते रहो इनको चल ये जी बिल्कुल bilateral देखो कुछ चीज़े ऐसी ना जैसे छूट भी जाएंगे linearity है, homogeneity है, not use for power independent current source, independent voltage source solve कितनी बार करेंगे active के लिए करेंगे तो अगर कोई ऐसा भाई, एक दो point छूट जाता है तो मैंने पहले तो सभी बता रखे हैं अगर छूट जाएगा तो भाई, नीचे बाद में comment में लिख देंगे तो भाई, जरूर आपको live आके जरूर सूचना दूंगा, इसी marathon के सिजन में ही, जो ये 109 गंटे चलाएं हैं, राइट, तो चलिए बेटा, next आगे चलते हैं, देखें अब छोटी सी एक थियोरम और बता देता हूं आप लोग को, क्यों छोड़ के कुछ ना चले अभी, तो ये चार थियोरम दो बहुत important होती है, केसिल के विल के साथ साथ ये चलती है, अब दो थियोरम हमारे साथ में, दो क्या छोड़ी छोड़ी चार ही बता देते हैं, देखें जो SSC में आ चुकी है, उन लागू होगी, अन्य था ये लागू नहीं होगी, तो इसका कहने का मतलब ये है, the ratio of excitation to response is constant when the position of excitation and पोजिशन ओफ एक्साडेशन एंड रेस्पॉंस इस इंटर्चेंज्ट इस इंटर्चेंज्ट तो कहने का ताथ पर यह क्या है कि किसी भी सरकिट में किसी भी सरकिट में यह देखो जी नेटवर्क है यह क्या है V1 है यहां से यह करण कितना भह गया I2 तो यह क्या बनी Excadation यह Input यह क्या बना Response यानि की Output फिर हमने इसी Network में Excadation किधर दे दिया इस तरफ दे दिया Excadation इधर दे दिया हमने और इधर देखे हम लोग Output देख रहे हैं क्या I1 तो V1 अपोन में I2 और यहां पर क्या है V2 अपोन में I1 तो विद्यार्थियो V1 अपोन I2 बराबर होना चाहिए V2 अपोन यह हो गए देखे Reciprocity Theorem कौन सी Theorem होगे देखे Reciprocity Theorem क्या होगे देखे Reciprocity Theorem यह तभी लागू होगा जब एक मात्र Active Source परजेंड होगा यह तभी लागू होगा अन्यता यह लागू नहीं होने वाला इंपोर्टनेंड है चलो जी नेक्स आजाओ Millman Theorem बर खतम कर रहे है यार इसको जल्दी से ना Millman Theorem बर तो Millman Theorem का देखे क्या statement है यह Z1 है यह आपने यहाँ E1 लिया है है ना वोल्टे सोर्च के लिए देखो यह क्या है देखे Z2 है यहाँ पर आपने यह E2 के लिया है यह देखे Z3 है यहाँ आपने यह E3 के लिया है यह ऐसे ही आपने N नमबर तक connect किये हुए है ZN तक और यह EN तक यह N तक connect कर रखे आपने तो हम देखे क्या कहेंगे कि E बराबर भई इसे आप एक में convert कर दोगे एक E में और एक देखो Z में तो E बराबर हम क्या लिखेंगे summation of EI, YI देखे I test to 1, 2N सिखा रखा आपको यह summation of YI यानि कि जितने भी यह दिये गए है E1, Y1, E2, Y2 E3, Y3 कहां तक विद्यार्थियो E N, YN तक तो यहां कैसे अगर यह ओम में है तो किस में करना पड़ेगा मोह में करना पड़ेगा Y1, Y2, Y3 कितने विद्यार्थियो Y N तक अगर यह Z है यह statement आ चुका SSC में already SSC में आ चुका यह statement अब देखे Z बराबर हमने क्या पड़ना है 1 upon YI तो I tends to 1 to I तो 1 upon Y1 Y2, Y3 यह कहा हमारी मिलमें थियोर्म तो मिलमें थियोर्म हमारी Norton यह किसके थेविनन की तरव यानि voltage source की तरह भी लागू है और यह current source की तरह भी लागू होगा चलिए जी चलिए बहुत अच्छे बहुत अच्छे सांदार सांदार चलिए जी यह हो गया देखे रेसिप्रोसिटी थियोर्म की कहानी यह हो गया देखे रेसिप्रोसिटी थियोर्म की कहानी चलिए विद्यार्थियों नेक्स चलते हैं मिल्में थियोरम में आधा हो गया अब देखो जी हमें ये इस परकार दिये गए है ध्यान से देखेंगे ये हमें इस परकार दिये गए है चलो ये हो गए देखे आई एन इसके पैरलल में क्या है जैन फिर यहां ये क्या था i2 है ये क्या है z2 है ऐसे ही ये i1 है और ये z1 है तो यहां हमें ध्यान देना है a और b में क्या देना है a और b में ध्यान देना है तो हम क्या करेंगे देखे यहां पर ये i है और इसके साथ में देखे ये parallel में हम लोग जेड ले आर के, तो ये किस की तरह है, current source की तरह है, अब ध्यान देना है, i बराबर summation of ii zi, i tends to 1 to n, upon में देखे, zi, तो आपको सिर्फ क्या करना है, ii नई, sorry, ii z1, i2 z2, plus dash dash, i3 z3, yeah, sorry, zn तक, चले जाओ, भागे, भागे, z1, z2, कहां तक देखे, zn तक, और z equivalent, इसमें कुछ ने अलग करना, क्या z1 कर दो, z2 कर दो, और zn कर, खतम हो गया बेटा, ये, milman theorem, काम तमाम, चले ये, ये हो गया, देखे, milman theorem की कहानी, राइड न, ये हो गया, विद्यार्थियो, milman theorem की कहानी, तो, milman theorem, applied for voltage source and current source also, तो, किस की तरह है, जैसे हमने नॉटन को दिखा, जैसे हमने थेविरन को देखा, तो, ये हो गया, देखे, हमारी किस के लिए, milman theorem, voltage source के लिए, और current source के लिए, voltage source के लिए, बेटा, और current source के लिए, ठीक है जी, चलिए, तो, अब ये हो गई हमारे लिए, जो, milman theorem, जो देखे, हमने, reciprocity theorem, जो हमारे लिए, basic basic theorem है, ये, चलिए, telegans theorem आ जाते हैं, देखे, telegans theorem, क्या है, देखे, telegans theorem, क्या है, बेटा, fast इसलिए हैं, कि ये मैंने बहुत अच्छे detail में करा रखा है, मेरा सिर्फ यहां पर concept ये है, कि सारी चीज़े ना, एक बार दिमाग मैं ऐसे गुना दूँ आपको, ठीके बेटा, देखे, telegans theorem, क्या कहती है, telegans theorem कहती है, in any network, in any network, the power supplied by the active source, by the active source is equal to the power consumed by, power consumed by passive source, या passive element, ओके जी, ये linear में, ये non-linear में, ये time variant में, ये time invariant में, ये सब में, सब network में लागू होता है, क्या, telegans theorem, ये डेफिनेटली, algebraic sum of consumed power, जितनी भी branched है, उन सम में, जितनी power consumed कर की गई है, वो या तो 0 के बराबर लिखो, या ये लिख दो कि, जो active source, power को delivered कर रहे हैं, उतनी passive source, consume कर रहे हैं, simple, चलिए जी, telegans theorem, तब तक valid रहेगी, telegans theorem, याद रखेंगे भाई, तब तक ये valid रहेगी, जब तक कि, ohms के जो नियम है, वो valid है, kacial, kvl की भी, कहीं बार मदद के जुरत पड़ेगी, sorry, kvl और kacial, चलिए आगे, हो गया, हूं, चलिए बेटा, तो next ये हो गये, देखे हमारी, theorems की कहानी, next चलते हैं, DC circuit analysis से, आगे बढ़ते हैं, next है, three phase circuit, next है, three phase system, या three phase circuit, तो three phase circuit में, आपको ध्यान ये देना है, कि कहीं भी, टीनों phase के अगर बात करेंगे न, तो कितने पर होंगे balance में, R है, Y है और B है, कितना कहेंगे, 120, 120 देखेंगे, कितने आगए, 120, 120 और, 120 दिगरी, कितना देखें, 120, 120, 120, याद रखेंगे, कि जब हम phase की बात कर रहे हैं, तो IR, IY, IB, ये हमारे देखें, आपस में बराबर आएगा, ऐसे ही phase में, VR, VY, और बिटा, VB, आपस में बराबर आएगा, जिसे हम VP का नाम देंगे, अगर हम, IR, Y लिख रहे हैं, जैसे, YRY, V, YB, V, RB, ये अगर है, तो ये line voltage कहलाएगा, राइट, जब भी हम लोग, VI, ऐसे, RN भी लिख रहे हैं ना, तो आप समझ जाएए कि, हम लोग यहाँ, फेज की बात ही, कर रहे हैं, फिर साथ में ये लिखेंगे, कि देखे, balance के, अगर हम देखते हैं, तो ये सारी चीतों है, ये balance के, लेकि, नीट्रल में जो current है, वो, 0 बहेगा, balance में, नीट्रल में जो, पोल्टे 0, तो balance में, नीट्रल में जो power है, 0, इसलिए, नीट्रल को, कई बार हम, 0 power bus के नाम से भी, जानते हैं, 0 power bus, किसे, नीट्रल को, क्योंकि, यहाँ, पावर भी, 0 रहेगा, यहाँ, पावर भी, 0 रहेगा, next आगे बढ़ेंगे, हम लोग बात करें, 3 phase system, तो 3 phase system में, देखे, जो impedance है, impedance है, जो z है, वो r में, y में, b में, equal होगा, जो phi है, वो phi भी, 3 phase में, हमारा देखे, equal होगा, तो star और delta, important है, देखे, हम बात करेंगे, star, तो बेटा, il, बराबर, ip, और vl, बराबर, under root 3, vp, अपने दिमाग में, please, सारी चीजे, ना, picture के रूप में, चलानी है, picture के रूप में, right, अपने, जब भी, जब भी, आप कुछ study करते हो, जैसे मैंने कहा, अभी यहाँ पर, three phase circuit, तो तुरंत, जैसे मैं अगे, topic आपको लिखाऊंगा, तो आपको एक exercise कराऊंगा, अभी 2 minute की, जिसमें, आप लोगों ना, हर एक चीज, अपने दिमाग में, चलानी है, हर एक चीज, से हमने कहा, डेल्टा, तो डेल्टा के लिए, VL बराबर क्या होता है, VP, और IL बराबर होता है, under root three, IP, IL बराबर क्या मिलता है, under root three, IP, next चलते हैं, देखे, two watt meter method पर, next चलेंगे, two watt meter method पर, तो two watt meter method में, important result है, मेरे बच्चो, root three, W2 minus W1, क्या रहेगे, five बराबर, इस पर, paper में ये रखा है, कुल मिला के, बेटा इसलिए ध्यान से देख कर जाएंगे, W1 plus में, W2, मेरी गैरंटी है, paper में आएगा, two watt meter method, paper में आएगा, ये two watt meter method, राइट, चलिए, तो next, चलते हैं, भई, आभी class में हो, भी करता हूँ न, चलिए, next चलते हैं, 10 inverse, W1 minus W2, upon W1 plus W2, तो ये ध्यान देजिएगा, जब हमने कहा, W1 बराबर W2 है, तो 5 बराबर 0 degree, और power factor आपको मिलेगा, unity, दूसरा, जब भी W1 बराबर minus के W2 है, तो 5 बराबर 90 degree, और power factor मिलेगा आपको, कितना देखे, 0 lagging, क्या मिलेगा, 0 lagging, next चलिएगा, नमबर 3 पर, ये ज़्यादा तर chances हैं, जब भी W1 कुछ positive read करें, कुछ इस तरह से, और W2 देखे, यहाँ 0 देदें, तो हमेशा याद रखेगा, power factor, कितना होगा, देखे, power factor is, 0.5, कितना power factor, बराबर 0.5, नमबर 4 पर चलिएगा, जब भी W1 कुछ positive read करेगा, और W2 कुछ negative read करेगा, तो हमेशा याद रखेगा, पावर फेक्टर, लेस देग, पावर फेक्टर, लेस देग, यह चार कंडिशन, बहुत ही ज़्यादा important रहेंगी, बहुत ही ज़्यादा important होंगी, यह चारों की चारों सर्थे, राइड जी बताईए हो गया क्या, तो यह होता है, थ्री फेस सर्किट की important कहानी, आपको अब देखे, आपके लिए एक छोटी सी exercise है, एक मिनट की बस exercise है, देखो गोनु जी ने बड़े अच्छी, साइरी क्या लिखे, जब तूटने लगे, जब तूटने लगे होसले तो यह है, याद रखना बिना मेहनत के हासिल, तक तो ताज नहीं होते, है ना, ढूंड लेता अधेरे में भी मंजिल अपनी, क्योंकि जुगनू कभी रोसनी के मोताज नहीं होते, अरे वावा यार, बहुत बढ़िये, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, इस्क्रिन सॉट, ओके, होगी है, इस्क्रिन सॉट, बैरी गड़, आप देखिए, जितनी चीजे भी, आप लोग ब्रेक ब्रेक बोल रहे हो न, तो ब्रेक तो मैं दूंगा नहीं आप लोग को, कि ब्रेक तो मैं देने वाला आप लोग को बिल्गुल भी नहीं, ब्रेक तो मैं दूंगा नहीं आप लोग को, है न, तो इससे बढ़िया क्या है, कि आँखे बंद करके बैठेंगे, सो मत जाना, कभी खराटे दे तो तुम लोग के सो गए भाई, खराटे नहीं लेने लग जाना अभी तो नूहीं बज़े है, बस अब AC Analysis होगे फिर खतम करेंगे इसे, दिमाग में रखना है कि जब भी हम study करें, तो प्लीज, एक मिनट या दो मिनट की एक exercise करेंगे, आखे बंद, आखे बंद एकदम सांती से बैठेंगे, एकदम सांती से बैठेंगे, आखे बंद करेंगे, और थ्री फेज या इन थियोरम की जो कहानी मैंने आप लोग को बताई है, प्रीज, हर एक बच्चे के दिमाग में वो चीज़े पिक्चर की तरह चलने चाहिए, हर एक बच्चे के दिमाग में वो पिक्चर बनने चाहिए, दो मिनट या तीन मिनट का आपका ये सेशन है, ब्रेक ब्रेक नहीं, चलिए, स्टार्ट करिए, स्टार्ट करिए इस प्रेक्टिस को, अपने दिमाग में चलाएए, कि हमने सूपर पोजिशन थियोरम में क्या का लिखा है मेरे साथ जोडने की कोशिस करिएगा अपने दिमाग को आखे बंद करिए मेरे दिमाग के साथ जुडने का परियास करिएगा और यही कही ना कहीं गुरू सिस्थे के बीच में एक रिस्ता भी है कि आप गुरू के दिमाग को रीड कर रहे हैं स्टडी को रीड कर रहे हैं या देखे किताबों का मतलब यही है कि आप राइटर के दिमाग को पढ़ रहे हैं इस पढ़ाने के कॉंसेप्ट का सीधे सीधे यही मतलब है कि आप मेरे दिमाग से जुड़िएगा तो हम लोग क्या है कि जब भी हम revise कर रहेगे देखे सर ने थेविनन थेयरम में ये कहा है कि लोड को हम लोग open करेंगे वहाँ पर एक voltage source VTH मानेंगे अब केसिल या KVL apply करके VTH का मान निकालेंगे RTH के लिए independent current source को open voltage source को short करेंगे और dependent को कुछ नहीं करेंगे हम लोग थेविनन रोजिस्टेंस RTH निकालेंगे नॉटन में जैसे RTH है थेविनन में सेम वही रहेगा तो नॉटन में हम load गो short करेंगे maximum power में सर ने कहा internal और load resistance अगर variable है load resistance variable है तो internal के बराबर होगा maximum power transfer theorem चलिए उसके बाद देखिए AC में सर ने कहा complex conjugate अगर internal कुछ variable है तो internal minimum होने पर maximum power transfer होगा उसके बाद देखिए सुपर पोजिशन में सर ने कहा पहले एक को apply करेंगे दूसरे को open या short करेंगे फिर दूसरे को apply करेंगे तो जितने भी independent source दिये गए हैं उनके हिसाब से response निकालेंगे और final बाद में रिजल्टेंट response लिखेंगे रैसिप्रोसिटी त्योरम चलनी चाहिए कि देखे दा रेशियो आफ एक्साडेशन दो रेस्पॉंस ऑल्वेज बिकम्स कॉंसेंट वेन दा पॉजिशन आफ एक्साडेशन और स्पॉंस इस इंटर्चेंग्ज राइट तो ये सारी चीज़े ना पिक्टर के रूम में चलनी चाहिए आप कुछ और नहीं कर रहे है आप वो कणेक्ट कर रहे मेरे दिमाग के साथ ने जब हम लोग यहां त्रीफे सिस्टम पे चल रहे हैं तो त्रीफे सिस्टम में आपको ये चीजे दिमाग में आनी चाहिए कि IL बराबर IP ये लिखा सर ने VL बराबर इसके लिए लिखा 2W में इसलिए लिखा तो हर एक बच्चे को ये exercise अभी 2-3 मिनट्स तक continue अपने रखनी है यही आपके लिए एक break भी है और अगर मेरे दिमाग को ठकान नहीं लग रही है अगर मेरे दिमाग को ठकान नहीं लग रही है तो फिर आप लोगों क्यों ठकान लग रही है आप लोगों क्यों ठकान लग रही है भाई अगर मुझे मेरे दिमाग अगर ठकेगा आप मेरे से connect है तो फिर बेटा अगर मेरा दिमाग ठक रहा है तो मतलब आप लोग ठकान महसूस करें जब मेरा दिमाग नहीं एनर्जी से बर्बूर है तो फिर आप क्यूं आप क्यूं राइना तो दिस इस कॉल दा रियलिटी आफ टीचिंग ये है एक रियलिटी टीचिंग की रियलिटी मीन्स कि आप लोग अध्यापक की दिमाग से अगर देखें दिमाग से जुड़ने का तभी पुराने सास्त्रों में कहा जाता ना कि अध्यापक को तो ये तब बोला जाता है कि अध्यापक पर भरोसा रखे सम्मान करिए ये इसलिए नहीं कि किसी को आप किसी को पर अहसान करते हैं ये एक उपर से भगवान के द्वारा जोड़ा गया connection होता है एक भगवान के द्वारा जोड़ा गया connection होता है तो जिस दिन आपने ये सोचना शुरू कर दिया कि real में हमारे सर हैं या real में हमारे लिए अध्यापक हैं और हमारे लिए जो भी है सर है तो really में एक ऐसा connection बनता है यहां से यहां से ऐसे तार जुड़ेंगे आपके दिमाग में कि reality आपको बता चलेगी की teaching की power क्या है यह आध्यापक क्यों जरूरी है चलें आगे बढ़ें यास definitely आगे चलेंगे चलेंगे नेक्स चलेंगे चले तो my dear student देखिए बोड गंदा होगे थोड़ा साफ कर लेतें नेक्स चीज एसी अनलेसिस नेक्स चीज एसी अनलेसिस और बड़े अच्छे चे फार्मूले और फिजर डाइग्राम यहां पर हम लोग देखने वाले हैं किसके एसी अनलेसिस तो next is एसी अनलेसिस और एसी अनलेसिस खतम तो यह मानेंगे कि देखिए हमने बेसिक के सभी टॉपिक को देखिए खतम किया है चलिए विद्यार्च चुद्ध देखिए एसी अनलेसिस में हमने जल्दी से यह बना लिया हमने यह देखा है कि यह पॉजिटिव हाफ साइकिल है यह देखिए यहाँ निगेटिव हाफ साइकिल है तो पॉजिटिव और निगेटिव को मिला कर हम लोग क्या ले कहेंगे साइकिल यह देखिए 90 है यह 180 है यह 270 है और यह देखिए यहाँ पर 360 है यह 90 पर यहाँ पर maximum value चाहे वीम के लिए कहें या आईयम के लिए कहें राइट यह जो मान बदलते हुए चल रहे हैं यह क्या है instantaneous value तो मैडियरी स्टुडेंट देखें वी बराबर वीमेक साइन ओमेगा टी यह क्या है आईयमेक साइन ओमेगा टी होगा तो दिमाग में रखना है इसका मतलब होता है 0 डिगरी रेफरेंस पर एक्जिस्ट करना तो बेटा कहां बनेगा वोल्टे 0 डिगरी कहां बनेगा, 0 degree, तो 5 बराबर कितना होगा, 0 degree, अगर बेटा, हम लोग लिखते हैं, Vm, sin, omega t, तो I बराबर, Imax, sin, omega t, minus के 30 degree, तो हमने क्या लिखा देखे, 0 degree reference, तो 0 degree reference का मतलब हो जाएगा, देखे, 0 degree reference पर, ये क्या बना देखे, V, तो ये I हमारा कहां बनेगा, देखे, I बनेगा नीचे, कितना देखे, 30 degree पर, तो 5 का मतलब यहाँ पर हम लोग लिखेंगे, कि 5 बराबर 30 degree, 5 बराबर 30 degree, राइट जी, यहाँ दिमाग में रखेंगे, कि अगर हम ये लिख रहे हैं, जो कि पेपर में SSC में आ चुका, V बराबर V max sin omega t minus 30 degree, और I बराबर I max sin omega t plus 45 degree, तो टेंशन मतलीजे, 5 by 6, 5 by 4 ये पेपर में आ चुका, तो क्या है 0 degree, reference, minus है तो पीछे बना दीजिए, voltage है, यह current आगे हैं, तो उपर बना दीजे, कितना है 45, कितना है 30, टोटल जोड दीजे, कितना है 45, तो बेटा, पावर फेक्टर होता है, जब हम पावर फेक्टर लिखते हैं, तो पावर फेक्टर क्या होता है, voltage के बीच का एंगल का, cosine, तो anti-clockwise direction में, यह ध्यान देंगे, यह voltage है, अगर anti-clockwise direction में, देखे, current आगे हैं, तो यह कहलाएगा, leading, और अगर यह voltage हैं, और यह देखे, current हैं, तो बीच में से देखते हैं, लाइन खीच के, यहां से draw करो, आगे क्या voltage, पीछे क्या है, current, तो यह कहलाता है, देखे, lagging, और दोनों अगर एक line पे exist करेंगे, यह voltage है, यह current, तो power factor बेटा कहलाएगा, unity, पावर factor क्या कहलाएगा, unity, यहां चलेंगे देखे, f बराबर क्या formula मिलता है, 1 by t, f बराबर क्या formula मिलता है, 1 by t, और omega बराबर क्या formula मिलता है, 2 by f radian per second, या omega बराबर 2 by by t, राइट जी क्या, 2 by by t, यह दिमाग में चीज़े set रखिएगा, next आगे बढ़ते हैं, next आगे चलते हैं, हो गया, कर सकते हैं कि नहीं, screen shot मारो और आगे चलो, इंग तो मैंने डाली यार अभी, dark लिख रहा हूँ मैं काफी भाई, मैंने बेटा डाली हैं इंग ना, अच्छा, slow चलना है, ओके, चलिए, next दीखीगा, form factor और average value, तो बेटा, form factor average value, पेपर में ये समझो, कि form factor और average value आएगा ही आएगा, देखे क्या, average value है, average value है, area under one cycle, upon time taken to complete one cycle, average value का मतलब होगा, average value होगा, area under one cycle, upon में, area under one cycle, upon में time period, upon में time period, ये होता है, देखे यहां पर formula, किसका average value होगा, तो जैसे हमने लिखा है, ये क्या है rectangle, ये क्या है vm, तो v average बराबर कितना होगा, vm गुणा t, भाई area होगया न, vm गुणा t, time period कितना है t, तो पेटा कितना आएगा, vm, जैसे हमने लिखा, triangular है, ये, तो ये क्या है vm, ये क्या t, तो इसके लिए area, एक बटे दो, vm गुणा में t, तो v average होगया, एक बटे दो, गुणा vm, गुणा t, बटे में देखेंगे t, तो v average बराबर कितना होगया, vm गुणा 2, तो average value, हमारे लिए देखे, बहुत जरूरी हो जाएगा, क्या, आपको हमेशा area निकालना है, और upon वे time period कर देना है, फिर बेटा ध्यान से ये देखेंगे, कि अगर हम लोग, sinusoidal के लिए चलते हैं, average value, average value 4, sinusoidal supply, average value 4, sinusoidal supply, तो याद ये रखना है, यदि मैं full cycle के लिए लिए लिखता हूँ, अगर आपको पूछने लगा, full cycle के लिए होगी 0, अगर ये नॉर्मल लिख रहा है, कि average value, आपको नॉर्मल ये लिख रहा है, कि average value बताइए, sinusoidal के लिए, full नहीं लिख रहा है, sinusoidal के लिए बताइएगा, average value, तो V average बराबर 2, Vm by π, ये सुत्र लगा देंगे, और अगर कह रहा है, half view rectifier output, average value, half view rectifier के लिए, तो Vm by π, ठीक है जी, अगर कह रहा है, कि full view rectifier output, तो ये अगर कह रहा है, V average, तो 2 Vm by π, हमें सायाद रखिएगा, ये हो गए आपका average value, तो average value बताइए, clear है, तो एक छोटा सा numerical दे रहा हूँ, सभी लोग उत्तर बताएंगे, देखे, average value के लिए जरूरी है, time period को पहचानना, अगर ये हमने दे दिया, और ये हमने खाली छोड़ दिया, राइर जी, ये हमने लिखा T, ये लिखा T by 2, और ये मैं 10 लिख दूँ, तो बिटा देखे, यहां पर ये कितना है, T by 2, तो time period पता है कितना लिए जाएगा, time period देखे, ये है, यह चलो नंबर में बात करते हैं, ये 5 है, ये 10 है, ये 5 है और ये 10 है, तो time period कितना लेंगे, 10, area कितना लेंगे, देखे, 50, तो 50 बटे, भई, जितने के बाद repeat होता है, ये होता है, तो देखे, 50 बटे में, कितना कहेंगे, 10, तो कितना मिलेगा, हमें 5, उत्तर मिलेगा, अगर ये 13 है, तो ampere में, तो average value का, ये मतलब होता है, next चलेंगे देखे, RMS value पर, next चलेंगे विद्यार्थियो, RMS value पर, तो ये होगे देखे, average value के कहानी, next बताता हूँ, आप लोगो, RMS value, next चलतेंगे, RMS value कैसे निकालेंगे, तो RMS value के लिए, एक ऐसा method है, मैंने पहले भी, आप लोगो को बताया है, वीडियो भी दिया, पहले भी जिक्र किया, और कहीं बार आप लोगो को, ये समझाने का परियास किया है, कि इस method से चलिए, RMS value आप जल्दी बता पाएंगे, इस method से चलिए, RMS value आप जल्दी बता पाएंगे, तो RMS के लिए, दो अलग-अलग method मैं सिखाना चाहूँगा, आप लोगो, direct method हैं, बड़े अच्छे method हैं, पहले भी कई बार आपको सिखायें, तो एक बार फिर से revise कराना चाहूँगा, तो देखिए जी, RMS value, RMS value का मतलब होता है, effective value से, किसे देखिए, effective value से, किसे मतलब होता है, effective value से, रहना, RMS value का मतलब होता है, effective value से, तो आपको ये ध्यान देना है, कि अगर मैं, पहले चलेंगे देखिए, sinusoidal के लिए, sinusoidal के लिए कितना लिखेंगे, जो normal है, उनको जो पता ही है, normal हमें, VMI root 2, half value rectifier output, तो half value rectifier के लिए आपको याद है, VRMS बराबर, VMI 2, full value rectifier output, आपको देखें याद है, V, RMS बराबर, VMI root 2, जो basic है, फिर चलेंगे देखिए, ये हमारे normal है, फिर चलते हैं देखिए, square या rectangle के लिए, square या rectangle के लिए, तो square या rectangle के लिए, अगर हम चलते हैं, जैसे की, मैं बात कर रहा हूँ, VMI और ये T, तो हम क्या लिखेंगे, VRMS बराबर, VMI, अगर हम चलते हैं, देखिए, triangular के लिए, अगर हम चल रहे हैं, triangular के लिए, यानि कि ये, ये क्या है देखिए, VMI, ये क्या है T, तो यहाँ पर दियान देना है, VRMS बराबर, VM upon में, अंडर रूट में, 3, राइड ना, ये क्या है देखिए, VRMS बराबर, VM upon में, अंडर रूट 3, पानी दे दो या साथ, VRMS बराबर में, VM हो गया, ये कहीं जिन का हो है, ये triangular देखिए, VRMS बराबर, VM upon अंडर रूट 3, अब चले के देखिए, यहाँ, आईएगा, डारेक्ट चलते हैं, इस मेंथर, सपोज आप लोग को, examiner ने क्या दिया है, examiner ने आपको, इस तरह से देखे, सवाल दिया, दो मेंथर सिखा रहा हूं, आपको शॉट कर, दोनों ध्यान से देखेंगे, ये आई है, ये यहाँ पर 5 ampere दिया है, और आधे में ये नहीं है, तो आपको देखना है, क्या करना है, आपको यहाँ पर डारेक्ट चलना है, कि भाया हमने इसमें ये देखा है, कि पूरे में होता, तो क्या करते हैं, 5 है, राइडना पूरे में होता तो 5 है, लेकिन ये आधे में हैं, तो आधे का मतलब root 2 तो ये क्या मिलेगा हमें 5 by root 2 क्या कहेंगे देखें हम लोग 5 by root 2 ये दिमाख में रखोगे अपना फिर चलेंगे देखें यहाँ सपोज आपको ये लिखा है बेटा ये ऐसा गुज दे दिया इसका मतलब है 5 और ये दे रखा है आप लोग को 2 ये दे दिया आपको 2 second और ये दे दिया देखें आपको 1 second राइट जी ये देखें current है आपको डारेक्ट बताना है IE RMS बराबर अंडर root लगाओ देखो अगर ये पूरे में होता पूरे में तो कितना होता 5 बटे root 3 लेकिन आधे में है तो एक बटा root 2 तो 5 बटे अंडर root 6 का square प्लस यहाँ पर आजाओ अगर ये पूरे में होता तो 2 आधे में है तो root 2 तो 2 बटे में root 2 का square बेटा ultimate method है second में निकालोगे second में निकिता जी कह रही है कि समझ नहीं आया बेटा ये direct shortcut method है इसमें आपको ज़्यादा कुछ करना ही नहीं है ध्यान से देखो भाई RMS value को अगर हम equation वगरा बना के चलते हैं यार बहुत समय लग जाएगा बहुत समय लग जाएगा चलो यहाँ दुबारा देखो यहाँ दुबारा आजाओ दुबारा देखो ये तो हमारे लिए अलग-अलग से हो गए बैट triangular के लिए हमें पता चल गया इतना होता है ये एक सवाल के माध्यम से समझाने का परियास किया है अब देखो चलो यहाँ पर देखो चलो इसे नहीं दूसरा सवाल देखो दूसरा सवाल देखो क्या है आपको सवाल ये दिया गया है देखो क्या आपको ये दे दिया कि ये है और नीचे आपको ये दे दिया ये तो इसका जो maximum value है वो आपको 10 दिया है ये कोई current है और इसमें आपको देखो minus के 5 है तो rms value में minus का भी कोई roll नहीं होगा rms में minus का भी कोई roll नहीं है यह suppose t है और यह t by 2 है यानि कि आधे में ये आधे में ये यहाँ जाओ ये बिटा ये है कि अगर पूरे में होता तो 10 by root 2 होता अगर ये आधे में दिया है तो 1 बटे root 2 से गुणा कर दो यहाँ जाओ अगर ये पूरे में होता तो 5 होती rms minus लेती नहीं rms में अगर ये आधे में है तो under root 2 है तो ये कितना हो गया 10 बटे 2 यानि कि 5 यहाँ से कितना हो गया 5 बटे root 2 तो इसका ये है इसका ये तो final rms value जो लिखोगे under root में इसका square कितना 25 ये डारेक्ट लिखोगे ब्राइड जी आप इसे डारेक्ट लिखोगे चलो जी एक सवाल और लेता हो आपको बेटा paper में rms value आता है और बहुत ज़्यादा important हो जाता है तो छोड़के नहीं जाना है करके जाना है छोड़ने का कोई मतलब भी नहीं है यहाँ देखो जी यहाँ कोई सवाल है एक और सवाल देख लो यहाँ आपको कुछ इस परकार से दिया गया है कि यह triangular waveform है अब देखो इस से थोड़ा सा अलग level पर लेकर चलते हैं triangular waveform है इहाँ पर यह sinusoidal और यह देखो यह है इस पर तीन को मिला दिया तो यह हमें दे दिया यहाँ पर 10 इसका जो maximum है 5 और यह दे रखा आपको 2 राइड जी यह दे रखा आपको T यह कुछ इस परकार दे रखा है T by 3 और यह दे रखा है तो T by 3 यानि कि 1 टी हाई, 1 टी हाई, 1 टी हाई में तीन अलग-अलग waveform को बाट दिया ताइम आधा, ये देखो तो यहाँ जब हम लोग इसके लिए निकालेंगे तो बेटा, अगर ये पूरे में होता इस बार क्या है 1 टी हाई, 1 टी हाई, 1 टी हाई तेन इसका हो गया यहां आजाओ अगर यह पूरे में होता तो 5 बटे root 2 होता लेकिन एक तिहाई का मतलब under root 1 upon under root 6 यानि कि 5 बटे एक तिहाई का मतलब यह तो under root में 6 बेटा अगर यह पूरे में होता rectangle तो rectangle दो लिखते हैं भी सिखा है लेकिन यह कितने में दे दिया एक तिहाई में तो 2 बटे root 3 अलग अलग लिखा अब सीधे क्या करेंगे कि अगर इस waveform के लिए RMS value लिखना है तो पहले का square 5 बटे under root 6 का square और 2 बटे और root 3 का square बताए बेटा होगा कि नहीं अब कर सकते हैं कि नहीं अब बताए अब लिख सकते हैं कि नहीं आप लोग प्लीज आंसर करेंगे कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं अरे 3 के लिए हो जाएगा 3 के लिए कर सकते हैं या 2 होगा तो 2 के लिए कर सकता है सेकिंडों में उत्तर देंगे लेकिन इन में ये नहीं कि आप क्वेशन बनाएंगे सॉल्यूशन करेंगे ये नहीं करना ये उजादिये देखे RMS value बहुत अच्छे बहुत अच्छे चलिए very good चलिए विद्यार्चियो next चलेंगे देखे हम लोग next चलते हैं next analysis हम लोग देखेंगे next analysis पर चलेंगे हम लोग next analysis देखते हैं क्या होगा next analysis पर बिल्कुल चलते हैं next analysis पर तो next analysis देखते हैं किस परकार से next analysis हमारा होगा चलिए जी आते हैं series combination यानि RL वाले concept पर देखें जब भी हम resistance लिखेंगे जब भी विद्यार्थियों resistance का analysis किया जाता है तो अगर V बराबर V maximum sin omega t आता है तो कुछ इसी परकार से I बराबर I maximum sin omega t भी लिखा जाता है दोनों में 5 बराबर 0 degree और power factor unity देखने को मिलता है power factor क्या देखने को मिलता है unity देखने को मिलता है right जी okay है फिर देखेंगे कि register में अगर हमने ये कहा है input की frequency अगर ये है या फिर ये ले लो voltage current की ये है तो power के लिए क्या होगी 2f किसके लिए power के लिए और power का जो formula लगेगा वो हमारा simple है भाई वी आई कॉस फाई यानि कि ये formula लगेगा हमारा active power के लिए ये सुत्र किसके लिए active power पी बराबर वी आई किसके लिए लगता है ये apparent power किसके लिए लगेगा apparent power के लिए और पी बराबर वी आई साइन फाई किसके लिए होता है reactive power के लिए किसके लिए होता है देखे रियक्तिव पावर के लिए तो reactive power तो इसमें 0 आती है next चलेंगे देखे l का analysis l के लिए होता है गर v बराबर v maximum sin omega t है तो i बराबर i maximum sin omega t minus के 90 degree तो यहां पर चलेंगे देखें जो एंगल है 90 degree lagging मिलेगा 90 degree lagging है और पावर फैक्टर यहां पर मिलेगा आपको 0 lagging तो कहानी कुछ इस परकार है कि अगर यह voltage है तो current हमें देखें 90 degree पीछे बनेगा क्या बनेगा देखेजे करेंट हमारा यहाँ पर 90 डिगरी पीछे बनेगा अब अगर यहाँ भी वोल्टेज या करेंट के लिए फ्रिक्वेंसी F है तो पावर के लिए फ्रिक्वेंसी 2F होगा यहाँ पर दिमाग में रखेंगे कि कोई भी पावर consumed नहीं करेगा यह कहानी किस के लिए है L के लिए नेक्स चलेंगे देखे C के लिए तो V बराबर अगर V maximum sine omega T आता है तो I बराबर I maximum sine omega T प्लस में देखे 90 डिगरी 5 बराबर 90 डिगरी लीडिंग देखने को मिलता है और power factor देखेंगे यहाँ पर 0 लीडिंग क्या आएगा देखे 0 लीडिंग तो विद्यार्थियों अगर voltage यह है तो यहाँ पर हमें देखे धारा आगे मिलेगा voltage current के लिए दिमाग में रखेंगे अगर 5 है तो P के लिए देखे 2 पाई और power यहाँ पर भी 0 देखने को मिलता है बताएगे यह तीनों analysis आपने किया है कि नहीं यह तीनों analysis हम लोगों ने किया है कि नहीं पहले already अब देखेंगे विद्यार्थियों हम लोग हम लोग चलेंगे देखे बेटा सब चले जाएं लेकिन गुरू जाएंगे गुरू जी खड़े हैं जो कहा है वो पुरा करके अटूंगा next चलेंगे देखें जैड तो एक बच्चे ने मुझे ससप्टेंस की बात की थी जैड प्लस माइनस जै एक्स तो जैड का मतलब होता है impedance इसका मतलब होता है impedance तो विद्यारतियों याद रखेगा इसका real part कहलाता है resistance यानि की परतिरोध और इसका imaginary part कहलाता है यहाँ पर reactance क्या कहलाता है reactance तो याद यह रखना है कि y बराबर 1 upon z होता है y बराबर 1 upon z होता है तो y के भी दो पार्ट होते एक g और एक plus minus j b तो देखिए यह कहलाता है conductance यह क्या कहलाएगा conductance और admittance का जो imaginary part है वेटा यह कहलाता है suspense क्या कहलाएगा suspense तो y बराबर क्या होता है 1 upon z होता है y बराबर क्या होता है 1 upon z चलिए जी next देखेंगे एक बच्चे कह रहा है सरापने खाना खा लिया गया बेटा में पांस बजे का यह ही ऐसे खड़ा हूं ठीक है ब्रेक भी निदिया मैंने बच्चो को कई मैं जादू थोड़ा ही हूं कोई मिल गया वाला की धूप धूप किया और पेट भर गया है वही ठीक है जी चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स जानते हैं कुछ अलग से बिंदुओं पर चलेंगे देखे क्या क्या point है अब देखेगा नेक्स चलते हैं RL स्रीज सर्किट पर तो विद्यार्टियों ये होगे R ये होगे देखे L अगर आपको फेजर डाइगराम पता है ये क्या है VR? ये क्या है VL तो फेजर डाइगराम बना लेजिए सारे सवाल हल होंगे तो स्रीज में धारा को रेफरेंस पर रखिए V बराबर VR और VL का वेक्टरव सम है तो जिस तरह वैई ये क्या है रजिस्टर में जिस direction में current है यहीं पर voltage है तो VL inductor में है तो VL आगे होगा यह देखे यह क्या होगा V यह क्या आगे देखे 5 तो क्या बना देखे 5 यह क्या है 5 next चलेंगे देखे RC स्रीज circuit पर तो RC स्रीज circuit में यह R है और हमने देखे C लगा जाए यह सारी चीज़े जो मैं लिखवा रहा हूँ न दिमाव में picture के दोर पर चलनी चाहिए आपके और चल रही होगी तो यह क्या है देखे V है अब याद रखना है आपको कि भी सरी क्या बनवाया है कि अगर यह 0 डिग्री है और रेफ्रेंस है तो भाया VR यह क्या है आई है तो यह क्या है VR है राइड ना और VC कहा होगा 90 डिग्री पीछे है क्योंकि धारा को आगे दिखाना है तो यह क्या होगा VC तो टोटल क्या होगा अगे तो धारा देखो आगे है यह कि बिसका बना लीडिंग के लिए नेक्स चलो स्रीज RLC के लिए किसके लिए चलो स्रीज RLC के लिए तो स्रीज RLC के लिए हमें चलना है चलो चलो RLC तो यह हो गया R यह हो गया देखे L यह हो गया देखे C तो यह हो गया VR, VL और VC है यहां से देखेगा टोटल वोल्टेज V यह देखे आई तो हमारे लिए इंपोर्टेंट देखे फिजर डाइग्राम को पकड़ना हमने अगर VR यह देखा हमने कि VL बराबर VC हमने क्या लिया VL बराबर VC तो देखे जी 0 degree reference ले लीजिए यहां पर क्या है यह क्या आएगा देखे VR तो बेटा VL आगे बनेगा क्योंकि current को पीछे दिखाना है VC यहां बनेगा VC देखे यह नीचे बनेगा क्योंकि current VC से आगे होना चाहिए तो VL VR के VL और VC बराबर है तो दोनों अपस में कैंसिल हो गए तो VR क्या मिला हमें V के बराबर तो जब भी VL बराबर VC होगा उस situation में हमें unity power factor प्राप्त हो जाएगा फिर देखेगा बेटा हमने कहा VL greater than VC VL greater than VC तो 0 degree reference यह होगा देखे I यहां पर चलेंगे VR यहां देखेगा VL बड़ा है और VC देखे छोटा है तो हमने अगर resultant 2 का निकालें तो VL minus VC तो यहां देखे यह क्या बना V तो जब भी VL बड़ा होगा तो current कहा आगया पीछे नेक्स चलते हैं VC greater than VL तो हमने कहा 0 degree reference यहां I है यहां देखेगा VR यहां चलिएगा देखे VL अभी क्या बड़ा है देखे VC तो VL हमने देखे छोटा रखा है यहां आजाईएगा तो यह हो गया VC minus VL तो dear instrument इससे resultant V तो V बराबर हम यह भी लिख सकते हैं VR का square plus VL minus के VC का square correct हो गया यह हो गया VC greater than VL इसी तरह से हम लोगों को चलना है sir inductor में lagging है नीचे बनेगा यार यह तरह inductor है न देखो inductor में V V आगे है न यह देखो तो I है I को देखकर चलना न भाई हम VL की बात कर रहे है तो VL में lagging है तो current पीछे बनाओ current पीछे बनाओ और यहां पर देखे voltage को आगे दिखाओ यह क्या है VL है सही है यार VC देखो पीछे है तो current क्या है आगे है मैं VC की बात कर रहा हूँ VC की बात चल रही है भाई सारे formula यहीं आ रहे है सारे formula यहीं आ रहे है सारे formula लिखवा रहा हूँ एक एक चीज लिखवा रहा हूँ बना लो यार कुछ तो बना लो यह भी तो आप कर सकते हो लाचारी मत दिखाओ ना ये भी तो कर सकते होगे गुरु जे ने जितने फोर्मले लिखवाए हैं आप लिखो बढ़िया से और फोडो खीच के मुझे पीडिया भेज दो है ना वो पीडिया मुझे भेज दो के लो सर बाके आपके हमने हैल्प कर दी बाकी बच्चे को आप दे दो तो यार दूसरा भ दैग्राम ही है अगर कुछ इंपोर्टंट है तो वह इंपोर्टंट बनेगा राय है कि अप महिए तो अभी अभी शुट करता हूं है अभी इस्ट्वें अभी श्ट अभी स्टार्ट कर देता हूं तो आप लोग का साथ बच्च्च यह 9 बच्च के 47 निट हो रहे हैं तो पांच मिनट का ब्रेक दे रहा हूं आप लोग को अभी स्टार्ट कर रहा हूं उसके बाद देखे मशीन में आ रहे हैं हम लोग तो थोड़ा सा बच गया मेरा यह थे ना फिर मशीन को अपना स्टार्ट कर देंगे इसके बाद में तो भी चलिए आप लोग का ब्रेक हैं तो कहीं भागना नहीं और जितना भी आप share कर सकते हो उतना share कर दीजिए break में प्रक्राइब फघ्ट कर सकते हो उतना है झाल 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 है झाल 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 ये झाल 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 तो झाल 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 ये झाल ये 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 झाल ये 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 झाल ये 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 है ये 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 सही ये ये सही ये ये अरे एक ही तो यार चलो जी फिर देखेगा एक equation लिखवा रहा हूँ आपको पहले जो यह इतना पढ़ रहा हूँ जितना आप लोग को बता रहा हूँ आज तुम लोग इतना पढ़ लो और यह वाधारा इस वीडियो के नीचे आप वो हर एक topic लिख देना कि सर हमें यह बता दो तो या तो मैं यह कहूँगा कि इस वीडियो में देखो नहीं तो चाहिए मुझे एक बार दुबारे लाइव आ जाना पड़े बेटा इसी अमेराथन में तुम चिंता क्यों कर रहो यार खुश रहो एकदम बिंदास रहो पढ़ लो देखो नेक्स्ट है पावर फ्लो डाइग्राम या पावर फ्लो इकुवेशन पर वो की दिया से देखो कुछ ना कुछ मिलेगा खोजो यहां से तो पावर फ्लो बड़ा इंपोर्टेंट टॉपिक रहेगा यह काफी इंपोर्टेंट रहेगा ब्रेक देंगे आप लोगों को चिंता ना करें ब्रेक देंगे टैंचन ना लो पहले पढ़ लो यहां आता है स्टेटर इंपूट यहां स्टेटर इंपूट में से घटता है stator losses क्या ढखता है stator losses यहां आता है air gap power यहां आता है air gap power कितना PG air gap power में से minus होता है rotor copper loss क्या minus करेंगे rotor copper loss तो rotor copper loss PRC बराबर SPG होता है और विद्यार्चियों फिर मिलता है PMD तो PMD 1-S into PG लिख लो कोई घवराने की जरूरत नहीं है साथ में ये भी याद रखना है PRC बराबर S upon 1-S into PMD एक ये भी relation होता है भाईया तो इसे या इसमें से जरूर मदद करेगा फिर आ जाओ यहां पर यहां आ जाते हैं हमारे minus क्या देखो mechanical losses और यह मिल जाता है देखे soft output तो हमेशा याद रखिएगा कि torque जब हम बात करते हैं यह होता है power upon में angular speed ऐसे हम यहां लिख सकते हैं TMD बराबर PMD upon में तो induction motor में जो बच्चा कह रहाता न full load torque तो air gap एक ही torque पाये जाता है चाहे developed कहें चाहे air gap चाहे full load यह दोनों अपस में TG TMD बराबर होते हैं यह बराबर होता है तो यह हो गया देखे air gap torque वो सरी air gap power PG इसके बाद देखे यह तो यहां से दिमाग में रखेंगे rotor efficiency rotor efficiency rotor का output कितना यह रहा तो क्या कहेंगे 1 minus S क्या है बुला PG rotor का input क्या है PG इसे काटो तो rotor efficiency 1 minus S होती है अगर हमें motor की efficiency लिखनी है तो motor efficiency होगी P soft यानि soft का output power upon में देखें यहां से stator का input power कितना देखें stator input stator का input power इसको जाद रखिएगा देखें मैंने आप लोग को अराम करने के लिए break दिया है कब आप लोग नींद ले ले लेना सो जाना तो सुबह जब पांच बजे class खतम होगी उसके बाद में gap होने के बाद में non-tech के class शुरू होगी तो बीच में आपको 6 गंटे का gap मिलेगा उसमें आप सो जाना उसमें आप आराम कर लेना है ना उसमें आप आराम कर लेना फिर अपना non-tech पे लग जाना क्योंकि 100 marks का technical score करना है तो 100 का हमें non-tech भी करना है इंडक्शन सिंक्रोनस मशीन पूरी डिटेल में नहीं है कर यूट्यूप पर बिल्कुल बेटा मेरा हर एक चीज़े मेरे डिटेल में मिलेंगे आप लोगो सब चीज़े करा रखी है मैंने ना डिटेल में आप जाएंगे मशीन में लगबग 70 लेक्चर ले रखे मैंने चलिए जी पावर फ्लोव एक्वेशन को देखेंगे स्टेटर इंपूट टी जी बराबर हमें पता है स्टेटर इंपूट इसमें से हमने स्टेटर लॉसेस एर गरपावर पियम डी यह आउटपूट सब यह एक्वेशन ऐसी है बहुत ताकतवर इक्वेशन है यह बहुत तो बार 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 कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ इस equation में से जरूर बना है जरूर बना है चलिए अब next चलते हैं power flow equation की जब हम बात कर रहें देखे यह चीजी हो गए हमारी induction की important चीजे हमारी स्टार्टर भी है स्पीड कंट्रोल के जो important चीजे हैं मैं आप लोग को वह हिंस दूंगा इनके स्पीड कंट्रोल तो जितने फॉर्मूले मैंने induction के लिखवाए हैं राइट ना जितने पॉइंट मैंने लिखवाए हैं प्लीज उन सब फॉर्मूले को इन फॉर्मूले को सारे बच्चे डिनर क्या करोगे किसका बला हुआ खापी के पढ़के बला हुआ रुख जाओ थोड़ा सा खापी लेना चले इन फॉर्मूले को सब अच्चे एक बार अपने दिमाग में रिवाइस करें कैसे रिवाइस करेंगे देखें इंपॉर्टन फॉर्मूला अज गो एक बार फिर से बेटा अच्छा अभी आपका देखें आप अध्यापक को पता नहीं कैसे एड़ेस्ट करना चाहते हो मुझे नहीं पता अभी आप लोग का यह यह चल रहा था अभी आप लोग का यह चल रहा था कि सर तेज बताओ और अब आप लोग मैसेज कर रहें सर स्लो बताओ हैं मार बढ़ेगे चलो यहां पर आएंगे एक बार फिर से देखो इंडक्शन के सुत्र एस बराबार एनस माइनस एन अपोन एनस टाइम लग रहा है तो भाई लगने दो लेकिन कम से कम स्टडी ऐसी कर लो जिसे कभी भूलो ना एफ र बराबार एस एफ राइड जी फिर यहां चलो रिलेटिव स्पीड या डिरेक्ली यह बना लो सारी चीजें याद आ जाएंगे इस्टेटर बॉड़ी सारे सुत्र एक बार में लिखा देता हूं इस्टेटर फ्लाक्स रोटर फ्लाक्स रोटर बॉड़ी कुछ भी सवाल आ गया छाप क्याना पेपर में मेरा नाम को गंदा मत कर दे न कि गलत कर दो इने कुछ भी रिलेटिव स्पिड इससे इसमें पुछी एन माइनस एनस इन दोनों में पुछी एनस माइनस एनस जी ओ फिर चलो टी एफल बराबार वण अबॉन उमेगा एस वी टी एच स्क्वार अर टी एच प्लास आर टू डैस बाइस का स्क्वार प्लास XTH plus X2 dash का square R2 dash by S फिर ST max R2 dash RTH square XTH plus X2 dash का square फिर चलेंगे देखे ST max हो गया फिर आता है T max 1 upon 2 omega S VTH square RTH plus में RTH square XTH plus X2 dash का square फिर यही तीन फोर्मूले हमने लिखे जब RTH बराबर 0 XTH बराबर 0 किया तो यही फोर्मूले होगे TFL बराबर 1 upon omega S V1 square R2 dash by S का square plus X2 dash का square R2 dash by S ST max हमारा हो गया R2 dash by X2 dash T max 1 upon 2 omega S V1 square upon X2 dash independent from rotor circuit resistance है ना rotor circuit से यह देखो फिर चलना है T start upon में TFL 1 upon क्या लिखा रखा देखो आपको T start upon TFL नौर्मली क्या है I start upon IFL का square into SFL फिर चलो start delta में यह कब आया डाल में डारक्ट ऑनलाइन स्टार्टर में तो T start upon TFL 1 by 3 I start upon IFL का square SFL तो यहां T start और TFL 1 बटे 3 हो जाते हैं यहां I start और IFL भी 1 बटे 3 हो जाता है फिर चलिए जी auto transformer auto transformer में T starting यह upon में TFL S square I starting upon में IFL का square into ऐसा कहला फिर चलते देखे क्रवलिंग क्रवलिंग किसके कारण आया सैवंत हार्मोनिक्स के कारण कोगिंग किसके कारण आया हाई अलेंगमेंट फोर्स इसको कम करने के लिए क्या करेंगे स्कूइंग करेंगे यह सारी चीजे है बताओ सारी चीजे यह रही बोड पर आपके बताए जी सारी चीजे आप लोग के बोड पर है करो इने बताओ आगे दिमाग में यह लो हट गया मैं अब लोग स्क्रीन सोट अब एक एक चीजे अपने नोट बुक में लिख लो और पेपर में तो सारी चीजे इंपोर्टेंट है भाई जो भी छोड़के जाओगे वोई पेपर में मिल जाएगा है ना तो ऐसी गलती क्यों करनी चले नेक्स चलते हैं नेक्स चल रहे हैं हम लोग अब इंपोर्टेंट फॉर्मूला लिखते हैं ट्रांस्फॉर्मर के लिए काफी इंपोर्टेंट है देखे ट्रांस्फॉर्मर के लिए formula लेक लेते हैं transformer तो transformer वैसे तो one topic है कि आज़ कल ज़्यादातर बच्चे जब शुरुवात करते हैं तयारी किवो transformer ही पढ़ते रहते हैं यानवो transformer ही पढ़ते रहते हैं तो देखे अब transformer के important formula या एक-एक line वाले जो चीजे important है वो सारी देखे आपके बौड पर कैसे उतर कर आने वाली है भूक लग गई तो खाना खालो यार बैठे बैठे अपना मुबाइल में चला के रखो खाना खाते रहो क्या दिक्कत है हंटिंग बंटिंग होती रहती है दस मिनिट में खालेंगे सर भूक लगा है खालो यार भूक लग गया तो बैठे बैठे तुम्हें खाना ही दो कौन साथ तुम्हार से मैं चीन लूँगा खालो यार खाना है दो खालो बताओ इसमें क्या कर सकते है चलिए नेक्स आएंग यार ट्रांसफोर्मर को थोड़ा सा जल्दी रिप्टा लेंगे है क्योंकि बहूत बाहर कर चुके ओ ने से न्न ट्रांसफोर्मर को है कि देखे जी ट्रांसफोर्मर में हिआ हुआ है जो वर्क करता है इंपोर्टनाट एक मछें निप्टा रहा हूं देखे mutual induction पर कार्ये करता है इट वर्क एड़ा प्रिंसिपल ओफ mutual induction एना फेरेडेज इलेक्ट्रो मेगनेटिक mutual induction पर कार्ये करता है देखें दोनों magnetically connect होती है बोथ winding magnetically connected magnetically connected और electrically insulated and electrically insulated electrically क्या कर रहे देखें insulated कर रहे है फिर चलिए देखें इस सारी चीज़े बड़ी नॉर्मल है हमारे लिए mutual induction बहुत binding हमारे electrically insulated है देखें विद्यार्ति होता क्या है हमने transformer देखा तो transformer में working principle यह है कि एक आपने primary winding कर ली जिसमे number of turn n1 है एक आपने यह secondary winding कर ली जिसमें देखें number of turn आपके n2 है ग्राइट जी एक number of turn n2 है एक हमरारी n1 है यह हमने यहाँ पर देखें एक core बनाया है और जो core बना होता है जिमार्क में रखेंगे जो core है यह आप बनाये high permeability material से जो core है यह बनायेगा high permeability material से like किस परकार का cold rolled grain oriented steel यह बना होता है देखें यहाँ पर तो primary और secondary electrically connect होती है यह क्या है देखें magnetic flux y ओके तो जब हम primary को supply से जोडते हैं तो यहाँ core में एक magnetic flux setup होता है जिससे primary मर्तो एक voltage induced होई रही है e1 साथे secondary में भी एक voltage induced होती है e2 secondary में भी एक voltage induced हो जाती है e2 और जब हम load को यहाँ पर लगा रहे हैं तो load के cross में देखें यह क्या है v2 तो जब हम देख रहे हैं कि यहाँ working principle को देखें मैं ज्यादा explain यहाँ नहीं करूंगा क्योंकि मैं बहुत बार detail में कर चुका और बनला बैच में machine को detail में करेंगा और पहले मैं काफी कुछ चीज़े करवा चुका तो आज आप लोग को एक एक नॉर्मल सा एक revision मैं कर रहा है नॉर्मल सा मैं revision करवा रहा हूँ देखे primary और secondary को लेकर चलिएगा और ध्यान में रखिएगा कि transformer mutual induction बोथ winding magnetically connected electrical insulated core हमारी यह बनी हुई है primary में जो induced emaf होता है यह होता है self induction से और secondary में जो voltage induced होता है यह होता है mutual induction से किस से mutual induction से तो primary में किस से हो रहा है देखे self induction और secondary में किस से हो रहा है विद्यार क्यों यह mutual induction से induced हो रहा है एकदम clear cut idea के साथ में चलेंगे तो यहाँ even जो induced emaf होगा यह होता है 4.44 5mf और n1 सेम ऐसे है e2 बराबर 4.44 5mf और n1 यह लिखे अब रहे देखे transformation ratio की बात तो वैसे तो आप free हो लेकिन आज आप लोगों को यह clear कर दूंकि अगर transformation ratio ही examiner पूछ रहा है वैसे यह objective बनता ही नहीं मैंने पहले भी आपको काफी बार बताया यह objective है नहीं लेकिन किताबों में दिया है तो इसलिए मजबूरी बन जाती है कि भाई किताब के according करके चलें तो a बराबर e2 upon e1 और 7 में देखे n2 upon n1 और 7 में फिर यह i1 upon में देखे i2 वैसे अगर कोई विद्यार्थी यह कहें ना गुरुजी हम तो ऐसा करते हैं कि a बराबर e1 upon e2 और n1 upon n2 और i2 upon i1 करें तो there is a no problem कोई भी समस्या नहीं है लेके नगर examiner especially पूछ रहा है especially पूछ रहा है कि विद्यार्थियों बताइएगा transformation ratio क्या है तो आपको यह टिक लगाना है e2 by e1 लेकिन अगर कोई इससे analysis कर रहा है तो कभी भी answer गलत नहीं होगा अब देखे जी transformer में कभी भी याद रखेंगे कि ये voltage को और current को बदल सकता है voltage और current को देखे change कर सकता है लेकिन ये power level को नहीं बदलता यहाँ पर change नहीं होगा क्या कहा मैंने कि power of frequency यहाँ पर change नहीं होगा इसको आप दिमाग में रखेंगे और करने को ये बराबर e1, e2, n1, n2, i2, i1 भी लेकर चल सकते हैं कोई भी दिक्कत वाली चीज नहीं होगी चलिए बच्चो नेक्स्ट आते हैं no load operation पर देखें नेक्स्ट है no load operation चीजे छिपी हुई है यहीं पर थोड़ा time मुझे लग रहा है मैं भी खुद क्या है कि बहुत जल्दी करने के mood में नहीं हूँ कि यार जब तक बच्चा पढ़ रहा है कम से कम तब तक वह quality के साथ में चल रहा है नहीं तो मैं transformer को एक बार पूरा लिखता और खतम कर देता लेकिन आपको मज़ा भी आना चाहिए पढ़ने में और आपकी तैयारी बढ़िया हो तो no load operation का मतलब क्या है कि secondary पे कोई भी load connect नहीं है देखिए idle transformer एक अलग है no load एक अलग है तो no load की condition में बच्चो ज power system तो मैंने वैसे भी रिवाइज भी करवाया था आप लोगों ना तो power system हमारा जल्दी भी हो जाएगा क्योंकि वहाँ फॉर्मूला ज्यादा है है ना power system क्योंकि आपको भी रिवाइज भी करवाया था आपको ना तो no load में हम लेखे क्या करने वाले हैं हम चलेंगे फेजर डाइग्राम पर तो no load में जो equivalent circuit बनता है ये बनता है वाटफफुल कंपोनेंट ये दर्साय का देखे losses यानि वाटफल कंपोनेंट और ये दर्साता है magnetizing component ये दर्सा अता है magnetizing component ये क्या हो गया IM ये क्या हो गया देखे IW ये क्या बना देखे I not राइट जी तो no load operation में हम क्या कहते हैं कि जो no load current है ये कुछ जगह 2-5% ये कोई standard तो है नहीं होने को 6% भी होता है रायर जी no load current हमारा 2-5% कहीं बार 3-5 भी लिखा भाई ये standard नहीं है कहने का मतलब काम होता है काम क्यों है क्योंकि यहां पर core इस्तमाल की गई है जैसे induction में no load current है वो 25-30% तक हो जाता है क्योंकि वहाँ air gap है यहां पर क्या है core है तो यहां देखेंगे i-not जो no load current है वो वाटफुल कंपोनेंट यह क्या है देखें वाटफुल कंपोनेंट वाटफुल कंपोनेंट का मतलब है वाटफुल कंपोनेंट का मतलब है जो losses के लिए जिम्मेदार है और यह क्या है देखें magnetizing component magnetizing component जो magnetic flux के लिए जिमेदार है ये क्या है magnetizing component यहाँ पर magnetizing component जो यहाँ पर magnetization के लिए जिमेदार है तो I 0 बडाबर I W plus में I 0 बडाबर I W plus में देखे I M और यहाँ पर देखे यह input voltage क्या है V है या V1 है तो अगर हम vector diagram बनाएंगे तो ये देखे अगर मैं input voltage ये V1 ले रहा हूँ तो यहाँ देखे IWC पर होगा और इससे 90 degree पीछे क्या होगा I am होगा तो ये दिमार्ग में रखे ये होगा no load current I naught तो विद्यार्थियों यहाँ पर जो ये angle आता है no load power factor angle no load power factor angle आपका आता है 75 से बड़ा और 90 से कम 90 से कम तो no load power factor जो no load power factor है वो कम आता है कितना आ जाता है 0.2 के लगबग 0.3 के लगबग अब यहाँ पर अगर हम लोग iron loss लिखते है तो iron loss कितने होंगे V1 और IW साथ में V1 IW को हम लोग ये भी लिख सकते है कि V1 I naught ये देखे I naught cos phi naught ये क्या है एक तरह से active losses की के टेगरी में आते है जैसे IW हम लोग लिखेंगे तो I naught cos phi naught और I am हम जो लिखेंगे वो I naught sin phi naught और जो I naught होगा वो under root में IW का square प्लस में I am का square हमें ये मिलता है रैट जी हमें ये मिल जाता है तो देखो जब आप पूरी चीज़ को एक बार कहानी को देखो नो लोड ओपरेशान और आइडल ट्रास्फोर्मर का ओपरेशान एक अलग सिनेरियो होता है दोनों एक different thing है बिल्कुल बिल्कुल चलिए तो screenshot मारो फड़ापट से फिर आगे चलते हैं screenshot लीजेगा very good very good चलिए next आगे चलते हैं देखे हो गया चीज़े तो no load ओपरेशान और देखे आइडल ट्रास्फोर्मर में जो अंतर है न वो क्या है कि angle और power factor ने वो अलग अलग चीज़े हैं तो no load की कहानी ये अलग चीज़ दरसाती है विद्यार्थियो और idle transformer की जो चीज़े हैं वो आपको एक अलग चीज़ दरसाती है तो दोनों different चीज़े हैं और कुछ बच्चे no load को idle समझ के कहीं बार सवालों को गलती करते हैं तो जब हम idle की बात करेंगे यहां तो idle को देखेंगे हम कहां चल रहे हैं देखे idle transformer तो idle transformer हम किसे कहेंगे हम कहेंगे no losses हम कहेंगे no losses कोई losses नहीं no leakage no leakage flux कोई leakage flux भी नहीं है राइड ना नो या चलिए no losses का मतलब ही efficiency कितनी होगी 100% होगी और फिर हम कहते हैं infinite इंफाइनाइट पर्मेबिलिटी ओफ दा कोड चा कहेंगे infinite पर्मेबिलिटी ओफ दा कोड चा कहेंगे देखें infinite पर्मेबिलिटी ओफ दा कोड तो यानि कि infinite पर्मेबिलिटी का मतलब है कि negligible देखेंगे देखें infinite पर्मेबिलिटी का मतलब है negligible negligible current required current required negligible current required to magnetize the circuit to magnetize the circuit to magnetize the circuit या कोड to magnetize the circuit या कोड तो जब हम लोग यहां diagram भी बनाएंगे तो ध्यान से देखेंगा यहां V1 है यह देखें यहां पर एंगल किया है idle के case में जो एंगल बनेगा वो कितना है 0 और 90 कितना 90 तो power factor कितना बंदा है देखें 0 power factor कितना बंदा है देखें 0 तो idle एक अलग चीज है राइडना idle एक अलग चीज है बिलकुल idle अलग चीज है idle में राइड जी हो गया बताईए हो गया हो गया आंसर करते रहे भाई बताईएगा हुआ कि नहीं ये गुद चले चले महाद अचे महाद अचे राइड महाद अचे ये देखिए अच्छी चीज ये है कि एड में मेकेनिकल की क्लास अभी जो प्लान थी वो 6 आवर लेकिन 7 आवर हो गए रेगुलर सर जमाल सर रेगुलर विद्यारती कम है क्यूंकि रियली में बता दू कि जमाल सर जो मेकेनिकल में है रियली में बहुत तैलेंटिड और बहुत सॉलिड कंटेंग डिलिवर्ड कर रहे है लेकिन वही है कि तड़क भड़क चीजों में जैसे कि बहुत सारी चैनल पैसे मिल जाएगा अपनी क्लास में सिविल में थोड़ा जोस दिखा रहे हैं बच्चे सिविल इंजरिंग में जोस दिखा रहे हैं फिप्टी अभी बने हुए हैं चली अच्छी चीजे और एलेक्ट्रिकल में आप लोग अपने जोसक रोज को बहुत अच्छा दिखा रहे हैं और कही ना कही ये चीजे देखकर एक चीजे की पिछले दो सालों से आपके उपर लगातार डंडे से मार-मार के जो मैनत करवाई हैं वो कही ना कही एक धिरे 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 एक रंग लेती हुई नजर आ रही है कि कही ना कही आप लोगों में जो मेहनत करने का जज़बा है वो तो मैंने कही ना कही आप लोगों में जगा दिया है वो तो कही ना कही देखिए जगा दिया है तो वो जजबा जागना बहुत जरूरी है बढ़िया है अभी भी रुजान आ रहे हैं ना ऐसे रुजान आते रहेंगे जार चलिए नेक्स चलते हैं नेक्स चलते हैं यहीं पर एक्वलेंट सर्किट बना देता हूं और रैफर्ड वैल्यू प्लेज यहीं लिखा देता हूं उसके बाद में आप लोगो फेजर डायग्राम जरूर बनवाँगा इसका इस क्लास में भी रिपीट जरूर कराऊंगा आप लोगो फेजर डायग्राम को ठीक है लेकिन जाटा टैंगजंट मतले ना समझ आया तो बढ़ या समझ नहीं आया तो और बढ़ आ आप इसाज़ातेंगे तो बनवा देंगे नहीं आप डर जाएंगे तो नहीं बनवाएंगे अÃे ऊ-ार नेक्स्ट है Ber और इक्वेलेंट सरकेट नेक्स्ट है इक्वेलेंट सरकेट तो इक्वेलेंट सरकेट बनाया यह हो गया R1 प्रेंबरील था फिलक्यों से x1 यहां कऱंट क्या हो गया I1 अब लोड करण्ट को दिखा दो यह बन गया RW यह हो गया IW यहाँ पर देखेंगे JXM यह हो गया देखे I यह हो गया देखे V1 यहाँ हमने यह बनाया देखे E1 यह क्या बना देखे E1 राइड जी और यह बन रहा है विद्यार्थियो R2 और यहां बन रहा है देखे JX2 यहां है देखे V2 यह क्या है I2 यह क्या है E2 रैट जी N1 है और N2 है यहां क्या आता है देखे I2 डेस तो I1 बराबर कितना लिख रहे हैं I0 प्लस में I2 डेस फिर देखेगा I0 बराबर IW प्लस में I N I0 बराबर में I0 बराबर IW और देखे यहां पर क्या है I N है अब विद्ध्यार्तियों हमें रैट वैल्यू लिखना है तो जल्दी से ध्यान देंगे देकिन रैट वैल्यू हम लोग लिख रहे हैं A बराबर E2 अपॉन E1 प्लीज इससे ही लिख लेते हैं समय बच जाएगा N2 N1 और I1 और I2 रैफर्ड वैल्यू देखे विद्ध्यार्तियों रैफर्ड वैल्यू में R2 सेकंडरी पर परतिरोध है X2 यहां सेकंडरी पर रियक्टेंस है E2 यहां पर वोल्टेज है फिर देखेंगे यहां करंट है I2 और यह है देखो V2 तो R2 को जब हम प्राइमरी पर लाएंगे तो R2 डैस बराबर देखे ध्यान देंगे R2 बटे में A2 ध्यान देंगे यती हम यह लेकर चल रहे हैं अगर हम इस तरफ लिखेंगे इसको तो क्या होगा रैफर्ड वैलू बेटा पेपर में पूस्ता ही पूस्ता है रहना तो जो बच्चे जो बच्चे पहले लेक्चर देख चुके हैं जो बच्चे देख चुके हैं उनको यह चीज बड़ी आसान लग रही होंगे अब अगर हम एक्स तू डैस के लिए लिखेंगे तो इनके तो दिमाग में पिक्चर के रूप में चल रही होगी यह क्या होगा अगर हम एटू की बात करेंगे अगर हम लोग इस तरफ लाकर बात करेंगे प्रैमरी पर इटू डैस तो इटू डैस हो जाएगा इटू बाई ए राइट जी यहाँ पर अगर प्रैमरी में लाकर बात करेंगे वी टू डैस तो यह हो जाएगा वी टू बाई ए लेकिन जब हम बात करेंगे यहाँ i2- तो i2- हो जाएगा देखे यहां ai2 ai2 यह हो गए देखे secondary यह बेटा क्या quantity है secondary और मेरे बच्चो यहां के यह क्या quantity है primary यह क्या quantity है primary quantity यह क्या quantity है primary quantity बताइए मजा आये कि नहीं यह सब quantity लिखी मजा आया चलिए अगर विद्यार्थियों इसी के अनुसार हम चल रहे है और हमें यह दिया है ध्यान दिजिए r1 x1 rw दे दिया xm दे दिया बैदिया है तो दिया है क्या करें यह v1 है यहां पर देखे यह i1 है इनहीं को लिख लो काम चल जाएगा r1 को अगर हमने secondary पे भेजा r1- तो इसे जब हम secondary से primary पे लाके भाग दे रहे हैं लेकिन यह transformation ratio very very important है यह ध्यान दिजिए गा बेटा यह रखा है तो हम r1- बराबर क्या लिखेंगे a square r1 x1- बराबर a square x1 rw बराबर a square rw यहाँ पर xm- बराबर a square xm यहाँ पर v1- बराबर a v1 और भेजा i1- बराबर i1 upon a इसका उल्टा करोईए तो यह बाकी चीजों का उल्टा यहाँ देखेंगे यह हमारा secondary से primary पर लाए देखा यह क्या quantity है सारी चीज़े क्या है primary और यह किस पर कर दिया हमने secondary तो values को हम primary से secondary और secondary से primary पर लिख सकते तो आपको simple second numerical देगा examiner जादा कुछ मुश्किल ने देगा क्या देगा आपको क्या देगा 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 आपको कि एक transformer में यह transformation ratio या फिर आपको voltage देगा primary पर या number of ton देगा कुल मिलाकर आपको पहले यह transformation ratio देगा और अगर transformation ratio दे दिया आपको कहीगा कि secondary में परतिरोद यह है तो primary पर कितना होगा अरे भाई अगर हमें यह पता चल जाए transformation ratio तो हमारे लिए चिंता करने क्या बात है हम secondary से primary और primary से secondary हम लोग आसानी से बदल सकते हैं क्या तक लीफ है राइट ना हम लोग आसानी से लिख पाएंगे कोई भी दिक्कत नहीं है तो बताएए यह सारी जो चीजे secondary से primary और primary से secondary दिमाख में इकालोई के नहीं दिमाख में चठी है के नहीं आ गया चलिए नेक्स आगे बढ़ते हैं नेक्स आगे चल रहे हैं तो equivalent circuit से यह चीजे देखे हमारी बनी बहुत अच्छी बात है बने आई बच्चोंने अब देखे थोड़ा सा आपको लेकर चलते हैं एक अलग तरहे की यात्रा पर और वो यात्रा है फेजर डाइग्राम की है ना लहीं तो तुम बोलो को कि यार हमने जल्दी बोला और सर ने तो उड़ाई दिये subject को है ना तो यह चीज नहीं मुझे सुनना power system की इसलिए मुझे चिंता नहीं यह power system पिछले अपते ही आप लोगे marathon क्लास लेके लगवाया था मैंने इसलिए मुझे चिंता कम है power system की machine के ज्यादा है machine बचा हुआ था तो machine बचा हुआ था यह और अभी तो SSC का paper आप लोग का बेटा अगर अभी भी अच्छा नहीं आपने निकाला तो फिर बताता होगा तुम्हें इतनी classes आपको दे दूँगा इस सारी चीजे याद करवा करवा के electrical engineering को नाएक अलग level पे पहुँचा दिया आप लोगे जरिये तब बताना मुझे चलो जी आगे बढ़ रहे है phasor diagram देखिएगा phasor diagram के लिए हमने कहा R1 है ये हमने कहा Jx1 है ये हमने लिया I1 है next देखेगा V1 विद्यारतियो ये आगया V1 यहाँ चलेंगे देखे I0 यहाँ चल रहे है RW यह हो गया देखे IW यहाँ हमने देखा Jxm यहाँ चले हम लोग Im राइट फिर देखे विद्यार्तियों हम लोग यहां दिमाग में रखेगा जरा सेट रखेगा इस चीज को इधर उधर के कोई बिल्कुल बात नहीं करेगा हमने यहां पर रखा हुआ है देखे क्या हमने यहां रखा हुआ है E1 और हमें पता है number of turn क्या है N1 और यहां पर यह दिमाग में रखते ह है की अगर हम लोग यह देखते हैं यह क्या है R2 और X2 यह क्या है R2 और X2 यह क्या बना देखे E1 बना और यह दी टू है राइट जी यह क्या है V2 है अब एक बात बतादीजी अगर यह नकर चल रहे है यहां पर क्या है N2 आप आप लोग की इच्छा है आप लोग A बराबर N1 N2 E1 E2 से पढ़ना चार रहे हो तो भी ठीक है कोई दिक्कत नहीं है कोई बच्चा A बराबर N2 upon N1 E2 upon E1 से चलना चाहरा है तो भी कोई दिक्कत नहीं मेरे तरफ से तो फ्री है मेरे तरफ से वो फ्री है यानि कुल मिलाकर मैं अगर इसमें देखता तो मैं यह लिख पाता आर असानी से कि इवन बराबर इवन बराबर इटू अपॉन में ए बताए लिख पाऊंगा कि नहीं और बेटा मैं लिख पाऊंगा असानी से देखे जे आई टू डैस बराबर में मैं लिखूंगा देखे यहां पर अगर यहां यह दिमाग में रखे चलो यहां देखेंगे अगर मैं यहां स प्राइमरी पर लाकर ये e1 को निकालना चाह रहा हूँ तो मैंने यहाँ e1 बराबर e2 बटे में देखे a कर दिया यही तो है e1 बराबर e2 अपॉन a कर दिया हम लोगों ने यह अगर मैं यहाँ i2 डैस या i2 अपॉन में देखे i1 लिखता यह देखो इसके बराबर में क्या है i1 अपॉन में i2 तो i1 बराबर या i2 डैस बराबर मैं लिख देता a i2 तो अब यह ध्यान दिजिएगा यह हमें किलियर है कि हम जो फेजर डाइग्राम लेकर चल रहे हैं वो जो आप लोगी किताबों में हैना deeply पढ़ेंगे हम लोग बदलाओ बैच में या पहले पढ़ चुके यहाँ direct देखेंगे जिससे आप से paper में देखें बनता है तो हम लोग dot का मतलब यहाँ समझ रहे है sense of polarity या sense of binding हम लोग क्या समझ रहे है sense of binding तो यह हमने यह dot यहाँ यह dot यहाँ कुछ इस परकार से बनती हुई दिख रही है कि यह e2 बराबर लगाओ बेटा e2 बराबर v2 प्लस में i2 r2 है और गुरुजी देखे i2 j x2 है यह हो गया देखे e2 बेटा अब e2 यह है e2 पता चल जाए तो हम e1 निकाल लेंगे कोई दिक्कत नहीं है फिर चलेंगे देखे i0 हमारे लिए बिलकुल है iw पलस में im यह हमारे लिए i0 है बिलकुल सही बात है यहाँ चलेंगे देखे i1 तो i1 हमारे लिए है i2 डस और i0 रखते हैं बेटा कोई दिक्कत नहीं कहने का तात पर यह यह है कि अगर यह वोल्टेज e1 यहाँ पर है अगर यह वोल्टेज e1 यहाँ पर है तो real में e2 और e1 देखे इस डॉट के कारण एक दूसरे से जो वोल्टेज है वो 190 डिग्री एंगल पर है एक दूसरे से 180 डिग्री 180 डेगरी एंगल पर होती है एक दूसरे से एक दूसरे से तो ये E1 ही देखे यहाँ पर है बेटा ये E1 ही देखो यहाँ पर है तो हम ये लिख सकते हैं डारेक्टली कि V1 बराबर E1 प्लस में I1 R1 प्लस में I1 J X1 एक बार देख लो बस एक बार देख लो समझ आ गया बढ़िया बात है नहीं तो फिर अपना डेटेल वाले में आप एक बार दुबारा से देखेंगे चलो जी तो यहाँ पर चलेंगे आपको ये सवाल बहुत बार बेटा पेपर में पूछा गया है कि primary induced ये में पॉस secondary में कितना angle बनता है तो आपको बार बार यही answer करना है क्या क्या हुआ पता नहीं तुम लोग क्या क्या तो आपको पूछे का कितना angle बन रहा है तो आप कहेंगे कि सर angle बन रहा है 180 degree अब देखें का समझने का परियास करेंगे हम लोग क्या करते हैं कि हमने यहाँ एक 0 degree reference पर हम लोग क्या लेते हैं बेटा आपको याद आएगा कि हमने इस angle पर लिया था magnetic flux 5 बताए लिया था कि नहीं और यहाँ इस पर हम लोगोंने कुछ लिया था देखें यह हम लोग लिख रहे हैं यहाँ locus of E1 और E2 यह E1 E2 का locus है यानि E1 E2 इसी पर कहीं आएगा इस पर यह आएगा हमें नहीं पता कहा आएगा तो यहाँ पर हम लोगों ने ले रखा है I.E.M. और इस line पर होता है I.E.W. याद करो तो बेटा यह क्या बनता है आप कहेंगे गुरू जी यह तो I.E.M. बनता है गुरू जी यह I.E.M. बनता है और अगर यह E2 कहीं इस line पर बन रहा है तो इससे पीछे ही तो E2 के बाद में ही तो यह V2 बनेगा तो हमने कहा जी गुरू जी हमने V2 यह बनाया कोई दिक्कत ने बेटा बना लो आपने कहा सर अगर हम lagging के लिए देखना चाहते हैं फेजर डाइग्राम को तो lagging का मतलब है current के पीछे जाना गुरू जी यह होगा I2 और मैंने कहा बेटा कोई बात नहीं I2 लिख लो क्या lag करते हुए तो आप याद रखिएगा कि V2 में अगर यहां देखेंगे अगर V2 में हम I2 R2 और I2 X2 जोड़ दें तो E2 पराप्त होता है तो गुरू जी हम यही काम करेंगे V2 में I2 के parallel एक line खीछते हैं और सर आपने जो सिखाया है I2 R2 खीछ देते हैं यहां से 90 degree क्योंकि क्यों लिया अरे I2 R2 उस दिसा में होगा जिस दिसा में धारा है तो I2 R2 से 90 degree एंगल पर क्या बनाएंगे याद आएगा पुरानी चीज़े बेटा इसलिए class लगाईए जे गुरू जी यह बनेगा I2 X2 और बेटा यह अगर बन जाए तो आप कहेंगे गुरू जी हम उलजने वाले नहीं है I2 Z2 बनते आए हैं पुरानी चीज़ों को जहां जो आपने दबारकी इदर उदर इन्हें निकाल निकाल के लाना है इन्हें निकाल निकाल के लाना I not बनेगा इदर बनेगा अगर हम V2 में I2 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 X2 जोड़ दे तो बेटा ये क्या मिलता है E2 पराप्त हो गया गुरू जी यहां से चले घूम के जब यहां आए E2 पराप्त हो गया अब देखिए ध्याम दीजिएगा कि अगर गुरू जी I2 इस तरफ है तो हम प्राइमरी के तरफ खीच देते हैं तो इस तरफ जाके हो जाएगा I2 डैस और अगर गुरू जी हम I2 डैस यहां दिमाग में रखे देखे अगर हम I2 डैस और Iनोट को जोड़ दे तो I1 बनेगा I1 बनेगा तो यहां देखिएगा इसको हमने रिजल्टेंट निकाला एक दूसरे से तो यह क्या बनता है I1 बनता है नीनरी आने दूँगा आप लोगों बेटा कुछ कर गुजरने की कसम खाओ तो यह क्या बनेगा देखिए I1 बन गया अब देखे विद्यार क्यों आपको यह पता है कि E2 और E1 E2 और E1 E2 और E1 180 डिगरी एंगल पर बनता है राइट जी 180 डिगरी एंगल पर बन रहा है तो आप क्या कहेंगे कि सर 180 का मतलब है कि अगर E2 यहाँ पर है तो E1 इसके जस्ट उल्टा बनेगा और मेगरिटूट कहां से आवेगा भाई E1 बराबर E2 बटे A तो जिस भी हिसाब से step up step down है हम लोग यहाँ E2 में मान रखेंगे A का राइट और हम E1 को उपर ड्रॉ कर देते हैं यह हमने E1 को यहाँ बनाया तो अब देखिएगा बेटा याद करो जराई से अगर E1 में यह और यह जोड़ दे E1 में बोलो क्या जोड़ें हम E1 में क्या ले रहे हैं I1 से यहाँ पर ले रहे हैं देखे हम लोग I1, R1 और यहाँ से 90 डिगरी पर ले लो I1, X1 तो यह हमें मिल जाता है यहाँ पर यह हमें मिलेगा यहां पर, क्या मिलेगा देखे, V1, अब V1 और I1 के बीच का एंगल बनता है, यह हो गया फेजर डाइग्राम जिससे आप papersर डाइगराम दुबारा देखेंगे, हमारा I1 देखेंगे तो पहले इसी को देखो यार ना इसी को देखो नीद आएगी कोई दिक्कत नी ठकान लगेगी कोई दिक्कत नी पैरों में दर्द होगा कोई दिक्कत नी है हातों में दर्द होगा कोई दिक्कत नी कुछ कर गुजरने की एक नियत बनाओ कुछ भी महसूस नहीं होगा सरीर इसी स आप से रेस्पॉंड करेगा जिस हिसाब से उसे आप रेस्पॉंड करने की इजाज़त देंगे सरीर उसी साब से चलेगा जिस हिसाब से आप चलेंगे जी नहीं हाँ भाई सेवन आवर लेप्ट नो सेवन आवर तो हो गए बारा बज़ गए तो अभी चोधा तारिक स्टार्ट हो गई तेरा तारिक से हमारी मैराथन चल गए चोधा तारिक में पहुँच गई कॉफी ओफिलाओ सिविल वाले सर ठग गया देख लेना सर ठीक ठाक है चले नया टटा आगया है अभी चलो आगया आजो देखे द्वार देख लो हमें क्या करना है ए बराबर एन वान ए बराबर एन वन एन टू से कर लो या फिर आपकी इचाय इस से कर लो एवन एटू को हम ले 180 डिगरी अपोजिट बनाना है तो देखो बेटा एटू बराबर वी टू आइटू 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 एक्स टू ये लिख लिया और आइडोट बराबर आइडवलू आइएम देखे ये कर लिया हमने ये अभी बनाया कि आइएम और आइडवलू को अगर रिजल्टेंट देखेंगे तो आइडोट बनेगा ये हमारा एवन एटू का लोकस है यानि इसी पर कहीं एवन एटू हमें छापना पड़ेगा तो इससे पीछे हमने वी टू बनाया इससे पीछे हमने आइटू बनाया वी टू से आइटू आटू ड्रो करिए क्योंकि हमें देख रहा है वी टू में यह जोड़ना है यह जोड़ना है लेकिन यह तो वेक्टर होता है अर्थमेटिक नहीं होता तो आइटू आर्टू यहीं से 90 डिगरी बनाया आईटू एक्स टू तो यह मिल जाता है ए भी बजने वाले चिंताईयों कर रहें चलिए विद्यार्थियों आगे चलते हैं देखिए हम एक और अच्छे टॉपिक की तरफ तो यह हो गया देखिए यह हो गया हमारा एक्कोलेंट सर्किट और फेजर डाइग्राम तो बेटा अब आगे बढ़ने का समय है देखिए आ आप नाटर च्रार्सपर्मर के फर्मूले को लिख लेंगे फिर आप लोग को बताना है भो लिख लेंगे फिर आप लोग को ब्र Gulf देगे कितने मिनट का पाच मिनट का और वेरी इजर वेप्प्डंऄ वेयरी बच देखिये जी voltage regulation voltage regulation तो voltage regulation का मतलब होता है कि लोड के बदलने से कैसे यस डेफिनेटली आसिप जी ने मड़ी दिल को छुजाने वाली बात की है society भी तब ही इजद करेगी society भी इजद करेगी post मिलने के बाद पर जी तभी तो मैं मैं बोलता हूं कि respect जो होगी ना जो reality है life की वो आप लोगो तब मिलेगी जब नोकरी वोकरी मिल जाएगी सब कहेंगे कि हमारे policy में वो अधिकारी है हमारे पड़ोसी का वो लडगा चाहिए वो वहाँ पर यह है ना बंत हो जाओ आज गल तो इंडियन सोसाइटे में कोई कलर्क है ना तो उसके साथ यह अच्छी हो होती है अज कंपेटू प्राइविट जो भी से लिए ना सरकारी नोकरी के पीछे वागो भी उत्ताबड देश के बच्चे जादा देख रहे तो देश भी खूब मिलता है इतना याद रखो यह पता है आपको एक लाए एक चीज बदा दो मेरी 12 आवर की ना यह 12 आवर की वेरी यूट्यूब पे दसवे नंबर के क्लास है यूट्यूब पर मेरी 12 गंटे की ना यह 10 भी क्लास है और आज तक यूट्यूब पे किसी भी अध्यापक ने 12 गंटे की 10 क्लास नहीं ली अभी तक है ना जब तक हम बाकी और भी तो लेंगे तो 10 तो आज मैं पूरी कर चुका यूट्यूब पर दो तो मैंने 12 गंटे की फिजिक्स के लिए रखी है तो इसलिए 12 गंटे अब नॉर्मल है देखे कि वोल्टेज रेगुलेशन का मतलब होता है लोड के बदलने से टर्मिनल पे कैसे फ्लचुएशन होता है फॉर्मुला वोल्टेज रेगुलेशन विल्टेज रेगुलेशन बराबर हम लिखेंगे no load voltage minus full load voltage no load voltage minus full load voltage upon में full load voltage full load voltage राइट जी voltage regulation जितना कम होना उतना अच्छा है ये एक बिमारी के जैसा है ना जितना कम होगा उतना अच्छा है ये जितना कम हो उतना अच्छा है पूरा चल्ला गूर्ण इंजिनेर में खूब पैसा चल्ला इस में तभी तो बोलता पढ़ लो पगलो एक दिन में समर्जाए किसी बात चलो, voltage regulation, no load voltage minus full load voltage अब हो उनमें full load voltage यह हमारा एक basic formula होता है अबे serious ना लेना, देज लेना और देना पाप होता है no load voltage तो यह देखेंगे no load voltage हमने लिया यहां जैसे e2 minus v2 upon v2 कई जगह पर यह भी लिखा दिखेगा नॉर्मल जो formula है चलिए उस पर चलेंगे तो voltage regulation बराबर i2 r equivalent cos phi plus minus i2 x equivalent sin phi upon v2 तो plus का मतलब है यहां पर lagging के लिए यह जी lagging के लिए और minus का मतलब है देखेंगे यहां पर leading के लिए यहां पर leading के लिए तो एक lagging के लिए है देखें एक leading के लिए है next चलते है condition for condition for zero voltage regulation zero voltage regulation condition for zero voltage regulation तो 5 बराबर 10 inverse r equivalent upon me x equivalent next चलेंगे देखें condition for next चलेंगे condition for maximum condition for maximum voltage regulation voltage regulation तो 5 बराबर 10 inverse x equivalent upon me r equivalent सुनेल सर जाग रहे कि सो गए है जमाल सर क्लास ले रहे है मैं के निकलगे न चलो बढ़ी है तो यहां पर देखेंगा यह condition condition आ जाएगी है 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 यह यह नंद की सोर जी गलत बात है तुम सो जा रहे बताओ है condition for zero voltage regulation simple condition for maximum voltage regulation very very important है दोनों condition paper में मिल जाती है अब देखेंगे हम एक ऐसे Controversion सवाल की बात करेंगे रहे के voltage regulation बराबर आर ए पर यूनेट कॉस फाई प्लस और माइनास एक्स ए पर यूनेट साइन फाई यह भी बड़ा खास होता है फॉर्मुला इस पर आधारिक जादा तर निमेरिकल मिलते हैं देखें बेटा क्या condition for zero voltage regulation यह possible only for possible only for leading power factor लीडिंग पावर फेक्टर अब बात यह करते हैं देखें लीडिंग अगर यह कह रहा है कि voltage और यह current है यह तीन डिग्री है तो बेटा हम लोग यह नहीं कहेंगे लीडिंग आने का लीडिंग का लीडिंग पावर फेक्टर का मतलब यहीं नहीं होगा कि zero हो गया कुछ विद्यार्तियों को यहां समझने में बड़ी कठेना ही हो जाती है देखे क्या जीरो का मतलब यह होगा जीरो तब होगा जब यह एंगल पराप्त होगा अगर लीडिंग में यह एंगल पराप्त नहीं होगा ना तो जीरो का सपने में भी नहीं सोचेंगे तो लीडिंग का मतलब हो सकता है लीडिंग का मतलब हम लोग क्या लिखेंगे कि पॉजिटिव हो सकता है पावर फेक्टर हमारा क्या वो लीडिंग का मतलब होगा कि वोल्टेज रेगुलेशन हमारा पॉजिटिव भी हो सकता है जीरो भी हो सकता है और निगेटिव भी हो सकत है कि क्योंकि हमें अगर यह सिर्फ एंगल लिख रहा है ना मतलब सिर्फ लीडिंग लिख रहा है लीडिंग हम क्या कहेंगे देखे लीडिंग हम तब कहेंगे जब यही एंगल हमें प्राप्त हो जाए सपोजिए एंगल हल करके हमें 30 मिला और अब यह कह रहा है कि 30 एंगल न लेगा 20 पर आपको voltage regulation निगेटिव नहीं मिलेगा आपको निगेटिव ही मिलेगा तो इसलिए leading का मतलब यहां देखे इस concept को समझेगा condition for zero voltage regulation की यह सर्थ है तो जब तक यह angle पराप्त नहीं होता तब तक zero नहीं पराप्त होता अगर आपको यह कह रहा है normally objective यह पूछा कि zero voltage regulation possible है अब तो रंद कहेंगे leading power factor पे अगर आपको यह कह रहा है कि एक transformer leading power factor में operate कर रहा है तो voltage regulation बताइए तो कभी भी आप zero या negative पे ठिक नहीं करेंगे आप कहेंगे कि अपना leading पे कर रहा है लेकिन जब दग angle define नहीं करेगा तो हम तब तक नहीं कह सकते कि यह zero ही होगा तो इस चीज को बताइए दिमाग में set हुआ कि नहीं बताइए दिमाग में set हुआ कि नहीं कि बताइए जी आज के बाद बताइए कभी गलती करेंगे कि नहीं अग गलती करोगे तो बैई मैं क्या कर सकता हूं बस हैं गलती करोगे तो फिट देखो कि ना देते ब्रेक बड़ी गनलत चीज है ब्रेक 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 मैं भी तो तब से खड़ाई नहीं हूं तुम्हेरे सामने तुम लोग तो मुझे पता तुम लोग की जितने आराम पसंद हो ना मुझे पता जितने तुम लोग महंती हो साप सच्चा ही पता मुझे कोई लोग तो कुरसी पैसर लेटा हो तब वीडियो कते हुआीक, थीकlegen, कोई लोग बैड़ आराम से बैठा हो थे वीडियो जो तप कर रहा है आपको मैंने ये कहानी नहीं सुनाई थी कि जब एक पैर पर खड़े होगे तप करते हैं तो भगवान दर्शन जल्दी देते हैं तो मुसीबत जेलो के तभी तो कुछ जल्दी मिलेगा चलो जी नेक्स देखेगा वोल्टेज रेगुलेशन को बिल्कुल दिवाक में किलियर कट आइडिये के साथ में लेकर आगे चलना है नेक्स चलने देखे लोसिस बड़े इंपोर्टेंट है लोसिस में बस लोसिस के बाद एफिशेंसी आएगी उसके बाद में इसको खदम कर में तरहीं में देखें एक होता है एक होता है हए इस्ट्रेस लोस और एक होता है addy current loss addy current loss विद्यार्थियों देखो आज आप लोगों एक बहुत गहरी बात बताने जा रहा हूँ आज आप लोगों एक गहरी बात बताने जा रहा हूँ constant loss और co loss pH or P आज आप लोगों को इस पर देखे टॉपिक पर बात करने वाला हूँ बड़े ही अच्छे वे में बताने वाला हूँ क्योंकि यह मेरा वादा है सो परतिसत अब से जो भी पेपर में आप जाओगे पेपर में पाओगे यहां से इस concept देखे बेटा आपको धियान देना है कि जब भी वी बाई एफ रेशियो जब भी वी बाई एफ जो रेशियो है वो constant ना हो हमने कहा जब भी अभी थोड़ा साप ने लिखा जाता मेरे से ना प्रैक्टिस करूगा तो लिख लूँगा जब भी हम लोग कहेंगे कि वी बाई एफ रेशियो constant नहीं है बच्पन में लिखता था यार ना नहीं है चलो देखो फिर भी कुछ की तो ऐसे राइट हेड से एड़ रहे ठीक है देखें जब भी हम लोग कहेंगे वी बाई एफ रेशियो constant नहीं है आज आप लोग इतने अच्छे वे में बता दे रहा हूँ कि एक बार लेकर चलते हैं वी बाई एफ रेशियो को constant इसका constant होने का मतलब है आई एम का constant हो जाना इसका मतलब है आई एम का constant हो जाना यानि magnetization का constant हो जाना या कि flux का constant हो जाना इसका क्या मतलब है flux का constant हो जाना इसका मतलब है constant नहीं होना यानि कि flux बदल सकता है तो जब भी ये ये चीज है बेटा आज दिमाग में बेठा लो बड़ा खास चीज है ये V by F ratio का constant होना और constant नहीं होना तो ये दिमाग में रखना है कि यहां हम लोग P E directly proportional to V square जब भी V by F ratio constant नहीं है P E directly proportional to V square इसका मतलब P E not depend P E not depends upon not depends upon frequency या F जाबो ना दिमाग में अपने जाने दो दिमाग में input P E not depend upon F फिर चलिएगा जो P H है P H जो होगा ये P H जो हम लोग को मिलेगा वो मिलता है हमें दोनों के proportional यहां किसके proportional याद रखना है जो P H हम लोग को मिलता है ये मिलता है हमें दोनों के dependence तो देखे यह आता है यहाँ पर V X और यह यहाँ पर रहता है 1 minus F की पावर 1 minus X यह रहता है तो pH दोनों पर निर्भर करता है तो यह कहेंगे कि यदि यहाँ फ्रिक्वेंसी हम बढ़ाते हैं तो यह देखो घटता है तो यह दिमाग में अपने जरा आप सेट रखेंगे कि हम लोग यहाँ देखेंगे कि pH यह कहानी है और यह क्या है बताओ दिमाग में आया कि नहीं पी एच वी और यह यह दोनों पर कर रहा है हां हां है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया है क्या बताओ अरे एक्स का मतलब कुछ ना भाई वो लिख लो 1.6 ऐसे लिख लो जैसे लिख लो जैसे 1.6 है तो पी डारेक्ली परपोर्शनल टो एफ स्क्वार और पी एच डारेक्ली परपोर्शनल टो एफ बेटा दुनिया की कोई भी तागत इससे अलग सवाल ने बना सकती लॉस इस पर आधारित सबसे ज्यादा खासमगास यहीं बनते हैं जादा जो बनेंगे न ही खास बनते हैं यार यह नहीं पता अगर भी बाइफ रेशियो तो इस पर जाएंगे और अगर वी बाइफ रेशियो गउंसेंna है तो अहे तो छ लोग आच बात कर रहा इसके और फॉरमुला कैसे कि धारण देखो इसमें कहा गया है कि किसी ट्रास्फोर्मर में 200 वोल्ट या 200 चालिस वोल्ट राइट और 60 हर्ट्स पर आपको को लोसिस दे दिया और राइट जी और आपको कहा घaster है ईए आपको पीएच और पीएच गचार डेंत्ता है पीएच पीईच चलो ऐसा देख लो पीएच भी 10 दे दिया और आपको कह रहा है कि 200 वोल्ट और 50 होट्ट पर पी-एच और पीएच ओर सिंता करनी तो यही चेक कर लो वी बाइफ रेश्यों कॉंस्टेंट बनता है या नहीं बनता तो 246 24 यह भी चार आप लगेगा और भई या पी डारेकली प्रक्वोस्निल एफ 10ंड़ के स्कॉार गईकार तो कितने पर चाहिए बाई 50 के स्कॉार पटे साटका स्क्वार थोड़ा ही तुम्हें गुमा देगा एक्जामनर एक्जामनर तब दग ने गुमा सकता जब दग आप घूमना ना चाहते हूँ राइट ना इसी लिए अरे बफरिंग ना कर रहा भाई बफरिंग नहीं कर रहा यार चलिए देखो पताई ये टास्फोर्मा लोस इसी यह किलियर हुआ कि नहीं सब लोग बताओ तो ये हमारा क्या है constant loss है ये load के बदलने से नहीं बदलेगा फिर चलते हैं देखे copper loss फिर किस पे चल रहे हैं copper loss राइट जे फिर चलने देखे copper loss तो ये variable loss होता है ये एक variable loss होता है जो load के बदलने से बदलता है load के साथ बदलता है क्या करता है? load के साथ बदलता है तो copper loss यहाँ देखेंगे constant loss की यह कहा नहीं, copper loss हमारा variable loss है तो m हमारा यहाँ load factor है load ratio ले ले लेते हैं load factor power system में होता है तो m हमारा यहाँ load ratio है जब मैं कहूंगा m बराबर 1 बटे 2 है तो इसका मतलब गुरु जी ने बात करी है आधे load की जब मैं कहूंगा m बराबर 3 बटे 4 है तो गुरु जी ने बात करी है 75 बर्दिसद load की तो यहाँ देखेंगे PC at m load वो load कोई भी हो सकता है load ratio बराबर m square into PC at full load राइट जी याद रखना है PC at m load बराबर m square into PC at full load बिता एक सवाल यहाँ से मिलता है और बच्चे घूम जा रहे load factor नहीं load ratio लिख लो load factor हमारा वहाँ होता है पाउस्टम में चलिए जी तो PC at m m square PC at full load यह हो गया राइट नहीं चलिए आगे चलते हैं next आगे देखते हैं तो विद्यार्थियों आपको यह ध्यान देना है आपको यह ध्यान देना है और यह चलना है यह थोड़ा सा दिमाग में रखके आपको यह set करके चलना है कि condition 4 condition 4 अभी maximum efficiency वगरा वो अभी बताऊंगा आप लोगो को उसके लिए थोड़ा सा इंतजार करेंगे तो दो loss हमने यहां देखे हैं और अब बता दू आप लोगो open circuit test और short circuit test और efficiency के सुत्र फिर देंगे आपको break है ना break का इंतजार है लेकिन break में तुम लोग भाग जाओगे यार फिर मुझे है ना फिर डाड़ना पड़ेगा तुम्हें खाना क्या खाना क्या load ratio का मतलब है भाई यह आधा load है पहले पूरा था load ratio है पहले 100 vote था अब आधा है 50 तो load ratio का मतलब है आधा load से या 3 बटे 4 लोड से अब पहले की तुला फुल लोड से अब कितना घटा दिया वो layout ratio है चलो बिटा नेक्स से देखो open next open circuit test है ना किसको पता करने के लिए लगाते हैं बता होगा आप लोगो किसको पता करने के लिए लगाएंगे core losses को core losses को अब देखो इसमें डाइग्राम तो बनाते नी भाई देखो core losses को पता करने के लिए बनाते हैं और ये हमें पता है कि किस पे करेंगे बेटा ये rated supply voltage पर किया जाता है rated supply voltage पर किया जाता है और rated supply voltage पर किया जाता है यहां हम हाई वोल्टेज साइड को हम ओपन रखते हैं हाई वोल्टेज साइड को हम ओपन रखते हैं यह क्या होगे बिटा ओपन सर्कीट टेस्ट तो कोल लोस को नापेगा कॉंस्टेंट लोस है रेटिर सप्लाई वोल्टेज पर करते हैं भुछ ऊपन घरते हैं फिर आजओ देखो शॉजर्ट सपीट टेस्ट पर टेसट यह किसको एका भाई कॉपर लोस को देगा बढ़्या बात है लेकिन यह दिमाग में रखें ये किया जाता है fraction ये किया जाता है fraction of ये किया जाता है fraction of rated voltage fraction of rated voltage ये rated voltage पर नहीं fraction of rated voltage दो rated voltage कितने लेते हैं 10% 15% इस हिसाब से लेकर चलते हैं लेकिन पता है किस पर करते हैं रेटिड शॉर्ट सरकीट करन्ट पर रेटिड शॉर्ट सरकीट करन्ट पर और यहां देखेगा विद्ध्यार की ओ लोग वोल्टेज साइड को लोग वोल्टेज साइड को शॉर्ट कर दो लो वोल्टेज साइड को हम लोग शॉट करते हैं लो वोल्टेज साइड को हम लोग यहां शॉट करते हैं तो अब देखेंगे देखें स्रीज ब्रांच पेरेमिटर एंड कोपर लोस बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया हाँ बिल्कुल ओपन सर्कृत में यह लिख लो ना आ साथ में फ्रेक्शन ऑफ रेटेट वोल्टेज बड़ा इंपॉर्टेंट है यह रेटी शॉर्ट सर्कीट करेंड पर पर्फॉर्म करेंगे और लोब वोल्टे साइड को हम लोग शॉर्ट करते थे हैं है न चलिए जी एक ओता है बैक टू बैक टेस्ट एक होता है बैक टू बैक टेस्ट इसमें हम लोग देखो जी दो आइडेंटिकल मशिन लेते हैं किसके लिए बेटा temperature rise को देखने के लिए हम लोग ये करते हैं दोनों मशीन पे एक साथ हम लोग test perform करेंगे तो कितना temperature rise हो रहा है ना वो देखने के लिए करेंगे हम लोग क्या भला back to back test next आएंगे efficiency screen shot मारो जी फटापट से कि चलिए नेक्स्ट आएंगे कि अब जो नहीं विद्ध्यार्ति वो सब्सक्राइब कर लेंगे देखो अमारे चैनल को भाई छोटा साइब परिवार है अपना आप भी इसका परिवार का हिस्सा बन सकते हैं हमारे पुराने बच्चे भी अपना छोटे परिवार में खुसा बढ़े लिक लेतक पराप कर रहे हम नहीं है हमें न हमारे विध्यारति यह जीजर कंसे कम अपना जीवन में कुछने टो आपना सोच सोच के बुरी आलत करें की टेंशन टेंशन औरी भाई टेंशन टेंशन हो रही है डाइट लूट पे करेंगे बैक टूबैक बिल्कूल लोड़ पे होगा और फील्कुल फुल लोड़ गऑब ब्रेक सर 30 मिनट का ब्रेक लिजिए और डिनर कर लीजिए भाई डिनर गरूंगा ना नीन आ आजाएगी दिनर करूंगा नीद आजाएगी चाय वाई पी रहाओ ना कि बोलो बंबं हाँ बढ़िया चलो efficiency कि सावन भी चलना देखो ना सावन के सुम्मार्ज शुरुवात हुई अपना efficiency का सुत्र लिखेंगे बड़ा खासम खास सुत्र बता रहा हूं आप लोगो एम एम लोड रेशियो फ्रेक्शन ओफ लोड बताया ना आधा तो मतलब एक बटा दो एम वी टू आइटू कोस फाई बटे में एम वी टू आइटू कोस फाई प्लस में M स्कार पी सी पी सी का मतलब है या पी आर सी पी आर सी का मतलब लिख रहे हैं फुल लोड फुल लोड कॉपर लॉस से PRC का मतलब है फुल लोड कॉपर लॉस से प्लस में PI का मतलब है iron लॉस से क्या मतलब यह देखे iron लॉस से तो यहां पर परसंटेज efficiency का यह सुतर अपने दिमाग में छाप लीजिए ऐसा unique formula है कोई भी numerical आ जाए इस formula से बचने वाला नहीं है इस formula से एक भी numerical आपसे बचेगा है कैसे नहीं बचेगा M इसमें यह कहेगा ना पुरे लोड बे बदाओ आदे बे बदाओ तो M का वो मान रखते चला जाना है बस है ना बस यह रखते चले जाना है M का वो मान रखते चले जाना है यहां चलेंगे देखे condition for condition for maximum efficiency condition for maximum efficiency देखे क्या है condition for maximum efficiency याद रखना है बेटा कि PRC यानि कि copper loss copper loss बराबर iron loss copper loss बराबर iron loss सर पाने देज़ो नहीं थन्दा पाने copper loss बराबर copper loss बराबर देखे iron loss अब देखेगा देखे load ratio at which maximum efficiency load ratio at which maximum efficiency occur यह देखे at which load ratio हमें वो load ratio देखना है जहां पर maximum efficiency होती है तो M बराबर देखो यह load ratio चेक किया जाता है PI upon PC से अगर आपको बेटा यह कह रहा है कि PI हमारा 500 है और PC हमारा 2000 है तो कितने पर पर maximum efficiency होगी तो M बराबर अंडर रूट में PI upon PC लगा दीजिए तो अंडर रूट में 500 बटे 2000 कितना मिला 1 बटे 4 यानि 1 बटे 2 का मतलब हो गया 50 पर 30 लोड पर 50 पर 30 लोड पर maximum efficiency देखने को मिलेगा तो यह आएगा आपका लोड कितने पर देखे maximum efficiency के लिए यह कोपर लॉस हो गया हमारा iron लॉस के बराबर यह क्या देखे तो इसको याद रखेंगे बड़ा important आएगा PI और PC फिर चलते हैं maximum efficiency के लिए एक sentence को जोड़ेंगे देखे low देखे low load पर यानि कि low load पर low load पर efficiency काम होती है काम होती है मैं इनने में लिख दिया एक दो लाइन कोई बात नहीं low load पर efficiency काम होती है but as we increase as we increase the load as we increase जैसे जैसे हम load को बढ़ाते हैं as we increase the load then efficiency increase but after full load but after full load if we increase the load then then यदि full load के बाद में भी हम load बढ़ाएंगे then efficiency decrease कहने का ताथ पर यह यह है यह है देखो load यह क्या है load है तो कम load पर अगर transformer को चलाएंगे पी आई अपॉन PC का under root यानि iron loss upon में क्या है देखो copper loss इस पर मिलेगा आपको maximum अब विध्यार्चियों यह दिमाख में रखिएगा कि जब यह maximum efficiency पे काम कर रहा है तो इस समय जो current है वो होगा IFL into under root में PI upon PRC और यहां अगर rating की बात करेंगे न यानि कि इस समय जो धारा है यह क्या है IM और जो इस समय efficiency है वो क्या है SM यानि maximum efficiency की condition में यह rating है तो SFL into में PI upon में PRC लिखो जल्दी से लिखो फड़ा फड़ से लिखो हाँ maximum efficiency बोले तो new for me लिखो बेटा लिखो इसे लिखो फड़ा फड़ से SM पावर पावर rating apparent apparent power KVA में होती है यार जय स्वाल ना यार बफ नी कर रहा शहीं चलना बढ़िया ना ना मतलो बफ बफ कर ना हुझे टेंशन हो जा रही बफ का नाम सुन्दे ही गव का नाम मतलो यार आकास भी आ गया पहले सी गया अच्छे यह बोले वैं खड़ा हो के पढ़ रहा हो वेरी गुड़ बैरी गुड़ चलो देखो ट्रास्फोर्मर में एक कुछ जैसी है थोड़ा सा आप लोगो जिकर करूंगा एक दिन कहीं एक एक एक्सपरिमेंटल वीडियो दूँगा आपको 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 बहुत अच्छी एक लेक्ट्रिकल इंजरेंग ना मेरे लिए तो एक तरह से लाइफ बनगी यारी यह लेक्ट्रिकल इंजरेंग बदलब आप मुझे अगर बोलूगे कि एक टाइम खागे काम चलाना है तो व लोड करेंट कितना है 22% of full load चलिए जी देखो बिटा क्या है जब हम ये transformer देखते हैं जब ये transformer हमने बनाया तो यहाँ से लगा होता है conservator ये लगा होता है conservator और ये लगा होता है यहाँ because relay ये लगी होती है because relay राइट ये लगा होता है देखो तो यहां conservator से फिर एक होता है याद करना अप याद करना भीया यह लगा होता है करएं कि इस इसमें भरी जाती है सिली करें तो जो ताजा होगी होगी हुगी सिली कर जैर यानि जोई वह वोगि ब्लू निलिए और मोस्चर को यानि नमी सोक लेगे जब जब नमी हो जाएगी या मौस्चर हो जाएगा जब यह गयों जाएगा तो बेटा यह आजाएगी देखे हमारी pink light pink red play a quality यह देखें किया रहा है बरीथर का क्या है तू अब्र मोशचर किसको देखें नमी को शौक रहा है तोर मॉशचर सीलिका जैल क्या है मॉश्चर को सोख रहे है यह SSC के लिए अच्छा सवाल बनेगा अब देखे बुगोज रिले पाउस्टम में होती वेसे तो यह सभी कि इंस्पेंट फोल्ड या इंटर्नल फोल्ड से सुरक्सा परदान करती है ट्रांस्पॉर्मर को यानिकि जो धीरे धीरे ग्रोइंग है जैसे टेंपरीशर लेवल बढ़ जाएगा तेल का इन सब से यह बुगोज रिले प्रोडेक्शन देती है कंजर्वेटर के थ्रू यह जैसे पूरा भरावा है इस देखने बाद है इसमें तो जगए है नहीं तो जब यह विल जब यह एक तरह से बढ़ेगा तो तो यह कहां जाएगा देखें लेवल उपर बढ़ जाता है जब यह गटेगा तो यह लेवल इस पर तो यह एक बेसिक सी चीज थी आइडिया देना था आपको दे दिया हाँ ब्ल्यू सिलिका जैल ब्ल्यू कि इस बैस्ट ट्रिक तू रिमेंबर निली निली हाँ ठीक है जी चलो सिलिका जैल किये होगे यह हो जाता है देखें हमारे ट्रांस्फोर्मर की एक कहानी तो यहां पर बेटा हमने ट्रांस्फोर्मर को पूरा कर लिया है अभी हमने देखें सिंगल फे ट्रांस्फोर्मर को पूरा किया है अभी नेक्स आगे चलते हैं नेक्स चलते हैं हम लोग यहां ओटो ट्रांस्पोर्मर पर, तो देखेगे, ओटो ट्रांस्पोर्मर दिमाख में रखेगा यहां जो बाइंदिंग है यहां सिंगल बाइंदिंग यूज करेंगे ना यहां पर हम लोग single binding यूज़ कर रहे हैं जो power transfer हो रही है वो कैसे हो रही है बीटा दिमाग में चलने चाहिए यह window electrically और electronics और magnetically दोनों परकार से transfer हो रही है electrically भी transfer हो رही है and magnetically भी transfer हो रही है देखिए single binding यूज़ हो रही है electrical and magnetically transfer हो रही है अब देखो जी लेकिन इंपोर्टेंट यहां लिमिटेड चीजे हैं और वो देखेगा लिमिटेड चीजे क्या है लिमिटेड चीजे देखे क्या है रेटिंग हमारी एक बच्चे ने कहा रेटिंग की बाद तो बेटा एपरेंट पावर में रेटिंग होने का देखे कारण क्या है अगर हम ले तो आयनल लोस टोटली डिपेंड अपॉन वोल्टेज राइड ना एक तरह वही तो देखा हमने वोल्टेज पर करेंगे अगर हम कोपर लोस लेते हैं तो डिपेंड अपॉन दा करण यही तो तो जो लोसिस है वह हमारे टोटल वोल्ट और करेंट रेटिंग पर निर्भर करते हैं तो यह SSC में आया था तो आप लोग को वही देना है कि लोसिस डिपेंड अपॉन दा वोल्टेज और करेंट तो यह इसकी रेटिंग किसमें बनेगी अपरेंड पावर अधरवाइस दूसरा कारण तो यह भी है कि ट्रास् और फेक्टर पर हमें इस्तमाल करना है तो हम कैसे इसकी रेटिंग वोट में डिशाइड कर दें लेकिन यह टेक्निकली जब एक्जामनर ने दिया था तो आपको यही ठीक करना है कि भाईया जो लॉसिस से डिपेंड अपॉन दा के वी यह राइट जी यहां दिखेंगे ए आपको सुत्र लिखवा रहा हूं वे ग्रेटर दैन वन के लिए लिखवा रहा हूं अगर आप चाहें तो लेस दैन वाले को हम इसमें कनवर्ट करके लिख सकते हैं प्रेशान होने के जिग्र मलब कोई भी जरूरत नहीं है पाउर गेड के हिसाल से बहुत तो यहां देखेंगे देखें पावर ट्रांसफार्ड पावर ट्रांसफार्ड इंडक्टिवली एक तो यह सुत्र बड़ा इंपॉर्टेंट है आजकल ट्रेंडिंग में तो वन माइनास वन अपॉन ए ए इंटू पावर आउटपॉट आउटपॉट लेलो या इंपूट देखी बात आएगी यह दूसरी चीज अगर हम लिख रहे हैं पावर ट्रांसफार्ड कंडक्टिवली तो कंडक्टिवली आ जाएगा वन अपॉन ए एंटो पावर आउटपॉट यह यह लिजी तो हमने किसके लिए लिखें ए ग्रेटर देन फिर देखें एक फॉर्मुला यह रिखेंगे वी ए ओटो अपॉन वी ए टू वाइंडिंग टू वाइंडिंग ट्रांसफोर्मर को यदि हम ओटो की तरह जूडते हैं तो बेटा यह बहुत जादा के वी रेटिंग बढ़ जाती है ए ए ए अपॉन में ए ए माइनस के वान यह बड़ा खास रिलेशन है त तो बताइए रेटिंग कितना बढ़ जाएगा ए ए ए ए अपॉन ए माइनस वान गरेक्ट ना यहां आजाएए देखे वी ए ओटो अपॉन वी ए टू बाइंडिंग यह अब डारेक्टली चलेंगे पर्संटेज सेविंग इन कंड़क्टर मैटीरियल कंड़क्टर मैटीरि है यह आपको परसंटे सेविंग इन कंड़क्ट मैटीरियाल वन अपॉन एए माइनस वो सरी वन अपॉन एंटो हंड्रड आपको डारेक्टली देदेगा राइड ना परसंटे से यानि कि टास्पोर्मेशन डेश्यो अगर हम देखकर चले अच्छा कौन सा होगा तो यार यह जितना भी अगर एए हमारा वन हो जाए सोचके देखो ना वन हो जाए वन का मतलब है यह दोनों हाई और लो बराबर हो जाए तो यहां सेविंग सबसे अच्छी सो परतिस अतावेगी राइड ना वन अपोन एंटो हंडड तो हमेशा यह वन के यह जितना भी वन के आसपास होगा उतनी अच्छी ही सेविंग इसमें मिलेगी तो ओटो ट्रास्पोर्मार देखे वैरियेबल आउटपूर्ट या वैरियेबल वोल्टेज को पराप्त करने के लिए वैरियेबल कुछ नहीं है कभी आप लोग भूल जाते तो मैंने कैपिटल एक का मतलब यहां ओटो है अगर कभी आपको जैसे टास्पोर्मेशन रेश्यो जीरो पॉइंट दिया आप कहेंगे कि यार गुरू जी हमने तो जो फॉर्मूले पड़े हैं वो ग्रेटर देन वन के लिए करना है अगर यह एक से कम होगा अगर एक से कम मिला तो चिंदा क्यों करनी भाई एक से कम मिला है तो अच्छी बात क्या दिक्कत है अगर 0.5 है तो कोई बात नहीं आप एक बटे 0.5 कर लो यह कितना मिल गया नहीं दो है तो अगर आपने क्योंकि दो डबल महनत ना करें कभी आप इन्हें greater than one के लिए भी रटें और less than one के लिए भी रटें तो फिर समय की बरबादी है अगर ना सब्सक्राइब और इस्टूडेंड मैंने स्किप किया ही नहीं ठीके मैंने स्किप किया ही नहीं ओडो ट्रास्पोर्मर को बेटा ये चीजे आप इमानदारी से ये सारी चीजे ओडो ट्रास्पोर्मर में ये जितनी मैंने बताई है आप अपलाई करके देखना बेटा आप अपलाई करके देखना ओटो ट्रास्पोर्मर और आपको डिटेल में जाना है मेरे बच्चे तो फिर रेगुलर जो लेक्चर मैं दे जुगा ना उसमें देख लेंगे auto transformer आपका इतने में वेटा एक भी सवाल आपका नहीं बचेगा auto transformer में objective देखो सुन मेरे ध्यान से सुनना अपना ध्यान से सुनना auto transformer में मिलता है हम लोगो variable voltage देखे किस परकांग से ये ये winding है तो ये कोई भी primary voltage ये दे दिया हमने ये क्या दे दिए देके primary voltage दे दिया हमें राइट जी अब हमने देखे यहाँ tapping लगाया हँ हमने यहाँ पर tapping लगा दिया तो variable voltage या variable के लिए हमेशہ जो tapping हम लोग दे देखे ये होगे high voltage ये low तो variable हम लोगों को हमेशा ये मिलेगा राइट जी आपको ये ध्यान देनी है ये ध्यान देना है आपको कि अगर मैं ये correction कर रहा हूँ जैसे मैंने कहा ये तो high है ये हमने कहा कि ये low है अब ध्यान से समझ ना देखे कि VH upon VN लेके मैंने आप लोग को पढ़ाया है अब देखो order transformer को ध्यान से समझने का कोसिस करिएगा फ्लीज देखो थोड़ा सा अब ध्यान देगे मैंने आपको ये कहा कि two winding transformer में two winding transformer में ये इस तरफ 110 वोल्ट है और थोड़ा सा और explain कर देता हूं यार आपको और इस तरफ ये 200 वोल्ट है इस तरफ ये 200 वोल्ट है राइट बच्चो हमने इसे इस तरफ हमने ये 100 वोल्ट ले लिया और इस तरफ ये 200 वोल्ट ले लिया अब देखे हम इसे auto transformer बना सकते हैं या हमने इसको auto transformer के रूप में connect किया है तो देखे हमने किस परकार से इसको connect किया है, हमने ये कहा कि देखे जी, 100 तो ये रहा, 100 तो ये कर रहा, और हमने देखे ये 200 ये रहा, 200 ये रहा, तो हमने इसे बनाया है 200 बटे 300 वोल्ट आटो ट्रांस्पॉर्मर में, तो हम क्या कहेंगे कि देखे जी, यहां से यहां आपने इन्पुट कितना लिया है, आपने दे दिया है, कि आपने लिया है 200 और आपने आउटपुट कितना लिया है जी देखे, 300 के लिए additive polarity बनानी पड़ेगी, तो ये क्या हो गया देखे, VH बराबर में हो गया देखे, 300, VH बराबर में हो गया, कितना 300, तो आपने connection ऐसे कर लिया, अगर विद्यार्थियों आपको ये, आपको अगर ये इस परकार से दिया गया होता, सोचिए का जरा, अगर आपको ये कुछ इस परकार से दिया गया होता, कि जो polarity है, वो subjective type कुछ दे दिया होता, और आपको ये कहता कि हमने इसे बनाया है, देखो किस परकार, हमने इसमें ये binding कितने के लिए हमने, हमने का जी, इस binding को हमने लिया है, 100 वोल्ट का, ओके जी, ये binding हम लोगों ने लगाई जी, देखे 200 वोल्ट की, ओके, राइट, तो हमने input पर इसमें दिखा दिया है, हमने दिया कि हम तो इसे 100 में convert कर रहे हैं तो हमने लिया यह तो 100 है यह तो हमें 100 मिल रहा है अब अगर इसमें हमें यहाँ पर यह दिया है तो हम किसमें देखे बनाते या तो 200 लेते या हम लोग देखे लेते इसमें कितना 300 लेते तो 300 तब मिलता हम लोग को 100 by 300 तो कम मिलता जब polarity additive होती, subtractive polarity होती तो हम लोग घटा देते, तो जिस requirement के हिसाब से हमें सिखाया जाता है, जिस requirement के हिसाब से हम लोग को चीज़े सिखाया जाता है, या जिस requirement के हिसाब से हमें चीज़े बनाना होता है, जैसे अगर एक बच्चे ने कहा गुरू जी subtractive देखत तो ये तो 200 हो गया और ये मैं ले लेता देखे 100 राइड जी और मैं कहता कि बेटा ये ऐसे कुछ जॉट है तो इसका मतलब है इसका मतलब होता क्या सब्ड्रेक्टिव तो मैं आउट्पुट पे अगर कुछ मेंशन करता तो मेरे लिए इस तरफ कितना आती देखे ये 200 है ये मेरे लिए 100 है तो विद्यार्तियों मैं यहां पर 300 नहीं लिखता मैं यहां सब्ड्रेक्टिव पॉलारिटी के हिसाब से मैं इस हिसाब से बनाता है इसे तो यह आप अपनी रिक्वार्मेंट जो भी आपको मतलब दे रहा होगा उस हिसाब से ही आप मैंशन करके चलते हैं जिस हिसाब से आपको डाटा दिया जाता है उसी हिसाब से आप चलेंगे मतलब जिस हिसाब से भी आपको डाटा देगा उस हिसाब से इसको आप बनाएंगे चलिए जी यह होगे हमारे स्टेप या ओटो ट्रांसपॉर्मर की कहानी इंडक्शन को हम लोग खतम कर चुके ट्रांसपॉर्मर को हम लोग खतम कर चुके हैं नेक्स देखेगा नेक्स चलते हैं विद्यार्दियो हम लोग त्री फेज ट्रांसपॉर्मर पर नेक्स चल रहे हम लोग त्री फेज ट्रांसपॉर्मर पर, देखिए जी 3 फेज ट्रांसफोर्मर में हमारे पास में जो connection है आपको पूरे connection नहीं बनाने की दोरत हो दी है एक्जाम में, ये जरूर देखेगा लेकिन, ये जरूर देखेगा अगर मैं star delta की बात करता तो मेरे लिए यह 4 गुरूप बड़े जरूरी है Group 1 Group No 2 यहां पर Group No 3 और Group No 4 इसका मतलब है 0 Degree Displacement इसका मतलब है 11C Degree Displacement इसका मतलब है Minus 30 Degree Lack और इसका मतलब है 30 Degree Positive का मतलब देखे Lead तो जब 0 Degree होता है तो हम कहेंगे स्टार च्टार 0 D D 0 स्टार स्टार सिक्स डी डी सिक्स वाई डी वाई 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 डी इलैवन और डी वाई इलैवन राइट जी यह होगे कारानी मैं सिर्फ आपको लोग गो यहां पर एक छोड़ी ही चीज समझाने की कोशिस करूगा क्या कि देखो जिसे नीद आ रही ना नीद आ रही है जाओ जल्दी से अपना जो भी बातरूम बातरूम होगा या नलबल होगा इसके नीचे सर करो पानी चलाओ गर्मी हो रही है अर तो मजा जाएगा तुम्हें और पानी से मूँ धुलो ठीक है और उसे याद करो उस समय को कि आपके पडोसी आपसे पूछते हैं या आपके पेरेंस आपका बेटा क्या कर रहा है उस समय को याद करिएगा जब आपके पेरेंस आपसे वह उमीद लगाए बैटें कि हमारा बच्चा हमें खुसकबरी देगा कि मेरा सेलेक्शन वहां हो गया है उस से उमीद लगाए बैठें यार तो इन सब चीजों को आप सोचेंगे ना तो डेफिनेटली जोस बढ़ेगा भाई डेफिनेटली जोस आएगा देखे अब इसका मतलब है कि प्राइमरी भी जीरो सेकेंडरी भी जीरो इसका मतलब है देखे यहां से घडी में ये दोनो जीरो डिगरी पर है इसका मतलब बनता है कि घडी में इन दोनों में 120-180 डिगरी का अंतर है 6 बजे इसका मतलब है lag करना किसी काम को 12 बजे से करना था लेकिन किया 1 बजे से किसी काम को 12 बजे से करने था advance चला 11 बजे से तो 0 degree 180 degree minus 30 minus 30 degree क्या मतलब है 1 से 30 degree lead का मतलब है 11 से ये जो group है आपके ये दिमाख में रखेगा ये जो गुरूप है आप लोग के लिए ये देखे किस हिसाब से इंपोर्टेंट है अगर मैं इस तरफ प्राइमरी पर स्टार बना रहा हूँ देखे ध्यान से देखेंगे अगर मैं इस तरफ स्टार ले रहा हूँ और बेटा ये सवाल है सिस्से में आचुगा इस तरफ डेल्टा ले रहा हूँ इस तरफ मैं डेल्टा ले रहा हूँ तो यहाँ जो ट्रास्फोर्मेशन रेशियो होता है फेज ट्रास्फोर्मेशन रेशियो है हाई टू लो जब प्राइमरी टू सेकेटरी तो ये हमारे लिए देखे हाई वोल्टेज साइड है और ये देखे हमारे लिए लो वोल्टेज साइड है अभी three phase system पढ़ा है तो three phase system में अगर मैं ये कहूं आपको कि यहाँ पर जो voltage है line में ये अगर V है सोचो अगर लाइन में वोल्टेज वी है तो फेज में अगर वी है तो यहां फेज में कितना होगा वी बटे रूट तीन बोलो होगा कि नहीं वी बटे रूट तीन अगर कोई वोल्टेज इधर इतना है हाई में इतना है ये देखो अगर ये voltage high में इतना है मेरे बच्चो तो low में कितना होगा low में होगा VH upon में 80 बता होगा कि नहीं तो इस तरह आफ यहां phase में कितना होगा अरे भाई phase में होगा V बटे में root 3 80 बताइए होगा कि नहीं अगर 80 आपका phase transformation ratio है high to low phase, phase से phase में बदलाओ करना होता है ये चीजे 3 phase transformer की नहीं पढ़ रहे हम लोग ये चीजे हम लोग पढ़ रहे हैं 3 phase system की तो यहां चलिएगा देखे line में यहां line में delta में कितना होता है V बटे में root 3 80 तो अगर हम लोग line का हिसाब किताब निकालेंगे कितना देखे इस line से उस line का तो एक्जाम में पता आपके क्या आया था तो कि delta की side से star की line का ratio बताईए तो line voltage transformation ratio अगर हम निकालते हैं जैसे मैं star to delta भी बात करूँगा तो बेटा ये कितना है V और इस तरफ कितना है V बटे में कितना आगे देखे root 3 80 तो VT से VT कर गया कितना आया root 3 80 ये तरीका है अब देखे एक छोटा सा numerical देखो कितना बढ़िया numerical है एक छोटा सा numerical देखो ये जी बट सर डेल्टा में तो line voltage होता है न तो ये लिखा न मैंने ये star में है line में जो phase voltage यहां से जाएगा जो transfer होगा देखे न वो phase से phase में transfer होगा फेज से फिर line में जाएगा तो देखो line डेल्टा में जो voltage यहां है यही आपकी यहां पर है यह क्या है star है यह क्या है देखे डेल्टा है आप सवाल को देखो ध्यान से सुनुएगा अब एक सवाल चोटा सा ले रहा हूं और आपको ध्यान से सुनबाए तो हुई कि ए किक वाई डी वान और टी वाई यहां स्पीशल केस सह रहा यहां मैंने पुरी लिस्ट बना रख अपके टॉपिक की ना क्या क्या करवाना है ज़र देख लू मैंने पूरी लिस्ट तयार करके ला रखा पुरा होमवर्ग किया हुआ भाई दो केस बनवाने आप लोग को बनवा के तबागे चलेंगे अभी वाई डी वन और डी वाई वन पहले इससे निबट लेते हैं देखो यह हमने देखे एक निमेरिकल क्या दिया यह इसलिए बता रहो यार यह एससे में पूछ चुगा है थ्रीफे सिस्टम पर आधारीत और बच्चा फिर सोचेगा यार यह पता नहीं क्या दे दिया तो ऐसा जुर्म नहीं करना जरा पढ़गे चलो इसे देखे बेटा क् रहा है कि कोई ट्रांस्फोर्मर में फेज वोल्टेज ट्रांस्फोर्मेशन रेशियो स्टार से या ऐसा ले लेते हैं डेल्टा से स्टार में फेज वोल्टेज डेल्टा से स्टार में आपको पांच रेशियो वन दिया है कोई दिकतनी ले लो पांच रेशियो वन अगर हम में यह सब्सक्राब डेघा लिव niego हां मैं देग्स और हम देखिए अब सेकंडरी पहके रहा है स्टार when चैनल कहने है आप देखिए यह कह रहा है कि यदि स्टार में फेज वोल्टेज इस टार स्टार में फेज वोल्टेज 100 वोल्ट है तो स्टार से डेल्टा लाइन वोल्टेज रेशियो बताओ लाइन वोल्टेज रेशियो बताओ यह करना है देखो आपको लाइन वोल्टेज रेशियो बताओ तो हमें देखे क्या दिया है कि अगर इस तरफ पांच है तो इस तरफ पांत सो यहां लाइन में कितना ले जाएंगे तो सो बटे लाइन में कितना हंडर्ड अंडरूट तीन क्योंकि स्टार है फेज में है तो ये लाइन में इतना बनेगा स्टार की लाइन का मतलब है 100 अंडर रूट तीन और बेटा डेल्टा की लाइन का मतलब है 500 तो कितना मिला मेरे सेरो रूट 3 बटे 5 बोलो किसी ने उत्तर दिया है कि नहीं बोलो भाई बोलो ने यार रूट अरे नहीं रहे रूट तीन बटे 5 आना था ऐसा जुर्म क्यों कर रहे हो बाल को ऐसा जुर्म क्यों रूट 3 बाई 5 रूट 3 बाई 5 एग्जेक्टली एग्जेक्टली बहुत अच्छा बहुत अच्छा चलो जी यह हो गया अब देखना है दो कनेक्शन बनवा रहा हूं मैंने कई बार बनवाए वैसे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन इंप्पॉर्टेंट जो रखने है वो आप लोग को दो कनेक्शन रखने है एक रखना है वाई डी 11 और एक रखना है देखे दी वाई 1 तो इसे बेटा यह बहुत देखे जी दो इस्पेशल इलेशन है वाई डी 11 तो आप लोग देखे जहां बाइंडिंग बनाएंगे कुछ इस परकार इस परकार से बाइंडिंग मनाएंगे एक लो वोल्टेज साइड है एक हाई वोल्टेज साइड है बिटा कम से कम ये चीज़े है मैंने यूट्यूब पे 20 बार बता दी होंगी अब दिमाग में ये चीज़ ना पिक्चर के रूम में चलने चाहिए देखो स्टाट एल्टा में क्या एंगल होता है मतलब सट डिव टू स्लिपिंग इफेक्ट उल्टा लिख दिये तो ये देखो जी ये क्या है A2 A1 ये क्या है B2 B1 ये क्या है C2 C1 ये क्या है A2 A1 ये क्या है B2 B1 ये क्या है C2 C1 राइड जी A2, A1, B2, B1, C2, C1 ये लिख दिया इस तरफ हमारा स्टार है इसे लिख दो ये हो जाएगा इस तरफ हमारा डेल्टा बनना है तो जब डेल्टा बनाएंगे इस तरफ तो आपको 11 की तरफ ले जाना है 11 की तरफ बनता है देखे गड़ी में इस तरह तो यह हो जाएगा A, यह हो जाएगा B, यह हो जाएगा C, तो यहाँ जब low voltage पर चल रहे हैं, यह हो गया देखे A, यह हो गया यहाँ पर B, यह हो गया देखे यहाँ C, तो A2, A1, यहाँ C2, C1, B2, B1, तो बेटा क्या चलेंगे देखे यहाँ, B1 से A2, यह चलेंगे देखे, यहाँ C1 से B2, और लास्ट में देखेगा C2 से, क्या है C2 से देखे, A1, C2 से क्या है देखे, A1, तो यह बन जाता है A, यह बन जाता है B, यह बन जाता है C, यह होता है YD 11, यानि आपको examiner जो देगा, सिर्फ मेरी guarantee है, दो connection के इलावा गर तीसरा दे या examiner आप लोग को देगा DY1, यह दो connection ही examiner आप लोग को देगा, या तो YD1, या फिर दूसरा देगा आपको YD 11 या DY1, और बेटा YD 11 जादा important होगा, YD 11 जादा important होगा, देखे कैसे, यह हो गया A, यह हो गया देखे B, यह हो गया देखे C, अब आपको यह दिमाग में रखना है, दो चीज़े please करके जाएंगे, या तो यह आएगा paper में, या यह आएगा, बाकि नहीं आएगा, YD 11 में A2, A1, B2, B1, C2, C1 स्टार बना दिया इस तरफ बस एक दिमाग में रखेंगे, इस तरफ क्या देखे, B1, A2, C1, B2, और यहाँ पर C2 देखो किसे है A1 से, इसको दिमाग में रखेंगे, यह paper के लिए आपके खास बनेगा, दोसरा आपको यह आपको यह देकर examiner, यह पूछा जा सकता है कि बताएंगे यह picture में आपको कौन सा दिखाया गया है, तो YD11, इधर देखो star, दूसरे दरफ चलो, आपको जैसे दिखे, अरे कि यार यहाँ तो B1, A2 से है, C1 हमारे से है, तो आप समझ जाईए कि बात हुई है YD11 की, राइट जी, अब देखो एक और है, बेटा दे रहा हूं break, प्लीज बस, म उनमें देखा नहीं बेटा आपने सायद, सायद जो मुझे लग रहा है, उनमें आपने देखा नहीं है, तो यह A, B, C, अब चलो बनवा देता हूं YD11, आएगा तो यह आएगा, या फिर D1 आएगा, इन दो के अलावा अगर आगया, तो मुझे बता ज़रा है, कि सरीए मि यह देखेगा, SST में क्या है, कि SST आजकल क्या है, कि जो भी गेट और रियस में छोड़ी छोड़ी चीज आए है ना, उन्हें सब को पूछने लगा, अब, A2, A1, यह B2, B1, और यह C2, C1, तो यहाँ चलो जी, यह हो गया देखें, तो यह तो क्या था, स्टार है, तो यह तो A है, यह B है, और यह C है, इसमें तो कोई बात नहीं है, जब भी हम डेल्टा की बात करेंगे, तो डेल्टा हम लोग बना रहे हैं, देखें, यह A, यह B, और यह C, किस तरफ ले जाएंगे से, 1 की तरफ को थोड़ा सा जुका देखें, इसे 1 की तरफ थोड़ा सा हम यह C है, यह क्या हो गया, A, यह क्या हो गया, देखें, B, यह क्या हो गया, देखें, C, तो यह क्या है, A2, यह क्या हो गया, बेटा, A2, A1, B2, B1, C2 और C1, तो A2 को यह कितना है, देखें, A2, A1, यह कितना है, बेटा, B2, B1, यह कितना है, C2, C1, तो A2 को कहां से देखें देखे ए2 को जो हैं है एक सारी यह होगया वी टू भी वाण और यह होगा से टू पृक्टे है अगर पेपर में आएंगा आप लोगे तो इन दोखेलावा कुछ भी नहीं आएगा राइट जी ओपन डेलटा पर भी अभी आ रहे हैं पेटा इन दो के अलावा पेपर में आपके कुछ भी नहीं बनने वाला है यह आपको दिमाग में रखना होगा एक तो पहले जो छोटा सा निमेरिकल दिया है या फिर अगर पेपर में बनेगा तो आपको विद्यार दियो सिर्फ यह दो connection ही दिखाएगा या तो य या यह आपको यह दिखाएगा पिक्चर में और यह पूछेगा कि बताईए क्या है तो आपको यार ज़्यादा चिंता करने के ज़रुत नहीं है अगर पेपर में बनता है इस तरफ स्टार का मतलब देखो तीनों एक साथ जुड़े होते तो वो आपको वाइडी 11 है अगर अभी आप लोग का दो मिनट का ब्रेक दे देते हैं अभी आप लोग का दो मिनट का ब्रेक कर देते हैं आप लोग का दो मिनट का एक बज़ के पांच मिनट हो गए हैं आप लोग का दो मिनट का ब्रेक है तो दो मिनट के बाद में जल्दी से आ जो भाग के ठीक है जी अभ पूछा है बेटा वह बता चुका मैं सिस्टम में यार अगर पूछना है जो भी बनवा दितें क्या चिंता है के के ऐसे लिए जोड़ने बखें तर्थी, जोटे झाल शाल की शाल की शाल झाल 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 तैपिंग हाई वोल्टे साइड पर करेंगे बेटा देखो क्या है पर बच्चे ने एक सवाल पूछा था तो चलेंगे देखें उस सवाल की तरफ लोग सीधे आपको भाईया अब ब्रेक मिलेगा आपको तीन बजे राइड ना ब्रेक दुगा आपर लोग को हर दो गंडे में ब्रेक दूँगा तो अब तीन बजे ब्रेक मिलेगा आपको राइड जी तुमने अजार बच्ची भी नहीं किया आज और रेट इस्काउंट माग रहे सैतान बाल को चलो आजो देखें विद्यार्थियों क्या है जब हम स्टार की बात करते हैं तो स्टार में यह हम लोग लेते हैं इस्टार हो या डेल्टा देखो सभी में वैलिड होगा यह concept यह वी आर लिया यह वी वाई लिया व्य बी लिया यहां पर देखें करंड को आई यार पीछे ले लिया कितना एंगल फाइंगल यहां पर आई वाई को पीछे ले लिया फाइंगल यहां आ कि अगर हम लाइन की बात करते हैं तो देखिये वी-वाई को इस तरफ ले कर जाएए माइनस की वी-वाई हो गे तो अगर हम और और वाई का result निकाल दें तो ये हैं वी-R-W-I कहलाता है लाइन वोल्टेज क्या कहलाएगा लाइन वोल्टेज तो टोटल ये एंगल जब वीवाई इस तरफ जाता है तो 120 का आदा 60 बनता है और जब रिजल्ट है निकलता है तो यह आता है 30 डिग्री यह आता है 30 डिग्री तो अब देखिए अगर हम लोग तो यह कहते हैं कि IR क्या है तो स्टार में यही IP है यही देखे हमारा लाइन है वी आर यह हमारे स्टार में क्या है फेज वोल्टेज है और यह क्या है लाइन है तो अगर बेटा हम लोग यह लिख रहे हैं कि एंगल बिट्वेन एंगल बिट्वेन लाइन वोल्टेज एंड फेज वोल्टेज तो कितना होगा देखे 30 डिग्री अगर हम लोग ये लिख रहे हैं कि एंगल बिट्वेन लाइन वोल्टेज एंड लाइन करंट तो कितना लिखेंगे हम लोग देखे 30 प्लस 5 तो phaser diagram important है यह अगर आप बना लेते हैं तो आप यहां से संबन देत सभी सवालों का जवाब दे पाएंगे सभी सवालों का जवाब आप दे पाएंगे बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा आप लोग के लिए तो यह मैंने बदलाओ बैसमें बहुत डिटेल में बताया भी था तो यह दिमाग में रखिएगा 30 प्लस 5 अब अगर मैं यह कहूँ आपको कि VP और IP के बीच बता हो तो कितना होगा फाई होगा अब यह फाई आपको पेपर में देता है कितना देगा आपको कहेगा कि line यह साथ हो जाता राइट ना तो यह फाईजर डाइगराम अगर आपने बना लिया तो आपको किसी परकार की कोई समस्या नहीं आने वाली है चलिए अब आते हैं देखिए हम लोग in connection पर यह connection देखिए जहां हम लोग delta delta की बात करेंगे हम लोग अगर delta delta की बात करते हैं तो delta delta हमेशा prefer किया जाता है two fed supply two fed three phase load हमेशा prefer किया जाता है three phase load को supply देने के लिए three phase load को supply देने के लिए चलते हैं देखिए delta star यह हम use करेंगे देखिए step up voltage के लिए कहां देखिए step up voltage या step up application accept के लिए यूज करेंगे किसे छोड़ कर देखिए accept distribution transformer distribution transformer accept distribution transformer क्योंकि अगर distribution transformer की यूज के बात करेंगे तो हम लिखेंगे कि इन distribution transformer in distribution transformer हम लोग देखें इन connection की बात कर रहा हूं मैं तो distribution transformer में देखिए मेटा हम लोग कौन सा डेल्टा स्टार यूज कर रहे हैं तो distribution transformer में in distribution transformer वी यूजड mix load वी यूजड अन unbalanced load क्या लिखेंगे देखें unbalanced load क्योंकि हम लोग यहां unbalanced load connect करते हैं बिल्कुल सही अगर हम इस्टार डेल्टा की यह बात करते हैं तो यहां लिखते हैं हम लोग step down application हम क्या लिखेंगे देखें step down application क्या लिखेंगे रेखे, step down application, अगर star star लिखते हैं विद्यारतियों, तो हमेशा याद रखेगा, rarely used, rarely used का मतलब है, ना के बराबर इस्तमाल करेंगे, क्यों ना के बराबर इस्तमाल करेंगे, बोलो क्यों ना के बराबर, due to, due to the harmonics problem, due to the harmonics problem, अरे भया, harmonics की समस्या के कारण, इसे हम ना के बराबर इस्तमाल करते हैं, अगर करते भी है, तो इसमें एक tertiary winding, इसमें एक tertiary winding को इस्तमाल किया जाता है, और tertiary winding किसमें जुड़ी होती है, डेल्टा में जुड़ी होती है, किसमें जुड़ी होती है, डेल्टा में, तो याद रखेंगे विद्यार्थियों हम लोग अच्छा मारक सॉरी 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 जहां चलेगे देखे एक्सेप्ट यह देखे स्टेप अ पप्लिकेशन एक्सेप्ट इस्टिबिशन टास पॉर्म whenever step down transformer step down transformer because because at 10 2 tas transformer generally किस तरह का लोड कनेक्ट होता है ऐसा लिको लेते हैं मार्कर सेर मारों फटापट से इन्हें उठाओ एक लगाओ इन्हें उठाओ इंम्पोर्टेंट अगर कुछ है ना把它 सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट है इस्टाइब है अदिशन में इस्तेमाल करेंगे फिर आपको बुछेगा बताईए स्टार को क्यों इस्तेमाल निए करते हैं आपको यह अब्यक्टिव देनेसे मतलब है फिर पूछेगा आप से कि बताइए अगर इस्टार स्टार को हम इस्तमाल करना चाहते हैं तो हम क्या करें आप कहेंगे टर्सरी बाइडनिंग को डेल्टा में कनेक्ट कर दो हो जाएगा इस्तमाल कोई दिक्कत नहीं है राइट जी अब देखते हैं हम लोग open डेल्टा अब देखें स्टुडेंट वी कनेक्शन हम क्या कहते हैं कि यदि हम कहते हैं कि एफ वान ट्रांस्फोर्मार वान ट्रांस्फोर्मार विकंस वान टांस्फोर्मार विकंस आउट ओप सर्विस becomes out of service from delta delta connected transformer delta delta connected transformer delta delta connected transformer then if one transformer becomes out of service from delta डिल्टा connected transformer then remaining remaining two transformer remaining two transformer operate remaining two transformer operate in open delta operate in open delta कैसे open delta में operate कर सकते हैं अब कैसे करेगा देखे जो rating है याद रखेंगे विद्यार्थियो rating as open delta बर्राबर हो जाती है 57.7% of delta या फिर as delta और परतेक transformer out of service या overload हो जाता है यहाँ overload हो जाता है percentage overload कितना 73.3% कितना देखे 73.3% तो आपको याद क्या रखना है देखे क्यों हम three phase load को चलाने के लिए delta delta को अच्छा मानते हैं इसलिए अच्छा मानते हैं क्योंकि delta delta connected transformer से अगर एक transformer out of service हो भी जाए एक transformer out of service हो भी जाए तो बेटा यह बचे हुए दो फेज पूरे load को drive करेंगे कैसे रेटिंग है वो देखे इतना गिरेगी 57.7% of s delta delta साथ में देखे परतियक transformer इतने परतिसा 73.3% तक यार ओवर लोड हो जाएगा यह क्या है देखे 73.3% ओवर लोड हो जाएगा तो रेटिंग क्या है देखे delta delta के comparison में यह important है और यह हमारा देखे ओवर लोड है राइट जी फिर चलते हैं विद्यारति हो स्कॉट कनेक्शन पर फिर चलेंगे स्कॉट कनेक्शन पर चलेंगे चलेंगे इसकॉट कनेक्शन तो इसकॉट कनेक्शन भी एक्जाम के लिए काफी important रहेगा इसकॉट कनेक्शन भी एक्जाम पर अटर व्यू से काफी important रहेगा चलिए जी इसकॉट कनेक्शन तो हम देखे क्या लिखेंगे इसकॉट कनेक्शन क्या करता है कि यह convert करता है थ्री फेज को थ्री फेज इंटू टू फेज थ्री फेज इंटू टू फेज तो देखें विद्यारतियों हमने तीन फेज कनेक्शन किये हैं पुछ इस परकार से यह देखे ए है यह देखे बी है यह सी है यह हमने डी है नीट्रल पॉइंट हमारा यहां पर है तो यहां हमने main transformer लगाया B और C के cross में main transformer को लगा दिया तो यह क्या होगे देखे main transformer की voltage और यहां A से D के cross में हमने teacher transformer को लगाया तो B से C पर जो transformer लगता है is called a main transformer is called a main transformer next अगर यहां हम एसे D पर बात कर रहे हैं बेटा तो is called a teaser transformer it's important तो important यह है कि teaser voltage leads the main voltage by 90 degree teaser voltage leads the main transformer voltage by 90 degree और विद्यार्थियों याद रखेंगे जब भी हम teaser के लिए turn ratio देखेंगे न तो यह आता है यहां से लेकर यहां तक root 3 by 2 root 3 by 2 यह root 3 by 2 का मतलब होता है 0.866 तो देखें teaser transformation ratio transformation ratio तो यह देखने को मिलता है 0.3 by 2 कितना 0.3 sorry root 3 by 2 यानि कि इसका मतलब होगा 0.866 यह कितने पर है देखें टीजर अब यह आपको जो यहां से यहां तक देता है यह देता है 0.573 और यहां neutral से ND देता है 0.289 तो बेटा यह neutral point और टीजर के cross में जो ratio है ना यह neutral point देखें teaser transformer के primary पर जो है वो कितने में बाठता है 2 ratio 1 में 2 ratio 1 में यह already SSC में आ चुका है teaser transformer का transformation ratio already SSC में आ चुका है 86.6 परसेंट यह पेपर में आ चुका है आपके इसलिए बेटा यह लिखवाया है राइट जी 86.6 परसेंट वरी वरी इंपोर्टेंट हाँ सिंपल पेपर में पूछेगा मात्र की teaser के क्रोस जो primary binding है transformer A है उसमें neutral point binding को कितने ratio में तोड़ता है आप कहेंगे गुरुजी winding को तोड़ेगा 2 ratio 1 में ओके यह होता है आपका Scott connection की कहानी तो मात्र तीन चीज़े important पढ़ेंगे देखे teaser voltage lead the main voltage by 90 degree दूसरा important point है यह 86.6 और तीसरा 2 ratio 1 समाथ तो यह हो गया देखे Scott connection की कहानी राइट जी चलिए तो यह जहाँ पर हमने transformation ratio पेशियो जितना भी जो भी important हो सकता है transformer में सभी चीज़ों को हम लोगों ने देखे पढ़ लिया है सीख लिया है तो एक मिनट के अंदर जरा दिमाग को घुमा दो फड़ा फट एक मिनट के अंदर दिमाग में जरा फड़ा फट से चला दो अपने दिमाग में फड़ा फट से घुमा दो पूरे टांस्पोर्मर को जो जो चीजे आप लोग को बताई है जल्दी जल्दी से घुमादो अपने दिमाग में कि आई ना चलिए जी आगे चलते हैं कि रिवाइज करो जरा बाते नहीं करो भाई रिवाइज अपने दिमाग में जरा सुचो सारे चीजें चलनी चाहिए सिंगल फेज में कि या कि नहीं सिंगल फेज में समझा नहीं मैं डेल्टा स्टार कि अब भाबू संत कभीर धाम पंचरा संत कपीर नगर उत्तर पर दे सब नीद आ रही है क्यों आ रही है भाई विग रही है क्या highest voltage के लिए डेल्टा और देल्टा स्टार ने डेल्टा डेल्टा ज्यादा लहरों से डर करनों का पार नहीं होती कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती नन्नी चीटी जब दाना लेकर चलती है चड़नी दिवारों पर सो बार फिसलती है मन का विश्वास रंगों में सहस भरता है चड़कर गिरना गिरकर चड़ना वा जी वा यार बहुत बढ़िया नीद खतम हो गई बहुत अच्छे नीद को भगाओ एलेक्टिकल के नॉलीज पाओ वाओ चलिए बेटा देखे पैरलल ओपरेशन इसले नहीं कराया कि पैरलल ओपरेशन सिर्फ क्या है देखे बच्चों को डारेक्ट लिखाऊंगा मैं जो कंडिशन है कंडिशन फोर पैरलल ओपरेशन तो जो सबसे जरूरी सर्थ है कंडिशन फोर पैरलल ओपरेशन जो सबसे खास जरूरी सर्थ है वो है यहाँ पर सेम पॉलारिटी जिसके बिना हम सोचे नहीं सकते हैं सेम पॉलारिटी अगर यह नहीं है तो हम सोचेंगे नहीं दूसरा सेम फेज सिक्वेंस सेम फेज सिक्वेंस सेम बोल्टेज सेम फ्रिक्वेंसी यह हमारे लिए बहुत जरूरी और आवश्यक कंडिशन है कहने को सेम एक्स बाइया रेस्यो भी लिखते हैं लेकिन इसके बिना हमकाम चला लेते हैं यह हमारे लिए जरूरी है देखें सेम फेज सिक्वेंस का मतलब ही एक और जोड़ देता हूँ सेम फेज ग्रूप यह भी अच्छा है सेम फेज ग्रूप राइट जी सेम फेज ग्रूप यह चीज़ है तो जब हम लोग पैरलल ओपरेशन लिखते हैं तो देखें जी आपको यह दो लाइने लिखा रहा हूं बेटा बड़ी इंपोर्टेंट है इफ रेटिंग इज सेम अफ बोथ ट्रांसफोर्मर यदी रेटिंग सेम है इफ रेटिंग इस सेम बोथ ट्रांसफोर्मर यदी रेटिंग सेम दिया है then they share the load they share the load according to according to their internal impedance according to their internal impedance बड़ा important है पेटा यदि load share करने के बाद हुई है यदि रेटिंग समान होगी तो यह अपने इंपिडेंस के अकॉर्डिंग लोड को सेड करेगा कैसे देखो जी एस ए बराबर जैड़ बी अपॉन ए जैड़ ए जैड़ और एसल जैड़ ए यहां पर ए टांस्पोर्मर का इंटर्नल इंपिडेंस है जैड़ यहां पर बी टां next challenge if if internal impedance if internal impedance of both transformer of both transformer then they share the load they share the load according to their if internal impedance of both transformer is same internal impedance of both transformer is same then they share the load according to their rating बाई जो बड़ा transformer है बड़ा कहसाब से share करेगा छोड़ा transformer है छोटे के हिसाब से तो दिवाग में ये चीज़ को जरूर बेठा लिजिएगा जरूर बेठा लिजिएगा ऐसे ही तो ये हो गया S B अगर हम बात करते हैं तो Z A upon में Z A plus Z B और S L अगर ये normal S S C में सवाल पूछ रहा है कि बताईए transformer share the load parallel operation की बात की गई है share the load तो हमें tension लेने की बिलकुल जरूरत रही है transformer S S C में पूछेगा ना तो आपको उठ देखे transformer share the load S S C में पूछा है तो per unit impedance लिख देंगे कानी खतम अप पर unit impedance लिखेंगे लेकिन reality ये है आज कल ये बहुत अच्छे से अगर paper को बना रहा है तो ये लिख दे रहा है उपर rating is same of both transformer than they share the load according to their तो तब कहेंगे हम लोग per unit internal impedance तो ये अगर हमारा internal impedance है तो then according to the rating right बिल्कुल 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 बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया चलिए इंपिडेंस और रेटिंग में त्यासर इनमें से यहां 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 जाईए आपको नॉर्मल कुछे गाना तो यहां देखेंगे कि कांस्फॉर्मर सेयर दालोड एससी में आपको हमेशा स्पेटिक लगाना है जब यह सवाल तो अधूरा है सवाल तो पूरे मैंने लिखे न सवाल तो यह बनते पूरे लेकिन यह अधूरा सवाल है तो अधूरे में भी नंबर तो लेना है तो पर यूनिट इंपिडेंस पर ठीक लगा देना है चलिए जी हो गई कहानी खतम चलो तो ट्रांस्फॉर्मर भी हमने देखिए अच्छे से एक एक चीज इसमें पड़ा है खतम किया है कुछ भी देखें हम लोगों ने छोड़ा नहीं है ऐसे ही इंडक्शन भी हमने खतम कर लिया ट्रांस्फॉर्मर ज है हमें कि एक टॉपिक देखते हैं हम लोग सिंक्रोनास मशीन को यह चलिए पहले देख लेते हैं सिंक्रोनास जनरेटर को कि परसंट एक इंपिडेंस या डॉन टेंट टेंट एक लोड यार देखें नेक्स्ट है हमारा देख लेते हैं सिंक्रोनास जनरेटर आगे भाई सिंक्रोनास जनरेटर पर हो गया ना हो गया भाई कि अच्छी बात तो यहीं है डीजी मछीन पर आई रहे यंगा रए दिसी मछीन तो बहुत चोटा टॉपीक होता है कि वी कि ने टॉपिक ओता है शिंक्रोनस जन्रेटर को भी निप्टा लेते हैं से आते हैं सवाल ऐसे फिर मोटर भी छोटा सा टॉपिक है तो मोटर गो फिक खतम कर लेगे मैं दिखे हुए आप लोग के लिए मैंने का नम पुरा लिस्लिफील लगे ले ले कि छोड़ों के लिए है लेडिंग लेडिंग हां सारे पावर फेक्टर पर आएगा बहुत अच्छे वेरी गुड है चोटा टॉपिक यार यह भी कुछ ज्यादा लेंथी नहीं है चोटा टॉपिक है ज्यादा कुछ लेंथी नहीं है जेबीना तीक है हो जाएगा जल्दी ओके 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 ज्यादा लेंथे नहीं चलो आप देखें जी हम लोग क्या कहेंगे कि स्टेटर में हम लोग थ्री फेज वाइंडिंग कर रहे हैं और किस तरह की वाइंडिंग है एसी परकार की रोटर में हम लोग कौन सी वाइंडिंग कर रहे हैं देखें डी सी वाइंडिंग कर रहे हैं और रोटर हम दो परकार के इस्तमाल कर रहे हैं एके देखें सिलेंड्री कल और एके देखें आपका साइलेंट पॉल तो cylindrical आपका इस्तमाल किया जाता है थर्मल में ये इस्तमाल किया जाता है देखे हाइड्रो में ये इस्तमाल किया जाता है हाइड्रो में तो ये कहां हो गया thermal ये कहां हो गया देखे हाइड्रो में राइट जी अब cylindrical के लिए लिख लीजिए जरा लार्ज हम क्या लिखेंगे देगे शॉर्ट डायमीटर शॉर्ट डायमीटर ये पेपर में आ रखे भाई एंड लार्ज लार्ज एक्सियल लेंद लेस नंबर ओपोल लेस नंबर ओफ पोल इस्पीड जो हाई थोड़ा जल्दी जल्दी लिख लेंगे ने यहां पर चलेंगे देखें लार्ज डाया लार्ज डाया इस्मॉल एक्सियल लेंद इस्मॉल एक्सियल लेंद इस्मॉल एक्सियल लेंद नंबर ओपोल इस्मॉल नंबर ओपोल और यहां पर देखें लो बेटा क्या आ गई लोग स्पीड को कर इस साथ साथ में चलिएगा इस टेटर में पूछ रहा है स्री प्रखार के है स्प्र…. फ्रोप्र धर जिलेंडा कि डीश्वार रखे चलिए गार नेक्स्ट देखेगा वेटा आप लोग आप लोग के लिए देखे जरूरी क्या हो जाता है जब भी हम लोग यह थर्मल और हाइड्रो में यह हमने सिलेंडरी गार और साइलेंट के लिए जाते हैं तो यह सारे पॉइंट इंपोर्टेंच है लेकिन इक चीब और इंपोर्टेंटह देखे एक होता है ढखे एलेक्ट्रिकल बराबर फिल्पीच वांडिंग तो फूल्पीच वांडिंग का मतलब देखे क्या है फुल पिच बाइंडिंग का मतलब है कि जब हमने एक पोल पिच से next की देखे बात की है तो ये क्या है n ये क्या है देखे s तो ये हमें कितना मिल रहा है 180 डिग्री ये कितना मिल रहा है देखे हम लोग को 180 डिग्री ये होता है देखे फुल पिच अगर हम लोग 180 डिग्री से कम कर दें short pitch winding बेटा यह paper में छपे मिलेंगे आपको चीज़े बड़ी खास चीज़े हैं यह short pitch winding तो यह 180 degree कहने का मतलब है 180 degree electrical आना 180 degree electrical आना कहलाएगा full pitch winding कहलाएगा full pitch winding और less than 180 degree यहां रेखेंगे जब भी हम कहेंगे कि 180 degree से कम यानि कि यह हो गया 180 माइनस के alpha हमने यहां कितना short कर दिया alpha short कर दिया तो यह कहलाएगा short pitch winding कितने एंगल short pitch किया है alpha alpha कहलाता है short angle या short pitch angle तो जब हम short pitch winding कर रहे हैं तो यहां पर एक factor आता है जिसे हम कहते हैं coil span factor या coil span factor या केसी तो केसी बराबर जो ऊरिजिनल바 है हुम लगते हैं वोल्टेज इंडी ओस्त वोल्टेज इंडूस्ट इन फुल पेच वाइंडिंग फुल पेच वाइंडिंग अपॉन में वोल्टेज इंडूस्ट वोल्टेज इंडूस्ट इन शॉर्ट पेच वाइंडिंग इन शॉर्ट पेच वाइंडिंग तो यहां देखो जी कोईल स्पैन फेक्टर यह ओरिजिन induced in full pitch binding upon voltage induced in short pitch binding तो केसी बराबर cos alpha by 2 यह होता है formula केसी बराबर cos alpha by 2 तो advantage of short pitch binding short pitch binding के advantage होते हैं देखें क्या क्या है हार्मोनिक्स को घटा देता है हार्मोनिक्स को घटा देता है फिर देखें saving in conducting material saving in copper saving in copper disadvantage भी होता है short pitch का जब हम disadvantage की बात करेंगे न तो disadvantage होता है induced EMF induced EMF is reduced जो induced EMF होती है वो घट जाती है वो reduced हो जाती है जो induced EMF आती है वो reduced हो जाती है कितना voltage induced oh my god oh my god oh my god यह कहां है हाँ यह उल्टा लिखा गया वाई short pitch winding upon me full pitch I'm really sorry full pitch winding तो केसी बराबर cos alpha by 2 यह याद रखिएगा कई बार हमें अगर harmonics के लिए कहा जाता है तो cos n alpha by 2 n क्या है order of harmonics n क्या है order of harmonics n क्या है order of harmonics तो विद्यार्थियों n बराबर 180 बटे में alpha या फिर alpha बराबर में 180 बटे में n आपको यह कहा गया है कि पांचवे harmonics को eliminate करने के लिए पांचवे harmonics को eliminate करने के लिए कितना angle को short करे तो क्या है अलफा बराबर 180 बटे में n यानि 180 बटे में 5 हाँ हाँ बिल्कुल यार यही तो मतलब हुआ voltage induced in short pitch binding upon voltage induced फूल फूल पीच binding इसी का मतलब होता है phasor sum और इसी का मतलब होता है यहां earthmatic से यह एक ही बात है भाई केसी बराबर कॉस अन अलफा बाई टू तो दिमाग में रखीगा फूल पीच इलेक्टिकल एक्सोस से डिग्री शॉर्ट पीच एक्सोस से से कम reduce harmonic saving in copper material केसी का ओरिजनल फॉर्मुला कॉस अलफा बाई टू एन अलफा बाई टू अलफा ब्राबर 180 बाई एन बताईए बेटा कर लेंगे कि नहीं रिवाइज हो गया बेटा जो इवन होते हैं इवन तो अटमेटिकली कने अपने आपस में कैंसिल होते चले जाते हैं राइट जी तो synchronous generator चल रहा है भाई कि चले जी नेक्स चलते हैं तो लग रहा ऐसे तो पावर सिस्टम के लिए मेरे से तुम 6 घंटे और मेहनत करवा हो गया क्या यार जब पढ़ाने खड़ा हो जाता हो ना तो मेरे से कोई भी चीज ऐसा छोड़ के निकला नहीं जाता ना यह मेरा एक ट्रॉबैक है कि मैं छोड़ जा रही नहीं चलता यह रहा फिर जब लग जाता हूं तो फिर चीजों को आरपार ही करता हूं राट जी चलिए देखिए नेक्स्ट हम लोग चलते हैं एक होती है कॉंसेंट्रेटिड बाइंडिंग एक होगी कॉंसेंट्रेटिड बाइंडिंग तो कॉंसेंट्रेटिड बाइंडिंग का मतलब है देखिए इस तरह से यहां लग लग स्लोट्स नहीं है एक है विद्यार्थियों डिस्टिब्यूटिड बाइंडिंग एक है distributed winding जिसमें देखें ये slots कटे होते हैं तो ये slots कटे हैं, slot angle कितना है हमारा beta है slot angle कितना है? beta तो यहां beta बराबर है 180 degree into poles upon में slots beta बराबर है 180 degree into poles upon में slots क्या देखे distributed binding में beta बराबर है 180 degree into poles upon में slots और यहां M हमारे लिए है SPP SPP बोले तो slots per pole SPP बोले तो slots per pole per phase तो यहां से distributed factor आता है distribution factor होता है यहां होता है देखे distribution factor kd बराबर distribution factor kd बराबर बनता है यहां पर जैसे हम पहले लेख चुके vector sum of induced emf in किस में देखे किस में करेंगे देखे हम लोग यहां distributed binding में in distributed अपोन में देखे यहां पर अर्थमेटिक सम कहां आता है यह अर्थमेटिक सम of induced emf in concentrated binding concentrated binding तो kd होता है sin m beta by 2 upon m sin beta by 2 विद्यार्थियों यह भी harmonics को कम कर देता है it also reduced it also reduced harmonics यह भी harmonics को करेगा और जब हम बात करेंगे kd distributed binding के लिए तो हमेशा क्या बना रहेगा less than 1 तो जो emf equation हम लोग देखेंगे emf equation में आप यह दोनों role play करेंगे कौन-कौन से एक kd भी role play करेगा और एक हमारा यह केसी भी role play करेगा एक हमारा kd अब जब हम लोग emf equation लिखेंगे तो e बराबर हम जरूर mention करेंगे 4.44 kc kd 5f और tph tph मतलब number of turn per phase इसका मतलब है number of turn per phase तो kc और kd के वज़े से भाई short pitch करने से या distributed करने से आपको यह देखने को मिलेगा जो e का मान है वो decrease हो जाएगा लेकिन बाकी तो फायदे होंगे बाकी तो फायदे होंगे देखो एक बार जरा फिर आगे चलते हैं कि देखो जी इसे एक बार फिर आगे चलते हैं कि reduce harmonic very good कि तो यह चाहे motor है चाहे यह जन्रेटर है यह चीज़े अभी तक जो हमने पढ़िए यह तो सिंक्रोनस की बजाए इंडक्शन में भी कॉमन ही होती है यह कोई अलग नहीं है यह जहां भी थ्रीफिज बाइंडिंग हम लोग कर रहें जैसे इंडक्शन में स्टेटर में किया यहां किया तो यह कॉमन है इसमें अभी कोई भी ऐसे चेंजिज नहीं है नेक्स चलने रेखे सिंक्रोनस जन्रेटर में आर्मीचर रियक्शन नेक्स चलेंगे देखे आर्मीचर रियक्षन तो आर्मीचर रियक्षन होता है एक इफेक्ट है आर्मीचर फ्लक्स का मेन पोल फ्लक्स पर तो हम लिखेंगे कि it is the effect of armature flux to the main pole flux अब देखें आर्मीचर फ्लक्स का मेन पोल पर जो इफेक्ट है उसे हमने आर्मीचर रियक्षन नाम दिया अब हम कहेंगे कि armature रियक्षन के कारण यहां पर तीन परकार से हम इफेक्ट देखते हैं सबसे पहले चलेंगे विद्यार्तियों हम यूनिटी पर अपने दिमाग में तुरंट पिक्चर चलाओ यूनिटी पावर फैक्टर पे हम क्या पढ़ते हैं यूनिटी पावर फैक्टर पे हम लोग पढ़ते हैं क्रोस मैगनेटाइजिंग इफेक्ट क्या पढ़ते हैं क्रोस मैगनेटाइजिंग इफेक्ट आपके तुरंट दिमाग में आएगी जो चीज़ा आपको पढ़ाई गई है कि यह सर क्रोस मैगनेटाइजिंग इफेक्ट होगा फिर चलते हैं रेखें जीरो लेगिंग पाव तो जीरो लेगिंग पावर फेक्टर का मतलब कुछ और नहीं देखें फाइब भराबर 90 डिग्री लेगिंग से हैं तो जीरो पावर फेक्टर लेगिंग का मतलब होगा देखें यहां डी मेगनेटाइजिंग डी मेगनेटाइजिंग इफेक्ट डी मेगनेटाइजिंग देखें लेगिंग का मतलब क्या होगा दी मेगनेटाइजिंग इफेक्ट और दी मेगनेटाइजिंग पर यह क्या है ओवर एक्साइटिड बेटा जन्नेटर की बात चल रही है यहां नेक्स चलेंगे देखें हम ब बात करेंगे लीड पर तो यह होगा मैगनेटाइजिंग ये क्या होगा देखिए neuralika юда कि अब आन्बर एक्साइट का मतलब होगा अंडर एक्साइट में लीडिंग पर क्या होगा अंडर एक्साइटिड क्या मेगरेडाइजिंग इफेक्ट मैं बात कर रहा हूं सिंक्रोन जनरेटर कभी आ मोटर सोचने लग जाओ डिरेक्टली एक एक नंबर में सवाल आ रहे हैं भाई कि जीरो लेगिंग पर बताओ कितना होगा अब आपको जीरो लेगिंग पर ना पूछ के पूछ लिया फाई बराबर 30 बताओ यानि कि फाई बराबर 90 से कम पर जब भी हम बात करेंगे यानि कि फाई बराबर less than 90 लेगि तो हम कहेंगे पार्शली यानि कि आधा पार्शली क्रोस मेगनटाइज पार्शली क्रोस मेगनटाइजड एंड पार्शली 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 देगे जब लेगिंग है तो दी मेगनटाइज पार्शली क्रोस मेगनटाइज और पार्शली दी मेगनटाइजड जब ये क कहेगा कि 5 बराबर less than 90 है और लीडिंग है राइट जी 5 बराबर less than 90 है तो हम कहेंगे देखी पार्षली क्रोस मेगनेटाइज तो यहां दिमार्ष में रखेंगे यह 30 पर है वह सोरी बराइट pockets लेकिन लीडिंग है सोरी पार्शली क्रॉस मैगनेटाइज और पार्शली मैगनेटाइजड तो यह आपके पेपर के लिए बहुत ही ज्यादा इंपर्टेंट है इस टेट फोर्वर्ट चीजे पूछ रहा है एक्जामनARK बताइए यहां तक बताइए आप लोग करेंगे यहां तक बताईए आप लोग कर सकते हैं फिर चलेंगे देखे voltage regulation तो voltage regulation का formula पुराने वाला ही है कौन सा देखे formula पुराना formula ये इसलिए कहा है मैंने voltage regulation बराबर no load minus full load upon may full load with constant excitation with constant excitation excitation को नहीं बदला हमने with constant excitation त्राइड जी तो voltage regulation निकालने के हमारे पास में देखे तरीके क्या क्या है एक होता है objective के लिए बड़ा important है एक होता है impedance method impedance method गया EMF लिको सिद्धे EMF method एक होता है MMF method और एक होता है zero power factor method राइड जी फिर zero power factor को ही हम लोग आगे एक बार और लिखते हैं American standard भी लिखते हैं लेकिन वो हमारा approximate method होता है तो यहां चलेंगे देखे MMF method में यहां highest voltage regulation मिलता है यहां पर सबसे ज़्यादा voltage regulation मिलता है इसलिए यह method अच्छा नहीं माना जाता इसलिए हम क्या लिखेंगे देखे इसे pessimistic method क्या लिखेंगे pessimistic MMF में देखे इससे less मिलता है तो इसे हम लोग देखे optimistic method कहते हैं लेकिन यहां हमें least मिलता है इसे हम लोग देखे best method कहते हैं इसे हम लोग पोर्टे ट्राइंगल जीरो पावर या इसी को हम लोग देखे लिख लेते हैं पोर्टियर ट्राइंगल मैंथड यह बेस्ट है अच्छा मैंथड रहेगा तो यह तो आपको पूछेगा भी नहीं सिर्फ आपको पूछेगा यह य्याने कि सबसे ज्यादा वोल्टेज रेगूलेशन कहाँ देखने को मिलेगा तो आपको आंसर करना हैं सर मैंने हमें लैस देखने को मिलता है और पैसे मिस्टिक कहेंगे राइट जी चलिए जी नेक्स चलेंगे विद्यार्थियो नेक्स चलेंगे गाड़ी पहुंच गए हमारी देखिए की बात करेंगे और श्योट सर्कुट सर्कूट स्टिक्स और आपको श्योट वे फॉर्मीला लिखाना चाहूँगा SCR के लिए short circuit ratio के लिए important रहेगा short circuit ratio भी तो अभी छोड़ते नहीं है अभी कुछ छोड़ेंगे नहीं चलिए बिटा next हम लोग आगे चलते हैं next हम लोग आगे चलेंगे देखे एक होती है OCC और एक होती है SCC तो इसे ड्रो करते हैं हम लोग open circuit voltage versus oxidation current या IF field current और इसे हम करते हैं short circuit current और IF के respect के तो देखे एक ही graph में बना देते हैं यह देता है open circuit voltage और यहीं देखे short circuit current तो जैसे जैसे हम IF बढ़ाते हैं तो short circuit यह क्या है देखे एर gap line तो यह बन जाती है OCC और जैसे जैसे हम IF बढ़ा रहे हैं तो वैसे वैसे यह line जाती है हमेसा linear जाएगी क्या देखे एसे से तो पेपर में एसे से के लिए important क्या बनेगा देखे short circuit जो बनते है ना always linear क्या बनने यह देखे always linear तो विद्यार्थियो SCR यहाँ पर एक short circuit ratio आता है SCR का मतलब है short circuit ratio क्या हो गया बेड़ा short circuit ratio तो formula देखेंगे SCR का क्या है तो इसका मतलब होता है कि I F required कि फूर ओपन सर्किट वोल्टेज अपन में कि I F required कि पोर क्या रेटिड ओपन सर्किट वोल्टेज रेटिड शॉर्ट सर्किट करेंट तो यहां SCR हम लोग लिखते हैं कि SCR का ये value देखेंगे ये I F दैस है यह हमने रेटिड में लिखा यह हमने लिख दिया कि I F दबल दैस है तो ये field current upon field current ही है लेकिन बेटा एक हमारा open circuit के लिए है तो दूसरा हमारा open circuit वोल्टेज के लिए हैं तो दूसरा हमारे लिए क्या है देखें शॉर्ट सर्किट करेंट के लिए हैं तो I S C ये हमारा I F required for rated open circuit voltage upon I F required for rated 4 circuit current तो ये formula काफी important formula रहेगा directly formula तो आपको याद रखना है कि hydro के लिए SCR जो मिलता है वो मिलता है आपको 1.5 तक यानि कि एक से ज़्यादा और thermal के लिए कि आपको जो मिलता है वो मिलता है आपको SCR एक से कम 0.5 के लिए SCR का ज़्यादा होना इसका मतलब है more charging content more charging content अभी देखेंगे सुत्र और इसका मतलब है less charging content less charging content इसका मतलब क्या होगा देखे less charging content तो really में SCR का जो मतलब आता है वो आता है एक से यानि कि synchronous reactant से तो यहां charging क्या है देखे चार्जिंग का यहां देखे चार्जिंग जो होता है charging content की अगर हम बात करते हैं तो यह होता है v square upon में देखे xx तो इसलिए यहां से अगर हम देखें v square into one upon xx तो one upon xx मतलब XCR तो charging content चार्जिंग content डारेक्टली परपोर्शनल टू SCR देखो हाइड्रो पावर ब्लांट पहाड़ वगेरा में दूर दराज एरिया में स्थित है तो charging content ज्यादा required है charging content ज्यादा required है as compared to the thermal थर्मल हमेरा load end पर लग जाता है thermal हमेशा क्या load end पर लगा देते है थर्मल हम लोग load end पर लगा देते है right ना चले हो जी हो गया बताईए यहां तक next आगे चले तो यह होता है देखिए बेटा SCR SCR बहुत खास है यह इसको छोड़के मत जाईएगा जितने चीज़े भी है देखिए फालत कोई दिमाग में हम रिवाइज कर लें और रिवेजन में ही विद्यारतियों सफलता की जो बोलते है ना कि सफलता के लिए जो कोई जरूरी चीज है तो वह आज के डेट में रिवीजन रिवीजन है जितनी ज्यादा रिवीजन यानि कि सक्सेज डारेक्ली परपोस्टनल टू रिवीजन सक्सेज डारेक्ली परपोस्टनल टू रिवीजन जितनी बार रिवीजन करेंगे उतना ही आप अपने लक्षे के करीब पहुंच रहे हो उतना ही आप अपने लक्षे के करीब पहुंच रहे हो दार्क लैम बिल्कुल बहुत बढ़िया बारिस बुरी सोरी के बिहार में गई है चलिए आगे चलते हैं सुबह नेक्स्ट है सुबह पांच बजे तो आराम से सो जाना आप लोग फिर आप लोग चलना कि है अधरवाद में हो रही है लखनों के बारिस हो रही है अधा अच्छा वाई इससे बच के रहो जैपुर में अच्छे बारिस हो गई राजिस्तान में गर्मी है और बारिस होने वाली है अनिल जी या रहें सांप आ गया था मार दिया ए चार्जीं करंट यार वी स्क्वार पॉन एक्स आपको बता दू एसी में चार्जींग करंण ये एक अड़वांट़े चार्जींग करंट परजेंट है यहां चलो आज़ा आईए आईए महाराश में बारिश है बहुत अच्छा बुंबई में भी बारिश है चलिए बेटा तो देखे सिंक्रोनास जन्रेटर में आपको देखे ध्यान ये देना है हमने आर्मीचर रेक्शन का इफेक्ट लिखा हमने एस्सीयार शॉर्ट सर्किट रेशियो लिखा हमने वोल्टेज रेगुलेशन का जो इफेक्ट होता है वो हमने मेंचन किया है नेक्स्ट देखेगा कि आर्मिचर यहां देखेए हम लोग क्या दिखाएंगे एक्साडेशन वोल्टेज और डैल का मतलब होता है इंपिडेंस एंगल यहां आर्मिचर तो एक चीज़ और बताना चाहूंगा आपको प्यारे बच्छो कि ये जो synchronous reactance है ये दो तरह कि reactance का sum है एक armature का और एक armature reaction का एक armature का और दूसरा देखे armature reaction का दूसरा armature reaction का इन दो का जो sum है वो कहलाता है synchronous reactance वो क्या है synchronous reactance तो हमें ये पता है ef dell हमारा क्या है load angle power angle एक चोड़ा पॉइंट और जोड़ेंगे वैसे तो power system का है लेकिन यहीं पे लिख लो आप कोई बात नहीं मैं power system भी कराऊंगा चिंता ना करो तुम छोड़ेंगा मैं कुछ नहीं तो यहां देखेगा active power active power flow from leading bus to leading bus to lagging bus active power बहती है leading bus से लेकर lagging bus की तरह or reactive power reactive power flow from high magnitude bus high magnitude voltage to low magnitude voltage low high magnitude voltage to low magnitude voltage अब देखे बेटा यहां यह यह पावर यह कहलाएगी developed power और यह कहलाएगी यहां पर output power यह कहलाएगी यहां पर output power तो यह दिमाग में जरा रखना है जब हम लोग develop की बात करेंगे देखे जब हम लोग यहां output लिखेंगे तो यह जरा दिमाग में रखिएगा output पी output जो देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा आपको V E F upon में Z S यह formula आप डारेक्ट याद रखेंगे V E F upon Z S minus K V square upon Z S और cos theta S यह आपको मिलता है यहां active power के लिए formula यह आईगा तो direct ठीक लगाने को आईगा V P output बराबर V E F upon Z S minus V square upon Z S cos theta S फिर हम लिखते हैं यहां पर condition 4 condition 4 हम क्या लिखेंगे देखे condition 4 maximum power output पेटा important लिख रहा हूं देखे maximum power output हमने यहां maximum power output के लिए condition लिखे तो यहां condition लिखेंगे हम del बराबर theta S क्या लिखेंगे देखे del बराबर theta S तो अगर हम लोग यहां पर del बराबर theta S put कर रहे हैं तो यह हम लोग को मैक्सिमम अच्छा यह मैक्सिमम लिखवा दिया मैंने न एक मिनट जरा ओरिजिनल formula से लेकर चलेंगे भाई चलो आपको यार पूरा ही करवाना पड़ जा कोई बात नहीं दो मिनट थोड़ा सा मिले वाली है वी कर वी मेरा इससे ड्रो हो जाएगा effect of excitations भी हमारा इससे ही काम करेगा तो यहां पर फड़ापट से बताओ मुझे आप कि आई-ए का मान क्या रखोगे आप कहेंगे कि आई-ए एफ डैल माइनस के वी बटे में देखो क्या लिखोगे जेड एस और ठीटा एस impedance एंगल है तो आई-ए बराबार वी एफ बाई जेड एस यह होगा देखो डैल माइनस के ठीटा एस माइनस वी अपॉन में जेड एस उपर जाके देखो ठीटा एस तो आई-एफ का complex conjugate देखे बेटा क्या बना एफ बटे में जेड एस ठीटा एस मा माइनस के वी बाई जेड एस और यह होगा देखो ठीटा एस तो आपको जो चीज़े लिखवा रहा हूं यह हो गया देखे आई-ए का complex कौन जोगे आपको important देखे क्या है P output और P develop यहां दो चीज़े बहुत important आएगी और यहीं पर हमें देखे Q output भी लिखना है तो P output की ब reactive में S जो develop होगी एक active में और एक reactive में तो S output जो मिलेगा P output में और J Q output में अब देखेंगे देखे तो जब हम लोगों ने यहां S output लिखा अब देखो फड़ा पर से S output क्या होगा V I A का complex conjugate तो मैं थोड़ा साथ बीच में डारेक्ट लिखूंगा इसे V E F upon में ZS यहां angle होग देखे ठीटा S minus del minus V square upon में ZS यह angle बना देखे ठीटा S क्योंकि हमने V से multiply कर दिया V से multiply जब हमने लिखा तो active power बोलो कितना बनेगा तो active power देखना जरा कितना आता है तो यह formula को याद रख सकते हैं तो V E F upon में ZS cos theta S minus के del minus V square upon ZS cos theta S यह बनेगा देखे हमारे लिए P output का formula यह हमारे लिए P output का formula यह है तो अपनी copy में इसे बना के important लिख लो आपको लग रहा होगा सर इतनी चीज़े याद कैसे रखेंगे तो paper में बेटा आपको ज़्यादा ज़्यादा एक मिनट से ज़्यादा लगेगा सीधे यह लिखके जैसी यह लिखा तो आपको लग रहा देखे कोस इसे cos or sign में तोड़ेंगे तो cos का मतलब real part होता है यहीं चलेंगे q output पर अभी देखें q output बेटा यह maximum होने के लिए सर्थ देखनी है तो यहाँ देखते हैं condition for condition for maximum developed या maximum output power condition for maximum output power तो देखें जी क्या होगा हम कहेंगे theta s बराबर dell very very important तो यहाँ पर generator में output में है theta s बराबर dell से theta s बराबर dell तो p output maximum हमें देखने को मिला है v ef upon zs देखें यह होगा 0 यानि 1 minus k v square upon zs cos theta s तो मैंने यह direct लिख दिया था फिर next चलेंगे विद्यार्थियो नेक्स चलेंगे हमने कहा if r a बराबर 0 यदि r a internal में कोई resistance है यही नहीं r a बराबर 0 अगर हो गया न तो p output मिलेगा v ef upon में x x sin del बहुत बार आ रहा है बेटा paper में तो यहां maximum के लिए del बराबर क्या मिलता है 90 degree देखें अगर रजिस्टेंस को include करेंगे अगर रजिस्टेंस को include करते हैं विद्यार्थियो तो सुत्र बनता है यह अगर रजिस्टेंस को सुनने मानते हैं तो सुत्र बनता है यह तो 90 क्या del बराबर 90 तो अगर रजिस्टेंस बराबर 0 है तो p output maximum p output maximum हमें देखने को मिलता है v ef upon में देखें एक्स एक्स राइट नब हो गया को को इन ने पिटा टफ नहीं लगेगा जब आप प्रेक्टिस करेंगे एक दो बार करके देखेंगे तो मुस्किल नहीं लगेगा देख जादा तर जो important है ना जो important mention कर रहा हूं प्लीज इनको important mention आप लोग भी करेंगे यह बहुत important चीजे रहेंगी चलिए जीजे हो गया फिर देखो अगर मैं क्यू आउटपुट देखता तो क्यू आउटपुट भी मैं next वाली भाई यह class power system के नाम रही और क्या दो तीन घंडे power system को दे देंगे कोई बात नहीं कभी जो मेरी class last में मैंने अपनी class को सबसे last में इसलिए रखा है कि next last वाली class अगर लंबी चली भी गई या बीच में कहीं जो ब्रेक होगा यहां मैं तीन घंडे power system ले लूँगा ब्रेक में लेकिन कर लो बढ़ जासे कोई बात नहीं दिक्कत नहीं यहां जाओ जब हम लोग पी डवलप के बात करते हैं न जैसे हमने कहा एस डवलप लिखना है तो एस डवलप के लिए भाई वोल्टेज कितना E F और डेल और current का conjugate क्या है E F अपॉन जैड एस यह हो गया ठीटा एस माइनस डेल माइनस V अपॉन जैड एस और ठीटा एस तो एस डवलप बराबर E F इसक्वार अपॉन में जैड एस यह डेल से इस के E F V E F से यहां भी multiply करना पड़ेगा ना देखो यह बाई E F का इस पूरे में गुणा है तो पहले वाले में multiply करेंगे तो यह हो गया फिर दूसरे वाले में करेंगे तो E F E F यहां आ गया यह बना V और यह हो गया देखो डेल प्लस में ठीटा एस यह देखे जैड एस है राइट जी तो हमें P डवलप देखना है तो P डवलप हम कहेंगे E F स्क्वार अपॉन जैड एस कॉस ठीटा एस माइनर V E F अपॉन में Z S कॉस ठीटा एस प्लस में डेल तो इंपोर्टन इसलिए है यहां आप लोग को देखना है Condition for Maximum Developed Power Maximum Developed Power Maximum Developed Power तो कितना मिलेगा P देखे Condition for Maximum Developed Power अगर यह निगेटिव को प्लस कर दें कैसे रेखे ठीटा एस प्लस डैल बराबर 180 डिग्री यह पेपर में आ चुका है तो यहां क्या मिलेगा हमें डेल बराबर 180 माइनस के ठीटा एस डेल बराबर 180 माइनस के ठीटा एस यह condition very very important condition कितनी very very important तो यहां output के लिए कितना ठीटा एस बराबर डेल और यहां डेल बराबर 180 माइनस के ठीटा एस तो यहां हमें जो पी डवलप मैक्सिमम पराप्त होता है वो हमें हो रहा है V E F स्क्वार Z S और यहां निगेटिव का क्या पोजिटिव हो जाता है V E F अपॉन में Z S और यह क्या है देखे हो यहां यह आजाएगा पी डवलप मैक्सिमम अब हम देखते हैं बहुत सही चलिए बेटा अब हमने कहा कि यदि हम R बराबर 0 मान ले इसको मैं रफ करना पड़ेगा मुझे इसी में चलो लिख लो इफ R A बराबर 0 तो वित्यार थी हो P डवलप बराबर B हमारा वही आएगा जो आउटपूट में मिला है और मैक्सिमम के लिए वही सेम कंडिशन डैल बराबर 90 डिग्री तो मैक्सिमम पी कितना पी डवलप वी एफ अपॉन एक्स एक्स शिम्पल राइट जी चलिए तो अब हम लेकर चलते हैं जिसके हमें ज़्यादा जरूरत है अब देखें जरूरत क्या है अब देखें जरूरत क्या है अब देफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाही इसको छोड़ने की तो सोचना ही मत सपनों में ठीक है सपने आ रहे अब तो आंखों खुले यही तो चाहते थे तुम लोग कि सर और यही मैं भी चाहता था कि खुली आंखों से सपने देखो तो दिख रहे ना देखो खुली आंखों से सपने विटा रमन सर के साथ में हाँ चलिए देखते हैं तो अभी हमें आवेशक्ता है यहां से देखे Q आउट्पुट की तो Q आउट्पुट बराबर V EF अपॉन में ZS sin θS माइनस के डेल माइनस V स्क्वार अपॉन में ZS sin θS तो हम लोग देखे यहां क्या करते हैं हमने कहा एथ RA बराबर 0 तो यह Q आउट्पुट रेक्टिव पावर मिलता है V EF अपॉन XX कॉस डेल माइनस के V स्क्वार अपॉन में XX It's important topic Q आउट्पुट हमें यह मिलता है तो Q आउट्पुट को हमने यह कहा तो Q आउट्पुट बेटा जब हमें यह मिल रहा है Q आउट्पुट जब हमें यह मिला तो अब इस Q आउट्पुट ने कई सारे दर्वाजिये का लोग खोल दिया जब यह Q आउट्पुट हमें मिला तो इस Q आउट्पुट ने कई सारे दर्वाजों का लोग खोला वो लोग देखे किस परकार से देखने को मिलेगा वो लोग देखे किस परकार से खोलना है तो Q आउट्पुट क्या है जड़ा सोचो ना एक चीज है जो बहुत बढ़ा डिफरेंस पैदा करती है किसमें इस्टुडेंट की विचार धारा में और अध्यापक की विचार धारा में वो क्या है कि विद्यार्थी को सिर्फ आराम से बैठके पढ़ना है लेकिन वो फिर भी पढ़ने को तयार नहीं है वो फिर भी पढ़ने को तयार नहीं है उसे नीद भी आ रही है उसके सरी दर्द भी कर रहा है उसे ठकान भी लग रही है उसकी आंखें भी दर्द कर रही है राइट ना यह सारी चीजह है दूसरी चीज है जो डिफरेंस पैदा करती है वो है अध्यापक को जड़ा आप लोग लाइट बंद करके भी पढ़ लेंगे तब भी चलेगा मैं जिस रूम में क्लास ले रहा हूं ना मेरे सामने एक दो तीन चार तीन साथ तीन दस कम से कम पंदरा लाइटे जल रही है कम से कम मेरे पास में और इन लाइटों के दो-दो सिस्टम चल रहे हैं तो इनका रिफ्लेक्शन मेरे सिधा आँखों पे भी आ रहा होगा रूम के दरवाजे खिड़ी की इसलिए बंद रखने पड़ेंगे कि रात को अगर खोलेंगे तो पडोस एक कंडिशन वो थी है आखों में दर दुआ कोई बात नहीं विद्यार्थी को आराम से ऐसे बैट के पड़ सकता है उसका मन करेगा वो खाना खा सकता है उसका मन करेगा वो बैट पे आराम से उल्टे लेख सकता है उसका मन करेगा वो बार घूमते वे देख सकता है कोई ब अकेडमी में पूजा बाठ हुई क्योंकि मैराथन शुरू हो रही थे पूरा दिन उसमें लगा थोड़ी देर सोचा चलो लेड़ जाओ तो नीद नहीं आई कंटेंट तयार करने में लग गया पूरे दिन अगया आपको क्या क्या चीज़े कैसे लेकर चलना है यह चीज़े बेसिक लेक्ट्रिकल का बहुत चीज़े ढूंड़ी आपके लिए कोई दिक्कत नहीं अपना है खड़ाओं आप लोग के सामने खड़ाओं बताइए कब मैंने एक मिनट में बैठा हूंगा ना मेरे रूम में कुरसी है बैठरे का उप्सन ही नहीं है घूम रहा हूं ना लगातार दूसरी चीज मेरे आथ दर्द हो रहा है कंदे में है रात दीन लिखते चले जा रहे हैं लिखते चले जा रहे हैं ऐसे लिखर हो न तो मुझे पता है न दर्द मैसूस हो रहा है लेकिन नहीं क्यों एक पढ़ाने का केड़ा पैदा दिमाग में कुछ भी निगेटिव चीजों को निगेटिव तब बनाया जाता है जब हम लोग निगेटिव सोचते हैं कि अधरवाइज अधरवाइज यहां निगेटिव और पॉजिटिव में हलका सा डिफ्रेंस है कि सोच लिया कि दर्द हो रहा दर्द हो रहा चलो मैंने लेता क्लास है एक बार दिमाग में आया क्यूं नहीं ले ना क्लास लेना है दर्दी तो होगा झेलेंगे सहन करेंगे आप लोग को मैं पैर ऐसे दिखाऊंगा ना तो मेरे पैरों के नीचे ना कभी-कभी न छाले हो जाते हैं मैट पर गूमते हुए कर्मी में लेकिन कभी न जजबा कमनी होता खड़ा रहने का पढ़ाने का कंटेंड देने का क्या हम लोग इंसान नीन आने का मतलब भी नहीं है कि नीन आने का मतलब ही नहीं है क्यों नीन आएगी बाई अले कुछ कर गुजरना है यार जीवन में जैसे जनम लिया ऐसे तोड़ा निकल लेंगे कुछ करना है कुछ एक मिशन के तहट आए जमीन पर भाई तो वह जजबात अपने अंदर पैदा करना पड़ेगा वह जज तो फाल दूगी चीजे में मत चक करें बड़ो मेरे आकमेट दैर देहें मुझे नीन दैर रही है यह मार हुगा है मैं एक छलिए क्यू आउट्पुट बराबर वी इएफ अपन एकस एकस कॉसडेल माइनस वी स्कॉर आपन एकस एकस यह ज़रूरी है अप्ते यहां देखेंगे यहां देखेंगे कि अगर हमने यहां से वी गो कॉमा ले लिया वी अपन एकस एकस को हम खुबा़ ले लें तो EF cos del minus V अब देखिए first case हमने कहा कि यदि EF cos del बराबर 0 तो हम कहेंगे Q output बराबर 0 यानि कि unity power factor भाई अगर reactive power सुनने हो जाएं तो unity power factor होगा दूसरी चीज़ अगर EF cos del greater than V तो बोलो न भाई Q output क्या होगा धनात्मक तो क्या होगा lagging होगा राइडना ये देखो जरा EF cos del less than V तो अगर ये V बड़ा हो गया तो Q output क्या होगा देखिए negative क्या बनेगा देखिए ये leading क्या बनेगा ये leading ओके तो यहाँ देखिए effect of excitation next है हमारा effect of excitation तो बनाओ फड़ापट से देखिए V बना ये बना दिया हमने EF EF बन गया ये और ये होता है I A XX इस पे चल रहा है देखिए I A ये हैं लोकस ओफ EF ये हैं लोकस ओफ EF यहाँ से बड़ा important topic टॉपिक निकल के आएगा देखिए बड़ा important topic टॉपिक कि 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 इसमें नहीं साइज इदर है कि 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 चलिए एक मिनाट रुख जाओ जो रहा इसे बना देखिए प्रेलो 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 पाने वानी प्रेलो कि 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 यह देखो तो यहां पर चलेंगे देखे यह क्या है लोकस ओफ एफ यह क्या है देखे लोकस ओफ आई ए लोकस ओफ आई ए तो यह फिलाल आर्मीचर करन्ट सबसे मिनिमम है और बाव फेक्टर यूनिटी है अगर हमने एक्साडेशन को बढ़ा दिया इफ डबल डैस तो यह करन्ट यहां आएगा आईए डैस एक्स एक्स तो आईए डैस एक्स एक्स का यह है तो आईए यहां से नीचे 90 डिग्री इससे है यह नीचे भाग जाता है तो यह क्या हो गया देखो 5-1 यह क्या हो गया 5-1 क्या आईए डैस राइडना तो आईए हमारा देखे इस तरफ को बढ़ता हुआ चल रहा है हमने एक्साडेशन और बढ़ाया हमने एक्साडेशन और बढ़ाया तो आईए नीचे और भाग गया विचारा आईए दबल डू और भाग गया तो जैसे जैसे हम excitation बढ़ाते चले जा रहे हैं यहां से armature current हमारा lagging की तरह बढ़ता हुआ चल रहा है और जो angle है phase angle वो हमारा बढ़ता हुआ चल रहा है यानि कि हम कहेंगे यह direction है देखें lagging lagging यह direction है lagging तो angle बढ़ने का मतलब है power factor हमारा lagging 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 होता चल रहा है यदि हम excitation को बढ़ा रहे हैं तो power factor lagging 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 की तरह चल रहा है और armature current हमारा lagging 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 की तरह बढ़ रहा है next में देखेगा अगर हम excitation को घटाते हैं excitation को अगर हम लोग EF double dash हम excitation को घटाते हैं तो यह देखेगा IA double dash x x तो भाईया यह अब armature current किस तरफ चलेगा देखे लीडिंग की तरफ बढ़ता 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 चलेगा तो power factor तो सबसे ज़्यादा unity पर ही होता है तो power factor देखे यह कौन सी दिसा है leading की तरफ और यहां कौन सी दिसा है lagging की तरफ लेकिन अगर मान की बात करेंगे न तो सबसे बढ़िया तो unity ही है न भाई unity 0 से लेकर एक तक ही तो power factor मिलता है unity अब उसके कमी मिलेगा 0.9 0.7 ऐसे मिलेगा तो याद रखेगा आज के बाद नहीं होगा confusion नेक्स चलेंगे देखिए यहां पर lagging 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 होता चला तो बिटा एक बात बताओ अगर मैं बोल रहा हूं वीकर मैं बोल रहा हूं वीकर तो वीकर का मतलब है आई एफ और आई ए में एक संबन्थ तो मीनिमम मीनिमम धारा कहां होती है आप कहेंगे गुरुजी unity पर unity power factor पर minimum armature current होता है नेक्स चलेंगे देखिए अब armature current एक बार देखिए यह क्या है excitation का बढ़ना क्या है lagging excitation का घटना बेटा क्या है leading तो धारा हमारी अगर unity पर है और बढ़ा दिया तो किस की तरफ बढ़ेगा lagging के तरफ अगर unity पर है इस तरफ ले गए तो किस के दरब भढ़ेगा leading पर तो minimum धारा कहां पर भऺती है minimum धारा भाही की unity पर यह तो कहां नहीं है मारी धारा की अब बात करो देखे inverted v curve inverted v curve के लिए यह हो गया if यह हो गया देखो power factor भाई सबसे अच्छा पावर फेक्टर तो unity ही है unity पावर फेक्टर ही तो सबसे बढ़िया है तो अगर हम लोग यहां unity से लेगिंग की तरफ चलेंगे तो लेगिंग की तरफ चलें या फिर हम लीडिंग की तरफ चलें तो पावर फेक्टर का जो मान है यह तो हमारा गटी रह रहा है ना या तो हम लेडिंग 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 की तरफ चले या हम लेगिंग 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 की तरफ चले तो मान तो गटी रहा है ना तो बेटा यह हो जाता है inverted weaker, बेटा मोटर का भी बताऊंगा प्लीज मोटर का भी बताऊंगा चिंता नगरे आप चिंता नगरे मोटर का भी operation करना बाकी है तो अभी देखना है synchronous generator के case में हमें ये ये बड़े important है ये relation बहुत important है प्लीज इनको ध्यान से देख लो ये आता है वीकर, फेवरेट बना वाजगल पेपर का खूब आ रहा है किसके बीच में लेते हैं तो इसके बीच में इसके बीच में लेते हैं ये भी खूब पूछ रहा है किसके बीच में minimum current बोलो कहां पर लेंगे, हम लोग लेंगे यहां unity पर अगर आपको कह रहा है कि unity पर चल रहा है, excitation बढ़ा दो तो excitation बढ़ाने का गदर मतलब है वो lagging हो जाएगा राइट ना, power factor lagging जैसे जैसे आप excitation बढ़ा रहे हो lagging, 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 lagging होता हुआ चल रहा है, है ना, तो power factor घटता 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 चला जा रहा है किस तरफ? lagging की तरफ और यहां जैसे जैसे हम घटा रहे हैं तो power factor हमारा किस तरफ को घट रहा है मैं magnitude की बात कर रहा हूँ power factor किस तरह से leading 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 है ना रट गया ना दिमाग हमें छब गया न राइड ना क्या सिंक्रोनस जनरेटर यह होता है सिंक्रोनस जनरेटर तो आपने वीकर इंडवर्टिड वीकर भी हो गया परभु की द्यास है ओके चलिएगा नेक्स जो बात करेंगे देखे एक छोटा सा सुत्र लिखेंगे सिंक्रोनाजेशन पावर होती है वी इएफ अपॉन एकस एकस कॉस डेल रैट जी इसे रफ कर लेंगे आप आप लोग इजाज़त दे तो हम रफ कर लेंगे चलिए विद्यार कियो तो तो यहां पर भी पैरलल ओपरेशन की जो सरते हैं वो सरते हम लोग को लिखना पड़ेगा और जो मैथड है वो मैथड भी लिखना जरूरी हो जाएगा वो मैथड भी लिखना जरूरी हो जाएगा राइट जी वो मैथटड भी लिखना पड़ेगा काम नी चलेगा नहीं तो ऐसे चलिए तो पैरलल कंडिशन फोर पैरलल ओपरेशन कंडिशन फोर पैरलल ओपरेशन चले विद्यार्थियों चलते हैं कंडिशन फोर पैरलल ओपरेशन तो प्यारे बच्चो पैरलल ओपरेशन की जो सरते हैं फटा फट लिख देते हैं सेम फेज सिक्वेंस सेम फेज सिक्वेंस सेम वोल्टेज सेम वोल्टेज और next लिखते हैं देखे, same frequency, next लिखेंगे, same frequency, same phase sequence, same voltage, same frequency, अरे बाबा, अगर ये सरते मंजूर हो जाए, तो काम बन जाए, parallel operation का, अगर ये एक dislike बढ़ा भी रात को दो बजे, हैं, इसे तो ढूंडो यार, ये ये तो बहुत जाद नफुरत करता है, भाई, आप से रम से, electrical electronics का common, एक तो basic electrical का बेटा, ये हो गया, अब common subject आपका आएगा, measurement आएगा, वो आपके next वाली marathon में लगेगा, है ना, और एक cylinder सर लेंगे, वो भी common subject है, चलो जी, बेटा, same face sequence, same voltage, same frequency, एक method होता है, हमारा, bright lamp method, या dark lamp method, इसमें तीनों बाल पे एक साथ जलते हैं, एक साथ भूचते हैं, देखो जी, ये है running machine, जो पहले से चल रही है, ये देखे running machine है, पहले से चल रही है, एक यहाँ पर incoming machine है, एक यहाँ incoming machine है, तो कुछ इस हिसाब से यहाँ देखे, lamp लगा रखे हैं ये, और जो lamp की rating है बेटा, ये आपको किस हिसाब से लेनी है, मतलब की double किस लिए, अब आप सोच रहे हैं, गुरुजे, double क्यों ले, हम लोग क्यों पैसा बरबाद करें, तो जो अगर इसकी voltage V है ना, तो ये 2V लो, अगर गलती से connection उल्टा लग गए है, तो 2V, maximum voltage होगी, बाइस सोचो अगर ये voltage V है, तो ये भी V है, तो उल्टा connection लग भी गए, तो इसका मतलब 2V है, राइट ना, तो यहां आप देखेंगे, जब ये तीनों बल्प एक साथ जलेंगे, एक साथ बुझेंगे, हम कहेंगे कि बढ़िया condition है, और जलने के मध्यकाल में हम handle को खीच देंगे, तो handle को जब हम खीच देंगे, तो हम कहेंगे कि ये अपना synchronize हो गया, चलिए बढ़िया, ये हमारे एक normal method था, bright lamp method, अब एक होता है, हमारा two bright lamp and one dark lamp method, एक होता है, two bright lamp and one dark lamp method, अब देखो, एक होता है, one dark lamp and one dark lamp and two bright lamp method, two bright lamp method, देखो जी, ये machine है, already देखो, running machine, ये machine है, incoming machine, ये machine है, incoming machine, ये machine है, incoming machine, तो हम क्या कर रहे हैं, जैसे ये L1 है, इसे तो हमने सीधा जोड गिया, और जो, ये हमारे अलग-अलग से देखे, जो lamp है, एक lamp ये लगा रखा हमने, और एक ये लगा रखा, तो हमने देखे, किस परकार से इनको जोड़ा है, हम ये कहेंगे, कि इसके जो, जो ये lamp है, इन्हें हमने आपस में interconnect करके जोड रखा है, ये L2 है, ये देखो L3 है, तो हमने देखे, इसे, हमने यहाँ लगा दिया, हमने कैसे देखे, interconnect करके जोड़ा हुआ है, interconnect का मतलब ये समझ लें आपना, ये ऐसे लगा देते हैं, कि, ये यहाँ, और ये कुछ देखे यहाँ, इस तरह से हम लोगो ने ये interconnect किये हुए है, यानि कि, जब भी L2, L3, ये हो जाएगा, डार्क, ये ज़्यादा कुछ खास नहीं है, और ये दोनो, L2 और L3, ब्राइट करेंगे, तो ये देखे, condition ओके है, जलने के लिए, यानि कि, synchronize के लिए, ये कुछ ज़्यादा कुछ खास नहीं है, एक होता है, सिंक्रोइसको, ये तो 2 मिनिट का काम था मेरा, सिंक्रोइसको, तो सिंक्रोइसको का मतलब होता है, ये बढ़िया, आजकर सबसे ज़्यादा यूज यही होता है, सिंक्रोइसको, तो जब भी ये अगर clockwise direction में चल रहा है, तो इसका मतलब incoming machine fast चल रही है, इस तरफ को चल रहा है, कि ये अगर clockwise direction में दिखा रहा है, moment कि अगर. हालो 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 अब आ गया चलिए जी सिंक्रोनास मोटर नेक्स देखे सिंक्रोनास मोटर नेक्स चल रहे हैं देखे सिंक्रोनास मोटर अरे हो गया आवाज आ गया ओके शिंक्रोनास मोटर सिंक्रोनेशकोप से सवाल बनेगा कि अगर यह तो बताईएगा विया कि incoming machine तेज है या slow है तो आपको कहना incoming machine हमारी fast है तो governor को adjust करके उसे slow करना होगा सिंहेडोन इसकोब दुबारा बताना है चलिए देखो अब आवाज वगर आ रही है न देखो सिंख्रोइस्कोप का मतलब यह था कि अगर यह घड़ी में जैसे 12 वजे हैं या जिरो क्लोक तो यह दिखाता है एक दम पर्फेक्ट कंडिशन अगर यह इस तरफ कलोग वाज डीशा में डारेक्शन में दिखाएगा तो जो आने वाली मशीन है यह तेज चल रही है और अगर इस तरफ दिखाएगा तो आने वाली जो मशीन है यह ज़ो चल रही है क्लोक वाइज में फास्ट है और यहां से देखे स्लो है पर्फेक्ट कंडिशन क्या है बारा बजे राइट जी चले सिंक्रोनास मोटर स्टार्ट कर रहे हैं सिंक्रोनास मोटर कर इपर इस्टार्ट करते हैं हो गया जी चले आमें पानिवानी पी लेता हूं आप लोग भी पानिवानी पी सकते हैं लेकिन यह ब्रेक नहीं है यह एक तरह से आपकी पानिवानी पीने के लिए टाइम दिया मैंने दो मिनिट का ये ब्रेक नहीं दिया आपको आपको झाल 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 आगे बढ़ें चलिए जी चलिए चलिए नेक्स चलते हैं भाई ब्रेक वगएरा नहीं देते देखो सरण ने भी कहा है देखो ऐसे आप लोग को ये बता दू कि सिर्फ मैं ही नहीं क्लास ले रहा बराबर में देखो सिविल की क्लास चल रही है आमित राज मैं आपसे दो साल से जुड़ा वेरी गूड वेरी गूड और और बराबर में और भी स्टाफ मेंबर दो लोग और भी पुरी रात भर जाग रहे हैं जो अबर है ऑलाद से कभी पानी देना कभी कुछ चाइद कभी कौफी देना ये चल चीज़ अपना लगी है तो एक而 यही चीज मैं आप लोगों तक यह इसलिए बता रहा हूं कि always think positive, be motivated और result बेहतरीन से बेहतरीन होंगे सिविल में 55 लाइव है बिल्कुल बिल्कुल चलिए जी आगे चल जाते हैं synchronous motor तो यह देखे no starting यह मतलब self start नहीं होता no self start यह self start नहीं होता फिर देखेंगे बाकी तो phenomena सेम है stator with stator rotor सब चीज़े सेम है next चलेंगे विद्यार्दियों यहां armature reaction पर यह छोटा topic के जल्दी निप्टाते हैं armature reaction अब देखे जो armature reaction है आपको यह दिमाग में रखना है कि armature reaction हम पहले चलेंगे unity power factor पर तो unity power factor पर क्या होगा क्रोस magnetizing effect क्या होगा क्रोस magnetizing effect होगा फिर यहां पर जीरो लीडिंग जीरो लीडिंग पेपर में बहुत चल रहा है भी ट्रेंड में है यह सवार जीरो लीडिंग it means 590 डिग्री लीड यह होता है दी-magnetizing but over excited but over excited मेरे साथ साथ में लिखो बड़ बड़ाओ कोई बात नहीं घरवाले कहेंगे बच्चा पढ़ाको हो है ना यहां क्या आएगा देखे magnetizing magnetizing यह क्या आएगा देखे under excited under excited विद्ध्यार्थी हो अगर यह 5 less than 90 हो और यह lagging हो तो यहां हम लिखते हैं partially यानि कि अधूरा partially cross magnetized partially cross magnetized और end partially partially magnetized देखें लेगिंग पे क्या है magnetized वेपर में यहां से कुछ न कुछ बनेगा देखो partially magnetized अगर विद्ध्यार्थी हो 5 less than 90 है लेकिन देखें यह leading दिया गया है तो हम कहेंगे देखें partially cross magnetized partially cross magnetized and partially partially demagnetized तो यह आर्मी चार रियक्षन होती है बताईए बेटा यहां से कोई doubt होगा यहां बताईए कोई doubt है क्या याद हो गया दिमाग में याद हो गया न सेट हो गया दिमाग में जीरो leading, lagging यह सारी चीज़े पेपर के लिए खासम खास होती है भाई सेट हो गई आप लोग के दिमाग में यह चीज़े यानि कि जब भी यह synchronous motor over excited mode में चलेगा तो यह leading power factor पे काम करेगा और over excited mode में जब चल रहा है leading power factor पे जब दोड रहा है तो इसी को हम लोग नाम देने लग जाते हैं synchronous condenser इसी को नाम देने लग जाते हैं synchronous condenser या synchronous capacitor या synchronous capacitor इसी को हम नाम देना शुरू कर देते हैं और यही हमारा power factor correction में इस्तमाल भी किया जाता है तो किसमें इस्तमाल करेंगे विध्यार्थियो power factor correction में किसमें इस्तमाल करेंगे मेरे सेरो power factor correction में इस्तमाल करेंगे करेंगे ना कोई रोख थोड़ा देगा भाई leading दे रहा है चल रहा है बढ़िया मजा आ रहा है और क्या चलिए यह होगे देखे आर्मी चा रियक्षन के कहानी बड़िया बात है आर्मी चा रियक्षन की कहानी हो गई जी अब देखेंगे विध्यार्थियो यहां पर आप लोग को थोड़ा सा बताना चाहूंगा कि जो वी कर्व इन्वर्टिड वी कर्व यह जो चीज़े हमने बनाई है ना यह हम लोग मोटर के लिए भी बना लेते हैं जल्दी जल्दी से यह हम लोग मोटर के लिए भी बना लेते हैं जल्दी जल्दी से यह मोटर के लिए भी बना लेंगे तो मोटर के लिए जब हम ल A है यहाँ पर देखे यह जए XX है यहाँ देखेंगे टर्मिनल ऋ वोल्टेज देखे V है यह क्या है देखे IA है यह क्या बना विद्यार थी कोई दिखत नहीं इस बार यह ग्या है S Input है इस बार यहाँ क्या है S Output का मतलब है इस बार S Develop से है कोई चिंता करने के बात नहीं तो यहां हमने कहा S input आईए लिखो फड़ापट से आईए आपने कहा गुरुजी देखे आईए होगा V minus EF minus डेल upon में ZS देखे ठीटा S तो I A बराबर V upon ZS minus के ठीटा S minus EF upon में ZS minus डेल minus के ठीटा S आप कहेंगे देखे गुरुजी यह हो गया I A complex conjugate V upon ZS ठीटा S minus EF upon ZS और डेल प्लस में देखो ठीटा S राइट ना यह क्या बना देखे complex conjugate किसका बेटा धारा का complex conjugate तो जब हम लोग S input पहले इसी का operation कर देते हैं S डवलप से निबट लेते हैं S डवलप बराबर आप क्या लिखोगे EF minus डेल इंटू I A का complex conjugate I A का complex conjugate तो EF minus डेल आईएफ का directly लखेंगे बेटा हम लोग V upon ZS यहां क्या है ठीटा S minus के EF upon में ZS डेल बराबर ठीटा S copy पर पैन चलना चाहिए मजा नहीं आएगा ऐसे copy पर पैन चलना चाहिए आप लोग भी copy पर पैन चलना चाहिए देखे S डवलप बराबर EF V EF upon ZS minus डेल प्लस ठीटा S minus EF square upon में देखे ZS और यह क्या है minus का यह क्या है प्लस का यह क्या होगा ठीटा S तो हम यहां से P डवलप देखे डारेक्ट कैसे लिखते है P डवलप बराबर V EF upon ZS cos minus डेल plus ठीटा S minus EF upon ZS cos ठीटा S P डवलप बराबर V EF upon ZS cos तो यहां देखेंगे condition for condition for maximum develop power maximum develop power तो विद्यार्थियो maximum develop power कब होगा जब ठीटा S बराबर डेल होगा तो जन्रेटर में उल्टा मामला था यहां develop कितरे पे मिल रहा है ठीटा S बराबर डेल पे जन्रेटर में यहां क्या मिला था हमें ठीटा S 180 माइनस ठीटा S मोटर में यहां क्या मिला ठीटा S बराबर डेल मिला तो यहां से condition for maximum develop power ठीटा S बराबर डेल तो P develop maximum बराबर V EF अपॉन ZS राइट जी ठीटा S माइनस डेल तो यह कितना हो जाएगा सुनने यह हो जाएगा 1 माइनस के EF अपॉन में ZS और कॉस कितना मिला देखे ठीटा S यह मिला हमें P डवलब यह क्या मिला P डवलब यह क्या है देखे P डवलब देखे P डवलब जनरली सिर्फ इंपॉर्टेंट है यह डेल बराबर ठीटा S सबसे जादा अगर यहाँ पर इंपॉर्टेंट कुछ मोटर के केस में है तो यह बनेगा यहाँ इंपूट पर complex power और इंपूट यहाँ रियक्टिम है और यही से हम लोग फिर वी कर्व और इंवर्टेड वी कर्व ड्रॉ करेंगे और स्टार्टिंग मैथड देखेंगे खतम करेंगे इसे भी राइड ना तो यही पर देखते हैं यही से आगे चलते हैं विद्ध्यार्थियो चलिए जी ध्यान से देखेंगे आगे बढ़िएगा ध्यान से देखेंगे देखते क्या है यहाँ देखना है हमें as input बराबर वी आई ए का complex conjugate तो as input बराबर वी आई देखें क्या है आप कहेंगे गुरू जी यह तो मिल रहा है वी अपॉन जेड एस एंगल क्या है देखें ठीटा एस माइनस एफ अपॉन में जेड एस यह मिला है डैल प्लस में ठीटा एस राइड जी तिन बजले वाले नहीं बज गई होंगे इस इस अपॉन में वी स्कॉर अपॉन में जेड एस एंगल देके ठीटा एस माइनस वी एफ अपॉन में जेड एस एंगल डैल प्लस में ठीटा एस पहले active power लिखेंगे तो यहां देखेंगे P input बराबर V square upon में Zs cos theta S minus में V EF upon में Zs cos del plus में theta S तो अब देखें हमें क्या लिखना है P input यह हो गया तो यहां हमने लिखना है condition for maximum input power चलिए जी condition देनी है हमें condition for maximum input power तो यह कितना होगा ठी डैल बराबर यहां कितना लिखेंगे डैल बराबर डैल बराबर 180 degree minus के theta S तो मोटर के case में यहां बेटा यह बड़ा important relation आएगा डैल बराबर 180 degree minus में theta S रियली में बहुत अच्छा relation यह बनेगा राइन ना अब देखें बेटा हमें आगे बढ़ना है कि हम लोग P input maximum क्या लिखेंगे यह होगा वी स्क्वार अपॉन जेड एस कॉस्ट हीटा स माइनस वी इएफ अपॉन जेड एस यह देखें कितना बन जाएगा हमारा माइनस का यहां प्लस तो यह relation बनेगा maximum यह इसी में यदि हमने यह कहा कि आरे बराबर जीरो यदि हमने आरे बराबर जीरो लिखा राइड ना तो पी इनपुट हमें मिलेगा वी इएफ अपॉन में बेटा एकस एकस और भला क्या यहां साइन डैल और इसमें अगर हम maximum के लिए condition में जाएंगे विद्यार्थियो तो मिलेगा डैल बराबर देखे 90 डिग्री और डैल बराबर 90 डिग्री यहां पर चलेंगे पी इनपुट maximum तो यहां मिल रहा है वी इएफ अपॉन में एकस एकस राइट जी जल्दी लिखो इसे जल्दी देखो फिर आगे चलेंगे आगे बढ़ेंगे साबाश बहुत बढ़िया ब्रेक क्यों चाहिए ब्रेक देऊँगा रहा तो यह जितने देख रहें यह भी भाग जाएंगे तुम लोग भी सो जाओगे हैं तो ब्रेक क्यों दूँ मैं अच्छा अच्छा सॉरी यार मैं बोड़ के सामने खड़ा हो जाता हूँ बेटा एससी में के लिए भी इंपॉटेंट है और में के लिए तो जो बच्छे मेरे में कौलिफाई करेंगे ना प्री को उनके लिए तो मैं अलग से फिर एक एक सेशन और दूँगा यार उनको तो मैं बाहर होने नहीं दूँगा एक बार तुम अंदर दो गुसो बनाने के लिए अच्छा यह लिए लिए बेटा मैं साइड हो गया ब्रेक दूँगा तुम्हें चिंता ना करो एक दो मिनट का ब्रेक दे दूँगा तैंशन ना लो तुम पहले पढ़ लो यार इसे खताम करने तो पहले ना चाय बना लो चल आईएगा यह हो गया देखो आप देखें यहीं से हम आगे चलेंगे हमने यह लिखा था तो इसी से हम आगे चलेंगे देखें अब गाड़ी को आगे यहीं से आगे लेकर चलेंगे और यहीं से देखेंगा हम क्यू इंपुट लिखते हैं इसी equation से विद्यारतियों हम Q input लिखेंगे चले देखे, अगर हम Q input यहां से जाते तो हम लिखते देखे, Q input बराबर V square Zs sin θs minus Vef अबॉन में Zs sin del plus θs यह relation आगया देखो यह relation आगया विटा, तो यहां से देखे, आगे देखते हैं हमने लिखा है कि अगर हम लोग R A बराबर 0 ले ले तो Q input बराबर V square upon xx minus V EF upon xx cos del यह बन जाएगा, तो देखे, Q input बराबर V upon xx V minus EF cos del यह मिलेगा हमें, राइट जी? तो Q input बराबर, Q input बराबर V upon में xx V minus EF cos del अब यहां देखेंगे, हमने कहा पहला case V बराबर EF cos del V बराबर EF cos del तो V बराबर EF cos del अगर हमने यहां लिखा तो हमें क्या मिलेगा, Q input 0 Q input 0 का मतलब होगा विद्यार्थियो unity power factor से चलिए दूसरा, हमने कहा V greater than EF cos del हमने कहा V greater than EF cos del तो Q input हमें मिलता है positive Q input positive मिलने का मतलब होगा यहां पर देखे, lagging राइट जी, नमबर 3 पर चलेंगे V less than EF cos del तो मेरे बच्चों यहां हमें मिलेगा Q input देखे क्या, अगर भी छोटा है यह बड़ा है negative, negative का मतलब होगा leading power factor से यह वो चीज़े हम लिख रहे हैं जो direct आएंगी आप लोग के paper में है ना, यह directly देखे, आप लोग के paper में फस्ती है चीज़े इसी से हम आगे लेकर चलते हैं effect of excitation effect of excitation बेटा इसी से हम आगे लेकर चल रहे हैं effect of excitation तो effect of excitation देखेंगे फड़ा पर से देख लो भाई, effect of excitation हमारे क्या बन रहा है यह हमने कहा कि यह हो गया देखे यहां क्या है v यह क्या है i a x x यह क्या है देखे e f तो यहां है locus of e f locus of e f और यहां देखे यह locus of i a यह क्या है देखे i a यदि excitation बढ़ाया तो excitation बढ़ाने से e f डैस यह हो गया i a डैस x x यह तो excitation बढ़ाने से देखो यहां डैल है डैल डैस load angle, power angle, torque angle घट गया load angle, power angle, torque angle घटा तो बेटा यह current देखे i a डैस हमारा ऊपर चला गया तो जैसे जैसे excitation बढ़ाएंगे ना तो power factor हमारा leading leading, leading, leading की तरफ घटा हुआ चल रहा है मैं magnitude की बात करता हूँ power factor की ना और armature करन leading, leading, leading की तरफ बढ़ रहा है अब मैंने excitation गो देखे कम किया तो e f डैस यह line मिलाया तो यह i a double dash और xx तो बेटा जब हम यहाँ पर जाएंगे i a dash double dash यह side क्या है देखे lagging तो excitation बढ़ने से excitation बढ़ने का मतलब जब इधर को चले देखे इसमें क्या है leading है और excitation घटने का मतलब किस तरफ को चलना है lagging है तो lagging की तरफ तो यहाँ हम देखते है v curve यहाँ चलते हैं हम लोग v curve तो v curve देखे कैसे बनेगा यह होता है i f यह होता है i a तो यहाँ सबसे कम कब होगा unity पर यह बनाया जी हमने तो यह किस तरफ आएगा देखे leading के लिए यह किस तरफ बनेगा यहाँ lagging के लिए राइट जी किस किस के बीच में आया है i f और i a के बीच में अब दूसरी चीज चलिएगा inverted v curve inverted v curve inverted v curve तो inverted v curve में यह होगा किस में i f के बीच में और power factor के बीच में तो यह side कौन सी होगी leading मेरे वच्चो और यह क्या होगा lagging मेरे वच्चो यह क्या होगा lagging फिर दूसरी चीज देखेंगे यहाँ दिमाग में यहीं इसी के साथ बनाऊंगा यह हमारा है v यह है i a x x और यह है यहाँ पर e f देखे अब हमने क्या कहा है कि हमने excitation को constant कर दिया ध्यान से सुनिए का नीद में मत आओ है नहीं तो एक लगा रहा मैंने गुमा के नीद में आए तो काफी कुछ बच्चे ऐसे न एक चीज़ देखने को मिली है कि जो बच्चे पुराने हैं न जो बच्चे पुराने हैं यानि जो पहले से तयारी करते हुए मेरे साथ में चल रहे न कहीं न कहीं वही कोस्टेंटली लास्त को लाइब बने होальном है वही लास्त डेखे लाइब बने रहे यह मैंने नोट किया हैसे दोСों ड़ाइससो बच्चों में ज्यादतर नाम व्वह है जो पहले से तयारी मतलब करते आ रहे जो पहले से अपना तयारी करते हो आ रहे न तो ज़्यादतर लोग वही हैं जो लाइब बने हुए है और नई विद्यार्थ में पता नहीं यह जोस कब आएगा तो यहां देखेंगे हमने क्या कहा कि एकसाटीशन इस के लिए एकसाटीशन को हमने कॉंस्टेंट कर दिया और बेटा लोड को हम चेंज कर रहे हैं लोड को हम लोग चेंज कर रहे हैं तो यदि हमने देखो लोड को बढ़ाएंगे यह क्या है लोड का बढ़ना यह क्या है घटना तो load को बढ़ाने से load को बढ़ाने से क्या देखे बात हुई है यह इस तरफ यह क्या होगा EF- तो load को बढ़ाने से अगर यह load बढ़ेगा तो IA हमारा lagging की तरफ चला जाएगा और load अगर घटेगा अगर घटता है तो आईए देखे हमारा ये leading की तरफ चला जाएगा तो ये दिमाग में रखिएगा कि अगर load बढ़ेगा तो load बढ़ने से motor पर जो current है वो lagging की तरफ चलने लग जाएगा जो current है ना वो lagging की तरफ चलने लग जाएगा अब ये समझने की बात होगी ये समझने की बात होगी बिल्कुल उतकल जी बिल्कुल ये ये बिल्कुल बिल्कुल मैंने वो ही कहा ना ये देखने की चीजे हैं कि अगर पहले आपको ये कहे कि ये motor हमारा lagging में operate कर रहा है और अब हम load गटा दे तो हम कहेंगे कि load गटा तो भया power factor मतलब बढ़ा पहले ये करन यहाँ था ये थोड़ा सा और उपर चला जाएगा तो ये होगे देखें motor की कहानी ये होगे motor की कहानी अब बताएए सुमित सर्मा जी नहीं वाले नहीं कहाँ पुराने होगे अरे नहीं का मतलब जो अभी बदलाओ बैच वगएरा से मेरे साथ तैयारी शुरू कर रहे हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ चलो जो नहीं विद्यारती है वो जल्दी से सेर करो वीडियो को रात को तीन बजे राइट जल्दी लाइक करो यार थ्री थाउजन लाइक तो पहुंचाओ जल्दी से चले जी तो यह बेटा आपके पेपर में देखे किसी साव से बनेगा अब अब अब्जेक्टिव के कुछ बात कर लें अब्जेक्टिव के बात कर लें देखो अगर जैसे आपको नहीं सवाल लिखाओं गए आपको और सवाल से किलियर होगा मामला मैं यह कह रहा हूँ कि कोई मोटर है जो पहले से लेगिंग में चल रहा है जैसे मैं कह रहा हूँ कि ए मोटर running a motor aisee likha hai a motor running a a motor running with lagging power factor lagging power factor and load is decreased load is decreased then power factor option a increased option b decreased option c no change option d both a and b देखे बेटा होता क्या है कि यदि अगर ये पहले से lagging में चल रहा है पहले से lagging power factor में चल रहा है और हम इस पर load decreased कर दें हम इस पर load decreased कर दें तो बेटा power factor क्या हो जाएगा देखे increased हो जाएगा क्यों देखो ऐसे ऐसे समझो ये है आपको ये समझ रहा है कि भया ये देखे ये unity के लिए था तो ये पहले बेचारा यहां चल रहा है lagging का मतलब है ये यहां चल रहा है जो धारा है ये यहां है अब अगर ये यहां से load घटेगा तो इस तरफ को घटना ये होगा देखे load का घटना ये है load का घटना और इस तरफ clockwise को चलना ये है load का बढ़ना load का बढ़ना तो load अगर घटेगा तो power factor देखे बढ़ेगा ये कब है जब ये already देखे lagging में operate हो रहा हो चलिए जी next आगे चलेंगे तो synchronous motor synchronous motor self start नहीं है तो synchronous motor को self start करने के हमारे पास में अलग-अलग विधियां होती है अलग-अलग method होते हैं हमारे पास में जिसमें एक method होता है हमारे पास में एक method होता है हमारे पास में की DC motor starting एक मैथड होता है हमारे पास में इंडक्शन मोटर स्टार्टिंग और एक मैथड आता है फिर हमारे पास में यहां डेमपर वाइन्डिंग स्टार्टिंग एक आता है यहां डेमपर वाइन्डिंग स्टार्टिंग रैट जी एक आता है डेमपर वाइन्डिंग की दिना है। BECƏ ध्यान देना है स्टार्टेंग मेठेड पर तो जब हम इस्टार्टेंग मेठेड की बात करेंगे ना तो इस्तार्टिंग मेठेड में आपको को देख रहा है है एक होता है हमारा dc-motor i started तो बाबा ध्यान दिजिएगा DC motor starting में हम synchronous motor को DC motor से mechanical coupled करते हैं और यह जो number of pole है यह pole अगर P है तो यहां भी pole P है तो हम क्या करते हैं इससे पहले गुमाते हैं हम लिखते हैं when it pick up the 70 to 80 percent speed then when it pick up the 70 to 80 percent speed then first disconnect the then first disconnect the motor disconnect the DC motor and apply excitation apply excitation apply excitation then apply excitation then motor enters into the synchronism motor enters into the into the synchronism into the synchronism motor synchronism में परवेश कर जाता है तो ध्यान से सुनिएगा आप वर्डिंग क्या है कि यहां DC motor सिंक्रों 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 मोटर को मेकेनिकल का पल्ड कर दिया जाता है दोनों के नंबर और पोल को सेम रखा जाता है जब यह सत्तर अस्री परसेंट स्पीड पिक अप कर लेता है तो पहले DC motor को यहां से अटाएंगे और इस्टेंटली हम लोग ration apply करेंगे तो oxidation देखे आपको एक चीज केलियर कर दू कि दो चीज़े हैं बेटा यहां एक है आर्मेचर का flux और एक है रेगे यह होता है synchronization तो याद रखिएगा कि motor में motor में आगे क्या भागता है motor में आगे चलता है यह आर्मीचर का flux और generator होता बेटा यह बहुत important है अगर generator होता तो जैसे यह F है तो generator में और यह है राइट-जी यह फाई-ए है तो generator में आगे कौन सा चलता है 5 F चलता है उसके बाद में 5 A चलता है तो ये case किस का बनता है सिंक्रोनाइजेशन अब DC motor स्टार्टिंग के बजाए अगर हम लोग कहें अगर हम लोग induction motor स्टार्टिंग कहें इंडक्शन मोटर को भी हम लोग इस्तमाल कर सकते हैं स्टार्टिंग के लिए तो देखें इंडक्शन मोटर स्टार्टिंग क्या है induction motor starting देखेगा induction motor starting को देखे विद्धार्तियों हम कैसे करते हैं और कैसे हम लोग देखे लिखते हैं जी तो हमने कहा है कि यहाँ पर induction motor को और यहाँ synchronous motor को mechanical coupled कर दिया और जो चीजे हमने देखे यहाँ अपनाई है सेंड भूही करना है जब ये 72-80% speed को pick up कर लेगा तो पहले disconnect इसे करना है नहीं तो फिर क्या होगा ये अगर सिंख्रोने जब में पहुँच गया तो ये इस पर load बन गया ऐसा नहीं करना इसे disconnect करना है यारे कि यही तरीका अपनाना है एक होता है देखे डैमपर बाइंडिंग एक होता है डैमपर वाइंडिंग तो डैमपर वाइंडिंग देखे हम silent pole में प्लेस करने की सुविदा हमारे पास होती है जो भी motor हम लोग लेते है ये ये ज़्यादा तर हमारे क्या है silent pole type तो ये pole faces है देखे तो यहां हम लोग एक band winding प्लेस करते हैं जिसे हम कहते हैं डैमपर वाइंड नहीं तो इसमें कुछ लाइनों को जोड़ना पड़ेगा देखे लाइनों को जोड़ना पड़ेगा देखे क्या क्या लाइन है हम कहते हैं कि with the help of with the help of damper winding damper winding a synchronous motor start running as synchronous motor start running as induction motor running as induction motor with the help of damper winding a synchronous मोटर स्टार्ट रनिंग एज इंडक्शन मोटर यह चलने लगा किस कैसे इंडक्शन की तरह चलने लगेगा किस के मदद से डैंपर बाइंडिंग के मदद से now now when it pick up the 70 to 80% speed 70 to 80% speed then excitation apply then excitation apply and motor enter motor enters into the synchronism into the synchronism कि इसमें देखें सिंक्रोनिजम में तो डैंपर माइंडिंग बड़ा इंपोर्टेंट है याद यह भी रखना है कि डैंपर बाइंडिंग औल्सो रिडियोस अरे भाई जो इंडक्शन मोटर स्टार्ट है न इसे ही हम पोनी मोटर कहते हैं induction motor starting में ही जो motor इस्तमाल होता है pony motor समझे यही pony motor है कुछ और नहीं है अब देखे damper binding also reduced hunting also reduced hunting मतलब की fluctuation तो damper binding हम लिखेंगे also reduced hunting देखें जी next हम लोग लिखेंगे कि perfectly जो भी perfectly synchronized या जो perfectly synchronous synchronism में काम कर रहा है बिल्कुल बिल्कुल कोई EMF नहीं होगी कब जब यह perfect synchronism में जाएगा तो damper देखो ना कुछ चीज़े ऐसी मेरे सब्द बोल जो है ना वो निकल ही रहे और बच्चे ने message कर दिया इसको कहते हैं यहाँ दिमाग का जुड़ना synchronization तो देखें damper binding में हम लिखते हैं कि no EMF at synchronous या at synchronous speed no EMF at synchronous speed चलिए जी चलिए विद्यार्थियो तो आपको ध्यान यह देना है कि normally जब भी हम synchronous generator के भी perfectly देखें हम बात करते हैं तो यह जो operate होता है यह क्या है डेल और यह क्या है देखें 180 minus डेल तो यह stable operating region कहलाता है stable operating region कहलाता है कहां से कहां तक डेल से लेकर 180 minus के डेल इसके बीच में ही यह operate होता है चलिए विद्यार्थियो next चलते हैं तो ये हमने देखे synchronous को खतम कर लिया है ये हमने देखे synchronous को पूरा खतम किया है एक भी चीज़ को छोड़ा नहीं है तो अब अपने दिमाग में प्लीज वो ही एक छोटी से exercise दोहराएंगे जो हमने transformer के वक्त या समय या induction के वक्त पर दोहराई है तो एक बार वो ही exercise हो जाए ल exercise करो और बताओ कि कुछ दिमाग में घुसा या नहीं हमारा दिमाग इतना powerful है कि अगर हम अपने दिमाग को ये command देंगे कि दिमाग ठक गया तो तभी दिमाग मानेगा कि वो ठक गया अगर हम अपने दिमाग को उत्सहा और उर्जा से भरपूर जाते हैं तो अपने कमांड ही आप इन्पुट के तोर पर देंगे कभी भी निरासा जनक और निगेटिव कमांड नहीं देंगे तुझे ठक गया तुझे नीद आ गई तुझे ये हो गया तो कभी भी आप निरासा जनक कभी भी इतना निरासा जनक कमांड अपने दिमाग को नहीं देंगे है न तो अपने दिमाग को हमेशा उत्साहा वर्धक कमाड देंगे उत्साहा वर्धक कमाड देंगे अपने दिमाग को तो निरासचनक कमाड नहीं देंगे चलिए तो जल्दी से अपने दिमाग में सारी चीजों को रिकॉल करेंगे फड़ा पड़ से रिवाइज करते हुए चलें वट फड़ा वट से जरा घूम के आ जाओ जल्दी जल्दी से चलो जरा लड़ो मता अपस में नाराज होने लग जाते हो तुमने है अधार अधार किया जाता है नोट कर लो इस लिप टेस्ट किया जाता है हमारा डारेक्ट एक्सिज रियक्टेंस और क्वाड्रीचार एक्सिज रियक्टेंस को देखने के लिए लिख लो जरा स्लिप टेस्ट को हम पर्फोर्म करते हैं स्लिप टेस्ट हम पर्फोर्म करते हैं डारेक्ट एक्सिज रियक्टेंस को नापने के लिए यह हमारा silent pole में exist करता है यह हमारा silent pole में exist करता है अरे hunting means some fluctuation is there not in simple in short यार quadrature axis reactance और direct axis reactance को नापने का काम करता है ज्याद करने का काम करते हैं हम लोग हंटिंग यार हंटिंग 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 यह हलका है तो हंटिंग ज्यादा होगी डैमपर वाइंडिंग लगा दिया है भारी होगी तो fluctuation भी कम देखने को मिलेगा यह है बस अंटिंग क्या सर जनरेटर silent pole टाइप होता है यार वेरी गुड वेरी गुड आगे बढ़ें क्या आगे बढ़ें आगे यहां वारिष वारिष नहीं हो रही तो अब तो जो स्वे होंगे बीच में दस ग्यारा बज़े भी तो सो गए तो बच्चे अब तो उठ जाने चाहिए ते यहार आम ही करेंगे मेरे साब से अब तो साड़े तीन बज़ गए चलिए विद्यार्थियो तो नेक्स्ट आते हैं हम लोग डी सी मोटर पर जो बड़ा टॉपिक है न इसको खतम करते है और इंपॉर्ट है डी सी मोटर नेक्स्ट से देखे हैं हमारा डी सी मोटर चलिए विद्यार दियो DC motor फड़ा पर से आ जाएंगे देखिए DC motor हम लोग कह रहे हैं कि आर्मी चार हमारी कहां पर है रोटर में है आर्मी चार winding कहां पर है बिटा ये रोटर में है और field winding कहां पर है देखिए ये हैं हमारी stator में देखिए कहां पर है इस stator में और नियम देखिए कौन सा है जो हम लोग अभी तक नियम लगाते आए हैं वही नियम हमारा यहां पर भी काम होगा कि वहने current carrying conductor place in a magnetic field एक्सपीरियन से force और यही आपको दरसाता है कि machine में दो magnetic field होने चाहिए इसका दूसरा मतलब यह भी आप जाज सकते है तो यहां पर आप लोग को DC motor में मैं चल दा हूँ देखे equivalent circuit की और directly back equivalent circuit की तरफ तो यह आजाता है back EMF यह आता है यहां पर armature resistance और यह आता है देखे terminal में voltage यानि की V तो यहां हम लोग जब armature current लिखते हैं पहली बात तो EB बराबर होगा NP 5Z upon 60A यह होता है back EMF कहां होगा armature में तो IA बराबर V minus EB upon में देखे RA आईए बराबर V minus के EB upon में RA यह एक normal equivalent circuit बना कर हम लोगों ने जाचा है और देखा है यहां ध्यान देंगे विद्यार्थी जो important role play करेगा अगर मैं N देखता हूँ तो N directly proportional EB upon में 5 यहां से जो relation आता है बड़ा important relation है N1 बराबर या N1 upon N2 बराबर EB1 upon EB2 into 52 upon 51 मेरे कहने से लिखो और भहिया 100% chances relation पे कुछ न कुछ सवाल बनने का कुछ न कुछ सवाल बनने का इस पर बिलकुल chance रहेगा EN1, N2, EB1, EB2, 52 और 51 यह कहां से बना यहां से बनता है फिर ध्यान यह देना है कि हम लोगों ने जब यह लिखा तो इसी से हम क्या लिख रहे हैं V minus IA, RA upon 5 अभी देखिए इसका भी इस्तमाल करेंगे अब हमने चलना है देखें ध्यान से देखेंगे हम चल रहे हैं, हमने लिखा यह EB है तो हमने armature जो power है वो हमने देखें कितना लिखा EB into IA यह power है armature में EB into IA बिल्कुल और अगर हम torque की बात करते हैं तो torque होता है armature में power upon में angular speed यह सुत्र होता है यह original formula है देखो machine में torque का यह formula है 100% important formula है यह हलके में मत लेके चलना यहाँ पर चलेंगे देखें EB का मतलब है IA और वुमेगा का मतलब होता है यहाँ 2 πाई N upon में देखें 60 को यहाँ भेज़ देते हैं तो विद्यार्थियों यहाँ अगर EB के हम बात करते हैं तो यह होगा N P 5 Z upon में 60 A गुणा में 2 πाई गुणा में I यह हो गया देखो यह N से N कटा 60 से 60 कटा तो तो बराबर P Z upon में 2 πाई 5 I A और यह क्या है देखे 5 I A TORG के लिए Original Relation Very Very Important है TORG के लिए Very Very Important Relation यह देखे एक बचे ने अभी सुतर लिखके बताया चलो जी तो मैं इसको भी जरूर जोड़ना चाहूंगा Condition for Condition for Maximum Power मैं बिल्कूल जोड़ना चाहूंगा तो E B बराबर V by 2, E B बराबर V by 2, इसे भी मैं बिल्कुल आविश्यक जोड़ना चाहूँगा, तो विद्यार्थियों, यहां देखेंगे TORG directly proportional to 5 I A, बहुत ही ultimate संबंद आये यह भी, TORG directly proportional to 5 I A, और एक relation क्या बना देखो, यह, एक relation हमारा क्या है यह, अब ध्यान से देखना है, हम लोग जो classification और motor कर रहे हैं, वो हमारे लिए बड़ा ही important आने वाला है, क्यूं देखो, एक हमने बनाना है, सबसे पहले बनाया, separately excited, separately excited, separately excited में कोई tension लेने की बात नहीं है, normally यह क्या है, EB, और स्वरी, यह क्या है देखी, I A, यहाँ पर देखी, V, यह रखा हमने आईए, तो इसे हम किसी अन्य बैटरी के द्वारा, excitement या फिर, देखे, हम flux को generate कर रहे हैं, यह आगता है, आईएफ, तो इसमें जो यह, आईएफ है, आईएफ बराबर होता है, VF upon RF, तो विद्यार्थियों जो फाईएफ आता है, वो directly proportional to IF, तो separately excited में भी, यह हमारा constant ही लगबग बना होता है, यह देखेगा, separately excited motor, और यहाँ, EB बराबर क्या, V minus के, IA, आर, EB, minus, EB बराबर, V minus, IA, आर, आर, आ, यहाँ तक लिख लिया सबने, हाँ, brush drop 2 volt, अगर लेना चाहे लिजिएगा, brush drop 2 volt लेना होगा लिजिएगा, नहीं ले रहे हैं, तो मत लिजिएगा, brush drop बहुत जादा important नहीं है, brush drop का, किलियनली मतलब होगा, 2 volt से, 1 brush पे 1 volt, तो 2 brush पे 2 volt, ले लिजिएगा, दरवायज आप छोड़ दीजिएगा, कोई मतलब नहीं है, तोड़ा side में हो जाता हो, यार मैंना, लिख लिए हैं सबने, तोर्क, directly proportional to phi, I, A, एक हो मिला हमें separately, फिर दूसरा देखो, एक होगा, देखे, series, एक क्या होगा हमारा, series, तो ये हो गया, देखे, C, या कहें, I, A, भाई, series में तो यही है ना, और क्या है, तो magnetic flux phi, कहां से आएगा, इसी I, A से बनता है, इसमें आप इतना ही धियान देंगे, E, B, बराबर हमें पता है ना, यार, ये normal है, I, A, हमें पता है कि R, A, और R, SE, ठीक है जी, चलिए, next, आगे देखेंगे, आगे देखेंगे, हर एक चीज के पीछे जो लिख रहा हो ना, बोड पे, कुछ ना कुछ कारण है, बिटा, इनके पीछे, ये SE नहीं आ जाते, कहीं नहीं लिया ना, जन्रेटर उतना ज्यादा पूस्ता नहीं जितना ये motor की चीज़े आती है, motor की characteristics आती है, इसलिए मैंने जन्रेटर को चलो बाद में ले लें, कोई बात नहीं, तो third number पर आता है, देखिए, संट, थर्ड नंबर पर देखिए, क्या है, संट मोटर, तो संट मोटर हमारा बनेगा, देखिए, ये RA है, यहाँ पर ये EB होता है, यहाँ पर terminal voltage V है, ये IA है, ये देखो I है, तो यहाँ जाएए, यहाँ देखेंगे, ये RSH है, ये देखिए, ISH है, तो फाई, डारेक्ली परपो personal, देखे, ISH और विद्यारतियों, ये क्या बनता है, यहाँ, constant बनता है, और IA, ये देखेंगे, दिमार्ग में रखेंगे, ISH क्या होता है, V upon RSH होता है, तो I में से, I- के ISH बराबर क्या आता है, देखे, IA बनता है, और यहाँ हमें EB बराबर क्या मिलेगा, V माइनस के IA RA, देखे, फाई यहाँ पर क्या है, constant, नेक्स चलते हैं, देखे, compound, नेक्स चलेंगे हम लोग, compound पर, तो compound को हम दो तरीके से पढ़ते हैं, compound, मोटर को हम दो परकार से सीखते हैं, एक होता है, देखे, long shunt, फड़ा पड़ देख लेते हैं, एक होता है, देखे, long shunt, या चलिए, long shunt की जगे, आपको आज थोड़ा सा लगवे, मैं बताता हूँ, compound आप दो तरीके से चलेंगे लेकर, एक होता है, cumulatively, cumulatively का मतलब होगा, कि जो total flux है, वो हमारा sunt और series, दोनों का देखे, resultant मिलेगा, और एक होता है, हमारा differential, तो differential का मतलब होगा, differential का मतलब होगा, कि जो total flux है, वो phi sh या phi sc, इनका मतलब है, generally difference, यह नहीं होगा, कि इसके मतलब यह, इन दोनों में से difference, यह होगा, differentially का मतलब, तो cumulatively का मतलब होगा, कि दोनों का effect, जुड़ा हुआ है, और differential का मतलब होगा, कि दोनों में minus है, बेटा, चलिए, characteristics आ जाते हैं, compound की characteristics, उतने ज़्यादा important, नहीं है, कि बनाना आप लोगों की मस्बूरी ही है, compound की characteristics ऐसी नहीं है, अब बताओ, ज़रा क्या-क्या चल रहा है, Sunfield is stronger than series, बिल्कुल भाई, अभी चलो, आ जाता हूँ, मैं आप लोगों के, सवालों के जवाब पर भी आऊंगा, अभी, अभी देख लो, कि क्या-क्या बच गया तुम लोगों का न, देखो, यहाँ एक चीज़ को और लिखाना बूल गया हमाई, जो पेपर के लिए खास बनेगा, देखे बेटा, पेपर के लिए और क्या खास रहेगा, यहाँ जो स्रीज फिल्ड है, स्रीज फिल्ड, थिक वायर, यानि कि मोटे तार, थिक वायर और लैस तार्ण से बनता है, जो संट है, वो थिन वायर और मोर तार्ण, थिन वायर और मोर तार्ण से बनता है, अब देखे विसेस्ताओं पर आएंगे, कि विशेश्ताइं हम कैसे लिखेंगे paper के लिए शृऴ और संध तो आज कल ऐसा trending है कि कुछ ना कुछ characteristics पूछ ही रहा है कुछ ना कुछ characteristics पूछ ही ही लेता है और characteristics से numerical से क्या characteristics से numerical भी निकलते हैं तो देखे विद्यार्थियों दो तीन चीजे मैं लिखना चाहूंगा आपके लिए देखे क्या क्या चीजे हैं अभी हमने ये कहा है कि जनरली हम लोग नोट करके चलेंगे तीन परकार की करेक्टरस्टिक्स को वो तीन परकार की करेक्टरस्टिक्स देखेंगे क्या है और आर्मेचर करंट और तीसरा है तोर गॉर रप्तार में ये तीन करेक्टर अपके लिए काफी इंपर्टेंट रहती है देखें तो चलिए पहले हम लोग ले ले लेते हैं संट मोटर के लिए ही तो संट मोटर में आप ये देखेंगे कि जो फाई है वो तो भाईया है देखे constant फाई constant यानि की torque जो बनता है ये तो बनता है देखे IA और जो speed है वो बनती है V-I A R A तो पहली जो characteristics मैं ले रहा हूँ ये मैं ले ले देखे speed और armature current तो armature current ये है और speed ये है एक बात बताईए जैसे जैसे मैं IA को बढ़ाऊँगा अगर no load speed ये है तो speed गिरेगी characteristics ये बनी अगर मैं आपको paper में ये दिखाऊँगा या दूँगा तो बताईए आप पहचान सकते हैं कि नहीं चलेंगे B पर अगर B में हम कहेंगे torque और armature current तो ये देखेंगे ये क्या है IA ये क्या है तो इसका मतलब क्या होगा जैसे जैसे ये बढ़ेगा IA वैसे वैसे बढ़ेगा किस तरह का relation है देखे linear अब एक बात बताईएगा अगर मैं ये कहूँ कि यार एक के साथ तो बढ़ने से बढ़ा है और एक के साथ घटने से linear में घटा है इसका मतलब है linear बढ़ना linear increase करा और इसका मतलब है देखे linear way में ही एक line पर ही देखे ये decrease किया तो यानि की जो एन और अब देखो जो एन और टॉर्ग में हम दिखाएंगे तो टॉर्ग और एन एक दूसरे के इनवर्सली पर पोर्पोर्स्टनल बनेंगे तो यहां क्या है एक लाइन ऐसे यह बनाओ संट के लिए यह बनाओ जड़ा संट के लिए संट के बात करेंगे तो यह लगाए यह लगाए यह रेलेक्शन लगाए तो स्रीज मोटर हमने देखना है तोर्ग डिरेक्ली पर पोर्पोर्जनल तो आईये स्क्वार और यहां देखेंगे इस्पीड इनWERSली पर पोर्पोर्पोर्जनल तू आर्मीचर कर ep तो हमने ए में कहा इना में एचंपीड यानिकि armature current में और speed में तो इसका मतलब क्या है universally proportional तो जैसे जैसे ये IA जैसे जैसे हम लोग क्या कह रहे हैं कि IA अगर कम होगा तो speed बहुत अधिक होगी तो स्रीज मोटर never be run at no load हम क्या कहेंगे never be run at no load because at no load because at no load it pick up because at no load it pick ups pick up very high speed very high speed it pick up very high speed फिर दूसरा देखे B यह definitely यह कब है before saturation यह कब है before saturation saturation के बाद में तो directly proportional to I आता है तो torque और armature current को यह देखेंगे तो यह आपस में relation बनेगा यह आई ए हैं यह relation आता है आपका इस तरह से तरह से अब आपको यहां देखना हैं इस तरह से अगर मैं C की बात कर रहा हूं तो देखो यह आया है तो यहां तो यहां जो relation आया है वो क्या है देखें under root and inversely proportional to under root T यह relation बहुत important बनता है अब देखेंगे जी यदि हमें यह कहा जाए कि if देखें before saturation यहां कहेंगे कि after saturation इसी case को आगे लेते हैं after saturation के बाद में after saturation torque directly proportional to IA क्या बन जाता है देखें torque directly proportional to IA after saturation torque directly proportional to IA यानि कि जो linear जो मैंने कहा ना saturation के बाद में linear relation बन जाएगा तो इसको भी आप याद रखेंगे काफी important होते हैं स्रीज और संड के देख लिजें बाकी के आपको बनाने की विज़रत नहीं है यार स्रीज और संड से ही numerical निकल के आता है स्रीज और संड से numerical निकल के आ जाता है after saturation torque directly proportional to IA मेंसे एक straight line बन जाएगा वेरी गुड वेरी गुड चले बेटा नेक्स चलेंगे नेक्स चलेंगे देखे स्पीड कंट्रोल करने के मैथड पर और यहां पर दो मैथड देखने बहुत ही जरूरी होंगे और साथ में कि अभी चलेंगे देखे हम लोग इस पीड कंट्रोल ओफ डी सी मोटार लास्ट लास्ट में आते आते तुम लोग आपस में लड़ बैठे हैं अब मनाते रहो एक दूसरे को लड़नी रहते हैं या प्यार में लड़ाई कर रहते हैं एक सीरियोस वाली होती है बाई ऐसे मत करना है नहीं ऐसा मत करना बाई देखे बेटा नेक्स चलते हैं इस पीड कंट्रोल तो इस पीड कंट्रोल में हम अपनाते हैं दो अलग अलग तरीके एक है देखे आर्मीचर कंट्रोल मेथड तो भाईया इसके सामने लिखेंगे आप बिलो बेस स्पीड इसके सामने हम लोग क्या लिखेंगे देखें बिलो बेस स्पीड ये इस्तमाल किया जाएगा बेस स्पीड से कम पर यानि आर्मीचर कंट्रोल मेथड का मतलब है एन डारेक्ली परपोर्शनल वी माइनस आई ए आर ए अपान फाई जैसे जैसे आर्मीचर के रजिस्टेंस को बढ़ाते चले जाएंगे यहां इसे है वैसे वैसे रप्तार कम होती चले जाएगी तो हमने कहा कि आर्मीचर का जैसे जैसे बढ़ेगा ना तो वैसे वैसे स्पीड एक घठेगा तो भहिया आर्मेचर कंट्रोल मेथड इस्तमाल करेंगे below base speed next है हमारा field flux control method field flux control method next है field flux control method तो armature control method यहां चलेंगे देखी field flux control method तो यहां देखेंगे देखी above base speed above base speed तो above base speed आपको focus करना है कि यदि 5 degrees होगा तो speed यहां पर बढ़ेगा right जी field flux control method above base speed अब देखेंगे आपको बड़ा important यहां पर एक graph बनवाऊंगा जहां से paper में बनने का chances परभू के दिया से बिलकुल रहेगा देखें विद्यार्तियों हम चलते हैं यहां base speed हम चलेंगे यहां base speed और यह होगा torque और power तो यहां पर power देखें base speed से कम कौन सा method बोलो armature control method armature control method और base speed से आगे यानि की ज़्यादा पर field flux control method तो armature control method में power variable और torque constant यहां पर torque variable और power constant तो मेरे बच्चों इसे कहते हैं constant torque और यहां पर एक method और होता है वार्ड लियनौर्ड control method वार्ड लियनौर्ड control method वार्ड लियनौर्ड control method एक बहुत ही अच्छा method आता है देखें wide range of speed control is possible wide range of speed control is possible wide range of speed control is possible wide range of speed control की कहीं विद्यार्थियों हम जिकर करते हैं या बात करते हैं यह सिर्फ हमें एक ही जगहें देखने को मिलता है और यह क्या होता है वार्ड लियनौर्ड generator इंडक्शन इसमें मशीन हमारी बहुत ज्यादा इस्तमाल होती है है ना तो इसलिए थोड़ा भारी बरकम है लेकिन जहां कोई काम नहीं करेगा यहां यह आपका साथ देगा वार्ड लियनौर्ड control method जहां कोई नहीं काम आएगा यह यह आपको बहुत मदद करेगा इसलिए आज भी बहुत famous होता है speed variation में यह आज भी बड़ा famous माना जाता है speed variation के condition में तायड ना होगे जी speed control चलिए next आप लोगो यह लिखो बिटा लिखो इनको छोड़ना नहीं है यह जितना लिखाया ना अगर यह भी करके चलेगे तो एकजाम में दो उठा दोगे सारे सवाल करके आओगे चलिए next देखते हैं यहीं पर हम लोग देखे टेस्टिंग टेस्टिंग के लिए दो मैथट अपनाते हैं टेस्टिंग के लिए दो मैथट बिलकुल बड़ी machine बन जाएगे वाई यह टेस्टिंग के लिए हम दो मैथट अपनाते हैं एक होता है टेस्टिंग के लिए दो मैथट अपनाएंगे तो विद्यार्थियो एक मैथट होगा स्विन बार्न टेस्ट स्विन बार्न टेस्ट तो यह देखेंगे स्विन बार्न टेस्ट का मतलब होता है यह नो लोड टेस्ट हम क्या कहेंगे देखी नो लोड टेस्ट तो स्विन बार्न टेस्ट नो लोड टेस्ट है यह no load पर perform किया जाता है तो यहाँ लिखते हैं not possible for not possible for DC series motor यह important आएगा not possible for DC series motor यह DC series motor के लिए संभव नहीं है एक आता है विद्यार दियो Hopkins test होपकेंसन टेस्ट जो होता है होपकेंसन जो टेस्ट है यह आपका एक फुल लोड टेस्ट होता है तो अब देखें जी क्या करते हैं दो आइडेंटिकल मशीने लेते हैं दो आइडेंटिकल हम लोग मशीने लेते हैं और इन आइडेंटिकल मशीनों को आपस में हम लोग जोड देते हैं कैसे इलेक्ट्रिकली भी और मेकैनिकली भी तो अगर आप प्रेक्ट्रिकली जरा सोचके देखेगा भाई आप प्रेक्ट्रिकली जरा सोचके देखना अगर ऐसा हम कर दें और एक बार इसे हम चला दें तो यह घुमेगा बिजली बनाएगा जन्नेटर फिर यह सप्लाई से देगा तो यहाँ यह दिमाग में रखना है कि 5G greater than 5M तभी यह जन्नेटर होगा तो यहाँ से जो V और I यानि कि जो पावर इंपुट है भाई एक बात बताईए अगर हमने चला के छोड़ दिया तो यह आनत तक चलता रहेगा यह दि कोई losses ना हो लेकिन क्या यह संभाव है संभाव नहीं है losses होंगे losses होंगे तो हमें यह क्या है हाँ सरकलास लगातार चल रहा है इवनिंग से बिल्कुल हाँ लगातार चल रहा है कल साम से यह तो यहां losses होंगे अगर हम लगातार इसको चलाए रखना चाहते हैं तो जितने यह losses मिल है इतना ही हम input यहां से दे देंगे तो देखे होपकिन्स टेस्ट में जो पावर इंपुट है जो पावर इंपुट है वो हमें क्या देगी होपकिन्स टेस्ट में वो क्या है देखे वी आई और यह होता है टोटल लॉसिस ये क्या होता है टोटल लॉसिस ये क्या होता है टोटल लॉसिस तो हमने पावर जो इन्पुट है ये क्या है टोटल लॉसिस तो अगर इन मशीनों में सपोज इसमें 500 है ये भी 500 है तो यहां पावर इन्पुट हजार नहीं होती पावर इन्पुट का इसका मत 500,000 तो इसका जाड़ जादा कितना होगा 1030 तो इन्पुट कितना होगा लोस के रूप में क्योंकि डीसी मोटर की जो एफिशन्सी है वह 85-90 तक होती है भाई कोई दिक्कत वाली चीज नहीं है इसमें तो डीसी मोटर से जब हम टेस्टिंगी बात करेंगे स्विन बंट है नो लो टेस्ट है तो सिरीज में नहीं कर सकते हैं लेकिन होपकिन टेस्ट को हम लोग फुल लो टेस्ट पर करते हैं इसमें हम लोग किसी से भी टेस्ट हैं हम लोग कर सकते हैं राइट जी बताइए हो जाएगा क्या अगर मैं कह रहा हूं कि हौपकिन टेस्ट में जो पावर इन्पुट है वो 200 वाट है तो लॉसिस बताइए दोनों मशीनों में तो हम दोनों मशीन में लॉसिस कितने लिखेंगे 200 वाट तो 100 इसमें वाट में क्योंकि यह दोनों मशेन यह जो दोनों मशेन है बोथ मशेन इस आइडेंटिकल यानि कि सेम है दोनों मशीन बताए कि Hopkins Tats का समझा आया की नहीं काम पॉराइड जी बताए ये समझा आया की नहीं हो जाएगा चलिए विद्यार्थियो तो अभी ये जिकर केरें हमने हम दिशी के लिए नाओ अभी हम लोग चलेँगे देखिए यहहां जनेटर के लिए तो यह डीशी मशीन्स में हमने दोनों के लिए यह टेस्टिंग देखा है तो efficiency की equation आपकी generator के बाद में बनवाऊंगा efficiency की equation है ना वो generator के बाद में देखेंगे तो अभी क्या है देखे DC generator DC generator parallel operation बच्चा बताए इसमें बता रहा मोटर में मोटर में क्यों करें हम parallel operation 11 आवर होगे हमारी class चलते हुए 1,2,3,4 11 आवर होगे है चार बज गए है चल यह बड़ी अच्छी बात है आप लोग भी बदाए के पात रहे है breaking बताओ चलो breaking भी बता देता हूँ यार तुम लोग नाराज ना हुआ करो हाँ back to back भी ही है चलो जी breaking देखो बेटा हम लोग तीन परकार की breaking करते हैं हम लोग तीन परकार से यहां breaking करेंगे हम electrical breaking की बात कर रहे हैं एक होता है री जनरेटिव ब्रेकिंग री जनरेटिव ब्रेकिंग यानि कि जब आर्मेचार में जो back EMF है यह हमारी तर्मिनल वोल्टेज से ज़्यादा हो जाए यानि कि जो back EMF यह है बैक EMF टर्मिनल वोल्टेज से ज़्यादा हो जाए तो यहां जो करेंट है वो लेने की बजाए यह सप्लाई देगा इस गौल्ड है री जनरेटिव ब्रेकिंग अब देखिए जी जनरेटिव ब्रेकिंग का मतलब जब कोई मोटर था जब कोई ट्रेन है वो किसी इस गौल्ड ब्रेकिंग नेवर भी पॉसिबल नेवर भी पॉसिबल इन डी सी नेवर भी पॉसिबल इन प्लेंडी सी श्रीज मोटर DC स्रीज मोटर DC स्रीज मोटर में कभी भी region native breaking संभाव नहीं है तो अब देखे जी एक बच्चे ने मुझे सवाली बेजा और मैंने उस समय भी उसे कहा था कि बेटा उस चीज को समझे कभी भी DC स्रीज मोटर में region native breaking संभाव नहीं होती तो हम क्या करते हैं कि in a DC स्रीज मोटर in a DC स्रीज मोटर first we connect first we connect as संट मोटर first we first we connect as संट मोटर first we connect as संट मोटर and then apply then apply regenerative breaking regenerative breaking रा राइट अब देखो कितना बढ़िया है अगर मैं यह कह रहा हूं कि in a traction system in a railway traction system we apply in a traction system we apply regenerative braking then DC series motor then DC series motor runs as option a very very important option okay मैं मत लेना option को next चलेंगे देखे option a हम लिखेंगे संट motor DC संट motor बताईएगा बताईए बिटा जल्दी देखा यही तो गलती हो रही है इसमें जो किताम में रटवा रखा जो किताम में यूद पब्लिकेशन पढ़ रहे तुम यही तो गलती कर रहे हो जब आपने यह कहा कि DC स्रीज जन्नेटर में यह संभव ही नहीं है फिर वोई DC स्रीज में लिखतो दिया आपने DC स्रीज मोटर में आपने क्या लिखा यह in a DC series motor first we connect as a DC sunt motor and then apply regenerative braking never be possible in series motor then when never be possible in series generator then how it is possible to run as a DC series generator कैसे संभा होगे भाई तो in a traction system we apply regenerative braking then DC series motor runs as DC sunt generator runs है जे DC sunt generator यास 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 definitely definitely बिलकुल बहुत अच्छा तो इसे हम लोग मानते हैं best breaking system इसे हम लोग best breaking system देखी मानते हैं तो अब देखेगा अब देखेगा ये mono बीज में सो गया था next चलते हैं एक और होता है देखेए दो और method होंगे हमारे पास में तो वो दो method देखते हैं कौन से हैं एक method हमारा होता है एक method होता है यहाँ पर dynamic breaking तो dynamic breaking में क्या करते हैं हम armature को supply से disconnect करते हैं ऐसे कुछ और यहाँ armature के cross में हम dynamic एक register को देखे connect करते हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा heat produced होती है यह होता है dynamic register एक होता है plugging plugging में हम supply terminal को अगर interchange करते हैं तो armature के cross में V plus यहाँ EB plus V यह high reverse voltage high reverse voltage या high back EMF high back EMF apply across armature and motor stop तो यहाँ plugging में breaking torque breaking torque highest होता है यहाँ देखें breaking torque highest होता है कहाँ plugging में यह लिखा न देखो breaking torque highest कहाँ plugging में best breaking system कहेगा तो regenerative breaking और best यहाँ breaking torque highest कहेगा यह एकदम रोकने वाला जो कि लिखा भी है यहाँ कासने यह क्या है plugging कि चलिए जी नेक्स चलेंगे देखें बात करते हैं एच्छुली यह जो section था ना इसका यह यूडवालीटी में भी होता है मेरे दिमाग में तो यह वाला जो section था वो यूडवालीटी में ही cover करने का था तो अब इसमें जैसे कि हम स्पीड को reverse करने की बात करते हैं यह application तो वो हमारा यूडवालीटी वाली जो 6 गंटी की अलग से है मैं रथन यह मुझे क्या 6 की क्या मुझे लग रहा वो भी 12 की ही जाएगी मेरी मुझे तो कुछ इस परकार का अबास हो रहा है कि वो भी 12 की ही जाएगी चलिए जी अब आप लोग को लिखा देता हूं मैं DC जनरेटर के बारे में DC जनरेटर जो हमारे स्पेशल मोटर है ना स्पेशल मशीन यूडवल लेटी में वो भी सारी कवर होंगी समझे स्पेशल जो मशीन से हमारी तो यहाँ पर चलिए हम लोग DC जनरेटर चलिए अगर दो मिनिट का जरा ब्रेक ले लेते हैं पानी वाली पी ले देता हूं मैं भी है ना थोड़ा पैर भी मेरे जाम हो गई है आज लग रहा है मुझे बारा गंटे जाएगी कोपी भर गई देखो यह सारी चीज मुझे याद है चलो पानी वानी पीलो जरा आप लोग भी यहां पानी पीलो और जर्दी जरा सेयर मार दो सबको ना सेयर लाइन से याद चाहे कोई देने ही नहीं आ रहा है आप चार बज़िए तो सब सो गए होंगे बाई अपने साथ में औरो को भी क्यों परेशान करूंगा याद कहीं जाना नहीं है भाई दो मिनिट का ब्रेक दे रहा हूं जरा पानी वानी पीलीजिए कहीं जरा बीजिए अन्एट का याद में आउड्मवजिदर्स आपने चाये आपने नहीं वात लिए वानी उङे फिरसे भी के चाहत है रहा है जरेना और आलाते रहा है है ऴ没有ेटादों दो सबसे दो सकी है झाल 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 चलिए जी वापस लोट ये सभी लोग वापस लोट ये जन्नेटर गए कहीं छोड़ेंगे पाउस्टम भी करना अभी तो अभी कहां छोड़ देंगे क्लास को मज़ा आया देखो और शिट बारिस के घारन रूम में पानी आ गया चलो चलो अच्छा है बहुत अच्छा है पिल्कुल आप लोगों में न वो जोस तो मैं भर चुगाओं कि आप लोग अब जीवन में मुझे इतना जरूर भरोसा है आप लोगों पर कि आप जीवन में कभी दिक्कत को फेस नहीं करेंगे आप जीवन में कुछ भी पार कर जाएंगे कुछ भी किसी भी तरह की ट्रेनिंग हो किसी भी तरह का पेपर हो एक जंग को किसी भी जंग को जीत जाएंगे क्योंकि आपमें वो जजबा पैदा हो गया है कौन सा अपने लिए कुछ कर गुजरने का महनत कर गुजरने का तो वो जजबा पैदा होना बहुत ही जरूरत है वो जजबे को पैदा होना बहुत ही जादा आवेशक है कि दोसों से कमने देखो काम चलेगा ना पाप लगेगा आप लोग जल्दी से आओ फड़ापट 200 प्लस देखें डीसी जनरेटर भी जांग अब क्या नहीं यह यूट्यूब 12 गंटे से ज्यादा की जो क्लास है न रिकोर्ड नहीं करने देता मतलब कि यह 12 गंटे से ज्यादा स्ट्रिमिंग नहीं करने देता नहीं तो मैं दो खीज देता पाऊ स्ट्रम की तो यहां हम कहेंगे ईजी बराबर एन पी फाई जैड़ अपॉन 60 ए यहां देखें लैप वाइंडिंग लैप वाइंडिंग में ए बराबर होते हैं पी पैरलल पाथ तो याद यह रखना है कि कि जितने भी पैरलल पाथ बलाद जितने भी पोल है सब्यार हमने कहा कि छे पोल है तो यहां पैरलल पाथ भी हमें छे ही बनाने होंगे हमने कहा हने तें बाइंडिंग तो वेव बाइंडिंग में ए बराबर दो सपोज यहां पर भी छे हैं तो यहां मेरा पैरलल पात दो ही बनेंगे तो दो का मत्रब है छे मैं से तीन इधर जाएंगे और तीन इधर जो conductor हमने दिखाए हैं यह इस तरह से तो यहां देखे छे को बनाने का यह तरीका कित्रे पैरलेल पाते एक और दो यहां एक दो तीन चार पांट छे तो यह होता वेव बाइंडिंग लैब बाइंडिंग हमेसा देखे हम क्या लिखेंगे हाई करांट हाई करांट लो वोल्टेज है ना वैल्डिंग में भी आप इस्तमाल करते हो वैल्डिंग में भी आप इस्तमाल करते हों कि हाई करांट लो वोल्टेज है वेव बाइंडिंग किसके लिए इस्तमाल करेंगे ह और लो करेंट के लिए हाई वोल्टेज और लो करेंट के लिए तो लैप के कहानी हो गए देखें वेव बाइंडिंग के कहानी हो गई बिटा इसको याद रखना है एजी वान अपोन इजी टु बराबर ऐन वान 451 अपोन ऑयन टू पाइं डीज येए अपोन में देखें गरते ही हम लोग के टाइप्स पर चल रहेंगे तो सबसे पहले मैंने बनाया आप लोग के लिए separately excited separately excited DC generator थोड़ा जल्दी जल्दी देख लेते हैं इसको separately excited DC generator तो separately excited DC generator armature winding है यहां क्या बना EG बना यह क्या हो गया देखे तर्मिनल पे voltage V हो गया यह क्या है देखे IA है यहां separately excited के कहानी यह है कि बाहर से कोई battery लगा के आप excitation दे रहे हो क्या देखे IF तो हमें पता है कि 5 directly proportional to IF यहां पर जो धारा बहेगी इसके हिसाब से तो विद्ध्यार्तियों यहां पर V minus क्या लिखेंगे V बराबर EG माइनास आई ए आर ए brush drop लेना है ले लो कोई दिख्खत रहे है राइट फिर next चलेंगे हम लोग series पर next चलेंगे देखे हम लोग series पर यहां बेटा short sun और long sun से भी सवाल बनता है तो अभी बताओंगा आप लोगों को देखें तो यहां चल रहे हैं हम लोग देखें श्रीज पर कि तो स्रीज पे हमने कहा यह और ए है यह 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 यहां बनता है आर एस यह टर्मिनल हो तो यहाँ पर 5 डिरेक्ली परपोर्शनल टू क्या है आई ए यह डिरेक्ली परपोर्शनल टू आई एस जो नॉर्मल है अपना तो V बराबर EZ माइनस IA RA प्लस में RSE राइड जी अगर हम लोग लेकर चलते हैं संट के लिए तो यह ध्यान दीजिएगा यह देखें संट के लिए संट के लिए हमने बनाया RA यह बनाया हमने EZ यहाँ बेटा हो गया टर्मिनल वोल्टेज V बेटा निमेरिकल आएगा इन डाइग्राम पर तो छोड़ना मत्ती से RSH यह हो गया देखे ISH यहाँ से ISH मिल जाएगा यह क्या हुआ देखो यह क्या हुआ देखे IA यह क्या होगे तो यहां पर IA बराबर I Az में देखे I SH तो V बराबर EZ minus IA RA यह क्या होगे देखे संट होगे राइन अग क्या बना देखे संट देखे लैप बाइंडिंग को याद करो नीचे not prefer for parallel operation एक और important जोड दीजे देखे not prefer for parallel operation इसको हम parallel operation में prefer नहीं करेंगे तो parallel में हम किसे prefer करते देखे इसे prefer for parallel operation फिर दूसरी चीज़े है जब हम लोग लैप बाइंडिंग की तरफ चलते हैं तो लैप बाइंडिंग में हमें फिर equalizer ring की ज़रौत पड़ेगी जब भी लैप बाइंडिंग की तरफ हम लोग चलेंगे ना तो हम लोग को यहाँ equalizer ring की ज़रौत पड़ेगी तो normally यहाँ हम लोग लिखेंगे equalizer ring required equalizer required कहां लैप के लिए वैब में नहीं पड़ेगे मैं वैब favorite है ultimate है तो वैब हमारे लिए important रहे गाई यह आप सोजाओ सर्थ तो जी सी जनरेटर के देखें यह कहानी हो गई अब देखें संट के बाद में जब हम लोग यहां हम लोग चलेंगे देखें cumulatively और compound पर भी और long set और short set के डाइग्राम भी यहां बनाने पड़ेगे निमेरिकल पूछा गया है तो चलिए जी लोंग और short set पर बना कर दिखाता हूं आपको cumulatively भी दिखा देता हूं और differential का मतलब देखें आर्क रेक्टिफायर में वह सरी आर्क वैल्डिंग में जरूरी है differential को ही यूज करना क्यूं क्योंकि वहां पर ट्रूपिंग characteristics की हमें जरूरत होती है राइड जी तो चले हो देखो जी नेक्स्ट बनाते हम लोग compound compound में चल रहे हैं हम दो परकार से एक पढ़ते हैं पहले long shunt भाई छोड़ना क्या छोड़ना क्या पढ़ना ही है हमने तो long shunt तो long shunt में देखे क्या है हमने यहां लिया है r a और हमने इसी में लगा दिया r se इन्हीं के across में देखे rsh लगा है objective examiner ये भी दे सकता है कि अगर हमने armature और series winding के cross में cent winding लगाई है तो बताईए ये क्या है तो आप कहेंगे गुरुजे long shunt बनता है तो long shunt हमारे लिए solution करना बिलकुल challenge नहीं है क्यों नहीं है देखे i a बराबर ish plus में i आसान हो गया साथ में देखेगा ish बराबर v upon में rsh जब हम लोग कहेंगे वी बराबर तो हो जाएगा इजी माइनस इजी माइनस में आई ए आर ए माइनस आई ए आर एस ए ये काम है देखे लोंग क्लेट नेक्स चलते है शौर्ट शंट शौर्ट संट ज्याद़ इंप्वोर्टनेंट यहां याद करेंगे देखे आ रहा है ना देखो भाई सब चीजे दिमाग में अपने आप चले जैसे जैसे नाम ले रहा हूं शॉर्ट संट तो नेक्स चलेंगे विद्यार्थियो शॉर्ट संट नेक्स चलेंगे देखे शॉर्ट संट तो शॉर्ट संट को आपको यह ध्यान देना है कि यह बने देखे आर मेचर यह क्या बना आर मेच और विद्यार्थियों यह हो गया देखो यहां पर और ऐसेच यह क्या है देखे आई एसेच यह बना गया देखे आई ए तो यहां इसके बाहर में अब आपको यह कहें कि के Compound Generator में Field Winding कौंसी Sun Field Winding मात्र आर्मेचर के एक्रोस में लगा दिया है तो मात्र आर्मेचर के एक्रोस में लगाया है तो बताइए यह क्या होगा तो आप कहेंगे शर्य Short Sun Compound कहलाएगा तो विद्यार्ज जी हो shots अंटी ये बड़ा important है देखे numerical के लिए ये ज़ादा important है numerical के लिए ये ज़ादा important है तो ये क्या हो गया देखे terminal voltage V यहां क्या बना देखे यहां क्या बन रहा है तो बेटा ये जो ISH है यहां देखेंगे ISH का मतलब यह voltage यहां से यह भी तो voltage लिखना है हमें तो इस voltage को लिखने के हमारे पास देखे हमने कहा V dash है तो V dash को लिखने के हमारे पास दो तरीके हैं देखो क्या या तो easy minus IAR ही कर दो या V plus I RSE कर दो तो दूसरा यह भी आप से पूछा जा सकता है कि अगर field एक compound में या compound generator में field binding में armature current बहता है field binding में armature current बहता है तो बताईए यह क्या है तो आप कहेंगे sir यह तो देखे long chart है अगर field winding, serious field winding में load current बहता है तो बताईए यह क्या है? यह क्या है? तो यहाँ पर I SH ब Download बराबर V-डेस अपॉन R-S-H क्या करेंगे V-डेस अपॉन R-S-H अगर हमें R-S-H यह आई-S-H मिल जाता है तो यह देखो विटा इस नोड पर आने वाला करंट है I-A जाने वाला है I-A और I-S-H तो यहां से I-A बराबर I-S-H और I-A मिल जाता है तो फिर हम लोग क्या करें करेंगे देखे ए बराबर E-V बराबर E-G-I-A-R-A और यहां चलिए-I-R-S-E क्या करेंगे देखे माइनस आई-R-S-E ओके यह क्या है देखे शार्ट संट के लिए बेटा यह डाइग्राम बड़े खासे इनको छोड़ मत देना देखो इनकी प्रैक्टिस जरूर होने चा यहां numerical घुमा भिरागे नहीं पूचेगा numerical statement पूचेगा आपको जैसे कि आपको यह देदेगा यह देदेगा यह पूचेगा राइड नहीं यह पूचेगा आपको टर्मिनल वोल्टेज बताएक कई बार आपको जनेटिड वोल्टेज पूचेगा यह सारी कॉंटिटी दे घटा दो तो तब भी यह मिलेगा या यह है धर यह और यह जोड़ दो भाई यह वीडैस है तो वीडैस बराबर यह और यह दोनों ही तो है तो यह फिर यह रख दो दोनों आपकी इच्छा है कुछ भी रखकर सॉल्यूशन कर लिए तो कंपाउंड को देखें जब हम देखते हैं आपको ध्यान देना है कि कंपाउंड के लिए हम दो तीन चीज़े देखें यह देखकर चलते हैं क्या-क्या कंपाउंड के लिए हम दो तीन चीज़े देखें क्या-क्या देखकर चलते हैं एक देखकर चल पुलते हैं हम लोग लेवल कंपाउंड का मतलब है कॉंस्टेंट टर्मिनल वोल्टेज बना रहना कि एक होता है कम्मुलेटिवली कंपाउंड देखें जी कम्मुलेटिवली कंपाउंड का मतलब आप समझेंगे विद्यार्थियों इंपॉर्टेंट है भाई फाई बराबर कम्मुलेटिवली का मतलब आप समझेंगे फाई बराबर फाई एस ए और फाई एस एच दोनों से ये दोनों जगर जुड जाएंगे तो क्या है देखें फाई है ओके जी क्या है देखें फाई है फिर एक आता है डिफरेंशेल एक आता है डिफरेंशेली कनेक्टेड तो डिफरेंशेली कनेक्टेड में होती है ड्रूपिंग करेक्टरस्टिक अभी वेल्डिंग में पता चल जाएगा आपको तो इसे हम इस्तमाल करते हैं arc welding में कहां पर देखें arc welding में और इसमें होता है 5SE-5SH दोनों का difference फिर देखेंगे विद्यार्थियो जब हम लोग cent generator की बात करते हैं DC cent generator तो DC cent generator को हम इस्तमाल करते हैं बैटरी चार्जिंग में और DC series generator को हम इस्तमाल करते हैं DC distribution में DC distribution में DC distribution में DC series generator को DC distribution में booster के रूप में कैसे booster के रूप में कैसे बैटा booster के रूप में DC distributor में booster के रूप में इस्तमाल किया जाता है अब आप राइड जी यह हो गए अब ने लिख ले आँ चलो आगे पड़ा है तो डी सी जनरेटर और और अब आप लोगो को कुछ पॉइंट है देखे यह लिखवाना है जरूरी समझता हूं मैं कुछ पॉइंट है दिखे मैंशन करूंगा मैं और हर एक पॉइंट में काफी important चीजें काफी important objective छिपा हुआ है काफी important objective छिपा हुआ है हर एक बिंदू में तो ध्यान से देखना है क्या देखना है ध्यान से कि अगर हम लोग ये देखते हैं विद्यार्थियों आर्मेचर रियक्षन तो आर्मेचर रियक्षन की कहानी क्या होती है आर्मेचर रियक्षन की देखे कहानी यहां क्या बनती है तो हम कहते हैं आर्मेचा रियक्षन देखे पूरा तो कराने में बहुत लग जाता आर्मेचा रियक्षन में तो इंपोर्टेंट बिंदु को जोड़ूंगा यहाँ थोड़ा पानी पीलू गला सुखरा यार चले देखे आर्मेचा रियक्षन चलेंगे क्या इट इस दा इट इस दा इफेक्ट आफ आर्मेचा फ्लक्स आर्मेचा फ्लक्स टू दा में पोल फ्लक्स तो दा में पोल फ्लक्स आर्मेचा फ्लक्स दा में पोल फ्लक्स दू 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 आर्मेचा फ्लक्स दू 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 आर्मेचा रियक्षन armature reaction the resultant the resultant due to the armature reaction the resultant flux may be distorted distorted and cross magnetized yeah distorted and demagnetized distorted and demagnetized distorted and demagnetized फिर चलेंगे देखे विद्यार्थियों जाहाँ M-N-E का मतलब है magnetic neutral axis magnetic neutral axis M-N-E का मतलब है magnetic neutral axis G-N-E का मतलब है geometrical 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 neutral axis चलेए विद्यार्थियों लिखेंगे in the case of generator in the case of generator due to the armature reaction बोलो बेटा जैसे जैसे मैं point बोल रहाऊ न हो वो दिमाग में चलने चाहिए अब रिवाइज होने चाहिए in the case of generator due to the armature reaction the M-N-E shift M-N-E किस दिसा में shift होगा M-N-E shift in the direction of rotation in the direction of rotation of generator in the direction of rotation of generator and against the direction of rotation of motor and against the against the direction of rotation of motor तो जनरेटर की चलने की दिसा में सिफ्थ होता है और मोटर की चलने की विपरीद दिसा में सिफ्थ होता है या MNA फिर चलेंगे देखिए ध्यान दीजिएगा ब्रस अल्वेज प्लेस्ट ब्रस अल्वेज प्लेस्ट अट MNA चलेंगे देखिए दिव तू दा आर्मेचर फ्लॉक्स दू तू दा आर्मेचर रियक्षान दू तू दा आर्मेचर रियक्षान the resultant flux the resultant flux is demagnetized at the leading pole tip leading pole tip demagnetized at the leading pole tip and magnetized magnetized at the lagging pole tip lagging pole tip यहां पर चलेंगे total flux is demagnetized total flux is demagnetized total flux क्या हो गया demagnetized हो गया तो armature reaction में यह सारे जो बिंदू लिखे हैं हाँ density अलग है MNA also called the axis of commutation yes definitely always placed all of MNA लिखा ना चलो यह भी लिख देता हूँ MNA को हम लोग क्या कहते हैं axis of commutation axis of commutation क्या कहेंगे देखे हम लोग MNA है राइर जी यह क्या है देखे armature reaction से जो संबन्दिद important point है ना जो important point है चले विद्यार्थियों आगे चलेंगे देखे हम लोग यह सीखते हैं हम लोग यह सीखते हैं कि एक टार्म होता है यहां commutator है ना एक टार्म होता है commutator और commutator में हमें यह देखना होता है कि जो commutation action है वो कैसे होता है और commutation हम लोग कैसे improve कर सकते हैं तो यहां पर जो next हम लोग देखने वाले हैं वो है commutation की कहानी को तो commutation यह इसी में से कुछ न को चीज़े आपको पेपर में देखें प्रैक्टिस में भी देखने को मिलते हैं कि नेक्स चलेंगे विद्यार्थियों देखें हम लोग commutator पर तो commutator बना होता है कमutator बना होता है hard drawn copper का प्रैट जी hard drawn copper और जो segment होते हैं कमutator के जो segment होते हैं वो किसके बराबर देखें number of coil के बराबर ही उसमें segment बनाते हैं ऑफिर देखें जो segment अलग रखते हैं जो segment यह न झो यह तो जो यह हम लोग लेते हैं मैरा का कैसे यह हम लोग क्या लेकर चल रहे हैं मैरा के क्या लीकर चल रहे हैं यह माई का इंसुलेशन अब यह ध्यान देना है कि जो यह पूछेगा आपको haddrone को पर segment क्या है जितने हमारे number of coil है उतने ही segment हम लोग यहां लेते हैं अब देखिए कमुटेटर का काम क्या है कमुटेटर हमारा क्या काम करता है कमुटेटर हम लोग जब जनरेटर में देखते हैं तो जनरेटर में हमारा ये काम करेगा नॉर्मल जो AC आर्मिचर में बनता है उसे DC में करने के लिए यानि कि यहां ये काम कर रहा है एक मेकेनिकल रेक्टिफायर के तोर पर कैसे काम कर रहा है देखे मेकेनिकल रेक्टिफायर के तोर पर और यहां काम कर रहा है की motor के तोर पर तो motor में क्या करता है DC2AC में बदलता है तो यहां यह काम करता है विध्यार्थियों mechanical inverter के रूप में कैसे काम करेगा देखे mechanical inverter के रूप में तो जब हम commutator को समझेंगे और हम जानेंगे तो हम यह जानना चाहते हैं कि यार कमूटेटर का काम क्या है और कैसे यह देखें काम करेगा तो आपको यह समझना होगा कि अगर हम यह देखना चाहते हैं कि कमूटेटर में सपोज यह सेगमेंट है यह कमूटेटर में सेगमेंट बने हुए है तो यह समझना है विद्यार्दियों आपको कि यह देखे कॉयल है यह हमने कॉयल बना रखे जितने सेगमेंट उतनी कॉयल हमने देखे यह बना देखे तो पेटा हमने क्या किया कि पहले जो ब्रस टच है हमने कहा कि प्रस हमारे यहां पर टच है तो जो भी कॉयल अंडर गोइंग कमुटेशन कंडिशन में होगी जैसे हमने यहाँ लिया, तो इस तरफ से current कितना आई, इस तरफ से current कितना है, आई, तो जो भी coil, undergoing commutation में होगी, undergoing commutation की condition में होगी, coil undergoing commutation, तो ये काम करेगी देखे, एक short circuit के तोर पर, कैसे काम करेगी एक short circuit के तोर पर, लेकिन real picture में ऐसा नहीं होगा हमने कहा इधर से देखो I मिला अगर इधर से भी I मिला तो हमने कहा जी चलो 2I है बढ़िया यानि कि अगर हम ये कह रहे हैं कि यार जो change है current गा ये positive I से negative में कम समय में हो जाए ये कितना समय कहलाएगा commutation period यानि कि time of commutation commutation period तो अगर एक positive value से यहाँ negative में बदल जाएगा एक तुरांत यह ऐसे बदल जाएगा तो हमने कहा ये तो बड़ी अच्छी commutation है ये तो बड़ा अच्छा commutation है लेकिन real picture में क्या होता है कि जब तक ये coil यहाँ से next वाले पे जैसे ये shift कर रहा है तो ये जो current है वो धीरे धीरे भाई commutator है वो तो घूम रहा है आपका section भाई ये तो अपका लगातार घूम रहा है ब्रस आपने ये touch करा रखे हैं तो next वाले section पर ये गया तो current यानि की rated condition में बहुत धीरे से पहुँच रहा है धीरे से पहुचने का मतलब है कि एक जादा समय ले रहा है current को positive से negative में भीजने में तो ये case कहलाएगा delayed commutation ये case कहलाएगा delayed commutation और ये case कहलाएगा यहाँ पर idle commutation ये case कहलाएगा विद्यार्थियो idle commutation तो idle commutation तो संभाव नहीं है तो इस coil जो coil undergoing commutation में गई है वो short होनी चाहिए थी लेकर due to the due to the reactance of a coil तो हम क्या लिखेंगे देखे due to the self inductance of coil due to the self inductance of coil a reactance voltage a reactance voltage induced in a coil induced in a coil एक induced voltage हो गए कौन से reactance voltage हो गई तो इस reactance voltage पर सवाल बहुत पूछ रहा है भाई VL बराबर 2LI upon Tc तो यह reactance voltage ही बिमारी है commutation failure का यह reactance voltage ही बिमारी है commutation failure का अगर कुछ भी करके हम इस reactance voltage को घटा दे कुछ भी करके कि हम इस reactance voltage को घटा दे तो हम कहेंगे कि commutation हमें अच्छा मिल गया यानि कि अब इस reactance voltage के कारण ये current बहुत डिले में यहां बदल रहा है क्यों क्योंकि inductor अपने एक रोस में current में change होने का अपोज करता है तो इस reactance voltage के कारण current अपने positive से धनातमक यानि धनातमक value में धीरे ध गया जब तक यह यहां positive से negative rated value तक पहुंचा भी ने और बरस यहां shift कर गए next वाले section पर तुछ जो difference of current है वो कहां बहेगा बरस पर और यही delay commutation का मतलब क्या है बेटा sparking से कहां से है इस sparking से है तो यह reactance voltage को याद रखिएगा पेपर में बनता है किसके कारण आती है यह reactance voltage हम कहेंगे coil undergoing commutation में जो inductance है उसके कारण यह reactance voltage मिलती है और यही जिम्मेदार है commutation को खराब करने के लिए यदी हम commutation को improve करना चाहते हैं यदी हम यदी हम commutation को improve करना चाहते हैं तो हम इस reactance voltage को घटाएंगे हम इस reactance voltage को घटाएंगे तभी commutation को हम लोग improve कर सकते हैं तो चलिए विद्यार्थियों देखते हैं next चलेंगे how to improve commutation how to improve commutation next हमारा है how to improve commutation तो अगर हम लोग देखें विद्यार्थियों commutation को बढ़ाने की बात कर रहे हैं तो commutation को बढ़ाने का clearly एक ही मतलब है एक ही मतलब है और वो clearly मतलब है reactance voltage जैसे बिमारी को कम करना reactance voltage को यदि आपने कम कर दिया तो बेटा हम आसानी से यह कह सकते हैं कि हमने commutation को इंप्रूव कर दिया करना पड़ेगा हमें तो चलिए next आते है methods to improve commutation methods to improve commutation जो चीजे अभी बताई आपको commutation की जरा एक तीस सेकेंड के अंदर उनको दिमाग में चलाओ इंटर्पोल बढ़िया इंटर्पोल रजिस्टेंस method यह सारे हम लोग बता रहे हैं भाई सब पे आ रहे हैं हम लोग कोई दिक्कत नहीं है जले जो चीजे अभी बताई है उसको जल्दी से फड़ा फड़ जरा दिमाग में चला ले अपने कि क्या का चीजे देखे अभी बताई है चलिए तो यहां पर देखेंगे जब हमने कहा methods to improve commutation तो हमारे पास में बेटा यहां पर होती है नमबर एक में resistance method resistance method में simple है देखें we use a carbon brush चलिए बात खतम carbon brush next चल रहे हम लोग देखें interpol next चल रहे हम लोग interpol है ना interpol तो interpol देखें हम लोग क्या करते हैं interpol जो binding है वो armature के साथ में armature के साथ में स्रीज में जुड़ी है क्या बेटा armature के साथ में स्रीज में जुड़ी है कौन सी भला interpol binding तो ध्यान यह देना है कि interpol binding बेटा generator और motor यह important बता रहा हूँ जनरेटर और motor दोनों में पूछता है बड़ा एक खास होता है देखें जब हमने कहा कि interpol यह हो गया देखें main pole यह हमने main pole बनाए जी यह main pole बनाए हमने तो motor और generator में देखें किस परकार से लेते हैं यह n है यह s है यह n है और यह s है सपोज यह हमने generator के case में देख रहा है तो generator के case में interpol की polarity वही ली जाती है जो उससे आगे वाले main pole की polarity है सपोज यह इस तरफ घूम रहा है तो हमें देख रहा है interpol की polarity हमें ुस तरफ लेनी है जिस तरफ मैं interpol हूँ wewn generator के case में तो मैं कहुंगा अपने से आगे वाले polarity के जैसे मैं रहूंगा तो यहां से हमने कहा कि अगर यह s है तो यह s है अगर यहां से आगे n है तो यहां से आगे ऐसे तो यहां से आगे अन है तो यह अन है तो जन्रेटर के केस में हम कहेंगे कि इंटर पोल पोलारिटी इंटर पोलारिटी सेम एज इंटर पोलारिटी सेम एज मेन पोल अहेड मेन पोल अहेड आगे वाले मेन पोल के जैसे इंटर पोलारिटी है और जब तो हम लोग जैसे मोटर में चले तो यहां यह दिमार्ग में रखेगा, यह जैसे N हैं, यह जैसे S है, यह हम लोग चले कि यह N है, और हम लोग चले कि यह S है, तो हमें देखना आए अब मोटर के लिए, तो हम कहेंगे कि Interpol की Polarity वो होगी Interpol Polarity Same as Interpol Polarity Same as Main Pole Behind तो यहां पर हम लोग देखेंगे कि जो हमारे से पीछे जो हमारे से पीछे की तरफ है तो यहां पर देखे यह बहुत खास है, intertwol के polarity बहुत खास, interpol कहा, देखो, interpol कहां जुड़े होते, interpol में कौन सा current बहेगा, आर्मीचर current ही बहता है, और interpol में किसके opposite, किसके opposite में voltage प्रेड़िज करेगा, या, reactance voltage के opposite में एक voltage को प्रेड़िज करेगा, और reactance voltage है कैसी बिमारी है यदि हमने reactance voltage को किसी भी तरह से घटा दिया मज़ा आ जाएगा भाई commutation बढ़ेगा definitely commutation अंप्रूव होगा अच्छा होगा commutation के drawback है यार commutation अगर है तो sparking अगर commutation अच्छा है तो sparking वगरे कम है अगर हमारा failure of commutation है यानि कि delay in commutation तो delay in commutation is responsible for failure of commutation और अगर sparking ज़्यादा होती है तो commutator जलने का डर है यानि commutator segment जल जाएंगे commutator segment जल जाएंगे भाई next अब देखो जब motor है तो motor में क्या कहेंगे पीछे वाली ओल्गी priority next यह याद रखना अगर हम लोग यह कहते हैं कि देखो बेटा यह यहाँ पर यह कहा लाता है कमutator के segment तो जो भी ब्राज हम लोग लेंगे उस ब्राज की जो विर्त है जो विर्त यानि की चोड़ाई है विर्त यानि की जो चोड़ाई है वो लगभा कितनी डबाल कितनी लेते हैं double एक और method होता है मेरे बच्चो compensating binding एक और होती है देखी compensating binding कमपन सेटिंग बाइनिंग में भी इंपोर्टेंट बस क्या कहूंगा मैं इंपोर्टेंट कहूंगा कि इसमें जो धारा बहती है यह कौन सी धारा बहती है आर मेचार करंट ही बहता है इसमें भी आर मेचार करंट ही बहता है लेकिन इसका ड्रॉबैक है कमुटेशन करेगा इ यह मशीन को भारी बना रहा है यह मशीन को भारी भरकम बना रहा है वे प्रॉब्लम हो यह बागी जीँ मेंगी महंगी तो सब हाइ रहे है यह आपको सब पूछाइब है ओके चलिए my dear student तो now we almost complete the electrical machine and power system basic electrical engineering and लगभग मैंने बहुत उपर उपर बताने की कोशिस नहीं की है मैंने हमेशा बताने की कोशिस की है आप लोग को थोड़ा सा डिटेल में जाकर और मैंने ये पहले से कहा है कि ये marathon class उस विद्यार्थी जो पहले से मुझसे पढ़ता आया है उस हर एक विद्यार्थी के लिए बहुत important है जिसने पहले पढ़ा है उसके लिए ये class बहुत important होगी क्योंकि हम कम समय में हम कम समय में जादा study कर सकते हैं अध्यापक के साथ में कम समय में जादा study कर सकते हैं अध्यापक के साथ में कर सकते हैं अध्यापक के साथ में और ये marathon class में लंबी class लेने का सिर्फ एक message देने का यही एक message एक देने के परियास मैं कर रहा हूं कि life में shortcut से बेटा कुछ भी नहीं हासिल होता है life में हमें महनत करना होता है shortcut से जो चीजे मिल जाए ना shortcut से जो चीजे मिल जाए तो इंसान उनमें खुस भी नहीं रह सकता इंसान उसमें खुस भी नहीं रह सकता तो इसलिए बेटा हमेशा महनत करते रहिए मेहनत करने का एक जजबा आप लोगों के अंदर होना चाहिए आप लोगों के अंदर मेहनत करने का जजबा अगर पैदा हो गया ना तो आपको दुनिया में कभी भी गर्दन जुखाने की ज़ुरत नहीं पड़ेगी कि आपको दुनिया में कभी भी हार देखनी नहीं पड़ेगी बीटा अब हमेशा तरक्की और कि और सिर्म दरक्की करत चले जाएंगे अब सौजाईए सर तो चलिए स्टूडेंट लास्ट में आप लोग के लिए कुछ लाइने कि लाइने मेरे जब मैं आकेले में बैठता हूं कभी कभा दो चार लाइने मैं लिख लेता हूं तो आप लोग को कुछ लाइनों के साथ में इस क्लास को मैंड करूंगा और नेक्स्ट मेरी जो मैराथन क्लास होगी इसमें मैं उमीद कर रहा हूं कि एक हजार बच्चे आगे तो जो मेरा वादा है डिसकाउंड का वो जरूर पूरा करूंगा लेकिन एक हजार मुझे चाहिए बच्चे यहां पर तो कुछ इस परकार से दो चार लाइने मैंने लिखी आप लोग के लिए कि ना ठकना है ना रुकना है लाइने को देखे का मुश्किले आएंगी कई कई बार तुझे आजमाएगी मुश्किले आएगी कई कई बार तुझे आजमाएगी कभी डराएगी तो कभी सताएगी बस तू रहे निडर अपने करमपत पर एक दिन मुश्किल भी हार जाएगी ना ठकना है ना रुकना है तुझे तो अपने कर पर चलना है बस तू रह अपने करम पत पर एक दिन मुश्किल भी हार जाएगी ना थकना है ना रुकना है तुझे तो अपने करमपत पर चलना है तुकर विश्वास बस अपने करमपत पर यही है जो तेरे नाव को पार लगाएगा और अब मुस्किले खुद हार कर तेरी नाव को सपलता के पास पहुँचाएगा बस तू रहे निडर अपने करमपत पर एक दिन मुस्किल भी हार जाएगी ना ठकना है ना रुकना है तुझे तो अपने करमपत पर चलना है थैंक्यू वेरी मच्च और वेरी बेस्ट इंजोई 109 आवर मैराथन क्लास चले बारत माता कीजे और अब आराम करें